सबसे पहले चैप्टर का नाम तो जैसे कि आपने देखा कि holding company हैं और इसको हम holding and subsidiary company भी कहते हैं और इसको हम consortulate financial statement भी कहते हैं और holding का concept law के अंदर भी आपने पढ़ा होगा पहले law के अंदर आया हुआ है तो अगर मैं holding की बात करूँ तो holding कैसे होता है जैसे मान लेते हैं कि Reliance Limited है पहले holding किसे बोला जाएगा वो समझते है Reliance Limited है तो मेरे हिसाब से और आप सभी के हिसाब से भी Reliance Limited एक जो है company है और जो की छोटी मोटी company नहीं है मतलब कि बड़ी company बोल सकते है ठीक है न अब Reliance Limited है और एक है अब Reliance Limited का का कारोबार क्या है बताओ इनका बहुत सारा काम है बाकी main काम इनका क्या है oil का या फिर हम suppose करो main काम इनका मान लेते हैं हम जी यो जो है इनका ठीक है न यह बड़ी company है एक तरीके से और internet प्रोवाइड करने का भी काम करती है अब बहुत सारी ऐसे company है जैसे कि मैं internet प्रोवाइड करने का और इनका एक company है मान लेते हैं आप सभी के घर पे cable TV आपने कहीं नाम सुना होगा डेन नेट वर्क इसका भी काम internet प्रोवाइड करने का है इसका भी internet प्रोवाइड करने का इसका भी internet अब सर कहीं न कहीं अब अगर मैं बोलूं company खरीदने की अगर बारी आईगी कि कोई company दूसरे को खरीदना चाहता है तो Reliance Den Limited को खरीद लेगा या फिर Den Limited Reliance को खरीद लेगा बताओ कौन किसको खरीदेगा अब खरीदने का मतलब होता है कि अगर Reliance चाहता है कि मैं इसके company के खरीद लूँ तो इसको कुछ नहीं करना Reliance को खरीदने का मतलब है कि उसे simply इसके company का अगर 51 परतीशत यानि 50% से ज्यादा जो कि मैं 51 परतीशत बोल रहा हूं 51% अगर इसका shareholder fund खरीद लेता है क्या खरीद लेता है सर बेसिकली बोला जाए तो इसका equity share capital खरीद ले क्योंकि मालिक तो company का यहीं होता है और अगर दूसरे terms में बोला जाए तो इसका shareholder fund खरीद ले अगर 51% से ज्यादा जैसे ही Reliance Limited इसके shareholder को खरीद लेगा तो फिर इस company को सारा का सारा बातें मानना पड़ेगा यानि इस company के उपर Reliance Limited का hold हो जाएगा यानि Reliance Limited इस company को अपने मन चाहे तरीके से चला पाएगा क्योंकि 51% मतलब मिजरेटी स्टेक हो जाता है और हो सकता है 100 भी खरीद ले तो यानि यह अपने मर्जी से चलाएगा और एक मुद्दे की बात आती है सर रिलाइंस लिमिटेड इसकी company को खरीदेगा ही क्यों क्योंकि competition खदम करने के लिए ऐसा company करती है कि दूसरे company को खरीद लेती है या तो और आपका Amazon Microsoft जितने भी छोटी छोटी company startup होती है उनके एकदम से खरीद लेती है और सेम Amazon में कोई अच्छा seller कोई कर रहा हो काम तो वो क्या करती है उसको सारी company के सारा पूरा ही acquire कर लेती है इतने पैसे ही दे देती है यह ताकि वह company future में उसका competition ना दे पाए सिर्फ एक यह यही रीजन है Microsoft की policy का कि आज तक computer की दुनिया में सरिफ और सरिफ Microsoft का ही नाम चलता है और एक दूसरा Mac जो OS है दो ही नाम है build-up तीसरा नाम मतलब आपने देखा ही नहीं होगा अस-पास है लेकिन देखा ही नहीं होगा वो छोटी company क्या कर लेती है फट से acquire कर लेती है और ज तो हमारी जनरल नॉलिज की बाते थी तो सर जब अब यह company ने जब इसको खरीद लिया ना तो इसको हम जो company खरीद रहा है इस company को बोलेंग होल्डिंग यह company हो गया holding company यह नाम ना वैसे ही रख दिया गया है कि भाई तू holding company कहलाएगा और यह company जो बिक गया है इसको बोल दिया गया तू अब ना subsidiary company होगा अब सबसीडरी company ठीक है ना टू क्या होगा सबसीडरी यानि Reliance Limited एक holding company है और जो हमारा डैन है क्या है subsidiary है हम जब कभी भी किसी का 51% stake को खरीद लेते हैं तो हमारे पास एक पावर आ जाता है कि हम दोनों की balance sheet को मिलाएंगे दोनों की कि जब balance sheet को हम मिलाएंगे तो उसको बोला जाता है Consodulate करना और Consodulate किसका करेंगे हम financial statement का Consodulate हम profit and loss का भी करेंगे Consodulate हम cash flow का भी करते हैं Consodulate हम balance sheet का भी करते हैं लेकिन हमारे इस लेबस में छोटा सा टॉपिक है जो कि balance sheet को Consodulate करना बताया गया और थोड़ा सा profit and loss के बारे में बताया गया अब holding company वो company है जो दूसरी company के 51% majority stake अपने पास रख लेगा लेकिन इसका न चैन भी जलता है चैन सर चैन का मतलब क्या है मान लेते हैं कि Dan ने भी एक company का खरीद लिया अब एक company आपने सुना हो city cable के नाम से ह और वो भी internet provide करने का मैंने सुना था कि काम कर रही गया city के नाम से अब city company का जो भी था इसका मान लेते हैं 51% 51% किसने खरीद लिया साहब इसका 51% खरीद लिया है हमारे किसने इसका 51% खरीद लिया है Dan ने तो अब Dan और city company के बीच का relation अगर मैं बताओं तो आप बता सकते हो क्या Dan holding company city company और Dan के बीच का ही relation बताना तो city company is a holding company और subsidiary company बताइए सिर्फ इन दोनों के बीच में रिष्टे की बात करेंगे इसके बीच की रिष्टे की बात नहीं करेंगे हम Dan Limited ने क्या करा city company को खरीद लिया तो आप मुझे बताइए city company को क्या नाम देंगे हैं जितने बच्चे लाइब देख रहे हैं वो भी बताएं सर city company को क्या नाम देंगे हैं तो बोलेंगे सर city company subsidiary है और Dan Limited एक holding company है यानि यह relation ऐसे बनता जाएगा लेकिन अल्टिमेटली आप ध्यान दिजेगा जब city company को इसने hold किया और हमने इसको hold कर लिया तो अल्टिमेटली देखा जाए तो प्राइंस लिमेटेट के दो subsidiary हो गए कितने subsidiary हो गए एक डेन भी इसका subsidiary माना जाएगा यानि यह देन का भी holding है और एक city भी सबसेटरी माना जाएगा सिंपल सी बात है ना आपके एक person है जो कि बहुत सारे लोगों को कंट्रोल कर रहा है एक बड़ा person आगे वो इसी को कंट्रोल कर रहा है तो अटोमेटिकली जो जिसको यह कंट्रोल कर रहा है तो वो तो उसके सबसेटरी का रिलेशन हो जाएगा अमल्गमेशन में क्या होता था कंपनी का सहब नाम ही बदल जाता है जो हम चला रहे हैं चेप्टर में कंपनी बदल जाती थी यहां पर कंपनी नहीं बदलेगा भई अपना-पना काम करो हमने इसका मेजर्टी स्टेक खरीद लिया है ठी स्टेक को खरीदना पड़ेगा सर स्टेक का मतलब क्या है सर शेयर होल्डर फंड दूसरा अगर आपकी कंपनी जैसे मान लेते हैं दूसरा एक मान लेते हैं पीक्यू आर लिमिटेड है एक एक्सवाइजड लिमिटेड है एक पीक्यू आर लिमिटेड है और एक एक्सवाइ तरह होते हैं ना क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि प्राइबट लीमिटेड हो पॉब्लीक लीमिटेड हो उसके फीचर का पार्ट होता है कि इसके अंदर मिनीमम तीन डिरेक्टर होना चाहिए मिनीमम एक मेल मेल इस तरही के से और PQR एक पुरानी company है तो PQR बड़ा expert है कि बहुत पुराने साल experience है तो इसने क्या करा है इस company के सारे director का इसने appointment करवा दिया किसने करवा दिया PQR Limited ने यानि इसके company के अंदर जो director है यह इनके guidance के according बन रहा है कि तब भी यह इन दोनों का जो रिष्टा बन जाएगा इन दोनों का जो relation बन जाएगा वह बन जाएगा holding और किसका subsidy का जरूरी नहीं है कि स्रिफ आपको 51% stake ही लेना है अगर आपने उसका majority director को appoint करवा दिया और majority director आपने वहां appointment करवाया है तो भी आप holding माने जाओगे दूसरा अगर आप इस company के majority decision खुद ले रहे हैं और वह मान रही है कि हाँ वह जो बोल रहा है ठीक कर रहा है तब भी यह holding company माने जाएगे देख लेजिए यह theoretical part है practical aspect अभी करेंगे according to companies एक 2013 और इसके अंदर 13 ही नहीं चलता इसके उपर एक और company एक और आ जाता है हमारा चले इसको बाद भी देख लेंगा इंडियन एस भी आ जाता है तो according to 13 के हिसाब से holding company क्या है is a company that control over the company वह company है जो किसी company के उपर control कर लेता है refer to a subsidiary constant कहला कहता है appoint remove majority of board of director अगर हम उस company के board of director को appoint कर सकते हैं निकाल सकते हैं तो मैं ही सारा काम कर रहा हूं तो वह holding company बन जाओंगा control management policy decision making उसके सारे policies वगरा को महीड frame कर रहा हूं तो मैं holding last hold more than half voting subsidiary company वोटिंग का मतलब क्या है उसके shares ले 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 तो वोटिंग पापर वैसे ही आ जाएगी तो जैसे ही आपके पास उससे ज्यादा आएगा तो आप क्या बाने जाओगे आप holding होगे चलिए sir holding company का मतलब क्या है हमें तक अभी तक ये clear कर दें कि हम सीखेंगे क्या इस chapter में हम ये सीखेंगे हमें दो company given होगा एक holding company होगा एक subsidiary company होगा और उन दोनों के balance sheet को हमें merge करना होगा एक example से समझते हैं तो और ज्यादा clarity आजाएगा आपको कि किस तरीके से होगा चलिए एक example से हम समझ लेते हैं चीक है न और मैं एक ऐसा example लेता हूँ पहले पुरानी old balance sheet format के अंदर आपके सामने एक example लेने जा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए और एक ऐसा ही बना लेते हैं example फटाफट से एक balance sheet है और मैं holding को na h limited के नाम से बोल देता हूँ ताकि आपको भी समझने में दिक्कत ना हो कि h limited मतलब h4 holding हो जाए ठीक है न और examiner भी कई बार यही word का इस्तमाल करते है maximum ताकि confusion ना हो जाए ठीक है एक मैं आपके सामने balance sheet में बनाने जा रहा और बड़ा असान chapter रही है और इस chapter में choice में यही रहेगा और exam में जरूर पूछा जाएगा practical इसमें से purely practical कोई theory का chance नहीं इदर last unit है अभी करा रहा हूँ आपको याद रहेगा exam तक regular class लेके खतम करते हैं और एक S limited कर दिया ठीक है अब यहाँ पर मैं कुछ assets लिखने जा रहा हूँ जैसे building stop cash कुछ एक assets लिख रहा हूँ और यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं equity share capital एक हजार share hundred rupees each that is कितने हो जाएंगे एक हजार share hundred rupees each एक लाक रुपर हो गया ठीक है sir building 50,000 sir stock 20,000 sir cash जो है वो है मान लेते हैं पचास अजार ठीक है और हम ट्रेडिटर रख देते हैं अगर पचास अजार अब सेम चीजे मैं यहां भी रख रहा हूँ sir यह है हमारा 20,000 यह हमारा 30,000 यह हमारा पचास अजार मैं इस कंपनी को थोड़ा कमजोर कंपनी बना रहा हूँ ताकि आपको समय लिए और एक्विटी शेयर कैपिटल एड़ रेट हंड्रेड एच चालिस हजार और यहां क्रेडिटर है क्रेडिटर है सब्सक्राइज गडर साथ कर्षड भ्रहित यह तो कि इस में चेक्ट यह हो गया है एक लाट कर एक लाट को 되어 यहां पर हमारा आजाता है एक लाट कर TH sen यह ह्लाग है एक लाट को आग यP इन एकुटी शेयर कोन सी कंपनी ओफ एस लिमिटेट है कितने टूटल हो रहा है क्या फरक पढ़ रहा है टूटल में बताईए यह एक साथ आगया कितना होना चाहिए था यह आगया एक साथ और एक पचास होना चाहिए न यही बोल हो रहो ना कि सत्तर वीस साथ ठीक इसे कर देते हम साथ है ठीक है आपके सामने दो बैलेंस शीट बना लिए और यह मैंने आपके सामने ही बनाया जो कि आपको समझाने के लिए ठीक है अब हमें मतलब समझना है इसका सब इसका मतलब क्या है यानि किसका मतलब की बात कर रहे है इसका मतलब इसका कहने का मतलब है कि जो H Limited है इसने कुछ shares खरीद लियें दूसरी company के H Limited ने कितने share खरीद लिये दूसरी company के कुछ shares खरीद लिये अब किस company के खरीद है इसने S Limited के और S Limited ये है और S Limited के पास कितने shares है 40,000 और इसने कितने खरीद लिए 40,000 इससे पता चलता है कि मैंने तो उसके पूरे ही शेयर खरीद लिए मैंने उस company के तो सारे के सारे ही शेयर खरीद लिए फुल शेयर इससे बोलते है holy subsidiary या holy मतलब जब मैंने सारा का सारा share खरीद लिया तो ये company तो subsidiary company बन गई और मैं बन गया holding और ये मेरी ही company एक तरीके से देखी जाएगा अब हमें इन दोनों balance sheet को मिलाना है जब दोनों balance sheet को merge करेंगे तो एक बात ख्याद रखिएगा अगर कोई same amount debit में हो और same amount credit में हो cancel out हो तो balance sheet में कहीं आएगा ही नहीं जैसे ये amount debit है और ये amount क्या है हमारा credit है और credit की में बात कर रहा हूँ इसके तो दोनों amount same है तो नई balance sheet आएगी तो ना तो नई balance sheet में ये वाला point आने वाला है और ना ही नई balance sheet में ये वाला point आगा बाकिस सब आ जाएगा चलिए एक बार देखते हैं बनाके एक बार देखते हैं नई balance sheet कैसे बनाएंगे और हमें exam के अंदर यही करके आना है बस आप देखिए कितना आसान है बिल्कुल सिर्फ balance sheet ही आता है इसमें और कुछ नहीं आता इसमें पी एंडल वगरा नहीं आता जर्नल एंट्री वगरा कुछ ने पूछा जाएगा सिर्फ balance sheet आप से बोला जाएगा बनाने को या फिर working note बोलने का बना दो वही काफिए आपके लिए तो sir मैंने सारे के सारे assets ले लिए और जो सारे assets लिए हैं मैंने अगर हम देखें ध्यान से तो आप मुझे बताईएगा कि बिल्डिंग पहले हिसका कितना था पचास और इसका कितना है बीस हम दोनों को add कर देंगे यानि स्टॉक रहेगा 20 है और 30 है तो स्टॉक कितना हो जाएगा पचास पचास है और कैश्च पचास है कैश कितना हो गया एक लाग अब देखा जाये तो यह सारी चिजे ले लिया यह वाला हमने अभी इसके अंदर मर्ज मैंनीकिया है और इसे हमें मर्ज भी नहीं करना है क्योंकि सेम अमाउंट क्रेटिट और डेबिट इसी का कोई रिलेशन है मतलब अगर किसी का से एक लाक का सर्क्रेडिटर की बात करते हैं स्क्रेडिटर इसका भी और इसका भी 60 और साथ एक 24 ऑख बाकी यह वाला क्या हो गया इन दोनों से और क्या ये वाली balance sheet को हम बोल सकते हैं कि consortolate balance sheet है ये वाला जो balance sheet है वो consortolate balance sheet है मैं liability assets वगरा नहीं लिख रहा है ये बहुत simple सी बात है आपको आता है तो इस balance sheet को क्या नाम देंगे हम और हमें exam में यही बनाना पड़ेगा हमें exam में दो balance sheet given होगी ठीक है जाने के लिए पहला case में जब मैंने full का full खरीद लिया full share खरीद लिया और same value पर खरीदा लेकिन सर कई बार ऐसा भी हो सकता है कि मैंने इसके shares को जब खरीदने गया दूसरा example देखिए कि जब मैं इसके shares को खरीदने गया तो that is 50,000 रुपय मैंने खरीद इसके shares को ऐसा possibility है कि मैंने सामने वाली company के shares को महंगे में खरीद रख लेकिन सामने वाली company के shares कितने का है 40 का ही है तो अब यह आपस में cancel out तो हो सकता है लेकिन only 40,000 तो CDC बात है आपने 40,000 का समान 50 में खरीद लिया तो जब कभी भी हम किसी company को extra payment अपने इच्छा से दे देते हैं तो वो माना जाता है हमारा क्या goodwill, वो क्या माना जाता है goodwill, यही सीखा है हमने अभी तक तो उसे क्या मानेंगे goodwill तो अब दूसरे case के अंदर क्या होगा कि एक और entry यहां आ जाएगा क्या सर हमारा goodwill और goodwill कितने का आ जाएगा हमारा 10,000 का बट सर liability side में क्या आएगा liability side में क्या रहा हमने 50 तो liability side में देखा जाए जब मैंने यहां 50 लिखा तो definitely आप भी को भी पता है कि यह भी value change हो जाएगी यहां पर बनाएंगे 60 की जगाई यह क्या हो जाएगा 70 हो गया होगा यह मैं नई balance sheet बना रहा हूं बार बार एक question को नहीं कर रहा मैं यह 170 रहा होगा और यह भी 170 हो जाएगा अब बन गई balance sheet अब दोनों को जो merging पर जाएगे तो भाया यह यह आपस में cancel out तो हो गया और एक creditor के अंदर बदलाव आ जागा क्योंकि नई balance sheet के creditor में क्या था नई balance sheet के creditor में हमारे 10 बढ़ गया तो यह हो गया कितना तीस अब देखो कितना आ गया answer दो अब समझेगा बस क्या करना चाहरा हूं समझे भाद possible ऐसा ठीक है यह सर्फ 50,000 है ठीक है तो यह value जो निकल के आएगा वह 50 आएगा नई balance sheet बना रहा हूं और इस value को हम पर देते हैं 30,000 अगेन यह आपस में cancel out हो जाएगा और यह भी 50 आगया तो देखा जाए तो हम आपकर check करेंगे इसे detail में तो क्या मिलेगा हमें कि सामने वाली company के सारे shares है यह सारे shares मैं यहाँ पर assumption लेके चल रहा हूं और मैं बता रहा हूं आपको सारे shares है कि 30,000 में 40,000 का पूरा company खरीद के बैठा है तो 30 से 30 cancel out हो जाएगा फिर भी देखो तो credit में बच रहा है balance तो जो क्या credit में balance बचेगा जब किसी company को खरीदते हैं तो उसको match किस से कर देते हैं capital reserve में जो कि हमारा है कितने 10,000 तो आप देखोगे amalgamation से कुछ-कुछ मिलता जुलता ही लग रहा है थोड़ा बहुत पा इसलिए amalgamation पहले जिनको आता है या reconstruction आतम के लिए बहुत आसान हो जाता होल्डिक तो यानि यहां पर capital reserve यानि सवाल यह उठता है सर कि हम जब नई balance sheet बनाएंगे ऐसा possibility है कि कुछ भी नहीं आएगा नई balance sheet बनाएंगे तो ऐसा possibility है कि अगर हमने महंगा खरीदा हो तो क्या निकल के आएगा goodwill जिस basis पे सिर्फ यह learning point of view है इसलिए पुरानी balance sheet बाके exam में आपको नई वाली balance sheet मिलने वाली है ठीक है चलिए यह है हमारा अब आगे क्या कहता है question में question भी पढ़ लेते है question की demand कहता है from the following extract H limited and S limited prepare console do late balance sheet देखे क्या कह रहा है console do late balance sheet तो हमें हर बार यहीं बनाना है console do late balance sheet ठीक है यानि console do late का मतलब यह दोनो balance sheet को जोड दीजिए और मैं अभी आपके सामने पुरान ही balance sheet लेके चल रहा हूं इसलिए ताकि थोड़ा सा आपकन understanding power बढ़ जाए कि हो क्या रहा है बाकि नई balance sheet में फिर transfer करना बड़ी बात नहीं एक वर concept क्लियर हो गया तो आप question में देखेंगे तो यह कहता है कि इसके कितने share है S limited subsidiary है कैसे पता चला subsidiary question बोलेगा नहीं आप H limited में आएंगे तो कहता है investment कर रखें 50,000 share at power और यह यानि 5 H limited जो है उसने 5 लाक रुपे के shares कहीं खरीदे हुए है और ध्यान से देखो तो कहां खरीदे हुए है और S limited का भी shares खुद का कितने का है 5 लाक का तो यानि कितना percentage hold कर रहा है पूरा अब हमें concentrate balance sheet बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा सबसे पहले अगर मैं share capital लिख लू यहां पे तो share capital दोनों नहीं जुड़ेगा यह तो आपस में क्या हो गए कट गया cancel out हो गया तो सिर्फ एक इसका अकेला आजाएगा 10 लाग अधर liability दोनों का जुड़ जाएगा अधर liability दोनों का क्या होगा add हो जाएगा that is 240 अब assets में आ जाते हैं sundry assets add हो जाएगा sundry assets हाब add हो जाएगा 7 और 5 बारा लाक चालिस हजा इसके बाद देखा जाएगा तो और तो कुछ है नहीं अब totaling जब आप करेंगे दोनों total क्या हो गया लोग यह बना लिया आपने console donate balance sheet बस नए वाले format के अंदर बनाने में बस कुछ दिक्कत नहीं गए समझ महीं बात है एक और सवाल देखिए पर अब अब एक और सवाल करने से पहले इस सवाल को करने से पहले मैं सोच रहा हूँ concept करा दू और यह concept थोड़ा सा जो चल रहे है उसके according आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए क्योंकि कई शब्द ऐसे होते हैं जो हमें पता होता है लेकिन समझ में नहीं आता अब इंडिया कंट्री के अंदर अगर इंडिया के अंदर बात करें मेरा उस मुद्दे से कोई लेना देना नहीं मेरा concept से Connect हो रहा है तो अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया में हर एक धर्मके लोग रहते हैं हर एक धर्मके लोग रहतें हर Till वही हो गया जैन हो गया चाही सिक्ध हो गया चाही is muslim हो जो आवादी है और एक है हिंद्व एक है हिंदू तो नौर्मली देखा जाता है कि इस पूरे भारत के अंदर जो पूरा है इसके अदर हिंदू as well comparative मुझे मुझे समझाना चाहता हूं जो मुस्लिम है जो बहुत कम quantity में है पहें यहां पर बहुत कम कंटिटी में उसको एक सब्ढ़ से बुलाए जार जाता है। सबूरो मतलब भाड़ में बड़े हम जो लोगों का मानना है लोगों का कहना मेरा इसे नहीं है कि यह चीजे हो रही है तो मेरा कंसप्ट यह है कि मैं यहां पर एक शब्द आपको बताना चाहता हूं माइनरिटी तो माइनरिटी का मतलब क्या है माइनरिटी का मतलब है जहां पर मिजेरिटी स्ट्रेक खोल्डर ना होके आपकी तादात कम हो आप कम हो उसे क्या बोला जाता है के 51% share खरीद लिये तो जो 49% share holder है वो अपने आप में ज्यादा से कम हो गए तो जो 49% share है उसको हम एक नाम दे देंगे that is minority समझ मैं ही बात आपको तो minority का मतलब क्या है कि बहुत सारे ग्रुप में से कुछ चुनिंदा लोगों की या कुछ चुनिंदा की संख्या कम हो तो उसे क्या नाम देते हैं minority नाम दे जैसे मैं for example आपसे मैं बोलू कि मान लेते हैं कि H Limited के पास है अगर मैं बोलू है कि एक कुटी शेर कापटल जो है वह मान लेते हैं पांच लाग और अगर एस लिमिटेड ने इस कंपनी के खरीद लिए इस कंपनी के स्टेर के स्टेर के स्टेर कितने शेर करीदे मुझे बताईएगा number one मैंने इसके खरीद लिए पचास हजार शेर इसने कितने शेर खरीदे पचास हजार मुझे जवाब दीजिए क्या यह holding company माना जाएगा या नहीं माना जाएगा इसके पास कितने शियर थे 5,000,000 रुपे के इसने 50,000 रुपे के शियर से इसके ले लिए तो क्या इसे holding company बोलेंगे नहीं सर नहीं इसे holding company नहीं बोलेंगे तो holding company का मतलब ही यही था पीछे देखा था कितना आपको stake लेना पड़ेगा 51% चलो अगर मैं बोलता हूँ कि इसने इसके अगर मान लिया जाए 5,000,000 शियर भी अगर मैं बोलो इसने खरीद लिये तो क्या यह holding company होगा तो भी नहीं होगा बराबरी हो गई भाई साथ अगर मैंने इसके मान लिया जाए थोड़े से शियर ज़्यादा खरीद लिये तीसरा केस अगर मैं लूँ हूँ मान लेते हैं कि हमने इसके 3,000,000,000 शियर खरीद लिये इसका मतलब सर यह जो है यह 60% शियर खरीद चुका है यानि यह equal to कितने परसेंट के बराबर है 60% तो मैंने इस कमपनी के 60% शियर खरीद लिये हैं अब देखा जाए तो इस शियर के दो टुकड़े हो गए एक majority stake 3,000,000 इसके पास चले गया और बाकी का 2,000,000 इधर ही अकेला पड़ा हुआ है 3,000,000 इधर चले गया holding के पास चले गया और 2,000,000 इधर ही बड़ा हुआ है तो यह majority stake होगा और इसे minority stake बोलेंगे minority stake बोलेंगे ठीक है इसको क्या बोलेंगे हम minority और minority stake होगा यानि उसे हम minority interest के नाम से बोलेंगे मैं धीरे धीरे बता जा रहा हुँ उसे बोलेंगा minority interest ठीक है तो जब हम नई balance sheet बनाएंगे ना तो नई balance sheet के अंदर देखा जाए तो यह जो 3,000,000 के share इसने खरीद आई है तो cancel out ही हो जाएगा लेकिन नई balance sheet के अंदर minority interest तो cancel नहीं हुआ ना क्योंकि यह तो खरीदा ही नहीं हमने तो यह अलग से दो लाख रुपए liability side में शो हो जाए समझे बाता ठीक है इसी के उपर एक सवाल कर लेते हैं बड़े आसानी से समझ में आ जागा example लूगा balance sheet बना हो तो time लगेगा इससे अच्छा हमार पास एक सवाल है है उसको देख लेते हैं सर क्या कहता है सवाल में एक एच लिमिटेड कंपणी है एक एस लिमिटेड कंपणी है और इन दोनों के हमें assets on liability given है कहता है कि एच लिमिटेड जो था इसके investment को अगर आप गौर से देखो ध्यान से देखो तो कहता है कि इसने 40,000 सियर एस लिमिटेड को खरीद लिए है और अगर आप ध्यान से देखो तो एस लिमिटेड का share था पांच लाग तो इस ने चार लाग को खरीद है इसने कितने के खरीद लिए है इसने कितने खरीद है capital reserve नहीं आएगा वो minority interest आएगा भी देखिएगा ठेक है एक balance sheet बना लेते हैं एक balance sheet बना लेते हैं अब देखे balance sheet सर company के authorized अधराइज, shares, 5,000,000 इसेट को जोड़ जाए अब एसेट को जोड़ते हैं तो यहां पर संडरी एसेट्स हैं और इस संडरी एसेट्स होल्डिंग के भी मेरे होंगे और संच्यटरी के भी मेरे होंगे तो 8 لاक प्लस में 5 सब्सक्राइब करने के लिए अगली क्लास से मैं सारे सवाल नए पैटन पर करने लग जाओंगा ठीक है ना तो उसमें आप परिशान नहीं हो एक बच्चा पूछा सर इसे क्या शडील 3 से नहीं करेंगे करना है कंसेट हमारा अगर क्लियर्टी हो जाए तो अब कैसे भी कर सकते हैं और कोई एसेट्स तो हैंनी हमारा अब सिएर कैपटल की बात करें तो शेरे कैपटल में स्ठीप हम अपना सियर कैपटल लेंगे यहां पर ध्यान से देखो तो हमारा जो टोटल शिर ठा वो था पांच का भाइकी ऑक लाग का शेर बच गया इसको हम हम क्या ब harness क कैसे क्या बॉलेंग perfectly दूसरी कंपनी का शेयर से कापडल नहीं लेंगे दूसरी कंपणू को किस नाम से लेंगे हम सब्सक्राइब करें तो अधर 2.5 कि यह के बात करें थो अधर लाइबिक टीन गोंप सक्षाइब तो लाइ खिर तो अधरा स्CE 3500 कंवारे mete आया वे हमारा कॉंसर्ट बाल इसे एक नएया कinking कम पूइंट लगातने ट्रस्ट एक मीनिम इूप समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, बिल्कुल फर्स क्लास है, यह कॉंसर्ट डॉलेशन की बिल्कुल बेसिक से लेकर चल रहे हैं, और बहुत ही ज्यादा टफ माना जाता है, लेकिन है नहीं, आप अगर ध्यान से कॉंसर अभी तक मेरे इसाब से बच्चों को सब कुछ सम हाँ, बिल्कुल नियू बैलिंस शीट वाले भी सॉल्व करेंगे, ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें बैलिंस शीट में ही क्या नहीं बैलिंस शीट में बनाने लाइक, कुछ बड़ा तो है नहीं, इसलिए मैं कर रहा हूँ, इस चैप्टर को मुस्किल के पीछे कारण है, इसमें से सोला नंबर का कोश्चन, बीस नंबर का कोश्चन, सोला का पूछा जाता है उसमें से, और वहाँ पे सीए फाइनल लेवल पे, बहुत बड़े-बड़े मतलब सारी चीजे पूछ ली जाती है, तो जो सीए फाइनल के स्टूडेंट होते हैं, मैक्समम बच्चों क मैंने नजरिया देखा है, कि यह चप्टर छोड के जाता है, क्योंकि बहुत टाइम लगता है, तो वहाँ से एक परसेप्शन डबलफ होता है, कि भाई, यह फाइनल वाले बच्चों से भी नहीं हो रहा, तो यह चप्टर बाक्य में मुस्किल है, लेकिन वीकॉम वाले कर दिया था, तो यहां तक के चप्टर में अगर हम बात करें, तो क्या था सर, दोनों कंपनी में से एक तो फुली कंट्रोल हो सकता है, उसके अंदर भी अगर ज्यादा महंगा शियर ले लिया, तो गुडविल, अगर सस्ते में शियर खरी लिया, तो कैपडल रिजव, और म हो सकता है हमारा, चलिए एक और सवाल देखते हैं, अब मुद्दे की बात है कि जब हम बात करेंगे ना, एक मैं अपना एक एक एकजामपल खुद बना लेता हूँ, मैं एक और एकजामपल बनाते हैं, क्योंकि मैं छोटे-छोटे एकजामपल लेके समझाना चाह रहा चलिए यह एसिट्स हैं और यह क्या है, लाइवलिटी अमाउंट और यह हमारा बैलेंज शीट, ठीक है, इधर लिखा हमने फिक्स इसिट्स, मान लेते हैं पांच लाग और मैंने लिखा कैश, मान लो साथ लाग इधर लिखा शियर कैपिटल, मान लेते हैं आठ लाग रेजर्व एंड सर्प्लस, मान लो दो लाग एंड क्रेडिटर क्रेडिटर, मान लेते हैं चार लाग, ठीक है मैं दोनों बैलेंज शीट बनाऊंगा अभी मान लिया जाएं, यह है सबसीडरी का और यह किसका मान रहे हैं, होल्डिंग का और यह है कौन सोर्ट लेट, ठीक है, अब ध्यान लेते हैं थोड़े से इसमें चेंजिस करेंगे डिजट में नई बैलेंशीट मना रहा है इसलिए तीन लाख पांच लाख चार लाख एक लाख और दो लाख 4, 1, 5, 2, 7, 5, 3, 8 इसको तीन लाख पर कर देता हैं ठीक है यहां पे मैंने लिखा इनवेसमेंट investment in S limited investment in S limited और मैं यहाँ पर 60% share लेके चल रहा हूँ इसका that is 240 कितने लेके चल रहा हूँ है 240 थोड़ा बहुत हमें amount को उपर नीचे करना पड़ सकता है साथ पाँच बारा दो 14,000,000 40,000 इसका टूटल 8, 2, 10, 4, 14 क्यों ना हम इसे 4, 40 ठीक है यह भी हमारा टूटल हो गया 14,000,000, 40,000 और यह भी हमारा टूटल हो गया 5, 3, 8,000 अब ध्यान रखेगा अगर मैं किसी भी कंपनी के किसी भी कंपनी के अगर मैं शेर्स को खरीद लूँगा अगर किसी भी कंपनी के मैं शेर्स को खरीद लूँगा इसके शेर्स को तो मेरा ओटोमेटिकली अधिकार इस पे भी आ जए क्योंकि मालिक का प्रॉफिट भी उसमें पड़ा होता है हमेशा याद रखना है अगर मैं किसी company के shares को खरीद हुआ तो उसके reserve पर मेरा automatic right आ गए तो भले ही इस company ने जो 2,40,000 रुपे investment किया इसके अंदर यानि इसके equity share खरीदे हो लेकिन इस पर भी इसका अधिकार आ गया ठीक है तो अगर मैं यहाँ पर shares की बात करूँ एक लाग का मैंने क्या किया यहाँ पर मैंने यहाँ पर क्या किया बड़ी सिंपल सी बात है कि मैंने इसमें से कितने percent stake खरीद लिया इसका मैंने इसमें से इसका stake कितने percent खरीदा बताओ 60% that is 240 का मैंने stake खरीद लिया तो मैंने अभी समझाया कि जब ऐसा situation आ जाए कि हम किसी का stake खरीदेंगे तो automatic इसका भी 60% आपके हिस्से का part बन जाएगा इसका भी 60% अगर निकाले तो 60,000 रुपे हैं तो ये दोनों जो है ये holding company का पूरा अधिकार में आ गया ये बाकी जो इसका बच गया that is आपका 40% जो की हमारा आएगा 1,60,000 और बाकी ये बच गया हमारा 40,000 इसका मतलब सर जो ये वाला payment है और एक ये वाला payment है ये तो सामने आली company ने खरीदा नहीं मतलब ये दोनों payment जो है वो चला जाएगा minority interest में किसमें चला जाएगा minority interest में अब जब हम cancel out की बात करेंगे तो आप सोचना आपने जब उस company का 60% stake खरीदा तो आपको समान पता है कितने का मिल गया total तीन लाक रुपे का समान मिल गया आपको लग रहा है कि 240 में से आपने 240 लिया लेकिन नई सर आपको यह भी मिला और आपको यह भी मिला तौटल मिला कर आपने कितने का समान खरीद ल falei का या है dan पर क्या निकल के आएगा हमारा capital reserve निकल के आ जाएगा ठीक है क्या निकल के आएगा यहाँ पर capital reserve तो मैं अब एक concertulate balance sheet बनाने जा रहा हूं इसको देखिएगा ध्यान से कैसे बनेगा यह concertulate balance sheet की बात करें तो सारे assets को add-on कर देते हैं और assets को जब add-on करेंगे तो पांच लाक और तीन लाक क्या हो गया हमारा यह आठ लाक साथ और पांच कितने हो गया हमारे 12 लाक हो गया और रिजर्वेन सर्प्लласт के अंदर कि करने कि एक बन जाएगा तो इसके बात के डिटेल में करेंगे कर दो लोगों का हिस्सा बन जाएगा holding का है एक है हमारा life in इंट्रस का मैं भी समझा रहा है इसको बागे डिटेल में करेंगे यह चलिए मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको समझा रफली आइडिया है वह यह हमारा रिजर बेंट सर्प्लस तो कोई छेडी नहीं सकता होल्डिंग का और हमारा शेयर कैपिटल भी कोई नहीं छेड़ सकत सकते डेटी हमारा 8 लाग रुपए अब बात रह गए कि सर इसके अंदर कमी क्या रह गई क्या माइनारी डिटी वाले को इसमें करना तो अगर मैं इसको cancel out करें तो 100% cancel out नहीं हो रहा कुछ चीजें हमने सस्ती खरीद लिए यानि सर हमने तीन लाख रुपे का समान दो चालिस में खरीद लिया है तो और 60,000 का यहां के आ जाएगा हमारा गुडविल और 60,000 रुपे का हमारे के आमान जाएगा गुडविल अब टोटल कर लेंगे और हमारा बैलेंश इत तयार आठ दो दस दस और दो बारह बारह और साथ उन्निस लाख चालिस हजा और आठ और बारह बीस मैंने गरत्तों नहीं कर लेंगे आठ तो दस दस और साथ 17,7 2 19,40,000 कैश कितना था हमारा कैश 7 और 5 12 टूटल सही था पांश तिन आठ चार एक पांच आठ ऑट पांच साथ पांच बारह दो चौदा चालिस साथ और पांच बारह कैसे एफ ए कितना होगे पांच और तिन आठ हो गया बारह और आ क्या निकलेगा हमारा capital reserve that is हमारा 60,000 का ठीक है थोड़ा सा mistake हो गया था समझ मैं मैंने क्या change किया समझे तो यह 20 लाग यह भी हो गया हमारा और 20 लाग यह भी हो गया यह बन गया हमारा concert rate balance sheet पहले एक बार आप देख लिजिए इसको समझ लिजिए मुझसे पूछे इसमें डाउट फिर हम आगे एक और concert पर चलेंगे किसी को डाउट है क्या सर capital reserve बिल्कुल दीपक मैंने capital reserve लिख दे किसी को डाउट है तो बताइए जो हम example कर रहे हैं मैच कर लिजिए आप अपने according cfs के exam question करवा दिए बिल्कुल कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे यह सर्दस लाक साथ हजार एक तर दस लाक साथ हजार क्या डाउट है आप मुझे बता दीची नहीं इन्होंने लिखा 1060 आप 10,60,000 तो कहीं डिजिटी नहीं अगर आप एक लाक साथ हजार बोलते तो क्या था एक लाक साथ हजार यह अगर आप इस एक लाक साथ हजार की बात कर रहे हो तो जैसे कि 60 परसेंट तो इसने ले लिया था इधर बच गया हमारा 40 परसेंट जो की माइनरिटी का पार्ट बाना गया बिल्कुल कैपिटल रिजब भी आएगा माइनरिटी इंटरस आएगा अच्छे से को अभी देखो हम सिर्फ क्या कर रहे हैं बिसिकली आपको यह पता चलना चाहिए देखो हर चीज को करने का ना मेरा एक अलग तरीका है कराने का पहले हम थोड़ा कंसेप्ट बिल्डप कर लें ताकि जब कुश्चन्स हम करने जाएं अजस्मेंट के साथ तो हमें नहीं कोई चीज ना लगे और हमें पता हो यह ऐसे ऐसे होगा बाद में अगर मैं छोटी मोटी बड़ी बात नहीं हो सिंपल सी बात है कर इसी का पार्ट होता है वह आगे देख लेंगे अभी स्रिफ आप बताईए जितना मैंने एड्लेस किया वह सर मैं में एक लाग साथ हजार में एड होगा बिल्कुल एक लाग साथ हजार और प्लस यह चालिस हजार यह भी एमाई का यह पार्ट माना जाएगा तो यह किस क्या आगया हमारा दो लाग रुपए आगे क्लियर है बस स्रिफ बैलेंशीट ही बनाना होता है एक्जाम के अंदर हाँ सारा करेंगे पहले यहां तक देखिए जो हम कर रहे हैं क्या इसमें कोई डाउट है आपका क्या इसमें कोई डाउट है नहीं है डाउट चलिए आगे चलते है चलिए मैं इसी सवाल में समझा दूँगा सारी चीज़े अब हम बात करें न बात करें न तो हमारे रिजर्व एंड सर्प्लस में बहुत सारी चीज़े होती है आपको भी पता है रिजर्व एंड सर्प्लस की बात करें तो रिजर्व एंड सर्प्लस के अंदर बड़ी सारी चीज़ आती है इसके अंदर जर्न रिजर अब company को जब हम उसके stake को खरीदेंगे तो अगर मैंने इस date पे यानि 31 तीन को उसके stake को खरीदा किसी भी company के stake को खरीदा 31 तीन को और उस दिन का अगर जो मुझे balance sheet दिया जाएगा इस दिन के balance sheet में अगर मैंने लिखा share capital पांच लाग और free reserve लिखा मैंने यानि general reserve लिख दिया मैंने एक लाग और अगर मान लो मैंने profit and loss लिखा दो लाग और इस दिन खरीद लिया किसी S limited ने इसको तो आप मुझे बताओ जो इस company के यानि जो की H limited ने खरीद लिया जो S limited के balance sheet में मैं common सा question पूछ रहा हूँ कोई पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा बड़ी बात नहीं है दिमाग चलाना है बस मैं common सा question पूछ रहा हूँ जो इसके balance sheet के अंदर general reserve और profit and loss है ये कमाया किस ने होगा S limited ने कमाया होगा या H limited ने कमाया होगा किस ने कमाया होगा ये है हमारा मान लेते हैं H limited ने खरीद लिया तो इसके इस पैसे को कमाने में मेहनत किस की रही होगी H limited की रही होगी या S limited की खरीदा इस बात पर मुझे ये जानना है कि भाई ये profit कमाया किस ने है ये कमाया किस ने है मैं मानता हूँ कि इस पर इसका अधिकार आ जाएगा अगर shares करीदेगा लेकिन कमाया किस ने है मेरा मुद्दा ये है तो सभी का जवाब आ गया sir SS SSS limited ने कमाया होगा बिल्कुल सह तो H limited जब इस कमपणी के shares को खरीदेगा तो free fund में ये वाला पैसा इसको मिल जाता है यानि जब H limited सरिफ इसके company को shares के खरीदेगा तो ये वाला हिस्सा किसको पहुंच जाता ही यानि उसके shares वाले में से हिस्सा तो पहुंचता ही पहुंचता है और 7 के साथ उसके reserve वाले मे से भी हिस्सा पहुंच जाता है ना तो ऐसा profit जिसमें H Limited की कोई महनत ही नहीं है इसको बोला जाता है pre profit इसे क्या बोला जाएगा pre reserve profit ठीक है न प्री मतलब मेरे खरीदने से पहले ही किसी company ने पैसे को कमा लिया था तो इसको क्या बोला जाएगा प्री का अब प्री के case में हमेशा याद रखना है यानि मैं अगर pre profit की बात करूँ या pre reserve and surplus की बात करूँ pre profit बोल देता हूँ मैं simple word में बोल देता हूँ अगर कभी भी आपको pre profit मिलता है तो इस profit पे दो लोगों का अधिकार होता है सर किसका एक तो holding company का अधिकार होता है एच लिमिटेड का और साथ के साथ इसके उपर किसका अधिकार होता है एच लिमिटेड का लेकिन आप ध्यान दीजेगा एच लिमिटेड का अधिकार जरूर होता है लेकिन H Limited जब Consolidulate करता है Balance Sheet को जब Consolidulate करता है तो इसको reflect नहीं करता तो नहीं करता इसको नहीं करता जैसे कि अभी पिछले वाले सवाल में आपको दिखाते हैं पिछले सवाल में देखिए कि मेरा अधिकार था इसके उपर H Limited का अधिकार क्या इसके Reservant Surplus पर आ गया था क्या मैंने 60,000 रुपे अपने Reservant Surplus में Reservant Surplus के नाम से दिखाए गया नहीं दिखाए वो मुद्दे की बात by coincidence है कि capital reserve में भी same amount आगे लेकिन ऐसा होता नहीं तो यानि अगर सामने वाली company ने पहले ही profit या कोई reserve कमा के रखा हुआ है तो जब मैं तुम्हारी company को खरीदूँगा तो तुम्हारे वाले profit का सिर्फ हमें goodwill या capital reserve निकालने के काम आएगा और बागी का part जो है ना हम अपने profit में तो तुम्हारे profit जोडेंगे यह नहीं ठीक है तो यहाँ पर मैंने रिजर्व एंड सर्प्लस यानि profit का हिस्सा भी ले जाएगा नहीं company में profit का हिस्सा भी ले जाएगा नहीं company में जैसा ही नहीं company में जाएगा न तो यह दोनों चीजे h limited में show होगी समझे बागा लेकिन ये वाला h limited के अंदर show नहीं होगा समझे ये कौन सा profit था हमारा pre मेरे साब से pre समझ में आपको क्या है अब कहानी देखना थोड़ा सा लग बताई मैंने कहा कि company को company को एक चार दो हजार इकतिस दो हजार इकतिस कैसे आ गए ये दो हजार तेईस ये तो बहुत आगे चले एक चार मैंने इस company को इस company की balance sheet में बना देता हूँ इहीं पर एक small सा balance sheet बना लेते हैं और यहां share capital है एक लाग रुपय का और profit है profit है इस company का मान लेते हैं पचास हजार का profit कितने का इस company का समझ रहा और ये balance sheet मैं आपको इस date का दे रहा हूँ या तो फिर मैं questions के point पे चले जाता हूँ मैं questions के point of view से चला जाता हूँ मैं मैं यहां पर ही balance sheet बनाता हूँ इस date की balance sheet आपको बताया जा रहा है share capital एक लाख रुपए और profit मान लेते हैं 60,000 profit कितने का दे दिया मैंने 60,000 ये balance sheet इस date का दिया है मैंने लेकिन इस company को मैंने खरीदा इस date पे सर जब इस date पे खरीदा है आपने लेकिन मैंने concert relate क्योंकि concert relation का process इतनी जल्दी नहीं होता जब हम खरीदते हैं तो फिर सारे board of director मिलते हैं accountant मिलता है सारी entry करते हैं तो हमने सोचा के हम इसको इस साल मर्जनी करेंगे खरीद लिया ठीक है और हम इसको अगले साल करेंगे मज़ तो अब दिक्कत जब अगले साल करेंगे तो हमारे इस date पे balance sheet पड़ा हुआ और नीचे मैंने एक बड़ी सुन्दर सी adjustment लिख दिया कि सर प्रॉफिट जो था ना प्रॉफिट ओन एक चार दो हजार तेईस में हमारा बीस अजार रुपए का था यानि सहाब इस date पे मेरा जो प्रॉफिट था वो प्रॉफिट कितना था बीस अजार तो सहाब ऐसा क्या हुआ है कि इस date पे प्रॉफिट साथ होगे कौन बताएगा इस date पे मेरे प्रॉफिट जो थे वो थे बीस अजार लेकिन हमने पूरे साल क्या करा है सर पूरे सार मैंने काम किया है मैंने क्या किया है पूरे साल काम किया है पूरे साल और पूरे साल काम कर रहते तो हमें profit कितना दिखा बताईए 60,000 दिखा पहले कितना था हमारा profit तो ऐसा क्या हुआ बीच में जो कि यह 60 हो गया तो बड़ी सीधे सा अंसर है इसका कि भाई पूरे साल में कमाया तो होगा इसने यानि profit को कमाया गया यानि earn किया गया profit को है ला earn अब आपसे मैं यह जानना चाहूँगा earn करके इसने 60 कर दिया इसको तो अगर मैं बात करूँ कि earn करने से पहले यानि pre खरीदने से पहले का अगर मैं आपसे पूछू कि कितनी कमाई थी इसकी तो जवाब क्या होगा और खरीदने के बाद का क्या जवाब होगा बताएगा कौन बच्चा खरीदने के बाद कितना profit कमाया है कोई बताएगा कि खरीदने के बाद कितना कमाया है सर 40,000 कमाया है खरीदने के बाद कितना कमाया है 40 और बाद वाले को मैं simple word में बोल सकता हूँ क्या post बाद वाले को simple word में बोल सकता हूँ क्या post अब ये 40,000 किस ने कमाया है सर ये H Limited ने कमाया है 40,000 किस ने कमाया है सर ये H Limited ने कमाया है ये चालिस अजार H Limited ने कमाया है ठीक है ना अब चालिस अजार H Limited ने कमाया अब प्रॉफिट का जब distribution होगा तो क्या करा जाएगा हम समझेंगे तो पहले आपको इस वाले example में मैंने कुछ नहीं समझाया है बस इतना समझाया है कि pre profit क्या होता है और post profit क्या होता है और pre profit का क्या adjustment लगना चाहिए हमने ये सीख लिया अब हम post profit और pre profit दोनों को combine कैसे adjustment लगना चाहिए वो देखेंगे हम तो होना क्या चाहिए अगर मान लेते हैं पिछले वाले example को कि हमारा profit total कितना था balance sheet में साहब 60 हगा लेकिन 60 हगार में से तो दो टुकडे हो गए सर इसके एक हो गया किस नाम से pre के नाम से और एक किस नाम से हो गया post post की बात करें तो post का मतलब क्या होता है post का मतलब वो होता है profit जो कि company को खरीदने के बाद earn किया गया हो company को खरीदने के बाद बाद earn किया गया हो याद रहेगा और pre का मतलब क्या होता है जो company को खरीदने से जो company को खरीदने से जो ये याद रखिएगा क्योंकि बच्चे भूल जाते हैं मैं इसलिए हिंदी में लिखना हूँ कुछ चीज़े लिख देता हूँ ताकि याद रहे भूल जाते हैं जो company को खरीदने से पहले कमाया गया हो है न राइट यानि चलो एक point तो आपको clear हुआ sir क्या point clear हुआ कि pre वाला कैसे बनता है और post वाला कैसे बनता है sir pre वाले पे दो लोगों का अधिकार होगा हमेशा अगर fully holding company है तो एक ही का अधिकार होगा वैसे दो लोगों का किस का अधिकार होगा sir दो लोगों का pre वाले profit की बात कर रहे हैं हम shares वाली बात नहीं कर रहे हैं किस की बात कर रहे हैं profit की तो दो लोगों का अधिकार होगा एक holding company का भी अधिकार automatic आ जाता है और मैं थोड़ा से एक्जामपल में बोल दूं कि जो खरीदा है उसका 80% खरीद लिया आपको बताना है कि होल्डिंग कंपनी का इस पर कितना अधिकार है कि और सबसीडरी कंपनी का इस पर कितना अधिकार है सर कितने परसंट खरीदा है 80% तो 20,000 का 80% that is 16,000 इसका अधिकार है और चार हजार इसका अधिकार है जो प्री वाला पार्ट होता है ना इसको तो हम जो न्यू बैलिंग शीट बनाएंगे मैं न्यू बैलिंग शीट भी लिख देता हूं जो तो इसके अंदर शो नहीं किया जाएगा लेकिन सर जो यह वाला है ना यह वाला प्लस हो जाएगा जाके किसमें माई के अंदर और यह न्यू बैलिंशीट में जाएगा यह हम पहले भी देख चुके हैं जो प्री प्रॉफिट का हम नहीं यह देखा था ठीक है अब बात करते हैं सर पोस्ट वाली पर आ जाते हैं अब कोई बच्चा बताएगा पोस्ट कितना है रहाला कि पहले बता दिया तो मैं लिकि देता हूं सर आपने बताया ही था पोस्ट कितना है सर पोस्ट है 40 अब इस 40 पे भी दो लोगों का अधिकार होगा एक holding का अधिकार होगा और एक subsidiary का अधिकार होगा holding limited, h limited का और एक s limited का अधिकार होगा आप मुझे बताइए holding का कितना अधिकार होगा इस वारे profit को, क्योंकि ये जो बागी का profit है 40,000, क्या अकेले h limited ने कमाया है, दोनों मिलके कमा रहे हैं मेरा सवाल समझेगा, जो मैं पूछ रहा हूँ मैंने क्या पूछा, कि जो ये 40,000 कमाये हैं 40,000 जो कमाये हैं इसने extra, तो किसने कमाये हैं दोनों ने मिलके कमाये हैं अकेला h ने कमाये हैं क्योंकि यहाँ पे h ने तो सिर्फ 80% भागीधारी खरीदा है तो बाकी 20% वाले क्या बैठ के क्या कर रहे होगे, देख रहे होगे या वो भी काम कर रहे होगे काम तो कर रहे होगे न, ऐसा थोड़ी है भाई तुने 80% खरीद लिया तो हम बैठ जाते हैं अब क्या करेंगे, हैच बोलेगा में holding का कितना अधिकार है whatever amount जो holding का अधिकार निकालोगे तो 32,000 holding का अधिकार है और सर सबसेडरी का कितना अधिकार है सर 20% that is 8000 तो सर क्या इसका क्या treatment होगा अगर इस इसांपल को आगया बढ़ा दो तो इसका treatment भी समझा दो तो बहतर होगा बिल्कु समझाते हैं सर पहले प्री वाले में मैंने क्या करा था जो holding कंपनी के हिस्से में profit आ रहा था उसको इग्नूर कर दिया जाता है क्योंकि उसका पार्टी निया वो तो सारा mix करके valuation लगाया गया और ये वाला जो पार्ट है ना ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट हमारा खुद का profit कमाया गया है मेरी मैनस से है तो इसे new वाले balance sheet में यानि concertalate balance sheet में taken किया जाएगा सर किस नाम से taken किया गया है normal profit और अपने profit के अंदर add कर दो समझ रहे हैं और ये वाला जो है ना ये again MI के अंदर चला जाएगा क्यूंकि ये minority वाले का है तो इसे कहां ले जाएगा minority अगर मैं बोलू नई balance sheet में minority के लिए profit कितना जाएगा तो जवाब होना चीए 8000 और 4000-12000 लेकिन नई वाली balance sheet में holding का profit कितना जाएगा स्रिफ 32,000 ये वाला पार्ट सर balance sheet में नहीं जाता लेकिन हाँ इसे cost of capital में include करते हैं मैं भी ये शब्द यूज नहीं कर रहा cost of capital बाद में करेंगे इसको हम mainly calculation में यूज करते हैं किसमें यूज करते हैं सर calculation यहां तक क्या आपको funda समझ में है प्री और पोस्ट का क्या प्र 50-50 नहीं है भाई यहां पे 80-20 रखाता मैंने यहां तक logic समझ में आए कि ऐसा भी हो सकता है कि यहां company खरीदने के बाद मर्ज नहीं हुई अभी balance sheet मिले नहीं लेकिन उसके बीच में profit कमाली आ गया तो वो पोस्ट वाला माना जाएगा उससे पहले प्री वाला माना जाएग यहां तक clear है आपको बताईए तो आगे बढ़े एक सवाल ले लेते हैं इसके पर फिर हम यहां पर अभी भी नई balance sheet मैं आज सोच के आया हूं कि आज नई balance sheet बच्चों को दिखाना ही नहीं है और पुरानी balance sheet से सारा काम चलाएंगे और कल वाले class के अंदर सब कुछ नई balance sheet से करेंगे हां नए वाल आएगा क्योंकि समझे चलो मैं अगर आप बोलोगे तो नए वाले से मैं कर देता हूं इसको नए वाले से कर दिया जाए इसमें शेयर होल्डर फंड करेंट लाइवलिटी एसेट्स का है एसेट्स नहीं दे कि चलो कोई नहीं मैं इस कुछ न को complete कर देता हूं यहां संडरी एसेट्स डाल देते हैं कि क्योंकि जब तक एसेट्स नहीं होगा तो investment नहीं पता लगेगा investment नहीं पता चलेगा तो percentage नहीं पता लगेगा मैं अपने खुद एक कुशन बना लेता हूं ठीक है यह भी तेरा लाग होगा और यह कितना होगा इसके अंदर हुआ यासा कि 70% स्टेक खरीदा हुआ है 70% स्टेक खरीद लिया इसने यानि जो equipment इधर नहीं इसके assets में मान लिया जाए इस company का 60% ले लेते हैं तीन लाख shares खरीदे होगे हैं तीन लाख रुपे के shares खरीदे होगे हैं समझ महीं बात हो जाएगा बन जाएगा question तो नहीं balance sheet नहीं पुरानी पर ही काम कर लेते हैं सवाल में देखिए क्या कहता है कि इस company ने इसको 2017 में ही acquire कर लिया इस company के shares 2017 स्टार्टिंग में ही कर लिया लेकिन एस limited reserve stood 5000 और उस दिन इसके reserve में 5000 पड़ा था और surplus में 6000 पड़ा था जबकि अब वाली हम balance sheet में देखेंगे तो वह balance sheet है 31 March 2017 ultimately 18 होना चाहिए 31 March 2018 कहता है जिस दिन मैंने acquire किया उस दिन इसके पास reserve कितना था 5000 और surplus कितना था लेकिन अब के balance sheet में reserve कितना है और यह कितना है और यह कितना है surplus तो ऐसा क्या हुआ होगा फिर पैसा कमाया होगा इसने यानि यहां पर दोनों चीज़ा आगे प्रीवी और पोस्ट भी है ठीक है मैं यहां पर यह क्योंकि यह answer टेली नहीं होगा हमारा because of मैंने question थोड़ा सा change कर दिया ठीक है तो चलिए सर हम मैं आपसे यहां पर क्या पूछूँगा कि कितना goodwill आएगा और minority interest गुडविल और माने एक्जाम में यही question पूछा जाएगा गुडविल बताईए और इंटरिंटरिंटर्स यह capital reserve बताईए तो सबसे पहले हम क्या करते हैं पहले शियर्स को ले लेते हैं तो सहाब कि अब आजाते हैं इसके profit का थोड़ा सा कर लेते हैं जो करना है मैं profit क्या था तो इसका total profit दिखा जाएना है तो एक है यहां पर profit एक है कि एक है मारा profit एक मैं रिजर्व का करके दिखाऊंगा profit का मैं आपसे पूछूँआ ठीक है तर रिजर्व के अगर payment की बात करें तो रिजर्व कितने का था सारी हां पर रिजर्व देखा जाए आपका तो रिजर्व हमारा balance sheet के अंदर 20,000 अब इस 20,000 के दो टुकड़े हो जाएंगे क्योंकि इस सवाल के अंदर आपके pre-post भी है या नहीं है pre-post है क्योंकि एक तारी को कुछ और और बाद में कुछ और खरीदने के बाद कुछ और तो pre-post की बात आगे तो यहाँ पे आपने बताना है कि कितना part pre है और कितना part post है मैं सिर्फ एक part लेके चल रहा हूँ that is हमारा reserve तो पहले हमारा reserve सवाल में दे रखा है कितना था पांच हजार तो बाद का कितना होगा क्लेटी है किसी को दिक्कत तो नहीं है यहां तक समझ में आ रहा है अब इसके उपर दो लोगों का अधिकार और इसके ओपर भी दो लोगों का अधिकार यहां पर भी holding का अधिकार और और यहां पर भी holding का अधिकार और अब holding और इसके बीच का जो percentage आप अगर निकालते यह कितने % अधिकार है तो भय या 5 Kath में से आपने 3 wallet खरीद लिये हैं किस में से पांच लाग में और इंटू हंडिड करोगे तो आपको एक सर्टेन परसंटेज पता चले जाएगा कि कितना अधिकार उसके जमा रखता है कितने परसंट ले रखता है तो अब पांच हजार का सिक्स्टी परसंट आएगा तेट इस तीन हजार और ये और ये पंदरह हजार का सिक्स्टी परसंट होगा नो हजार और शे हजार तो आप मुझे जवाब दीजेगा जो मैं पूछूँ आँ आप मुझे जवाब दीजे रहे हैं ठीक है क्या जवाब देंगे आप तहाब यहाँ पर जवाब दीजिए आप कि हम यह वाला प्रॉफिट क्या नहीं वाली बैलेंशीट में जाएगा क्या ये वाला profit नई balance sheet में जाएगा यस और नो में बता दिए जो मैंने कहा कि ये वाला profit नई balance sheet में जाएगा ये नहीं जाएगा सर होल्डिंग और मानेटी में distribution करेंगे हम तो होल्डिंग और subsidiary कैसे नहीं जाएगा नहीं जाएगा यस capital reserve नहीं भाई ये capital reserve का part नहीं है इसे हम लेके नहीं जाएगे सिर्फ हम सिर्फ समझ रहे हैं अभी मैं बोल रहा हूँ balance sheet के अंदर क्या उठके जाएगा जबावे नहीं अब ये वाला profit क्या balance sheet में जाएगा yes और ये वाला किस नाम से जाएगा minority interest क्या post वाले में ये वाला profit balance sheet में जाएगा yes जाएगा किस नाम से same नाम से जुड़ जाएगा क्या ये वाला profit balance sheet में जाएगा yes किस नाम से जाएगा यानि देखा जाए तो ये फ्री फंड का profit मिल गया तो हमने इस company को भले ही 3 लाग का payment किया है 3 लाग का share खरीदा लेकिन इस company में हमें extra और क्या मिला है 3,000 रुप ये किसकी बात थे reserve की ऐसे ही हमें किसका treatment करना पड़ेगा profit में तो ये भी मैं करके दिखा देता हूं सर इसके भी दो हिस्से हो जाने न इसके भी दो हिस्से हो जाएंगे क्योंकि profit में भी क्या है प्री और तो प्री में कितना है सवाल खुद ही कह रहा है 6,000 और पोस्ट में आपको निकालना पड़ेगा बताइए पोस्ट में कितना होगा 50,000 में से 6,000 गए तो एक बच्चे का भी doubt है था सर अगर प्री वाला ये सब minority को भी बटेगा subsidiary वाले को भी मिलना है तो कैसा holding company holding company का मतलब ये नहीं होता कि हम उसके सारे का सारे share ले ले और मेरा पूरा कब्जा है भाईया मेरा उसमें majority stake का सब चीज में लुगा और जो मेरा majority नहीं है भाईया तू देख ले तू अपना अलग अलगता ले ये रहता है चलो अब इसके भी दो हिस्से हो जाएंगे किसके पास ये pre है और ये इसके दो हिस्से हो जाएंगे किसके होंगे एक होगा holding एक होगा subsidiary इसके भी दो हिस्से हो जाएंगे एक होगा holding एक होगा subsidiary तो अगर मैं holding की बात करूँ तो हमने कितना खरीदा था सर 60% खरीदा थो तो इसके में से 60% मिलेगा that is 3600 और यहां कितने जाएंगे 2400 इसमें से कितना जाएगा फिर से 60% निकाल लेंगे 44000 का 60% 26400 और यहां पर कितना जाएगा माइनेस कर देंगे 17400 ठीक है 17400 अब आप मुझे बताईएगा क्या यह वाला प्रॉफिट बैलेंशीट में जाएगा मैं क्रॉस और टिक लगाऊँगा बस ठीक है क्योंकि जगह नहीं है आप मुझे बताईएगा यह वाला प्रॉफिट जाएगा क्या बैलेंशीट में नहीं जाएगा क्या ये वाला profit जाएगा balance sheet में किस नाम से My merlining क्या ये वाला profit balance sheet में जाएगा Yes, किस नाम से क्या ये वाला जाएगा हमारा Yes, minority manifest अब हमें क्या करना है पहले हम minority को total कर लेंगे, जहाँ जहाँ MI आया है वहाँ पे minority का total करके निकाल देंगे तो minority का सब 2,00,000 रुपे तो minority का था ही और इसको plus मिल जाएगा किसमें reserve में भी इसका हिस्सा होगा और plus इसका surplus में भी इसका हिस्सा होगा जो कि जोडेंगे तो अगर reserve में देखा जाए तो 2000 और इधर भी आ जाते है 6,000 यानि total देखा जाए तो 2000 क्योंकि minority वाला तो भीया बोलेगा मैं तो पहले भी वही था अब भी पहले भी मेरा अधिकार था अब भी मेरा अधिकार है तो 6000 तो reserve में इसका अधिकार कितना होगा 8,000 और अगर मैं profit की बात पर हूँ तो पहले कितना था 2400 9,000 समझ रहे बात 9,800 तो अगर हम इसको देखें तो 27,800 तो minority के अंदर कितना जाएगा 27,800 तो ये जाएगा और दो लाग ये जाएगा टोटल चला जाएगा लाइबरेटी में 27,2,27,000 समझ रहे बात टोटल 27,800 दिपते ने जवाब दे दिया पहले यहाँ तक देखो जितना मैंने पूछा है सवाल सिर्फ उसको फोकस करके आप देखना है कि ये वाला पार्ट समझ में आए नहीं है तब मैं आगे जाऊंगा जो capital reserve बच्चे पहले बोल रहे थे तो 17,600 आएगा सर, S में, पोस्ट में 17,600 आएगा S में, यस यह पोस्ट वाला है लेकिन यह सबसीडरी के लिए है तो minority में तो जाएगा ही 17,600 मैंने गलत ले लिया कि अच्छा, नहीं, 17,400 यह गलत calculate कर दिया साइद बच्चे यह कह रहे है मुझे लगता है 24,000 into में, 40%, अच्छा, 17,600 चलिए, चलिए, वो calculation mistake होगी, 17,600 और यहाँ पे भी आजाएगा हमारा 17,600 17,600 और यह आजाएगा टोटल टोटल फार्मेट में 20,000 और यह आजाएगा हमारा 28 लीजिए जी आपने बोला, मैंने ठीक कर दिया 28 वो मेरी गलती हो गई थी समझ में आना चाहिए देखो, जो बच्चा देख रहा है कि सर यह जाना चाहिए, इस तरीके से जाना चाहिए, मतलब समझ में आ रहा है जिसको समझ में नहीं आ तो बोलेगा, हाँ सर हो गया, टोटल कर लिए 28,000, सर प्लीज एक बार पूरे पोस्ट लास्ट में, हाँ लास्ट में कर देंगे, पहले अभी यहां तक देखे, समझ में है, अब मुझे यह बताईए, कि मैंने सामने वाली कंपनी को खरीदा है न, पूरा नहीं खरीदा, जो भी खरीदा, और खरीदने के लिए मैंने उसको क्या दिया, सर, एक्यूटी शेयर तो कितना रिजर्व फ्री में मिला, आप इधर देखिए, पोस्ट वाला रिजर्व फ्री में नहीं मिला भाई, वो तो मैंने कमाया है, तो कौन से वाला रिजर्व इसको फ्री में मिल जाता है, कौन से वाला सर्प्लस इसको फ्री में मिल जाता है, प्री वाला, तो देखा पर जाएं, तो टोटलिंग के अंदर 3,00,00,00,000 4,00,000對吧 तो हमें 3,666,00 रुपए का सौदा मिल गया 3,66,00 रुपए का समान मिल गया बदले में हमने payment कितना किया बदले में हमने payment कितना किया उसे, investment कितना किया सिर्फ और सिर्फ मात्र तीन लाक रुपए तो देट इस 6600 रुपीज का हमारा क्या आ गया यहां पर क्या आ गया 66 का समझ में रही है बता आपको ठीक है ना 66 का क्या आ गया हमारा यानि अगर आप से मैं सवाल में पूछ हूँ यहां पर वैसे हलाकि गुड़ विल है क्यों कुछ रहा होगा बीच में मेरे सवाल थोड़ा सा यह मैंने रीचेंज करा तो हमें दो चीज पूछा जाता है और जो यह वाला प्रोसेस करते हैं इसको बोलते हैं कॉस्ट आफ कंट्रोल के आपका कंट्रोल करने का कॉस्ट क्या पड़ा तो भाईया हमने फायदा कर लिया च्छाट सो रुपे का एक पते सज़ाइगा कौन बच्चा बताएगा सोच के बताने रिजवन सब्स हम कुछत रिजवन सब्स हम अपनी वाली तो है ए मेरी भाई मेरी अपनी कुछ भी नहीं है लेकिन व जब सवसीडिरी कमपणी को था तो जो मैंने कमाया था तो मेरा पूस्ट वाले में संब्सक्राइग। जो कि हमारा profit में से पोस्ट वाले में जो मैंने टिक लगाया था वो जोड़ा जाएगा देट इस 2726,400 रुपए इसके बाद एक MI भी दर आ जाएगा हमारा सिंपल सी बात है मैं नीचे लिख रहा हूँ MI यहाँ पर क्योंकि आना यहाँ पर के बाद हमारा टू पॉइंट बन जाता है माई का तो मैं अगर मैं यहीं पर लिख देता हूं चलो अगर MI की बात करूं तो MI आपने बताया मुझे कितना आएगा हमारा 2,00,00, समझने बात को साथ के साथ capital reserve भी यहाँ पर आ जाएगा मैं थोड़ा उधर इधर लिख रहा हूं लेकिन आपको मैं totaling करके बता दूँगा और प्लस इसका trade बेवल भी मेरा ही माना जाएगा that is मेरा trade बेवल कितना हो जाएगा तीन और दो पांच दो लाख दो लाख है न और पांच धाई लाख इधर का total done assets में से बस एक point हटा दिया जाएगा assets तो हमारा सारा होगा जैसे कि 13 और 6 उननेस होना चाहिए 19 लाख 20,000 होना चाहिए लेकिन इसमें से एक 3 लाख रुपय का cancel out हो गया तो ये कितना बच गया हमारा 17,000,000 आप इन सभी के total को check कर लिजे क्या ये 17,000,000,000 बन रहा है या नहीं बन रहा है चेक कर लेते हैं क्या था सर 66,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 और दाइलाग तो आप देखेंगे 16,20,000 और क्या रहे गया हमारा 16,20,000 1,00,000 रुबे क्या रहे गया Profit रहे गया अच्छा 66,00 10,00,000 9,00, 1,00, 26,000 2,00, 28,000 6,00, 23,00, 29,20 इसमें से कैंसल आउट हो गया तो हमारा बच गया 17,00, 3,00,000 होगा न, 6 होगा 16,20, ठीक है न तो आप टोटल करेंगे तो यह 16,20 ही बनेगा 9,00, 1,00, 26,00 और प्लस में 2,00, 28,000 और आप देखेंगे 5,00, तो हमारा 16,20,000 ठीक है तो यह देखो मैंने बहुत रफली किया है आप इसको और अच्छे से जाना चाहते है तो नहीं वाली बैलेंशीट में इस चेप्टर को सीखने के लिए आप जी डिख वंगंव पास अप्लोट में पास के अप लोट हो जाए गा सब चीजे आ जिखने आज आज आगा आज आप जितना मैंने कर आया है आप वाल उसको देखें robot उसको और वह सारे Savory को क्ना करना है बिन देखेंए करना है और वही कॉमन डेट वाला वही अन्रिलाइज प्रॉफिट वाला और एक दो पॉइंट और आ जाएगा चाहिद उसमें ठीक है ना आप में एड कर ले तर एड करते टाइम पर ध्यान रखता है कि जो इन्वेस्मेंट और जो लाइबलेटी कैंसल आउट उसको तो एड नहीं करेंगे दूसरा प्रॉफिट में प्री और पॉस्ट का कॉंसर्ट देखा जाएगा कि क्या आएगा और क्या नहीं आएगा क्लिया I passed you last class तक हम पुरानी holding की कर रहे थे अभ देखिया हमारा हमने क्या क्या कर लिया था इक ओरично व्यटे लिया था 더माने इंटरेante इंट्रस्त क्या होता यह सारी चीजी आज एक कुछन करेंगे जिसके अंदर मेजर पॉइंट होगा हमारे लॉस का मेजर होगा लॉस का चलिए स्टार्ट करते हैं दब बैलेंशीट एच लिमिटेड सबसेडरी एच लिमिटेड जो बैलेंशीट है इसके अंदर देखा जाए आपको सारी जानकारी गीवन है हमें मेजरली पहले ये चेक करना होता है और यहां पर दे रखा है इसने कि इसने क्या करा इस कंपनी के 4000 शेर खरीद रखे हैं और कितने का खरीद हैं सर 4000 में यानि एक रुपए का एक शेर है 4000 में और जबकि इसके कितने थे 6000 तो सारा फुली नहीं है इसका कुछ पार्ट लिया है मेजर बात कुछ बच्चे पूछ रहे थे सर बीच में होगा तो एक 30 सप्टमबर को खरीद आ गया ठीक है 30 सप्टमबर के बाद आगे कहता है के 2016 और दा प्रॉफिट आपका लॉस एस लिमिटेड शो अल लॉस और साल के 2016 वाले साल में यानि स्टार्टिंग में लॉस दे रखता है हमें कितने का 3000 रुपे का विच वॉस रिटन फ्रॉम आउट अफ दा प्रॉफिट अंड दूरिंग द इयर जिसको हमने प्रॉफिट से कंपनसेट करना है और प्रॉफिट अंड यूनिफॉर्मली प्रॉफिट पूरे साल में हम एक ही तरीके से कमाते है प्रप्रेयर बैलेंशीट कंसोट अलेट तो हम पहले वर्किंग नोट कर लेगे और उसके बाद फिर हम बैलेंशीट बना लेगे तो हम बैलेंशीट यहीं रखेंगे खुड़ा खुले में वर्किंग नोट करेंगे तो बैटर रहेगा ठीक है यह जो डेट है यह एक चार है ठीक है और यह जो डेट है वो 31 तीन है करेक्ट चलिए साथ डेट है मतलब जो भी साल का एंट है मैं तो डेटा ऐसे ले रहा हूँ सवाल में क्या कहता है कि हमारे पास जो यह बैलेंच शीट है वो साल के एंट का बैलेंच शीट है जो आपको यहाँ पे जनर रिजर्व दिख रहा है वो तो होल्डिंग में है सबसीडरी के अंदर सरप्लस देखिए अठारा सो रुपे का है प्रॉफिट तो सर यह किस डेट का प्रॉफिट होगा कौन बच्चा बताएगा एंड का प्रॉफिट होगा है न तो यानि यह यहाँ पे हमने अर्न कर रखा है इस डेट पे हमें पता है कितने कमा रखें मैंने अठारा सो रुपे चलिए सर एक लाइन देखे क्या कहता है हमने कमपनी को 30 सप्टमबर 2016 में खरीदा है यानि कमपनी को खरीदने का यानि एक्वाइर करने की बात करें तो मिड में यानि इससे पहले सारा का सारा कोई राइट नहीं था इसके बाद दो लोग आ जाएगे इससे पहला अकेला कमपनी चल रहा था और इसके बाद कमपनी को खरीद लिया गया तो इससे पहले के जितने भी प्रॉफिट होंगे आपके आप बताइए इससे पहले के जितने भी प्रॉफिट होंगे इससे पहले को भी दूख से बाठते हैं लेकिन पोस्ट वाला सब कुछ बैल इन शीट में जाता है और प्री वाले में सब कुछ नहीं जाता सरिफ ना फार्फ जाता है ठीक है तो प्री के अंदर ठीक है अब हम पता कर लेते हैं साहब आगे कहता है इसका कहने का मतलब है कि भाई सहाब इस डेट पे लॉस था यहाँ पे क्या था लॉस था कितने का लॉस था 3000 अब कौन बच्चा बताएगा मुझे कौन सा स्टूडेंट बताएगा देखते हैं कि पहले तो 3000 का लॉस था और साल के इंड में 18,000 रुपे कौन बताएगा साल के डुरेशन में कितना प्रॉफे कमाया है बताएए सिंपल सा सवाल है मेरा देखें आप क्वाडिनेट करिएगगा मैंने कहा यहां 3,000 रुबे का क्या है लॉस आ यहां पर 4300 बाभाफिट तो 18-800 का profit, 18-800 का profit कैसे हुआ, बताइए, कैसे हुआ 1800 का profit है, मान सुआ, तो फिर 48-48, बिल्कुल सही, 48-48, कितने, 48-48, क्योंकि हमने क्या करा होगा, इस loss को पहले हम चल रहे होगे, loss को ले के चल रहे होगे, ध्यान से देखिएगा, loss को चल रहे होगे, यहां loss है मेरा, टिक- loss के बाद, जब हमने loss को पूरा compensate करा होगा, तो फिर मेरा 0 हो गया होगा, balance, यानि no profit, no loss, फिर हम क्या कर रहे होगे, फिर आगे मेनत करते गए, मेनत करते गए, करते गए, करते गए, करते गए, करते गए, करते गए, तो 18-100 कमा पाए, तो अगर मुद्दे की बात आप से में बढ़ जाएगा यानि मन्त के रेशो में बाठ देते हैं तो यह च्छे महीना हो गया क्योंकि यह कहता है कि 30 सप्टेंबर की बात चल ड़ी ती सप्टेंबर को खरीदा है तो इधर का छे मेना इधर का छे मेना तो मुझे जवाब दीजिए कि अगर हम बोलता है कि पूरे साल में एक जैसा प्रॉफिट कमाया गया तो पूरे साल में आपने कमाई कितनी है पूरे साल की अर्निंग देखी जाए तो अर्निंग पूरे साल की अगर हम यहां से यहां तक अर्निंग की बात करें ठीक है ना अगर ह यहां से यहां तक earning वैसे आपने actual में कितना किया हुआ है तो 48 की earning दो भाग में बाटगेंगेत hoş है तो यहां से यहां तक की earning कितनी रहेगी बताओ इस duration का इर्निंग कितना होगा तो जवाब है सर इस duration का बताएंगे इसके बारे में बताएंगे क्योंकि आज मैं कुछ और भी डिसकस करने वाला हूं आप लोगों के साथ सारी चीजे पर मैं काम कर रहा हूं और आपको कल से सारी चीजे डिलीवर होने लगे जिन्होंने कोई डरने और या घबरानी की जुरत नहीं है उसके उपर मैं पूरी मेहनत करने वाला हूं होल्डिंग वाले चप्टर मैंने अल्मूस्ट रिकॉर्ड कर दिया है तो होल्डिंग डाल दूँगा जो रिकॉर्डिंग से देख लोगे है अब क्लियर है दीपक जैन कहता है सर यहां तक क्लियर है प्लीज रिपीट कर दो समझ नहीं आया है सिकता के कहना है सर रिपीड करदो समझ में नहीं आया है क्या है तो यह three प्री और पोस्ट में बाटना है कंपनी को 30 सेप्टेंबर को हमारे द्वारा खरीदा गया था तो 6 महिने और 6 महिने बट रहे हैं तो आधा प्रॉफिट यहां का होगा आधा प्रॉफिट यहां का होगा सीधी सी बात है तो 2400-2400 आ गया अब इस साल का हम एक्चुल प्रॉफ की करें किटना लॉफ हो गया यहां पे एक्च्वलड देखा जाए तो सर यहां से यहां फुस्टफ में तो हमारे 600 लॉफ में ही ही रहे थे फ erstar kाण्भ में हमें 600 रूपए क्या कर रखा है लॉफ कर रखा हैं तो अगर जो होल्डिंग कंपनी है प्लिंग कंपशन में आध खरीदे और जो 4000 खरीदे वो हो गया होल्डिंग का हिस्सा और 2000 नहीं खरीदा वो हो गया सबसेटरी का परसंटेज के टर्म्स में निकालना चाहते हो तो कैसे निकालो के भाईया 4000 डिवाइड़ बाई 6000 गुणा में 100 कितने पर्तिशत खरीदे हैं वो भी चेक कर लेते हैं 4000 डिवाइड़ बाई 6,000 इंटू में 100 तो 66.66666666666% खरीद लिया यानि 50% से अब खरीद लिया या फिर आप रेशो कर सकते हैं और 2 इस टू 1 का रेशो हमारा बन जाता है यहां पे तो सारी चीजों को हम बाट देंगे 2 इस टू 1 के रेशो के अंदर तो साहाब यहां पे इस प्रॉफिट पे दो लोगों का अधिकार हैगी नहीं इस प्रॉफिट पे कितने लोगों का अधिकार दो लोगों का एक माइनेटिटी इंट्रस्ट और एक बोलो एक तो होगा होल्डिंग का अधिकार और एक होगा हमारा सबसीडरी का अधिकार सर होल्डिंग का कितना अध तो दो बटे तीन तो इसका मतलब सर इसका 400 रुपय अधिकार और इसका कितना अधिकार 200 यह लॉस है यह एम आई का लॉस आ ठीक है अब इसके उपर आ जाते हैं इसमें भी तो दो लोगों का अधिकार होगा दो लोगों का राइट होगा एक वोल्डिंग वाले का और एक सब आप दे पाएगा जिसने नहीं देखी वो नहीं बता पाएगा सीदी सी बात है तो मुझे बताना अगर देखा जाए तो होल्डिंग का अगर देखा जाए तो दो टू इस्टू वन तीन आठ सोला सो और यह आ जाएगा हमारा आठ सो मैंने रेशियो में बाढ़ दिया और कुछ ज़्यादा नहीं किया है बताएगा यह वाला प्रॉफिट के नई वाली बैलिंशीट में जाएगा जाएगा यह वाला मैने रेटरी इंटरस में जाएगा क्या यह वाला प्रॉफिट लॉस जाएगा मैने रेटरी इंटरस में जाएगा क्या यह वाला प्रॉफिट बैलिंशीट के अंदर जाएगा जवाबें नहीं जाएगा यानि pre-acquisition profit कभी भी balance sheet में holding वाला नहीं जाता minority वाला तो सारा ही सारा जाता है चलिए सहाब अब इसके बाद हमें दो काम करना है एक निकालना है cost of control अब एक निकालना है हमें cost of control सर निकालना सीखी लोग cost of control कैसे निकाला जाते हैं यह table बना लेते हैं क्योंकि exam में आपसे cost of control निकालने को पूछा जाएगा सिर्फ और सिर्फ हो सकता है तो सबसे पहले हमने क्या-क्या खरीदा वो देख लेते हैं हमने equity share capital खरीदा और equity share capital जो खरीदा वो खरीदा मातर और मातर कितने का 4000 रुपए का मुझे तो data याद हो गया है आप भी देख लिजे मैंने कितने का खरीदा 4000 रुपए का तो मैं पहले देख रहा हूँ equity share 4000 का खरीद लिया और उसके साथ मुझे loss free fund में मिल गया loss कितने का मिल गया मुझे 600 रुपए में तो net value देखा जाए तो मेरे पास समान जो मिला 3600 का जिसके बदले मैंने payment किया paid किया और paid हमेशा पता है कहां से मिलेगा sir paid हमेशा मिलेगा इसके holding company के अंदर जो दे रखा है ना ये payment ये payment है तो payment कितना किया आपने payment sir 4000 किया इसका मतलब 3600 के समान के बदले आप payment कर रहे हो 4000 क्या इसका मतलब क्या समझे क्या समझे क्या समझे इस company का होगा कुछ ना कुछ तो goodwill तो यहां cost of control में यहां पर 400 रुपए आ गया goodwill particular इसे बोलते हैं यानि cost of control यही निकालने को आ सकता है दस नंबर में और यह तब तक नहीं निकाल सकते जब तक यह पूरा का पूरा जंजट ना समझ में आए ठीक है अब इसके बाद चलिए अब हम भी कशोष से ऊजब करते हैं फटाफट से में कंशोड डुलिट बैन चीट के लिए छोटा सा थोड़ास करूगा वाट यह क्योंकि हैं सारे सवाल जितने उनाय उत्हूर्मेट तो अखर म से करेंगे कि हम नोट नहीं बनाने वाले नोट में यहीं पर अज्जस्मेंट करते हूं आप उसका नोट बना सकते हैं क्योंकि आपने फाइनल अकाउंट करा हुआ है तो आपको समझ में आ जाए भाई यह इसका नोट नहीं बनाया जखे की कारण ठीक है नोट अमाउंट सर यहां पर है हमारा बैलेंश शीट बैलेंश शीट और डेट भी डालना है जो भी डेट है हमारा एजन डाल दोगे यहां पर पर्टिकुलर और सबसे पहले में ब्लैंक फॉर्मेट बना लूँगा जैसे की परस्ट पार्ट एक्वुटी एंड लाइबलिटी एंड सेकिंड पार्ट क्या आएगा एसेट्स अब इसके अंदर सारे पॉइंट से लिख लेते हैं फटा-फट से इसके अंदर फॉर्स पार्ट आएगा शेयर भूल्डर fund इसके अंदर A और B पार्ट आ जाएगा इसके अंदर A पार्ट आ जाएगा share capital B पार्ट आ जाएगा reserve and surplus दो ही चीज़ होती है और इसके अंदर एक और पार्ट आ जाएगा minority interest का ठीक है न तो second point लिख लेंगे हम minority interest MI second point क्या लिख लिए minority interest इसके बाद सर इसके अंदर और आएगा हमारा जैसे दूसरा पार्ट आ जाएगा क्या नोन तीसरा पार्ट बने गई गई है थर्ड पार्ट बन जाएगा नोन current liability जिसके अंदर डिबेंचर वगएरा होंगे अगर है तो और चौत्था पार्ट बन जाएगा हमारा current liability current liability के अंदर क्या क्या हो सकता है वही आपका trade people creditor and etc जो भी दे रखा उसके according लिए तो चलिए सहाब इसको थोड़ा नीचे shifting करेंगे assets के अंदर अब आ जाएगा हमारा first part that is known current asset इसके अंदर भी points बन जाते हैं सर क्या point बनेगा इसके अंदर ए पार्ट बनेगा हमारा fixed assets एक फिक्स एसेट्स के अंदर भी पार्ट बन जाएगा सर क्या पार्ट बनेगा रॉमन में बन जाएगा प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्विपमेंट और दूसरा पार्ट बन जाएगा इंटेंजिबल एसेट इंटेंजिबल एसेट्स बन जाएगा ठीक है इसके बाद और कुछ होता नहीं है इसके अंदर मिजरली दूसरा नोट आ जाएगा सर दूसरा नोट किसका आ जाएगा सेकेंड नोट आ जाएगा सेकेंड नोट हमारा आएगा किस चीज़ का बताओ हमारा आ जाएगा कर current assets के बाद क्या आएगा current assets के अंदर आपका मेजरली क्या क्या होगा देखो investment होगा inventory होगा whatever बहुत सारे चीजे मैं देख लेता हूं, एक common बना लेता हूं मैं और क्या क्या हो सकता है land inventory data, bills paper, cash and cash equivalent लिख लेते हैं और इस chapter को बिना balance sheet वाला chapter करे कोई बच्चा ना करे नहीं तो बहुत दिक्कत होगी सबसे पहले A part क्या था हमारा inventory वैसे तो आपका था current investment लेकिन वो तो होगा नहीं B part डाल देते हैं trade receivable and C part डाल देते हैं किसका सर cash and cash equivalent और D part last में डाल देते हैं other इससे ज़्यादा नहीं हो सकता इससे ज़्यादा नहीं हो सकता थोड़ा जगह बचाने के लिए हमने इसको छोटा कर दिया don't worry about it question को कर देंगे इसको कर देंगे बढ़ा चलिए मैं पूरा पहले एक फार्मेट बना ले तो फिर तो फटा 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 इसके इसके इंदर करते जाए सभी को questions बगएरा बिल्कुल साफ साफ neat and clean दिख रहा है और मुझे इसको करने दीजिए एक काम और एक काम क्या बस दो मिनट दीजिए का मुझे एक ही यह है इसका और इसका माउस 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 एक है इसका आज का बिल्कुल बिल्कुल आज का first question है यह आज बस मुझे काम करने दीजिए मैं सारे copy कर लूँ ताकि आप ते लिए जल्दी जल्दी मैं सवाल कर पाऊं कि मुझे बनाने में time लगता है और इसलिए मैं हर पेज पर copy कर लेता हूं ताकि बस concept कराया और फिल कर दिया है चलिए सब्सक्राइब कि आज आज आईए copy कर लेते हैं इसको कि और हो कि सिर्फ इसको copy करना है ना का ची कर अच्या कि कूए रावाई यह इस is पेज पर जरथ नहीं हैish परेज़स पर क्रते हैं कन्ट्रोल वी ए आया क्या चलो और पीज़सम पर जे नहीं साम आudet ganze यह तक इसस पर जॉरत पड़ेगा Georgetown week अ है चलिए इस पर जो बिंस्सॉरत पड़ेगा संट्रॉल बस और पेज बना लेते हैं इस पेज पेज पड़ेगा कंट्रोल भी हम पहले पेज बना लेते हैं था कि आगे दिखत ना हो है न इस तरहे लिए आते हैं उतनी दूर जा रहा हूं चलिए बहुत इतना है ना अब इसको हटा दिए अब जहां जगहें जिसकी उसको हां पहुचा तुम इधर चले जाओ सर तीन अजार का लॉस 246 मंत चोबिसटो सिक्स मंत च्ष्थण रूप्य लॉस अभी भी बचा है यह श्रू रूप्य लॉस बचा हुआ है लेकिन उसको हमने अट्जेस्मेंट मार दिया है उसको अट्जेस्मेंट कर दिया है वहो कितने सारे पेज होगे हैं एक मिना टेक मन भाई कहा जा रहे बस यहां पर बच्चे कहने सर आपने जो यह लिखा है तो यह 600 का लॉस तो बट गया और जो 200 का लॉस है माइनेरेटी में आगे माइनेस करेंगे चलो अब हम एक क्या करेंगे एक तो यह निकाल दिया दूसर में आप से मेरे को जहां तक लगता है अगर पिछले बार वाला पेपर सेटर हुआ तो तो आपका पेपर अच्छा चला जाएगा क्योंकि मैं उसके हिसाब से भी सारे चीज़े करा हूंगा और जो बच्चे नहीं पढ़ रहे वह तो लोट पोट हो जाएंगे पेपर सेटर के उपर डिपेंड करता है कौन है भाई साहं चलिए में सबसे पहले क्या लोगे सर शेयर ले लोगे है ना और शेयर कितने का था दो हजार 4 तो वहाई ले गोलिए वकां दो हजार थीक है उसके बाद क्या होगा इसका Осयना मियुट पहले पीमी का लॉस मिया कितना इसका 200 500 अर पोर्वर्य में पोन्च का प्रॉ मपिस कितना ऐट इस रूपिय्सकों रूपिये ब्सक्तिया किइ मायार सब्रवागे कि किसके पीछे को है अरे मांट गलत लेखे लिए है फट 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 अबन से बताईए कियर कैपिटल में ऐसका शेयर कैपिटल लेंगे नहीं जी नहीं बस अपना लेगे अपने से मतलब रखेंगे तो शेयर कैपिटल में नूट नमबर वन डालीएगा बाकि जुरॉत नहीं अब नोट बना सकते हैं, मैं यहीं पर detail करूँगा, तो sir, सरिफ और सरिफ, मात्र 10,000, reserve और surplus में, जी मेरा वाला तो दोनों ही होगा, मेरा वाला reserve भी होगा, मेरा वाला surplus भी होगा, तो चलिए, मेरा वाला पहले ले ले लेते हैं, मेरा वाला कितना 4,000, और प्लस 4,000, यह होगया holding का, मैं एकी साथ कर रहा हूँ, वैसे अलग-अलग होना चीए, पूरा नोट बनना चीए, मैं अलग कर रहा हूँ, और प्लस, जब subsidiary से लिया तो क्या होगा, क्या हमें subsidiary में से कुछ profit इसमें जोड़ना चाहिए, क्या subsidiary में से कुछ profit जोड़ना चाहिए, यह हाँ, यह balance sheet के अंदर जाएगा, that is 1600 रुपे, तो सिर्फ 1600 रुपे जो हमने subsidiary को acquired करके किया है, तो total हो जेंगे 8,008 और 1696 रुपे, सर MI कितना आएगा सर, MI निकाल लिया है हमने 2600 रुपे का, तो यह MI आजाएगा 2600 रुपे, देखे कितना आसान है, non current assets है नहीं, चलो छोड़ो, trade payable, दोनों जोड़ देंगे, trade payable में कोई कहानी आई नहीं, current library में, तो यहाँ लिख दिया मैंने trade payable, trade payable, trade payable की कहानी में कुछ भी नहीं है, दोनों को जोड़ दिया जाए, 2000 और प्लस, और यह सारा note में करोगे न, तो बहतर है, 4200, बस खतम, yellow total, कर लेंगे, assets में PPE, PPE में तो सब कुछ जुड़ेगा भाई, यह भी जुड़ेगा और यह भी जुड़ेगा, कोई बात नहीं, तो 16 और 10, और investment यह तो लिया नहीं जाएगा, cancel out हो जाता है, clear, अब चलिए, क्या intangible assets बना था, चेक करना होगा, COC, यानि cost of control से, जी हाँ, goodwill बना था, तो goodwill भी आ देगा, 400 रुपे, और भईया सवाल में कुछ है इनी, मैंने format इसलिए बना दिया, के हर एक format पे काम आ जाएगा, आपको इसकी जरुरत नहीं है, तो बनाने की कोई अवस्चक्ता नहीं है, तो फटा-फट से कर लेते हैं, कितना आगे 26,000, 400, इसका भी total करिए, 26,000, 400 ही बैठेगा, तो देखे 26,000, सवाल खतम, लॉस वाला पॉइंट भी कर लिया, प्रॉफिट वाला था, ये लॉस वाला पॉइंट भी हमने कर लिया है, सर क्यूं एड किया, आपने 16,000 रुपे, सोफिया, 16,000 रुपे, इसलिए एड किया, क्यूंकि पोस्ट वाला प्रॉफिट, हमेशा, balance sheet के अंदर add होगा holding company का हिस्सा post वाला profit हमेशा add होगा holding company का हिस्सा normal reserve and surplus के अंदर ये last class में बें discuss किया अगर last class में कुछ miss हो गया होगा तो अभी में ने बता दिया clear है COC समझा दो COC cost of control cost of control में देखो मैंने उस company के कितने 50% हिस्सेदारी खरीदी थी सार उस company के आपने 60.666 यानी 1x6 खरीदा था तो जिसमें से 1x6 खरीदा और 2x6 हो गया ये 2x6 जितना भी हमने खरीदा उस company का तो उस company का equity इतने का खरीदा और सिर्फ shares नहीं खरीदा उस company का loss भी मेरे capital रिजब और यह एकाप असान सवाल चले अगले सवाल पर चलते हैं यह अभी मिल जाएगा अभी आप जाओगे न तो सबसे पहले जाके काजने को बोलना कि इसको सबसे पहले जाके upload करें यह video को 600 रुपे loss कैसे आया अभी भी प्लीज बता दो सर 600 रुपे का loss 600 रुपे का loss कैसे आया देखो भाई साब आप कह रहे हो मेरा इस date पे loss था और यहां से यहां तक कमाई हमारी 2400 की है तो 2400 का loss पे आपने अभी इस साल में मतलब इस साल में purely कमाई 2400 जिसमें 3 का loss था तो ultimately अभी भी आप 600 loss में बैठे हुए हो ठीक है अभी भी 600 loss में बैठे हुए हो चलिए अगला सवाल देखते हैं चले अगले सवाल पर आपकी इजाज़त हो तो चले पाई साथ चले इसको दुबारा करते हैं मैं यह बना लिए ना असान हो जाता है ऐसे करने में बर्किंग नोट पीछे कर लेंगे हम है और अगली क्लास से मैं कोसिस करूंगा कि दो पेज कर लूँ है अरे मैं दो पेज कर लूँ जिससे की और आसान हो जाओ मेरे लिए कुश्चन बढ़ा कर देता हूं आपको कुश्चन देखना वह जरूरी है लो भाई बढ़ा हो जाओ ठीक है दिख रहा है पूरा करेक्ट चलिए साहब ऊपर की क्या बाते करना ऊपर कहता है एच लिमेट लिए इसने 8000 खरीद लिए ठीक है अब इसके इन्वेस्मेंट में जाओगे थोड़ा सा गलत कर रखा है किताब में भी गलत कर रखा है यह होना चाहिए 8000 जो कि 4000 करा हुआ था वो मिस्टेक था किताब में भी मिल जाएगा और मैंने यहां भी ठीक कर दिया ठीक है चलिए स इसका मतलब क्या कह रहा है बिल्स रिसेवेबल एच लिमिटेड इंक्लूड दस अजार एक्सेप्टेड वाई एस लिमिटेड संड्री डेटर एच लिमिटेड इंक्लूड 5000 रुपर एस लिमिटेड और प्रिपेर कहा गया कि भाईया कॉंसोर्ट डिलेट बैलेंशीट कर तो सर एक कॉंसेप्ट डिवलप हो गया यहाँ पर कॉंसेप्ट कॉंसेप्ट इस सिचुएशन के अंदर क्या हो सकता है मान लो एस है और मान लो एच है अगर मैं S की बात करूँ और H की बात करूँ तो S के अंदर में भी हो सकता है कि BP हो और BR और क्रेडिटर हो और सर इसका ब़ीपी और क्रेडिटर कैसे बना इसने समान खरीदा था कि खरीदा था इससे जब इससे समान खरीदा था तो इसके पास क्या हो सकता है हमारा में भी पॉसिबल हो के BR होगा इसके पास और इसके पास क्या होगा हमारे पास debtor होगा मान ले आजाए 5000 और 6000 5000 और 6000 इसके बाद 3000 और 2000 3000 और 2000 यह है तो आप देखेंगे यह जो अब एक S है और H है अगर H ने इसको खरीदा इसके साथ साथ इसके liability को भी तो लेना पड़े और liability के इसको ले लिया इसका मतलब H कहता है मुझे liability pay करना होगा यही कहेगा H लेकिन जब payment करने की बात देखे तो H क्या कहेगा कि यार यह तो मुझे ही वापस देने है तो इस situation में यह दोनों में commonly हो गया तो ऐसे situation में यह क्या करेंगे subsidiary company चाहे holding company हम क्या करेंगे अपने creditor में से जब लेने जाएंगे यानि liability को जब लेने जाएंगे तो वहाँ 5000 माइनस कर देंगे और 6000 माइनस कर देंगे और जब assets हमारा वाला होगा उसमें से भी हम क्या करेंगे पांच और 6 मैंने गलत गलत amount लिख दया मैं इसको सेम amount लिखना चाहिए हाँ पे ताकि आपको समझ में आ जाए 5000 और 6000 और अपने वाले में से भी मैं माइनस कर दूँ मुझे एक सवाल का जवाब देना और although यह common date वाला point हमें थोड़ा बहुत तो पता होना चाहिए मैंने कहा है स्लिमिटेट के total जो है न है है total की बात कर रहे है इसके पास जो बी आर है वो बी आर है 20,000 का और क्रेडिटर है क्रेडिटर है 10,000 का ठीक है और यह है एस लिमिटेड का और अगला बात मैं कहा रहा हूं के सर एच लिमिटेड के भी कुछ अपने लाइबिलिटी है confused नहीं करना चाह रहा confused नहीं कहना चाह रहा अब इसकी बात करें तो अगली इसके पास जो total है total जो डेटर है सहाव वो total डेटर है हमारा 20,000 रुपे का और जो बी आर है वो है 30,000 रुपे का तो जरूरी थोड़ी है कि इसे इन्होंने कारूबार के अपना अलग-अलग बाहर से भी करते हैं तो जब हम ये वाला बी आर को एड करेंगे सर ये वाला बी आर एड करेंगे किसमें बी आर एड होगा हमारा यह BR add हो जाएगा हमारा जब Consolidulate balance sheet के अंदर तो हमें याद रखना है यह BP होना चीए जब यह BP add करेंगे Consolidulate में तो हमें याद रखना है कि 20,000 रुपे जो add-on हो रहा है उसमें से हमें क्या minus कर देना है सर 5,000 minus करके कितना add-on होगा उसमें सरिफ 15 सेम ऐसे जो मेरा यह 10,000 है 10,000 add नहीं होगा उसमें 6,000 minus करके कितना add होगा हमारा सरिफ और सरिफ 4,000 अब asset side को जब लेंगे जब debtor को merge करेंगे तो debtor पता कितना merge होगा debtor मर्ज होगा 20,000 रुपे था उसमें से 5,000 minus हो जाएगा that is 15,000 हो जाएगा और अगर हम देखें आगे concept में BR तो BR मैंने गलत कर दिया आगे यह होगा हमारा 6,000 that is 14,000 यह उपर नीचे होगा थोड़ा अगर हम BR की बात करें तो हमारे पास total कितना था सर BR था total हमारे पास 30,000 और उपर कितना था हमारा common वाला 5000 तो यह add होगा हमारा कितना सर 25,000 और debtor की बात करें तो debtor कितना था हमारा total 20,000 और common वाला कितना है 6000 यह add होगा हमारा 14,000 इसको common debt कहते हैं और simple सी बात मैं बहुत conclude में बोलू न तो जो common वाला part होगा दोनों तरफ से minus हो जाएगा liability से भी और asset से भी liability से भी assets minus हो जाएगा और asset से भी मैं सवाल करवाँगा सवाल में सिर्फ यही concept easily समझ में आ जाएगा सवाल से ज़्यादा जल्दी समझ में आ जाएगा बस एक tentative idea लग जाना चीए कि इस तरीकी के सवाल आ सकते हैं तो चलिए मैं सवाल पर जाता हूँ सवाल में ने एक बात बोली गई है जिसे हमें ध्यान देना है कहता है रिजर्वेंस सर्प्लस जो है न वो 31-3-2-0-16 और 31-3-2-0-16 और profit for the year 16-17 इसका मतलब सर यह वाला तो पुराना है यह वाला तो हमारा कौन सा है सर पुराना है और यह वाला कौन सा है सर नए वाला है तो यह वाला profit अब देखना पड़ेगा acquire किस दिन किया बोलता है कि हमने भईया इसे ना 31-3-2-0-16 को ही खरीद लिया था 31-3-2-0-16 को ही खरीद लिया था चलिए साहब आ जाते हैं एक लाइन खीषते हैं आपके लिए ठीक है यह डेट है 14-2015 और खतम कब होगा 31-3 यह हम बेसिक सी बात करें 14-2016 14-2016 और खतम कब होगा 31-3-2-0-17 सर यह दोनों डेट है अब सवाल में कहता है 31-03-2016 तक हमारे पास जो प्रॉफिट था जर्नर रिजर्व यह इतने का था और यह इतने का था ओके यानि पुराने की बात कर रहा है तो इस डेट पे हमारे पास क्या था सर एक तो जर्नर रिजर्व था और एक क्या था सर प्लस अगर हम बात करें कितना था तो हमारे पास था दो लाख और साथ हजार और लास में कहता है कि डूरिंग डू इयर जो डूरिंग डू इयर था डूरिंग डू इयर क्या कहता है कि 16-17, तो 16-17 की बात करें, तो ये तो 16-17 ये वाला साल आ गया, यानि यहां से यहां तक की कमाई है, यहां से लेके यहां तक की कमाई करने के बाद हमें बता दिये कि है, separately बताया गया, कि यहां पे हमने GR जो है, और यहां पे हमारे पास दोनों चीज़े हैं, एक है, सिर्फ प्रॉफिट बताया है, इसने के 80,000 है, सिर्फ प्रॉफिट बताया है, यहां से यहां तक प्रॉफिट कितना है हमारा, 80,000, अच्छा, सर्फलस साथ है, देखिएगा, कुश्चन में कहता है कि भाई, जब हमारा साल सुरू हुआ, तब हमारे पास जनर्र रिजर्व में भी कुछ पैसा था, और हमारे पास सर्पलस में भी कुछ पैसा था, और जब साल एंड हुआ, तो उसका सेपरेटली अलग, इस प्रॉफिट से अलग करके बोल रहा है, कि ये हमने 80,000 कमाया है, और इस कमपनी को कब खरीदा गया, हमें ये चीज़े चेक करनी है, अगर कमपनी को खरीदने की बात करें, तो 31 मार्श 2016 को खरीदा गया, तो अब जो साल के स्टार्टिंग में ही खरीद लिया है, इसका मतलब जो हमने यहां से यहां तक profit कमाया हो सवाल में दे रखा था कितना था 80 and यह सारा का सारा कौन सा माना जाएगा पोस्त और हमें Company खरी टाइम पे जो हमें मिला था और यह सारा का सारा क्या माना जाएगा भाई साथ प्री माना जाएगा तो अब प्री के दो हिस्से कर देंगे यानि यहाँ पे हम क्या लेंगे एक लेंगे general reserve और एक लेंगे हम surplus ठीक है तो प्री के दो हिस्से हो जाएगा और कितना खरीदा है उसने percentage पूरा खरीद लिया क्या खरीदा देख लेते हैं उसने कहां मैंने 8000 खरीदे हैं यानि 10,000 में से 8000 खरीदे यानि 80% एक्वायर कर रहे है 10,000 टूटल था उसका share 10,000 था जिसमें से 8000 खरीद लिये तो साफ सिधी बात आपको जाहिर सी बात है दिख रहा है 80% खरीद लिया तो इसके अंदर general reserve में 80% किसका अधिकार है और बाकी का जो रह गया 80% किसका अधिकार है और सबसीडरी का कितने परसेंट अधिकार होगा बस और सबसीडरी का इसलिए लिखते हैं ताकि हम MI यानि Minority Interest निकाल पाए हम MI यानि Minority Interest निकाल पाए और यहाँ पर देखा जाए एक होगा holding और एक होगा subsidiary अगर इसका भी देखा जाए तो ये भी कितने percent होगा 80% और ये देखा जाए तो कितने percent होगा 20% जो हमारा ये holding वाला है ये तो हमारा cost of control निकालने के काम आ जाएगा और जो subsidiary वाला है ये minority interest के काम आ जाएगा और सर ये जो था हमारा कितना था दो लाक अगर दो लाक को हम convert करें या compare करें ये कार्ट पीट दें तो दो लाक का 80% एक साथ यहां का था और 20% यानि 40,000 यहां का था और ये जो surplus था सर ये surplus था 60,000 60,000 को करें तो कितने होंगे 48,000 यहां का और 12,000 रुपे यहां का हो जाएगा तो सहाब ये MI का पार्ट माना जाएगा और ये भी MI का और ये cost of control का आएगा अगले profit की बात करें तो ये सारा कौन सा कौन सा profit है ये वाला 80,000 रुपे सर ये सारा profit कौन सा बन रहा है यहां पर देखा जाए तो पोस्ट का तो इस पर भी holding का अधिकार होगा और minority interest का भी अधिकार होगा यानि 16,000 पहले तो आप ये वाले points को confirm कर दिए सर ये वाली बात हमें समझ में आ गई है तो हम आगे बढ़ें क्योंकि इस सवाल के अंदर एक यही point था जो कि आपको थोड़ा परिशान कर सकता था बाकी common debt वाला तो हम अभी देख लेंगे common debt वाला भी सवाल के अंदर लेंगे तो एकदम clear हो जाएगा क्योंकि हम सवाल करेंगे ना balance sheet के अंदर उसका adjustment में कोई role नहीं होता balance sheet में directly चला जाता है पहले आप profit को देख लिजे pre और post को किसी को दिक्कत profit देखे pre and post यह working note आप paper में बनाईए जहां मरजी बनाईए तो आपको समझ मा जाएगा sir 80% कैसे आया अगर हम 10,000 में से 8,000 share को खरीद लेंगे तो 80% ही होगा और जिसको यह 80% नहीं पता चला तो मैं बता देता हूँ 8,000 खरीदे हैं और कितने में खरीदे हैं 10,000 में से खरीदे हैं तो गुणा में 100 करिए आपका आजाएगा 80% आपकी खरीदारी हो गई है या तो आप ratio कर सकते हैं sir कैसे आपका 10,000 टोटल था 10,000 में से 8,000 खरीद लिया और बचे कितने 2000 तो रेशो बन गया 8-2 का या 4-1 तो सभी चीज़ को 4-1 में ही बाटा है मैंने या 80-20 कर लिजी आपकी मर्जी है बात एक ही है घुमा फिरा के कई जगा पर रेशो कर देते हैं और कई जगा पर परसंटेज में बाट देते हैं तो रेशो भी क्या है अपने आप में एक परसंटेज शो करता है एक बंद कर देना अरो बंद कर दो क्लियर चलिए सर बैलेंशीट पर आ जाते हैं अब दो चीज़े निकालेंगे यहीं पर और यही में है आपका जिस बच्चे ने यह पॉइंट सीक लिया निकालना क्रॉस्ट अफ कंट्रोल और यह मानलो बैलेंशीट में बचता ही क्या आप फुस सोचो ब समझने में चलिए और एक क्या निकाल देंगे हम एम आई खली यहां माई के लिए निकाल लेते हैं कि ठीक है चलिए थोड़ा लाइन आगे पीछे यह निकाल लेते हैं कॉस्ट अफ कंट्रोल सर कॉस्ट अफ कंट्रोल में सबसे पहले हमने उसके शियर्स खरीदें सर शियर्स जो खरीदे 80 परसेंट 8000 यानि सर 8 लाक रुपए के शियर्स खरीदें आप इसका चेक करिए हम अगर इसका 80 परसेंट लेंगे 10 लाक का तो रुपीज के टान्स में देखा जाए यहां पर प्री वाला प्री वाला मुझे जनर रिजब भी मिला प्री फंड में एंड प्री वाला मुझे सर्प्लस भी मिल गया तो जनर रिजब प्री वाला मिला हमें कितने का एक साथ का और हमें सर प्लस कितना मिल गए 48,000 का तो देखा जाए नॉर्मली तो हमें टोटल इतने का समान मिल गया है है ना टोटल इतने का समान मिल गया है आठ लाख प्लस में एक साथ प्लस में 48 यानि हमें 10 लाख 8,000 रुपए का समान मिला है जिसके बदले मैंने paid किया है as a investment जिसके बदले paid किया अजा I investment चेक करिए कितने का investment पीड किया है तो साफ साफ लिखा है सवाल में आपने दस लाक रूपे का payment कर दिया इसको तो दस लाक का payment आपने करा है तो अगेन आप क्या काम्याब होगे निकालने में आठ हजार रुपे आपने ज्यादा फाल्त उपे किया है शॉरी आठ हजार रुपे पहले देना आपको इतना चाहिए पेमिंट इतना तो आठ हजार रुपे सस्ता है तो डेट इस आठ हजार आठ हजार समझे आपको 10,08,000,000,000 का समान मिला और आपने पेमिंट कितना किया सरिफ 10,000 यानि कम पेमिंट किया है तो डेट आपका आठ हजार रुपे क्या आ गया यहां पर डो ही चीज निकल सकती है या तो गुडविल निकल सकता है यह पिछले सवाल में देखा तो सर एकुटी शेयर कैपिटल यानि अगर शेयर की बात करें तो शेयर तो सर दो लाख है क्योंकि 10 लाख में से हुआ था आठ तो यही लेगे दो अब सारे का सारे प्रॉफिट ले लेंगे पहले हम ले लेते हैं जर्नल रिजर्ब जर्नल रिजर्ब भी जुड़ेगा पुर पुराने वाला सर प्लस भी ले लो सर प्लस कितना है पुराने वाला बारह हजार रुपए यह देखे यह पुराने वाले की बात चल रही है यह दोनों पुराने वाला है तो पुराने वाले का सबसीडरी का उठा लिया और इसका भी सबसीडरी का उठाना है साहब नए वाल GPS चालिस sağ जार बारह हजार और सोलह तो आगया performance सिअ we go और ये भी कहां चला जाएगा निई that मैं चला जाएगा और यह भी लिच्ल निखा लाए विए हम इसके आरामसे हम कर सकते यह इसके रिजर्फ बगेरा को भी लेते नहीं है, हमारे पास आ गया equity share 20 लाख रुपे equity share 20 लाख रुपे अब reserve and surplus में आ जाते हैं, reserve and surplus में भाई अपने तो सारी चीजे लेंगे हम अपने में कोई गुंजा इस नहीं, तो 4 5 और 2 7 तो मैं कह देता हूँ, 1 4 लाख भी हमारा, इसमें pre-post थोड़ी देखा जाता है, अपने में, 4 लाख और 1 लाख और plus 2 लाख ये भाई साब holding company का, लेकिन अब subsidiary का भी कुछ आने वाला है मेरे पास subsidiary से क्या आएगा, एक capital reserve आ गया था, 8000 और एक post वाला profit आजाएगा एक post वाला profit आजाएगा that is 64000, कितने आजाएगे 64000, सर ये वाला जो है, ये subsidiary का part है हमारा, ठीक है न, इन सभी को जोड़के हम general reserve बना लेगे सभी को जोड़के बना लेगे, that is आपका 4 लाख, 1 लाख 2 लाख, 8000 8000 4 लाख, 1 लाख, 2 लाख और 2 लाख के बाद, 6,7, 8000 और 64000, ये आगया 77 2000, ठीक है, अब MI, थोड़ा सा ये उपर नीचे हो गया है, तो मैं इसको क्या करता हूँ इसको थोड़ा सा उपर नीचे हो गया है, तो मैं थोड़ा short कर देता हूँ, इसको कर देता हूँ, आपको समझ में आना चीए बस, ठीक है, नोटिंग करते हैं अब आ जाएए सर, किस पर आ जाते हैं, MI, हम पहले ही निकालके बैठे हैं, कितने का है, 2,60,000 रुपे का, MI आ गया, 268 और सर क्या आ गया, यह वाला portion सारा खतम हो गया, creditor और bills payable दोनों को merge कर देंगे, तो यहाँ पर आ गया trade payable, तो creditor और bills payable, अब यहाँ पर main लोच्चा है, main problem है, और main concept भी है, चलिए सर, पहले हम ले लेते हैं creditor, और ले लेते हैं BP, तो creditor दोनों company के जोड लिये जाएंग एक लाख, और तीस अजार, ठीक है, या मैं इसके लिए, अलग से कर दूँ या समझ में आ जाएगा है, आ रहे समझ में, सामने इसलिए मैं थोड़ा सा करना चाहता हूं, इसको थोड़ा और पीछे shift करते हैं, चलिए, और चलो भाई साब यहाँ पर, और उपर सा रटा दे लेते हैं, ठीक है, मैं बस एक short form में लिख देता हूं, C, तो समझ जाएगा, C का मतलब यह creditor है, और यहाँ ले लेते हैं, BP, तो BP देखा जाए, तो कितने का है, एक लाख, और दस अजार, तो total देखा जाए, इनके पास, तो यह हो गया हमारा कितना, एक लाख, तीस अजार और यह कितना होगया, एक लाख, दस अजार, इसमें से common debt को minus कर देंगे हम, थोड़ा assets पे आ गया, बट ध्यान दीजेगा, मैं लेकर चलता हूं, चलो, यह है नहीं, तो उपर ले गए तो, इसमें से minus common debt, कहता है, बी आर के अंदर common हो गया, दोनों आपस में settle होंगे, तो इसके अंदर minus कर देंगे, that is 10,000 रुपे, और इसमें से minus कर देंगे, हम कितना, 50,000, तो यहाँ पर बच जाएगा हमारा कितना, 80,000, और यहाँ पर बच जाएगा, हमारा कितना, 1,00, दोनों को add कर देंगे, तो 1,80,000 रुपे, finally हमारा है, यहाँ पर आजागा, जिसे working note में आपको, यानि notes to accounts में करना है, और यहाँ पर नहीं करना, सर, creditor तो 2,00,000 के हुए, creditor 2,00,000 के हुए, हाँ, ठीक है, मेरे से mistake हो गया, creditor 2,00,000 के होंगे, क्योंकि, यहाँ गलती होगी, ठोड़ी से, चलो, एक लाग का, इसका creditor, एक लाग का, उसका creditor, यह subsidiary का है, यह holding का है, ठीक है, और यहाँ पर, 30 और 10 होगा, यहाँ पर 30 और 10 होगा, 30 holding और 10, that is 40, तो सहाब जो यह निकल के आएगा, यह निकल के आएगा, कितना, 30, और जो यह निकल के आएगा, एक पचास, यह निकल के आएगा, एक पचास, ठीक है, यह 2,00,000 होगा, अब देखो, एक अस्या आ गया, कई, जैसे मैंने गलती कर दिया था, लेकिन, net effect तो वही रहता, कई बच्चे गलती करके, जैसे यह कर द नोट्स तो अकाउंट्स में कर आओगे, और MI का नोट नंबर होगा, तो आप डाल दोगे, नोट नंबर 2 में करके दिखा दोगे, इसका नोट नंबर 3 डाल दोगे, ऐसे करके दिखाना है, तो लो जी लो लाइब लेटे साइट बराबर आ गये हमारा, टोटल कितने, 32,20,000 बैलेंस शीट आ गया, ठीक है, वो नीचे भी दे रखा है, चलो छोड़ो खटा, बताइए सर, अमाउंट इंटर चेंजेबल, बिल्कुल समझ गये, समझ गये, समझ गये, आप कमेंट में लिखके दीजिए, कमेंट में लिखके दीजिए, जिसका जो भी डाउट आ रहा है यहां तक हर किसी को एकदम neat and clear होना चीए, आप देख रहे होंगे, और यही काम में डेटर में भी करने वाला हूं, माइनस, पहले ही मैं जगे बना लेता हूं, डेटर के लिए, यही काम में डेटर में करूँगा, पहले बताइए, यहां तक सभी को clear है, तो आगे बढ़ ज जाते हैं, यहां तक clear है हर किसी को, जवाब दे दीजिए comment में, yes clear, चलिए sir, अब आप देखेंगे आगर आप पूरा focus यहां पर रखेंगे, आप पूरा concentrate यहां पर रखेंगे तो लगेगा यह तो common चीज़े हैं, तो होती है, अगर नहीं भी बताते हैं, तो यही काम करते ह हैं, ठीक है, तो आप देख रहे होगा, यह थोड़ा सा चप्टर आपस में similar है, बलकि मैं समझता हो के amalgamation में तो इससे ज्यादा काम है, इससे tough है, इसके अंदर तो बस आपको दो ही चीज़ निकालना, monetary interest और cost of control और फिर फटा-फट से balance sheet को merge कर देना, कोई journal entry का इसमें ज घंजट है, जब उतना tough chapter आपको समझ में आ गया, यह तो फिर आपके बहुत easy है, आपके लिए अब चलिए, PPE assets सारे जोड लेंगे, देखा जाए तो हमारे property plant में सारा का सारा assets जोड लेंगे, तो क्या-क्या हो जाएगा हमारा, इसके अंदर हो जाएगा पहले हमारा, सारा म प्लस, तीन लाख प्लस, तीन लाख प्लस, अब सबसेडरी वाला ले ले लिए अब प्लांत इन मसीनरी ले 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 ते पांच लाख और प्लस 6 लाख, ठीक है न, तो यह इस तरीके से सारे assets को जोड लिया जाए, तो पांस तिन आठ पांस 13 और 6, 19 लाख हो गया, ठीक है, य यह वाला प्टु खतम ही ओजाता इंवेस्मेंट्ट तो जाता ही नहीं हमारे यह खतम हो गया अब आ जाते हैं stock के अंदर stock हमारा कितना है डेड़ लाग और एक लाग इंवेंटरी में डेड़ लाग holding का और प्लस एक लाग दस जार है हां दस जार तो यह आगे हमारा एक लाग 60,000 करेक्ट इंवेंटरी के बाद डेटर में डेटर में बी आर और बी पी दे रखा है तो डेटर के अंदर हम ले ले लेता हूं और बी ले लेता हूं वहाँ पर मैंने बी पी कर दिया थे हैं यहां बी आर हो गया ठीक है तो अगर हम देखें यहां पर मैं प्लस कर कि यहां तो इतना सारा जगह यहां मैं कर देता हूं दिख जाएगा कि यहां नोट लिख देता हूं ठीक है यहां पर आ जाएगा हमारा सबसे पहले देखेगा कैसे नी इसको हम इधर सिफ्ट कर देंगे अब दिख जाएगा आपको तो मैं इसकी कैलकुलेशन यहां उठा के लिख राओं और अमाउंट मैं ले लुगा मुझे याद है तो नोट कि एक एक होल्डिंग कंपनी और एक सबसेड़ी कंपनी और क्या लेंगा डेटर और याद तो होल्डिंग कंपनी का अगर डेटर की बात करें वोल्डिंग कम्पनी का डेटर कितना है एक लाग का है और असी अजार भी यार एक लाग और असी अजार टोटल एक असी का हो गया टोटल एक असी का हो गया एक मिनट ऐसे नहीं करते हैं इसको हम डेटर डेटर एक खट्टा ले लेते हैं इसको ले लेते हैं हम डेटर और इसको इधर करते हैं बी आर और इधर होल्डिंग और इधर सबसीटरी ठीक है एक लाग और जो बी आर है वो कितने का है असी अजाएए हम थोड़ा इसको इधर लेके आँ और कितना है हमारा एक लाग बीस हजार और दस हजार तो इस टोटल करोगे तो यह आगे दो लाग बीस हजार और यह आगे हमारा नब्य हजार इसमें से कॉमन वाले पार्ट को माइनिस करना है फिर से वही चीज़ है इधर से भी माइनिस हो जाएगा सब Freunde यहां म selves on है और इसमें से कितना माइनेस हो जाएगा फचास जारा तो यह डेन यहां बिस्काल यह ओ गया जोड के जिसको को मैं कर देता हूं एक सब्सकुर पलस मिए और सर कैसे एक्वेलेंट दे रखा है पांच और तीन आठ लाख बीस अजार तो वह तो सिंपल आजाएगा आठ लाख बीस अजार एजटीज ले लिया हमें थोड़ा साइज छोटा करके आपको दिखाते हैं अब सारा ठीक है अब टोटल इसका भी कर लेते हैं क्या टोटल सेम आ रहा है चेक करते हैं 19 लाख ताट धाई लाख आठ लाख बीस अजार तो 31 लाख तीस अजार के 32 लाख बीस अजार क्या रहे गया उपर का टोटल सही बताया था वाई उन्निस एक मिनट 32 लाख यह ना आपका एक लाख है यह मिसिंग है यहां यह ना एक लाख होगा क्या सारे एक लाख होगा स्टॉक के अंदर अरे यह missing है यहां एक लाग है ठीक है ना जीरो नहीं लग पाया तो यह missing था मुझे लगी रहा था कि यह missing होगा inventory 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 यह हो जाएगा हमारा कितने धाई लाग हम मैच हो जाएगा ठीक है तो 32,20,000 तो लीजिए सर यह भी सवाल हो गया ख़तम पूछे डाउट डाउट पूछे तो इस सवाल में देखेंगे इसका कोई इतना रोल ही नहीं था हमारा ना सारे adjustment को मिला के questions बनने वाला है क्लियर रहे है है अब इसके बाद एक यह सवाल है अब इसके बाद अब इसका मैं जैसे अभी आप एवन टाइम सेटिंग नहीं कर सकते हैं इसके मैं सबकी वीडियो बना देता हूं जितने भी questions सामने दिख रहे हैं मैं तो बना सकता हूं जल्दी जल्दी इसके भी इसके बना देता हूं जो भी आपको दिख रहे हैं यहां पर फिर आप इसको दो मेरे को दो questions कराने थे तो इसकी वीडियो बना देते हैं और आगे आने वाले जितने भी questions कराने अगर उसकी वीडियो बना के आपके फोल्डर में upload कर दिया जाए तो लाइव क्लास का रिकॉर्डिट करके डाल दें कि बताओ कि क्योंकि concept आपको समझ में आ गया या इसका बैलेंस शीट जितने बच्चे लाइव है बता दीजिए अभी अपलोड हो जाएगा दस मिनिट में निदी मैंने बोल दिया है अभी फटा-फट से इसे अपलोड करने का काम करेंगे कुछ बच्चे अभी करा रहे हैं कुछ बच्चे रिकॉर्डिट करके डाल दो और देखो मैंने बहुत जल्दी आपके डाउट सॉल्व करने की कोसिस करी है कॉर्परेट अकाउंट के जितने बच्चे के डाउट थे वो कल ले लिए गये हैं और जो नंबर आपके कंटेंट फोल्डर में है उसी पर करना कुछ बच्चे कह रहे हैं सर रिकॉर्डिट कुछ बढ़ रहे हैं अभी करा दो और तो उसके हिसाब से चलेंगे चीक है अब इसके अंदर जो में की पॉइंट्स है ना में की पॉइंट्स की बात करें इसमें भी देखो क्या कहता है इसके बात कहता है इसके उपर एक हजार का प्रॉफिट कमाया अब देखो अगर हम कॉमन डेट्स कर देंगे या से मंसिति ऊकर औरas के प्रॉफिट में होते हैं और तो हमने आपस में दूसरे को प्रॉफिट में, जैसा성 प्रॉफिट कर देते हैं कर दे एसे जिसार सोब्सक्राइब स्बीदि बियुकड गए चलिए सवाल का मैं सिर्फ वर्किंग नोट कर देता हूं यहां हला कि लिखा हुआ है तो उस आंसर को बस आप टैली करेंगे कंबाइन एक सवाल कर लेते हैं तो मैं थोड़ा फूर्ति में करूं आपको दिमाग चलाना होगा ठीक है आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा कि एक चार का हमारा अगर इससे पूरा ही करा दूंग कर दो कर दो कर दो कर दो कि अभी करा दे बाद में कराएं मतलब रिकॉर्ड करके डाल दे आज ही मिल जाएगी आपको सारे रिकॉर्डिंग वैसा नहीं है एक दो दिन बाद आज ही डाल दूंगा मैं मैक्सिमम रिकॉर्डिंग क्योंकि मैंने दीरे दीरे पहले रिकॉर्ड कर लिया था सारा का सारा कॉस्टेंस यह और यह सारे कॉस्टेंस आपके ज्यार मुंगा बुक के ही है तो चलिए एनिवेस देखते हैं कहता है कि मैं सिर्फ वर्किंग नूट कर देता हूं बैली शीट तो कर लोगे कहता है कि एक्वाइर किया है कब एक चार को यानि स्टार्टिंग में ही एक्वाइर कर लिया सब एक लाग पांच हजार रुपए का पेमिंट करके उसका खरीद लिया उसने और अगर आप यहां पर देखें तो शेयर कापिटल कितना मातर 45,000 जिसके लिए कर रहा है और यहां पर देखा जाता है बी लिमिटेट के शेयर को इतने में खरीद लिया तो इसका मतलब फुली खरीद लिया यहां पर माइनेरेटी इंटरस का कोई चक्कर ही नहीं है तो य मैं करता है इसकते का हमारा यह प्रॉफिट है और इसदेट का मेरा यह सर्प्लस कोई बात नहीं है तो चलिये आजाते नहीं देखते हैं एक लाइन खीच लेते हैं फिर से दिन का रिजर्व बोल रहा है कि भाई साथ इसी दिन का है और सर्प्लस भी बोल रहा है कि हमारा कौन सा है नहीं बोला गया तो हम मान लेते हैं कि साल का सुरू का ही होगा और बैलेंस शीट भी आप देखोगे तो 31 मार्च 2017 का है और हमने खरीदा कब है 14 2016 अब देखिएगा यहां पर प्रॉफिट के बारे में तो बोल दिया कि सुरू का है लेकिन सर्प्लस के बारे में कुछ नहीं बोला तो मान लिजिए सर्प्लस कब कर रहा होगा एंड का मान लेंगे और यहां एसाज को अदर्प्र कर नहीं गीवर के यह कब का था ठीक है तो चलिए सर एक है हमारे पास कया जनलर रिजिजव एक ke they are यहां पर आप general reserve है जो पहले का है और हमने यहां पे surplus है हाला कि इसके बारे में date कह देता तो अच्छा था नहीं कहा तो आप अजमसन सुरू का भी ले सकते और generally होता है end में ही कमाया गया last का है company ने इसी दिन खरीद लिया और कितना खरीदा पूरा खरीद लिया तो जो general reserve है आप सवाल में देखेंगे तो वो कितना है 2000 रुपे और 36,000 रुपे दो हजार है और यह क्या है हमारा 36,000 तो यह वाला जो profit है 36,000 end का तो ओविस सी बात है इसने पूरे साल कमा के किया होगा तो यह वाला सारा का सारा profit किसका माना जाएगा और यह वाला सारा का सारा profit क्या माना जाएगा प्री का दो लोगों में बाटने का कोई जंजट ही नहीं है मैंने सारा का सारा share खरीद लिया तो फटा फट से देखे मैंने जो सारा share खरीदा कितना खरीदा होगा मैंने यह तो समझ में आ गया तो अगर मैं शेर्स की बात करूं तो टोटल शेर्स जो था अगर मैं cost of control निकालू तो 45,000 रुपे का शेर था तो cost of control निकालू तो भाईया शेर्स जो मैंने खरीदे वो शेर्स का value था कितने था 45,000 और मुझे साथ के साथ reserve free में मिल गए that is 2000 तो टोटल मामला 47,000 रुपे का मेरे पास आया इसके बदले मैंने payment किया था 1,05,000 that is बीच का difference जो भी निकलेगा एक्स्ट्रा payment जा रहा है यहां पर तो यह क्या निकल जाएगा गुडविल तो 47,000-1,05,000 that is 58,000 रुपे के आ जाएगा गुडविल अगर आप इसे प्री मानते तो यहां से 36,000 और माइनस हो जाता 22,000 गुडविल ला जाता लेकिन हमने प्री नहीं माना है तो हमने सारा का स सारा ऐसे करा है पोस्त का तो यह गुडविल आ गया हमारा देखे तो आप यहां पर देखेंगे मेरा 58,000 और मैंने यहां पर आंसर थोड़ा सा जनरली आपको पता चल जाए कैपिल रिजर्व नहीं होगा यह गुडविल होगा यह थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यह गुडविल है क्योंकि 45 और सस्ते समान का विल्ली तो वही था लेकिन मैंने पेमिंट जो है उसे जादा जब पेमिंट जादा करते हैं तो क्या निकलता है हमारा गुडविल निकलता ठीक है ना चलिए अब आ जाते हैं हम कॉमंडेटर पे इसने कहा ज्यान दीजेगा बस ए लिमेटेड यह एच से एक है और एक है एस लिमेटेड सवाल में कहता है पांच हजार रुपए का दा क्रेडिटर ओफ ए लिमेटेड यानि जो क्रेडिटर ए है ए कौन है सर कंपनी है और वो सब्सेटर यह मैं ऐसे ले लेता हूं तो इसका जो क्रेडिटर है अब यहां तक बात ठीक थी अगर ए लिमेटेड ने समान खरीदा है और इस समान को मार्केट में बेच दिया होगा तब तो हमारा अन्रिलाइज प्रॉफिट होगा इनी कहता ही कि ए लिमेटेड ने इस समान को क्योंकि स्टॉक कि पास पड़ा होगा इसके अगरोगा सिक्ष्ट कीम पर खरीदा होगा टो इसने बेचा होगा, वो selling price पे बेचा होगा, that is profit को add करके बेचा होगा, तो इसका मतलब 3000 वाले हिस्से में से हमें profit को eliminate करना है कि कितना profit है, क्योंकि ये company भी अब हमारी आगे जाके, मेरी company बन गई, तो हम आपस में profit पे थोड़ी न बेच सकते हैं, तो ऐसे situation में बोला गया ये, कि जो 5000 का था ना ये, 5000 पे उसने कमाया कितना था 1000, तो मुझे जवाब दीजिए, अगर 5000 पे 1000 कमा रहे हैं, तो profit क्या कमा रहे होगे, तो simple सी बात है, 1000 divided by ये, अगर आप 5000 कर दें, इंटू में 100 कर दें, तो that is profit sharing ratio आजाएगा 20% का, आपने ratio में सीखा होगा, कि कैसे GPR निकालते हैं, तो profit sharing ratio आगे 20, तो सीधी सी बात है, कि इसके उपर भी हमने 20% ही मुनाफ़ा जुड़ा हुआ होगा, that is आपका कितना आएगा, 600 रुपे, तो अब 600 रुपे जो मेरे stock 3000 रुपे का दिख रहे हैं, अब उसे 3000 की ना दिखा के, 600 कम करके दिखा देंगे, है न क्योंकि 3000 का मेरे stock के अंदर तो है, लेकिन ये तो profit add करके है, तो लेकिन हमें actual cost दिखाना है, तो 600 रुपे माइनस कर देंगे, और जो इसका profit हमने acquire किया है, कमाया हुआ, उसमें भी उसने जोड लिया होगा, क्या जोड लिया होगा, ये 600 रुपे के मैंने उससे कमाया है, त इसके profit में से माइनस कर देंगे, तो sir unrealized profit का क्या treatment होता है, इसका मैं detail video भी ढालूँगा, दो treatment होता है, क्या होता है, एक तो stock में से माइनस हो जाता है, और एक surplus में से माइनस हो जाता है, क्योंकि उसमें profit कमाया होगा, ठीक है, तो अब यहाँ पे अगर देखा जाए, तो य गरनल रिजब कितना होगा सर एक लाख और एक नबबे और इसका पूरा 36,000 मेरा आएगा तो यहां पर करण्ट लिपलिटि क्रेडिटर्स दोनों क्रेडिटर्स को जोड लेंगा इसमें से कॉमन को यह ता दिया जाएगा that is हमारे पास कितना है 10,000 प्लस में 14,000 इसमें common कितने का तर्फर 5,000 उसके माइनस कर दिया जाएगा ठीक है हम फटाफट टूटल कर लेंगा ये साइट देखो कितनी जल्दी complete हो गया तो ये टूटल कर लेते हैं कितना हुआ ये टूटल कर लेते हैं एक लाग नब्य हजार माइनस शेसो देट इस दो पच्चिस चार सौँ और अगर इसको देखें दस अजार शौदा हजार माइनस पांच हजार उनने सब्सक्राइब सट टूटल देखते हैं इस तिन लाग दो पच्चिस चार से पांच चोवालिस और आंसर मैं भी दे रख था है लेकिन हम आंसर नहीं देखेंगे हम यहीं करेंगे पीपी में देखें फिक्स ऐसेट जोड लेते हैं क्या है एक लाग पैंसट हजार प्लस अठाइस हजार प्लस मसीन्टी को भी जोड लिया जाए और यहां पर आड कर रहा है इसे आपने कहा करना है जैसे कि हमने फाइनल अकाउंट में सीखा हुआ है क्लियर जैसे कि हमने फाइनल अकाउंट में सीखा है वहां करना है ठीक है चलिए सर और क्या रहे गया इन्वेस्मेंट तो लिया नहीं जाएगा इस टॉक ले लिंगे अरे एक चीज़ और रहे गया तो गुडविल भी रहे गया था ना गुडविल कितने का यह था 58,000 का मुझे तो डिटा यादी हो गया करते करते इस टॉक को देखा जाए तो 62,000 रुपए और प्लस में 18,000 रुपए इस टॉक अगर देखा जाए तो 80 नीचे लिए आते हैं और यहां डेटर का जगह बना लेते हैं तो डेटर में देखा जाए तो कितना डेटर है से 35 और चौदा 35 और प्लस 14 और कॉमन डेट माइनस हमेशा होगा जो कि है 5000 तो यह आ जाएगा हमारा 35 प्लस 14 माइनस पांच हजार 45 चौवालिस हजार होगा सर यह कैस और कैस्ट स्विक्लेंट 63 और ग्यारा 63 और ग्यारा यह आगे 74 हजार होगा टोटल कर लेते हैं 74 प्लस 44 प्लस 79 400 प्लस 58,000 प्लस 289 तो आगे 544 तो बहुत आसान है और बाकी मैं इसको बहुत अभी मैंने थोड़ा फास्ट कराया एक वीडियो मैंने बना रखता है पहले सारे चप्टर का रिकॉर्डिक है अब देखो मेरा टार्गेट क्या है एजंड कर देता हूं ठीक है ना चलिए एक बार स्टार्टिंग से क्या-क्या किया फटा-फटा एक बार रिवीजन होल्डिंग का ज्यादा कुछ नहीं हुआ फिर भी एक बार रिमाइंड कर लेते हैं कि सर क्या-क्या करवा दिया आपने होल्डिंग की बात कर रहे थे हम और हमारा chapter का नाम क्या है हमारा holding और sir holding में holding के अंदर हमने सबसे पहले सबसे पहले क्या topic देखा था sir holding company वो company होता है जो किसी भी company का minimum 50% से अबब उसका equity या share capital का part hold करता है तो उस company को बोलेंगे क्या holding company दो तरीके से holding company हो सकता है एक या तो हम उसके shares को खरीद लें तब भी मैं holding मानूँगा अगर 50% से अबब दूसरा अगर मैंने उसके director का majority direct का composition मेरे ही मेरे द्वारा किया गया है तब भी direct नहीं indirectly उस company के ऊपर अधिकार किसका आ जाएगा मेरा जिसे बोला जाएगा holding company इसके बाद हमने क्या देखा था सर इसके अंदर हमने देखा था कि अगर कोई holding company है और तू भी continue अगर ये मान लेते हैं कि हमारा subsidiary company है इसका हुआ ये था इसने इस company का कुछ share hold किया था अगर इस subsidiary company ने किसी और company का share hold कर रहा है तो automatic ये वाली company इसकी क्या बन जाएगी subsidiary company बन जाएगी और ये company holding मानी जाएगी किसकी इसकी लेकिन यहाँ पर दो company हो गए number one company number two company ये दोनों company इस H limited का क्या माना जाएगा हमारा subsidiary माना जाएगा है ये सीखा था हमने इसके बाद सर क्या देखा था हमने इसके बाद हमने फटा फट समझा था कि company जब कभी भी share खरीदेगा तो एक मैंने holding company का balance sheet बनाया और एक subsidiary company का balance sheet बनाया इसके अंदर हुआ क्या holding company ने इस company के सारे shares खरीद लिए और यहाँ investment भी दिखेगा तो कैसे पता चलेगा कि यह company को on कर रहा है इसके assets में investment दिखने वाला है और इसके share capital को compare किया जाएगा सर इसने जैसे ही खरीदा तो उसके बाद हम क्या करते हैं सारे assets को एक एक करके add कर लिया जाता है और plus liability लेकिन ध्यान रहे यह वाला जो investment है ध्यान रहे फ्राइडे तक कोशिस रहेगी राघव पूरी हो जाए कोशिस रहेगा मेजरिटी टॉपिक हो जाएगा फ्राइडे तक एक वर फटा-फट से देख लेते हैं इसके बाद क्या था सर जब हम company के दोनों के balance sheet को add करते हैं ना जब दोनों company के हम balance sheet को जब add करते हैं तो होता क्या है sir normally हम यह वाला investment नहीं वाले में नहीं ले जाएंगे प्लस इसका share capital भी इसमें नहीं जाएगा बस यह दो बातें याद रखने थे हैं ना sir चलो यहां तो fully ले लिए इसने तीन लाग था पूरे तीन लाग खरीद लिया दूसरे example में मैंने क्या करा कि sir तीन लाग रुपे में वो पांच लाग रुपे का समान खरीद लिया तो यहां पे दो लाग का फाइदा हुआ सब कुछ जूट जाएगा as a tease देखिएगा तो सारे assets liability जैसे पांच लाग और पीन लाग मैंने एड़ किया दो लाग और दो लाग देखिए चार लाग सब पैड गया लेकिन हमने इसको सस्ते में खरीद लिया तो एक एक्स्ट्रा इंट्री जनरेट हो गया जिसका नाम क्या है हमारा capital reserve तीसरे पार्ट में हमने क्या समझा था कि सर यहां पे हमारा cash है और यहां पे यह है हमने सात लाग का payment किया है कितने के लिए छे लाग रुपे वाले समान के लिए हमने payment कितना कर दिया है सात लाग यानि हमने extra payment किया है तो यहां पे एक और point create हो जाता है हमारा जिसका नाम क्या रखा हमने goodwill ठीक है आप देखेंगे छे लाग एक सात लाग सब कुछ मैंने add करके बिल्कुल आराम से हमने यह सारी बातों को समझा था इसके बाद हमने क्या देखा कि जरूरी नहीं है कि सिर्फ shares को ही इकले उसके साथ reserve है तो उसके हिस्से को भी count किया जाएगा calculation के अंदर तो यहां पे इसने 7 लाग रुपे में खरीदा लेकिन इस company की valuation जो निकलेगी वो कितने निकलेगी हमारी 6 लाग तो क्योंकि 4 और दो 6 और इसने कितने का खरीदा 7 लाग रुपे का तो investment साथ का और यह कितने का 6 लाग का अगेन यहां पे 1 लाग का क्या आने वाला है हमने साथ लाग का payment की और 6 लाग का valuation है एक लाग का क्या निकलेगी हमारा goodwill महंगा तो इस वाले example से हमें क्या समझ में आता है सर जरूरी नहीं कि सिर्फ share capital में involved होगा अगर उसका कोई भी reserve है तो उसके अंदर भी हिस्सेदारी मानी जाएगी चलिए आगे चलते हैं आगे हमने क्या देखा minority interest का मतलब है जो company का share capital होगा उसमें से जो हिस्सा हमारा holding company खरीद लेगा जो बच जाएगा यानि बचा हुआ remaining जो remaining होगा इसको बोलेंगे minority interest और यह सिर्फ share capital पे applicable नहीं होगा reserve and surplus पे इसलिए मैंने यहाँ पे दोनों को अलग-अलग पार्ट में करके दिखाए था इसके बाद हमने question भी देखा minority interest का मैंने क्या करा 6 लाग रुपे का investment किया और इस company का 80% हिस्सेदारी खरीद लिया तो जब 80% हिस्सेदारी खरीदा तो share capital का तो हो गया 3.2 क्योंकि 4 लाग का था और reserve में से भी 80% हो गया 80,000 रुपे का बाकी बच गया minority interest का नहीं सौरी reserve में से भी हमारा आ गया बाकी ये तो 3.20 तो हो गया holding के लिए और ये minority का आ गया reserve को भी दो हिस्से में हमने बाट लिया दोनों को जोड़के हमने यहां पर MI वाला value यहां आ जाएगा फरक्याइसर में के जो minority interest बनेगा वह वापस यहां चला जाएगा यह देखा था तो यहां तक पूरे last class तक की हमारी कहानी है जो की हमने देख लिया है इससे आगे अब हम आएंगे धीरे-धीरे किस पर adjustment वाले पार्ट पर दो कुस्टन भी दिये थे आपको मैंने अल्दो और आपने अगर करे होंगे तो लगा होगा औरली हो गया उसमें कोई इतना बड़ा काम ने था एक बच्चे का डाउट आया सर ना आपने पुराने वाले balance sheet से मत कर होंगा simply इन में उन बच्चों को कठीनाई हो सकती है जो के 12 तक science के थे या arts के थे उनको समस्या definitely हो सकती है क्यों उनको तो पुरानी balance sheet भी नहीं पता है तो नई वाली में भी दिक्कत होगी उसे पुराने वाली बाकि जिनोंने commerce के बच्चे हैं उनको तो कोई दिक्कत नही पता है यहीं करते हैं इस रूशें चलिए हम अगले पार्ट पर चलते हैं कि सर नेक्स पार्ट कि नेक्स पार्ट की बात करते हैं common debt हम बात करेंगे common debt थोड़ा सा अच्छा सा कलर ले देते हैं कि अब बड़ा कम होगे तो कि ठीक है कि चलिए कॉमन डेप्ट ठीक है सर यह कॉमन डेप्ट क्या है इसको देख लेते हैं कॉमन डेट है मारा इसको अगेन हम समझेंगे और एक बार हम समझेंगे तो हमें कोई समस्या होने वाली है ही नहीं कि सर काम कैसे होगा सिंपल सी बात है अब हम दो कंपनी ले लेते हैं यहां पर एक लेते हैं एक लिमिटेड और इसके साथ-साथ एक कंपनी ले ले लेते हम-S Limited आपको पता 에 लिमिटेड कौनसी कंपनी होगी सार बिल्कुल सिंपल सी बात है यह होल्डिंग मानें मीगा है और इसे मानें सबसेटी दोनों की हम बैलेंश शीट थे ड्रो कर लेते हैं अगर मैं दोनों की balance sheet draw करूं, simple सी बात है, यह देखिए, दोनों के हमने balance sheet को draw किया, यहाँ पर fix assets, मान लेते हैं 5 लाग और मान लेते हैं हम debtor 2 लाग रुपए का, ठीक है, हमने मान लिया debtor 2 लाग रुपए, यह इसकी balance sheet की कहानी है, और creditor 3 लाग रुपए, ठीक है, सेम यहाँ पर ले लेते हैं, fix assets, खोड़ा कम ले लेते हैं, 2 लाग, debtor 1 लाग, share capital होगा, creditor 1.5 लाग, ठीक है, यह balance sheet की कहानी है, common debt का हमने देखा था, एमल के मेशन में, ठीक है, एमल के मेशन में हमने common debt का देखा हुआ, share capital plus, reserve and surplus, पिल्कुल ठीक, हमने common debt का देखा हुआ है, किसमें, एमल के मेशन में, उससे थोड़ा सा advance में लेके चलेंगे, थोड़ा सा advance, ठीक है न, अब ध्यान दीजिएगा आप, simple सी बात है, कि जो H limited है न, H limited goods को sold करता है, Sir, H limited goods किसको sold करता है, H limited को, ठीक है, और जो goods sold किया गया, credit पे, किस पे किया गया, credit पे किया गया, H limited ने, H limited को goods sold कर दिया, किस पे, credit के उपर कर दिया, credit मतलब उधार पे बेच दिया, अब जब उधार पे बेचा है, तो definitely जो H limited है, वो जब भी इसे उधार पे बेचता होगा, वो कहां consider करता होगा, debtor में consider करता होगा, और जैसे ही S limited खरीता होगा, वो कहां consider करता होगा क्रेडिटर में consider करता होगा इसने कहा कि मैंने 50,000 रुपए का समान बेचा हुआ है केस मैं बना के कर देता हूँ ठीक है केस नमबर वन पहला केस कहता है क्रेडिटर क्रेडिटर इंक्लूड इन एस लिमिटेड रुपीज 50,000 ड्यू फ्रॉम एच लिमिटेड सर इसका मतलब जो क्रेडिटर हमारा एस लिमिटेड है उसमें 50,000 रुपए का क्रेडिटर एडिड है जो की किस से ड्यू था हमारा एच लिमिटेड से तो यानि एच लिमिटेड के डेटर में कितना जुड़ा हुआ है 50,000 और एस लिमिटेड के डेटर में कितना जुड़ा हुआ है स्वरी क्रेडिटर में 50 इसका solution क्या होगा जब नई वैलन शीट हम पर प्रपेर करेंगे जब हम बनाएंगे क्या नई वैलेंशिट तो देखिएंड नीव बैलेंशिट यू वैलेंशिट सर्जो यहां पे यह बनेगा किसका एच लिमिटेट वैलेंशिट बनने वाला है क्योंकि फाइनली यह होल्डिंग कमपनी सबसीट तो किसका बनाएंगे एच लिमिटेट का अगर नई बैलेंश इट हम बना लें अब एच लिमिटेट कहेगा जी मेरा डेटर मेरा डेटर कितने का है पहले था दो लाग का पचास अजार का कॉमन है तो यह कहेगा वन पॉइंट एफे फेक्सेशेट कहेगा यह सर फेक्सेशेट पांच और दो यह पूरे साथ लाग क्रेडिटर की बात आएगी तो क्रेडिटर कहेगा सर क्रेडिटर पहले तीन लाग का था और यहां वन पॉइंट फाइव तो क्रेडिटर कहेगा यह यानि 50,000 मैंने एक रेडिटर में से भी घठा दिये और मैंने 50,000 रुपे डेटर में से भी घठा दिये किस पे डेटर में क्यों दो लाक अच्छा एक लाक इसका नहीं जोड़ा मैंने हैं सही कहод號 है यह आएगा 2.5 ठीक है चलिए मैं पहले वाले केस को यहां से हटा लेता हूं पहले वाले केस को मैंने आपके लिए यहां रख लिया ठीक है अब दूसरे केस के चलते हैं यह वाली चीज तो पहले भी हमने सीखा हूए है बिल्कुल सीखा हुआ है आपने Case No. 2 Sir Case No. 2 में क्या होगा Debtor Include Rs. 50,000 in H Limited But Include in Creditor 30,000 लेकिन Creditor में जो Include है वो है हमारा 30,000 Creditor में Include कितना है 30,000 मैंने पूरा संटेंस एक्चुल नहीं लिखा मैं बरवली बोल देता हूँ इसने इसको 50 का समान बेचा है इसके Debtor में 50 जुड़ा हुआ है लेकिन इसके Creditor में 30 जुड़ा हुआ ये थोड़ी सी अजीब सी बात हो गई है ना सर जब आपने 50 बेचे हैं तो सर ये भी तो 50 बोलना चाहिए था जैसे कि पिछले वाले एक्जामपल में अब यहाँ पे हुआ क्या यहाँ पे क्या हो सकता है और चेक काटा इसने बीस अजार रुपय का और एच लिमिटेड के अकाउंट में डलवा दिया तो चेक का पैसा आने में क्या लगता है टाइम लगता है ना तो ऐसे ही इसने इसको इंटीमेट नहीं किया होगा possibility है नहीं बन सकता है नहीं बन सकता है इसने इसको इंटीमेट नहीं किया इन्हीं cash in transit बोलते है इसको कि इसने पैसा दिया नहीं तो यह तो अपनी जगाँ बताओ यह कह रहा है कि मेरे creditor में सिर्फ 30,000 रुपय जुड़े होए तो कि यह गलत कह रहा है हुप मंगें कितने हैं कोन गलत हैं दोनों में को भी गलत नहीं है बस करें तो सब यहां पर मिस अन्डेस्टेंडिंग तो सुकुम्स करेंगत न्यू गयां की जाएगा मां यहां ने बनाया नोट आप स alter है यह कितने जो लग का common debtor अगर इसमें से देखा जाना है तो हमेशा याद रखना कभी भी accounts के अंदर जब किसी दो मिल जाया आपस में उसमें से कुछ cancellation की बात होना तो हमें से lower value होता है तो यह अपने debtor में से 30 minus कर लेगा और इसका debtor 1 lakh add कर लेगा यानि 1 lakh plus 1.7 lakh यानि 2.7 lakh यहां पर 2.7 का debtor मान के चलिए क्योंकि यह minus क्या करेगा अपने में से नहीं नहीं मैंने कुछ गलत mistake तो नहीं कर दिया हां गलत कर दिया मैंने मैं दुबारा बता देता उसको मैंने एक mistake कर दिया debtor की calculation क्या करोगे सर दो lakh plus 1 lakh minus 50,000 minus पूरे 50 का ही होगा क्योंकि अगर मैंने 30 minus किया तो दिक्कत आजाएगी सरे यह स्टिल कहेगा मुझे 20 लेने हैं जबकि ऐसा नहीं होना चीए जब consultation हो रहा है सर जब creditor की बात आएगी तो creditor में क्या होगा सर 3 lakh इसके और 1.5 lakh इसके जिसमें से 30 कह रहा है तो इसमें मैं प्लस करूँ आँ जो की रिजल्ट आता है हमारा 4.2 lakh मैं रफली देखो यहां पर डिजट करके दिखा रहा हूं मैं सारा तो नहीं कर सकता लेकिन मैं रफली करके जरूर दिखा रहा हूं तो सर यहां पर जो आएगा डेटर कलर चेंज कर देखो यहां पर जो क्रेडिटर का वेल्यू और ऑल्मोस्ट क्या आया 2.5 2.5 वी रहा इसके अंदर एक और एंट्री करेंगे कैश की या फिर कैश इन ट्रांजिट की या बैंक की भी कर सकते हैं यहां पर आपको 20 अलग से दिखाना होगा बाकी फिक्स इसिट्स कहानी होई रहेगे चेंज समझ में आया कहा हुआ दुबारा देखें एक पार मैं आणे डेटर बोलता है डेटर वाले ने बोला मेरे में 50 जुडा है ठीक है ठीक है तेरे में से 50 माइनस किया क्रेटर करेंगे लेकिन जो 20 आज़ार का डिफ्रेंशियेट आ रहा था तो 20 अजार रुपै कैश के नाम से इसको मिले अज नहीं तो कल यह 20 कर देगा अब अधिम तो डेक्टर पर दो बाते बोले जा सकते अभी तो मैंने सरीफ क्या बताया है है क Krass rr श्क्राइटर का अगर है क्ला क्रिटर गिली वह से मॉलता है कि मैंने पैसे लेने है एच क्लीक्ट से तो बात एगी है अब क्या होगा क्रेटर ओर डेकटर फिर से आपस अपस हो जाएगे माइनस लेकिन अगर जहां पर भी कोई बोले डेटर इतना और क्रेटर इतना तो वहां पर एक बात आपको अजम्शन लेना होगा कि इसका मतलब जो डिफरेंस आ रहा है जैसे मेरे कुश्चन में आ रहा है तीस हजार यह क्या रहा होगा केश न ट्रांजिट रहा होगा इस वशिए से यहाँ पर मैच नहीं हो रहा है था हम फंसे डिफरेंस वाले Load को कहां लिख देंगे आप बैंक में लिखिए आपकी मर्जी है आप कैश में लिखिए आपकी और केश transit लिखे एकोई दिक्कत वाली बात में कोई दिक्कत यहां तक बताईए सिंपल कि सब्सक्राइब का क्रेडिटर एस लिमिटेड में है यह एच लिमिटेड में f230,000 रुपय का KREDITER यह कहता था मैं यह woke circle भी UP कौryण कहता है यह कहता है मेरे में क्रेडिट रेत्ला जुड़ा हुआ है और यह कहता है मेरे में data रेत्ला जुड़ा हुआ है तो अब देख लिचे आपका कोई डाउट है तो बताइए का फिर हम चलेंगे ऑन innate profit है कोई डाउट है नहीं है कि बताइए जो बच्चे लाइव में फटाफट बताइए तो मैं अगले टॉपिक पर चलूं क्लियर है तो सर आपने कुश्चन में एस लिमिटेट नहीं देखा था नहीं लिखा था ओके देखो यहां मैंने कहा ना यह जो लाइन लिख्था है नहीं मैंने पूरा स्टेटमेंट एकुरेट नहीं है लेकिन मैंने बर्वरी जो चीजे बताई है वो चीजा आपको लिखी मिलेगे उसकी चिंता बिल्कुल मत करो मैंने सिंपल बता दिया इसके डेटर में इंक्लूड़ीड यह है एच लिमिटेड में बट इंक्लूड प्रॉफिट सर ये क्या होता है अन्रिलाइज प्रॉफिट सर यह फी अचैस्मेंट दीखा है हैंने है ना अब अन्रिलाइज प्रॉफिट को हम दो पॉइंट से दिखने वाले हैं सर दो पॉइंट कौन-कौन सा दो पॉइंट की बात करें अरे यह क्या आगया यह रहे रहता है दो पॉइंट की बात करते हैं सर कौन-कौन से दो पॉइंट पॉइंट नमबर वन पॉइंट आफ व्यू होल्डिंग कंपनी जहां-जहां मैं एचलिमिटेड यूज करूँगा वहां होल्डिंग कंपनी ठीक है न पॉइंट नमबर टू पॉइंट आफ व्यू समझ में आ जाएगा सबसीडरी कंपनी एक एक एक्जाम्पल देखते हैं सर के मैं क्या बताने की कोसिस कर रहा हूँ यहां पे अब अन्रिलाइज प्रॉफिट की जब जब बात होने वाली है न तो आल्वेज याद रखना अन्रिलाइज प्रॉफिट जो होगा वो आल्वेज होगा स्टॉक के पॉइंट्स में हुआ यह मान लो आपके पास एक एक लिमिटेड है और एक है एस लिमिटेड दो कंपनी का डेटा है जब कंपनी एक्वाइर हो जाएगा तो दोनों तो एक ही होने माला है एक लिमिटेड ने क्या करा गुट्स ओल्ड किया गुट्स ओल्ड किया मान लेते हैं हजार रुपे का समान 200 रुपे प्रॉफिट रखके कितने का सोल्ड किया अब जो स्टॉक होगा न एक Legislative का स्हक्तिके का स्टॉक कर रही है कि स्टॉक वह सो कर रहा होगा कितने का कि बारा-एप दोनही जब लिए आपस मैं मिलेगा तो इसका इस और इसका इस टॉक आपस में क्या हो जाएंगे मिल जाएंगे लेकिन यहां पे 200 रुपए ऐसा प्रॉफिट है जो खुद से ही कमाए गया है तो ऐसे सिचुएशन में मान लेते हैं इसका स्टॉक अगर 5000 का है तो आप बताईए जब हम कॉंसोडोलेट बैलेंस शीट बनाएंगे तो स्टॉक जब लिखने जाएंगे तो स्टॉक कितने काए बढ़ेगा दोनों के इस टॉक जोड के लिखेंगे तो कितने घाएगा तो दोनों का इस टॉक जब लिखेंगे तो तो 6,05 इसका और इसका हम 1200 रुपए नहीं करेंगे कितने का करेंगे 6000 रुपए का एड करेंगे यहां तक पहले देखो समझ मैं आपको अब यही स्टॉक जो है जो मैंने यहां पर यह आपको बता है इस language में भी पॉसिबल है कि यह different different तरीके से हो सकता है यह percentage के format में भी हो सकता है जिन बच्चों को नहीं पता इमल्गमेशन में एक class के अंदर मैंने पूरा पूरा percentage का ही पार्ट कर आया था भी recently के percentage जो गीवन है वहां realized profit के नाम से topic भी है तो वहां से आप percentage का topic कर लीजेगा यहां पर बार बार बताने का कोई फाइदा नहीं है ठीक है मैं इसी question को आगे लेके चलता हूं सर यहां balance sheet बनाएंगे जब balance sheet बनाएंगे तो balance sheet बनाते time पे होगा क्या आपने कहां सर स्टॉक कितने का add करो आपने कहां स्टॉक पुराना आपका 5000 रुपए हैं और 1000 उसका add कर दो यानि आप दिखा दो कितने का छे हजार रुपए का कितने का दिखाओ अब मैं मुद्दे की बात करता हूं जो इस company का profit होगा एच लिमिटेड का जो reserve and surplus होगा और उसके अंदर जो profit इसमें लिखा होगा समझे रहे हो मैं कहां जा रहा हूं जो एच लिमिटेड का profit होगा उसके अंदर भी तो 200 रुपए added होगा होगा है नहीं होगा तो वहां से भी 200 रुपए इसको क्या करना पड़ेगा eliminate करना पड़ेगा एक example लूँगा मैं balance sheet दोनों का बना के फिर मैं करके दिखा दूँगा ठीक है न तो यह मैं एक example लिया कि है भाई क्या होता है हमारा total unrealized profit तो इसी को मैं एक काम करता हूँ एक example लेके और उसके according मैं पूरा बता देता हूँ यह सारा मैं यह delete करते हैं से note तो करोगे नहीं हटा ही देते हैं फिर इसे न चलिए मैं दो balance sheet बनाने जा रहा हूं सिंपल सिंपल बैलेंशीट फटाफट बन जाएगा मैं एक एक लिमिटेड के point से सोच के चल रहा हूं कि एच लिमिटेड ने समान बीचा है कि सब्सक्राइब दोड़ों के point में दोनों में बात एक ही आएगा नहीं आएगी न अभी आप देखना एक बैलेंशीट एच लिमिटेड और यहां पर लिख देते हैं शियर कैपिटल दो लाक रिजर्व एंड सर्प्लस एक लाक फिक्स एसेट्स तीन लाक और स्टॉक एक लाक और इधर क्रेडिटर प्रॉपर बैलेंशीट बना रहे हैं चिंदा मत करूँए ट्रेडिटर डाल दिया मैंने कितने होंगे कितने डालना चाहिए बताओ क्रेडिटर दो और एक तीन और यहां चार एक लाक रुपर डाल दिया ठीक है यह किसकी बैलेंशीट बनाई यह सर आपने एक और बैलेंशीट आपके सामने हैं यह थोड़ लोग बना लेता है एक और बैलेंशीट आपके सामने हैं सर यह एस लिमिटेड की बना रहा हूं तो एस लिमिटेड वाला जो है उसका शियर कैपिटल है एक लाक रिजर्व एंड सर्प्लस है एक लाक फिक्स एसिट्स है पचास हजार और स्टॉक है चालिस हजार और बागी डाल देते हैं स्टॉक के बाद किसमें डाले कैश में डाल देते हैं सर केश कितने का है जोड़ लो दो कितने बचेंगे एक लाक दुस हजार सर अड़्जस्मिंट क्या कहता है अड़्जस्मिंट कहता है आपको एच लिमिटेड शोल्ड गूड्ड तो एच लिमिटेड एट ट्विंटी परसेंट प्रॉफिट ओन कॉस्ट या मैं थोड़ा और सिंपल बनाने के लिए डिजिट वाला तो चलो बाद में आप दिमाग भी लगा लोगे मैं ट्विंटी परसेंट की बजाए मैं यहां पर कर देता हूँ सिंपल डिजिट वाले की बात कर लेते हैं ठीक है डिजिट वाले की हम बात कर लेते हैं इस लिमिटेड रुपीज थ्री थाउज़न एट प्रॉफिट अमाउंट लिखना हूँ डिरेक्टली वन थाउसें सर इस संटेंस का मतलब क्या हुआ एच लिमिटेड ने उसको तीन हजार का जो समान बीचा है उसके अंदर प्रॉफिट एडिट है कितना प्रॉफिट एडिट है एक हजार का प्रॉफिट एडिए इसके बड़े सारे पार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है अन्रिलाइज प्रॉफिट का टॉपिक और एक्जाम में आएगा ही आएगा इसलिए मैं इसको स्लो करवा रहा हूँ इसमें पांच शे केसिस बनेंगे तो दो ही लिखें और भी के इसमेंट कर रहा हूं ठीक है जो मैंने कैस लिखा था ना कैस के जिखा पर काम करते हैं इसका स्टेर कापिटल एक लाख है तो मैं यहां पर थोड़ा कुश्चन देखो कुश्चन बना रहे हैं तो कहीं न कई मिस्टेक हो जाती है इस को करते हैं हम दो लाख एक लाख का एक लाख का या एक लाख के जगह कर देते हैं इसको पहले पूरा पूरा लेते हैं फिर माई के साथ चलेंगे यह कर देते हैं एक लाख चलिए थोड़ा बैलेंस चीट में बदलाव कर दिया ताकि आपको समझ में आ जाए सिम्पल सी बात है इस company का net worth अगर आपसे पूछा जाए तो आप बोलोगे सर इस company का worth जो है यहां कितने का है और इस company ने भी investment कितने का करहुआ है तो मैं भी फिलाल कम या ज्यादा वाला या minority interest वाला concept डालके complicated नहीं बहुत दीरे दीरे चलेंगे यहां पर हुआ क्या बैलेंशीट करते हैं एक आएगा बताओ तर एक आएगा हमारा पचास अजार और एक लाग कितना आ गया प्लस फॉर्टी थाउजन आना चाहिए लेकिन सर जो एच लिमिटेड है ना उसने समान बेचा है एच लिमिटेड को तो स्टॉक को स्टॉक में रखने में कोई दिक्केदारी नहीं है लेकिन हमने अपने स्टॉक को प्रॉफिट मार्कप के साथ रखा हुआ है कितने रुपय ठीक है इन्वेस्मेंट क्या आएगा इसमें नहीं आएगा सर कैंसिल हो जाएगा इन्वेस्मेंट क्या हो जाएगा हमारा कैंसिल हो जाएगा अब लाइबलीटी पर आते हैं हमारा शियर कैपिटल जो है वो दो लाग का हमारा क्रेडिटर इसके पास तो बिचारे के पास क् इसके रिजर्व को तो लेते ही नहीं है इसके रिजर्व को तब लिया जाता है जब M.I.E. वाला concept हो M.I.E. मतलब Minority Interest अब अपने रिजर्व को एक लाख रुपे लिखूंगा मैं तो रिजर्व एंड सर्फलस का मतलब पता ही क्या होता है सर रिजर्व एंड सर्फलस का मतलब होता है कि आपका इसमें प्रॉफिट भी है तो अगर मैं यहां पे प्रॉफिट ले लूए एक लाख रुपे तो इसका मतलब जब मैंने इसको समान बेचा होगा एक हजार के प्रॉफिट पे तो मैंने इसके अंदर add कर लिया होगा तो इसका मतलब मेरा profit भी क्या है गलत है कहीं न कहीं इसको ठीक किया जाए तो इसको ठीक कर देते हैं तो इसको ठीक कर देते हैं चलिए इसमें से कितने का minus कर दिया जाए unrealized profit तो बच्चों ने जवाब भी दे दिया 99 अब बैलेंशीट का टूटल कर देखे फटा फट होगा बैलेंशीट का सर बैलेंशीट का टूटल क्या होगा दो लाक कितने आगे नहीं थ्री एट 99 399 होगा ना एसेट साइट का तो फिर फरक क्यों आ रहा है कुछ छोड़ गया यह तो तीन निन्यान में ठीक है भाई एसेट में डेड़ लाक और एक उन्तालिस कुछ छोड़ तो नहीं दिया 399 एक मिन्ट लेते हैं पर लेंशीट कैश अच्छा यह कैश रह गया एक दस हैं तो तो कैश लिखना भूल गया ना कैश तो आए गई एक दस तो देखिए आ रहा है 399 यह देखिए चोटे-चोटे कॉंसेट बता रहा हूं ताकि हमारा आगे का रास्ता आसान हो जाए दिकत कोई सिंपल है तो यह मैंने क्या माना अभी इसके भी कॉंसेट करेंगे अभी हमने कि हमने इसको प्रॉफिट पे समान बैज दिया अब क्या हो सकता है सरर इक सिचुएशन ऐसा भी हो सकता है इसने इसको समान बेचा तो इसने क्यों करीदा बताओ कियो हुआ नहीं इसने credit और cash के तो मुद्दा ही नहीं है credit cash तो पहुंच जाएगा debtor creditor में मुद्दे की बात है कि इसने इसको समान बेचा है खरीदा किसने है as limited ने as limited खरीद के करता क्या है कुछ तो करता होगा क्या करता है वो आगे बेचता होगा बिजनसमेन का तो यही काम है भाई मैं तुमसे समान खरीदूँँगा तो क्यों खरीदूँगा आगे बेचने के लिए इसने इसको 50,000 रुपे का स्टाउक बेचा 50,000 का स्टाउक बेचा लेकिन यह 30 का बेच चुआ है बाहर मालों को बेच भी दिया इससे 50 लिया 30 का बेच दिया अब इसके स्टाउक में जो इंक्लूडिड होगा वो कितना होगा स्रिफ 20,000 का होगा समझ रहे हो बात को पहल इस टाइम पर क्या है मैंने इसको 3,000 का समान बेचा और तीन हजार इसी के अंदर पड़ा हुआ है लेकिन अब मैं कहूंगा कि मैंने 3,000 रुपे का समान बेचा जिसमें से 1,000 रुपे का बेच चुका ही है इसमें पड़ा हुआ कितना है सिर्फ 2,000 पड़ा हुआ है तो जब ऐसा सिच्वेशन आएगा तो जो प्रॉफिट कमाया होगा वह भी प्रॉफिट रेइशो में डिस्ट्रिब्यूट हो जाएगा चलिए देखते है केस एक नहीं पेच पर चले चलिए कुश्चन समझ पारे हुआ है क्या बता रहा हूँ ठीक है न चलिए यहां पर सिंप्ली बैलेंस शीट बनाके हमें एक काम करते है इसको हटा देते हैं बैलेंस शीट बनाके क्लून कर लेंगे देखिए एक एच लिमिटेड एक एच लिमिटेड मैं रफली बैलेंस शीट बना रहा हूँ सर यह जो बैलेंस शीट है यह है एच लिमिटेड का और यह बैलेंस शीट में बनाऊंगा एच लिमिटेड का ठीक है और एक और बैलेंस शीट कौन सा बनाएंगे हम combine न एक और balance sheet बनाएंगे combine तो यह आगया हमारा एक और balance sheet यह किसका आगया नाम चेंज कर देंगा कोई दिक्कत नहीं है कि यह आगया balance sheet हमारा कौन सो डोलेट balance sheet जो की मेली तो रहेगा यह एच लिमिटेड का ही यहां फे फिक्स एसेट्स दो लाग रुपे अब थोड़ा समय concept को और बढ़ाऊंगा stock पांच लाग का investment दो लाग का 80% share share capital तीन लाग का reserve and surplus एक लाग का share capital टूटल क्या हो रहा है इसका सर इसका टूटल हो रहा है पांच दो साथ और दो यहां भी टूटल करेंगे हम नो लाग इसे पांच लाग कर लेते हैं reserve and surplus कर लेते हैं चार लाग का कर लेते हैं क्यों ज्यादा complicated कर रहे हैं ना fix assets कर लेते हैं कि दो लाग कि स्टॉक कर लेते हैं एक लाग कि और क्या कर लेते हैं चरिए बचा खुसा क्या कर लेते हैं कैश और कैश हो गया एक लाग balance sheet हमारा बन के तयार चार लाग और चार लाग इसके पीछे की कहानी adjustment में उपर लिख देता हूँ adjustment sir क्या adjustment है adjustment है stock of stock of s limited include rupees 5000 या फिर इसको उल्टा लेके ना सीधा चलते हैं थोड़ा language change कर देते हैं goods sold by h limited रूपीज छे हजार at profit इसको नीचे लिख दूँ क्या यहां पर उपर मुझे भी समझ आनी रहा और मुझे भी लेंदी लग रहा है इसको नीचे ले आते हैं goods sold by h limited at a profit 2000 अब अब देखो लेंगवेज चेंज कर रहा हूं अब देखो लेंगवेज चेंज कर रहा हूं कि s limited ने तो इसको समान बेचा है s limited जो है यह समान sold कर रहा है कितने का कर रहा है और उसके उपर profit भी ले रहा है कितना 2000 का simple सी बात है यहां तक की कहानी में कोई दिक्कत यहां तक सब बढ़िया समझ में आ रहा है लेकिन s limited कहता है कि मेरे stock में जो include है न वो कितना है 3000 इसका मतलब s limited ने बागी के 3000 बेच दी होंगे क्योंकि s limited जब भी बात करेगा selling price की बात करेगा cost price की बात तो इसका मतलब इसने 3000 का समान बेच दिया है अब हम console wallet balance sheet बनाते हैं फिर elimination पी बात करेंगे sir balance sheet में क्या आएगा सबसे पहले fa की ले लेते है fa का तो कोई रोल ही नहीं रहता fa 2,00,00,00 और 2,00,00,00 कितने हो गए 4,00,00,00 कि stock को बाद में ले लेंगे investment को बाद में लेंगे चलिए cash ले ले लेते है cash कितने का है 1,00,00,00 का अपने वाला share capital तो निप्टा ही ले हमारे वाला share capital पाँच लाक रुपए और reserve and surplus इस पर adjustment है इसलिए मैं इसे bracket में लिख लेता हूँ ताकि मैं adjustment के साथ लिखाँ और तो कुछ है नहीं यहां से कुछ लेने वाली चीज़े है नहीं अब मैं पहले मुद्दे की बात कर लेता हूँ stock में मैं मुद्दे की बात करता हूँ stock में सर stock के अंदर अगर देखा जाए मैं अपने वाला तो सारा stock add करूँगा पाँच लाक इसमें तो कोई चक्कर वाली बात ही नहीं है कोई tension वाली बात नहीं है मेरा तो पूरा आएगा लेकिन जब मैं इसका stock add करूँगा तो इसका stock जो है न हमारा वो पूरा add नहीं होगा इसका जब stock add करूँगा तो पूरा add नहीं होगा सर कितना add होगा इसका stock वैसे तो इसका stock एक लाक है एक लाक जुड जाना चाहिए लेकिन पीछे बताया था जब include होता है तो minus कर देते हैं अब इसने कहा कि छे हजार पे हम कमाया है छे हजार पे कितना कमाया इसने तो एक हम क्या काम करते हैं percentage निकाल लेते हैं जिससे हमें पता चल जाए कि इसमें जुड़ा हुआ तो तीन पे कितना कमाया होगा यह पता चल हैं तो हम एक काम करते हैं छे हजार का percentage निकाल लेते हैं कि कितने परसंट दो हजार तो percentage कैसे निकलेगा profit GP ratio जिससे बोलते हैं तो निकलेगा हमारा दो हजार profit divided by sales sales छे हजार और इंटू में 100 यह तो सब आपने कर रख है कितने परसंट आए निकलके बताईए calculator पे क्या percentage आए निकलके percentage बताईए थर्टी थ्री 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 सौन चलता गया तो सर इसका मतलब जो तीन हजार है न यहाँ पे जब मैं इसका एक लाख रुपए एड़ करने जाऊँगा तो एक लाख तो इसमें से एड़ नहीं कर सकता इसमें से जो stock इसका है वो माइनस कर देंगे कितना माइनस अगर जो बच्चा बोलता है सर तीन हजार कर दो तो जवाब गलत है तीन माइनस नहीं करेंगे हम तीन हजार पे 33.333 निकालेंगे तो हमें पता चल जाएगा सर इस तीन हजार रुपए पे हम profit कमाते हैं एक हजार का और cost कितने का होता है दो हजार का क्योंकि 33.333 पूरा calculator पे निकालना हजार ही आएगा तीन हजार का निकाल लेजिए चाहिए तो मुद्दे की बात है सर जो तीन हजार का देखो इसका तो कोई roll ही नहीं था ये सिर्फ था आपको जरिया एक clue मिला था ताकि आप निकाल पाओ तो यानि हमें पुराने वाले स्टॉक से ट्रेंड निकालना पड़ेगा जीपी का उससे पता चलिए हजार रुपे हमारा profit है तो दो हजार क्या होगा स्टॉक तो यहां से दो नहीं माइनस करना तो सर कितना माइनस करना यहां से सर यहां से माइनस सर तीन नहीं माइनस करना यहां से कितने माइनस करना है दो हजार तो सर इसका जो आंसर आएगा 6,598 पहले बताइए इसमें कोई दिक्कत और सर यहां रिजर्व एंसर प्लस जो 4 लाग है मैंने उससे प्रॉफिट कमाए थे कितने दो हजार मैंने कितने प्रॉफिट कमाए थे लेकिन जब हमारे पास वापसी स्टॉक आया तो दो हजार रुपे का स्टॉक थोड़ी आया हजार जब वह जो मेरा प्रॉफिट था जितना भी एक्क्वाई जो भी था जितना स्टॉक बेच चुका है उस पे तो इसने प्राफिट कमा लिया होगा जो कि इसके कहां शो हो रहा होगा अब मैं बोल रहा हूं कि स्टॉक में कितना जुड़ा हुआ है हजार जुड़ा हुआ है यह मान रहे हो तो हजार रुपए जैसे ही एस लिमिटेड ने एक हजार रुपए माना जाएगा सर्फ कितने माने जाएंगे एक हजार यहां पर आएगा थ्री लैट कोई दिकत नहीं एक कॉंसेट और देखते हैं सर एक कॉंसेट मतलब काइसी के अंदर पार्ट अब बात करते हैं इसको खरीदने का इसने दो लाख रुपए इन्वेस्ट किये और दो लाख में कितने परसेंट हिस्सेदारी सिर्फ खरीद पाया यह एटी परसेंट तो अगर मैं बात करूँ चलिए अगर मैं बात करता हूं यहां पर के सर दो लाख रुपए इन्वेस्ट टोटल दो और एक तीन सिर्फ एसलीमेटेड का टोटल अमाउन जो था तीन लाख का और तीन लाख रुपए का खर्चा करके इसने कितने परसेंट की लाख दे circuit की दो चालिस का यहांई इसने खर्चा किया दो लाख और इसका श्सेदारी खरीद मारा कितने का 2,4 का तो फाइदा हो गया तो एक तो यहाँ पर क्या जाएगा capital reserve कितने का capital reserve कितने का जाएगा कोई दिखकत नहीं समझ मैं यह बात अब MI पर आएंगे पहले यहाँ पर कोई दिखकत नहीं अब minority interest की बात करें जो बाकी बच गया 20 परसेंट यानि सर हमारा तीन लाक रुपए का value था इसमें 80 परसेंट जो था वो तो holding company के हिस्से में गया और जो 20 परसेंट होगा वो किसके हिस्से में होगा MI के हिस्से में तो सर इसका 20 परसेंट अगर हम निकालते हैं तो क्या आता है हमारा सिक्स्टी थाउजन रुपीस यहां पर आ जाएगा MI सिक्स्टी थाउजन रुपीस टोटल कर लीजिए अब दोनों साइट का सब कुछ ले लिया है मैंने cash वेस्स ले लिया है नहीं लिया cash भी ले लिया थोड़ा इधर उदर हो रहा है चलो इसको रिष्ट कर देते हैं चलो भाई यहीं कर आ जाओ ठीक है तो कितने हो गए 5-10 लाख-10 लाख-98 क्या सार यहां भी वही आ रहा है कि एरे 2000 प्रॉफिट क्यों माइनस किया मैंने हैं हाँ हाँ स्टॉक तो दो काई था ना ठीक है अंडिराज कितने आ रहे हैं कि नौ लाख-98 कुछ और भूल गए क्या रिजर्व ले लिया हमने चार लाख ले लिया ले लिया माइन ले लिया कुछ तो भूल गया हम यह आ गया चार लाख एफ यह पांच लाख और एक छे लाख यह टोटल सही है देख लो पांच दो साथ दो नो और पांच और चार नो तो नो लाख तो अकेला यही हो रहा है इस और लिया एमाई भी ले लिया कितना बन रहा है टोटल और और आना चीए दसलाक अठाए नौन इंड्यान पर थोड़ी होगा हाँ नोन इंड्यान नहीं गलत बता रहे है हाँ छे नो लाख निंड्यान वे अजार कितने का डिफरेंस आगया भाई कहां पर हमने मिस्टे कितने का 99,000 का डिफरेंस तो सर 99,000 रुपे मैंने कहां छोड़ दिया कहां छोड़ दिया कि 80% 242,240 के बदले पेमेंट के यह गुडविल कैपिटल रिजब भी ले लिए गुडविल तो आएगा नहीं कैपिटल रिजब कितने खरी लिया 240,40 और चाल क्या नहीं में तो शेयर कैपिटल आई गया न कहीं न कहीं तो कर दी हमने कोई टोटलिंग में मिस्टेक जो कि विजवल नहीं है कि यह एक लिमिट यह यह तो हमारा हो ना जब बेच रहा है यह एक का है हां तीन हजार तो यह इस में इंक्लूड है तो सेलिंग प्राइज के लिए वह सेम ही आएगा उसमें कोई गरबड़ी नहीं है है दो मिन्ट आज अंदर बेट थो अंदर बेट जो आखं अब बैद अइस हपन सर वाइस शपन क्या बता रहा है सुमिद गुप्ता कैश मैं रिजर्व और सब्प्लस में क्या ग्लती कर दी हमने चार लाग पुराना था एक हजार हमारा अन्रिलाइज प्रॉफिट था हमने माइनस कर दिया कि दौило 10 살 कि ऑधें एक बार देखिए मैं कहीं नहीं इतना बड़ा एर्रर नहीं आता सब कुस तो हमने जोड़ाइए यहां से इंवेस्मेंट कैंसिल ओ दो लात का को तो दो लाग का हमारा कैश भी कैंसिल ओ गया मतलब हमारे भी इन्वेस्मेंट गया ना दो लाग का इधर CR आ गया है यह तो कैंसल आउट हो गया MI 40 का आ गया MI 40 का आ गया 60 3 हाँ Share Capital कौन सा 4 लाग Okay Error यहाँ पे है यह दोनों लेना था ना हमें ठीक है वही हो ऐसे गलती इतनी बड़ी हो नहीं सकती तो कई बार पता नहीं चल पाता तो यह आएगा हमारा 4 लाग तो 4 लाग का कितना आएगा 320 ठीक है ना 320 Sir 320 के लिए पेमिंट 2 लाग की आजाएगा 120 Reserve जो आजाएगा यह 120 आजाएगा 120 अब इसके बाद MIB किस पे निकलेगा 4 लाग MIB निकलेगा हमारा 4 लाग पे तो 4 लाग का 20% 80 अब जोड़िये अब जोड़िये क्या बन रहे हो अच्छा कह रहे हैं वही मैं भी कह रहा था 3 का 80% क्यों चार का ठीक है कितने 10 लाग सर एक हजार का और पंगा आ गया एक हजार का क्या प्राब्लम आ गया हमने स्टॉक बेचा था छे का छे में से तीन बिग गया हाँ नहीं इसका जो प्राफिट मार्क अप रहेगा वह दो हजार एक का तो बिग गया एक का अब एक चीज़ और भी चलिए अभी न मैं यह सिर्फ इसको लेके चलूँगा क्योंकि मेरे थोड़ी से अगली क्लास भी है इसको ना आप कोश्चन मार्क में रखो मुझे तो मैंने देख लिया कि कहां पे एरर है क्योंकि जो एक हजार का प्रॉफिट एरर है न वो इसका जब MI लेंगे तो वहां भी 1000 रुपे कम होगा क्योंकि उसने 1000 रुपे क्या कर रखा होगा कमा रखा दोने में कम होगा आप उस चीज़ पर मत जाओ आप सिर्फ MI वाले portion को छोड़ दो main ये वाला जो हमने काम किया 100% correct है इसमें कोई गलती नहीं है हमने सिर्फ यह देख लिए ठीक है तो कल सुभह जो class लूँगा उस class के अंदर मैं आपको proper तरीके से फिर इसको आगे to be continue करेंगे तो आप ध्यान से देखो तो हमारा ये वाला topic जो था ये खतम हुआ फिर हम इसके point of भी उससे करेंगे कि क्या क्या हो सकता है ठीक है ना तो ये इसकी tension मतले ना वह मैं करवाऊंगा अगली point में मैं consider कर दो आप कर दो आप चेक वो इस चेक करिए क्लियर आ रही है के मैं के अन्याद्य कि अन्या प्राइभ कि वुपार स्थेज लाद्या कर्म अिनर अन्या है थे स्यूस्थ्ति अईयुटseason कि लिए विए फे चार्णिसख्यों ऑ्राईभ वत्यक्ति रिए झालाओ है। जाobed conspiracy और खब झालाओ खब पेंस कि अज्या रहत 오stalättर correspondence चलिए देखते हैं लास्ट क्लास के अंदर हमने यहां तक कर लिया था इसमेह न और यहां तक देखा जाए लास्ट क्लास में यहां तक और लास्ट क्लास के अंदर इस वाले बैलेंश शीट को टैली नहीं कर पा रहे थे किसी ने घर पे जाके चेक किया क्यों नहीं हो रहा था तो टैली इसलिए नहीं हो रहा था मैंने बाद में देखा अ कि अंगे के ज़ो अन्रेलाइज है फिस्टाउक जब इंक्लूड होता है पिछले स्टर में क्या कर रहा था यह पिछलाएं अब कितने रूपे का प्रॉफिट जुड़ा हुआ है और कि कि एच लिमेटेट्य फोडर करता है तीन हजार का प्रॉफिट कितने रुपे का ज जो profit वाला portion वह दोनों साइट से माइनिस करते हैं हम क्या कर रहे थे इधर से stock माइनस कर रहे थे क्योंकि 2000 प्रॉफिट थोड़ी ना प्रॉफिट तो कितना था हमारा कि एक हजार तो यह एरर आ रहा था एरर क्या था कि दिमाग से स्किप हो गया था तो सर यहां पर जो माइनस कितना करना है हमें लास्ट कोश्चन आप सभी ने नूट किया होगा एक हजार और यह आ जाएगा हमारा 99 और जैसे 99 होगा यह भी हो जाएगा ठीक है लास्ट तक क्लियर है हमारा जो चल रहा था क्या चल रहा था सर कि हम देख रहे थे कहां गया कहां गया कि अगर यह था कि के पॉइंट ओव व्यू एच लिमिटेड अब पॉइंट ओव व्यू किसके रह गया हमारा एच लिमिटेड के तो चलिए कॉंसेप्ट क्या है सर कॉंसेप्ट है एच लिमिटेड ने गुड्स ओल्ड किया किसको एच लिमिटेड गो ठीक है एच लिमिटेड ने गुड्स ओल्ड किया किसको एच लिमिटेड गो आपके सामने एक बैले शीट आपके सामने एक बैले शीट इसमें कुछ चीज़े लिख लेते हैं शेयर कैपिटल रेजर्ब और क्रेडिटर सर शेयर कैपिटल कितना रेजर्व कितना कैपिटल कितना शेयर कैपिटल माल लेते हैं पांच लाग दो लाग तीन लाग यह होगे हमारा दस लाग सेम इधर भी टोटल होगा इधर फिक्स असेट्स ले लेते हैं फिक्स असेट्स तीन लाग डेटर दो लाग स्टाउक तीन लाग एंड इन्वेस्मेंट इन एस लिमिटेड दो लाग सिक्स्टी परसेंट शेयर टोटल हो गया यह कितने दस लाग चलिए कि एक और बैलेंशीट इसी को कॉपी कर लेते हैं कि हमें और दो तीन बैलेंशीट की ज़ुरत पड़ेगी कि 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 कर देंख कि कि कर दो कि कर दो आप कि कि चलिए ठीक है कि विजवर लेंग चलिए यानि दो कंपनी की बैलेंश शीट है इस कंपनी के बैलेंश शीट में हमें काम करते हैं न्यू डेटा फिल कर देते हैं कि और एयर यहां पर भी हम न्यू डेटा फिल कर देते हैं क्या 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 फिल करते हैं इसमें यह मान लेते हैं दो लाग, ये मान लेते हैं एक लाग और ये मान लेते हैं फाच लाग, दो लाग, पचास अजार, एक लाग, और ये वाला पॉर्षन तो होगा नहीं? यहां पे यह वाला पोर्शन नहीं होगा तो पाँच और तीन आठ लाक रुपे कितने हो गए? आठ लाक और यह भी हो गए हमारा आठ लाक तो यह कम पढ़ रहा है तो कैश डाल देते हैं 4.5 लाक सिंपल ठीक है चलिए सर इस बैलेंच शीट को भी ले लिए जाए इस बैलेंच शीट को भी ले लिया जाए चलिए इसके भी अब अमाउंट लास्ट में डाला करेंगे जो रह जाता है ना देखिए यह तो हमें बनाना है और इसके अंदर हम बात करें तो यह तो होने वाला ही नहीं है ना यह तो हो गए इसे बनाना है ठीक है अर्जिस्मेंट क्या कहता है पहले क्या चल रहा था और अब क्या चल रहा था फरक क्या है देख लो अर्जिस्मेंट कहता है कहां करें अर्जिस्मेंट अर्जिस्मेंट यहीं लिख रहा हूं ठीक है अर्जिस्मेंट कहता है अर्जिश्मेंट कहता है अर्जिस्मेंट कहई चल प्यवित 880,000 विख आजिए बस्ट्ट हर आइण्स, अर्जिस्ट कैर्टरिस्टबचां मुक आव त्ट्टर hairs tam सोल आइणिय को बाफे एस लिम् Doll घ्यवितed at 20% profit on cost या on sales and one-fifth ध्यान दिजेगा लाइन को one-fifth stock unsold यह adjustment है आपके पास ठीक है ना तो पहले वाले case में क्या था H limited बेच रहा था तब क्या treatment हो रहा था अब वाले में क्या है H limited बेच रहा है तो क्या treatment है simply नई balance sheet बना लेते हैं हम पहले तो सबसे पहले 3 लाख रुपे और fixed assets 2 लाख रुपे कितने हो जाएंगे यह पांच लाख रुपे यह एच लिमेटेड है जो concert or lit balance sheet बनेगा ठीक है और यह एच लिमेटेड है डेटर दो लाख और डेटर पचास हजार तो डेटर कितना जाएगा टू पॉइंट फाइव लाख डेटर के बाद स्टॉक की बाद में के बात करेंगे कैश अकेला है कैश कितने आ जाएंगे 4.5 लाख इदर आते हैं शेयर कैपटल को छूड़ते हैं क्रेडिटर कितने हो जाएंगे 8 लाख यहां तक तो समझ में आ गया अब रहेंगे हमारा शेयर कैपटल चैर्श यह कैपटल इस कंपणी का तो लेते हम अपना तो लेंगे ही हमेशा कितने किभाच रिजर्व एंड सर्पलस दो लाख रुपे रहेगा और देखते हैं इसमें और क्या-क्या जोड सकते हैं ठीक है अब सबसे पहले हम टूटल शेर देख लेते हैं सर टूटल शेर में है क्या टूटल शेर में एक तो है शेर कैपिटल और एक है रिजर्व एंड सरप्लस अगर मैं शेर कैपिटल की बात करूं अगर मैं शेर कैपिटल की बात करता हूं तो इसके दो हिस्से हो जाएंगे और रिजर्व एंड सरप्लस के भी दो हिस्से हो जाएंगे सर शेयर कैपिटल के दो हिस्से कैसे एक हो जाएगा होल्डिंग कंपणी लेके चला गया और एक माइनुरिटी में सेम इसके दो हिस्से एक होल्डिंग कंपणी और एक माइनुरिटी में है ना तो अगर होल्डिंग कंपणी को कितना जाएगा वो देख लेंगे हम और minority को कितना जाएगा वो देख लेंगे हम ठीक है तो सर यहाँ पे share capital है कितने का वो तो बता दो share capital है यहाँ पे 2,00,00 का और reserve है 1,00,00 अभी unrealized profit की बाद में बात करेंगे पहले हम सारा निकाल लेते हैं तो यह जो acquire कर रहा है वो कर रहा है 60% means दोनों का 60% लेगा तो इसका 60% की बात करें एक बीस तो सर असी अजार इसके पास रहे गया इसका करें हम तो 60,000 चालिस अजार इसके पास रहे गया यानि देखा जाए तो holding company के हिस्से में जो आएगा H limited के हिस्से में आएगा वो आएगा एक बीस और प्लस साथ हजार मतलब एक असी और जो M.I.E. के बीच में आएगा minority interest में वो आएगा असी ये वाला minority का और ये वाला प्लस चालिस यानि एक बीस अब हम valuation कर लेते हैं सर इसने दो लाख रुपे का investment किया है और दो लाख में उसे समान मिला है सरिफ तो क्या समझे इसका मतलब इसका मतलब क्या समझे ओवेसी बात है सर इसका मतलब कुछ नहीं समझना आपने इसका मतलब ये समझना है के गुडविल है इसका मतलब क्या समझे के क्या है तो इधर एक गुडविल आ जाएगा सरुड भीड विल कितने का जाएगा बताओ गुड भीड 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 निकालके दिखाता हूँ सर गुड भीड हमने 2,0,200,000 रुपए का पेमिंट किया बदले में हमें समान मिला एक अस्ही का मतलब गुड भीड भीड आगे हमारा 20,000 रुपए का किसी को कोई dov यहां तक कोई डाउट यहां तक किसी को हो कोई डाउट है नहीं सब को समझ में आ रहा कि अब आगे की कहानी चलते हैं इस पर कहता है सеци सार आसेरी स्टोंक में गड़ बड़ी है इस stock को हमने जोड़ा हुआ जो है which was sold by S Limited जिसको बेचा S ने है यानि इसने इसने क्या करा है इसको समान बेचा है S Limited तो इसका मतलब इसके stock में ने include होगा इसके कहां include होगा क्योंकि जब ये company इसको बेचेगी और profit markup रखेगी तो जट से अपना profit बढ़ा लेगा लेकिन ये profit थोड़ी बढ़ा सकता है तो इसने क्या बढ़ाया होगा अपना stock समझ रहे हैं कि एस Limited at 20% on profit on sale यानि कहने का मतलब है सर अगर साथ हजार रुपे का मैंने समान बेचा है तो इसके उपर profit की बात करें तो जो जुड़ा हुआ प्रॉफिट है क्योंकि एच लिमिटेड के अंदर included है तो मतलब इसने जितने का भी बेचा होगा ये बोल के थोड़ी बेचा होगा कि दस का समान में तुझे बारा का बेच रहा हूँ तो ये एच लिमिटेड के अंदर बता रहा है कि included है तो हमेशा इसमें बताए ना included तो selling price ही होगा हमेशा क्या होगा हाँ इस question को odd twist किया जा सकता है यानि इसकी ही इसकी बाते बता दी कि इसमें जुड़ा हुआ है तब वो cost होगा ठीक है ऐसा question भी देख लेंगे हम तो sir इसमें profit जुड़ा हुआ है selling price कितने 20% है तो sir means 12,000 का profit जुड़ा हुआ है लेकिन हम 12,000 रुपे का eliminate नहीं कर सकते दोनों side से क्योंकि question ने क्या कहा है कि sir one-fifth party बचा हुआ है बाकी तो बिक गया तो जो हिस्सा बिक गया उसकी तो tension है यह नहीं वो तो हिसाब किताब में बराबर चला गया लेकिन जो हिस्सा नहीं बिक पाया है हम उसकी बात करेंगे तो sir जो जो हिस्सा नहीं बिक पाया है यहां पर condition देखने तो one-fifth stock है तो one-fifth stock का देखा जाए तो यानि अन्सोल्ड अन्सोल्ड स्टॉक होगा सर साथ हजार का वन-fifth यानि बारा हजार का नहीं बिक पाया है अब बारा हजार का नहीं बिक पाया है इसके अंदर profit कितना होगा बीस परसेंट होगा यानि चौबिस सो इस चौबिस सो पे दो लोगों का अधिकार है है के ने इस चौबिस सो पे दो लोगों का अधिकार होगा सर लेकिन पिछले question में तो जो हमारा profit हुआ था इस पे तो दो लोगों का अधिकार नहीं था क्योंकि यह holding का profit था holding का profit पर क्या minority मांग सकता है नहीं मांग सकता लेकिन minority के profit को holding मांग सकता है समझ रहे हैं ना तो मैं इसलिए यहां पर क्या कहुँआ यही change है थोड़ा सा कि इसके profit में बस थोड़ा सा चेंज है कि इस profit पे राइट की बात करें है तो दो लोगों का ज़य और किसका में अगर मैं होल्डिंग की बाद करों और माइनिरिटी की बात करूं तो तो रेशियो में बट जाएगा आपको पता है कि मैंने 60% स्टेक खरीदा है तो 40% किसके पास रह गया होगा Minority के पास तो इसका 60% हिस्टा देखा जाए तो कितना आएगा 60% हिस्टा क्या आएगा इसका बताइए 60% हिस्टा क्या आएगा 2400 का 60% निकालिए 1440 और इसका बाकी remaining आजाएगा 260 नो सो साथ तो ये वाला हो जाता है हमारा holding के हिस्से में और ये वाला हो जाता है MI के हिस्से में ठीक है ना तो सर अब हमें 2400 रुपे के profit को eliminate करना है सर स्टाउक में कोई दिक्कत नहीं है हम स्टाउक की बात करें तो कोई दिक्कत है ही नहीं स्टाउक में तो क्यों सर क्योंकि ध्यान से देखें स्टाउक कितने का था हमारा तीन लाग का प्लस दूसरे का स्टॉक कितने का है हमारा एक लाग का दूसरे का स्टॉक कितने का है जो बिग गए तो वो तो इस स्टॉक में होगा ही नहीं क्योंकि यह बेच चुका है स्टॉक अब बात करते हैं प्रॉफिट का एरिया जो इंक्लूडिड है वो सिर्फ कितना इंक्लूडि 1440 क्योंकि इसने इसका रेजर्व वगएरा जो एकौइर किया कितना किया सरफ यही पाट तो इसके रेजर्व में माना जाएगा कि कितना जुड़ा होगा 1440 अब MI की बात कर लेते हैं MI था कितना सर अब माई के भी profit में मीनरिटी के भी right ber देधुल minimal यह जाके हमारा proper treatment घुल है तो माइनस करिए क्याता है इन सब को भी मैनस करके बताई जहसे कि मैन desarroll को माइनस करिए 198,560 इसको करिए एक लाख उननिस हजार चालिस इधर बता दिजे आप 390,7600 टोटल देखें, मैच कर रहा हमारा 16,17,600 इसका भी कर लिजे 16,17,600 ही आना चाहिए तो पहले वाले में इस वाले में थोड़ा फरक नजर आया क्या फरक था चलिए बताईए पहले वाले में चलो अगर इसमें बोल लेते के पहले पहले जैसा ही दिख रहा होता है कि इधर भी माइनस और इधर भी माइनस लेकिन माइनरेटी वाला जब आ जाएगा तो दोनुमें बटेगा लेकिन स्टॉक अगर सूल्ड करता है कौन एच लिमिटेड तब माइनरेटी का कोई रोल नहीं होता सारा प्रॉफिट माइनस हो जाता है जैसे कि पिछले कोश्चन में देखिए सेम पॉइंट था इसमें भी माइनरेटी था और प्रॉफिट कितना था एक हजार तो आप ध्यान से देखिए जो एक हजार है वो मैंने दोनों जगह से माइनस किया मैंने एक हजार नहीं किया है क्यों सर ऐसा क्यों हुआ क्यों कि इस कंडिशन में इसने स्टॉक इसको बेचा था लेकिन इस कंडिशन में क्या है इसने स्टॉक इसको बेचा है बस यह फरग है समझे बात क्लियर हैं तक बढ़े नेक्स्ट पे चलते हैए चले सर से नेक्स पे चलते हैं अब एक और चोटा सा चौशप्ट देखते हैं इन्पोर्टेंटी कॉंसेप्ट है अमने अंप्रोंटेंथ यह इतो दो आपके देख़्ेये अब एक उरकॉंसेट पे चलते हैं सबसे ज्यादा इन्पोंटंट रहता है कि मान लेजिए यह टाइम है हमारा टाइम है एक चार 2022 और जो एंड टाइम है आपको पता है कब होगा हमारे पास यह दो टाइम है अब बात करते हैं हम बात करते हैं कंपनी के ठीक है सपोस करो कि यहां पर दो कंपनी है डील की बात कर रहा हूं ध्यान से देखना एक कंपनी पहले से ही कोई पहले अब इमेज लेके रखेंगे हैं एक कंपनी यह है यह और थोड़ा बेटर समझाने के लिए एक कंपनी यह चोटी से कंपनी बना रहे हैं और एक कंपनी यह यह चोटी से कंपनी है यह एच लिमेटेड और यह एच लिमेटेड ठीक है दो कंपनी हैं दोनों कंपनी की बीच में बाते चल रही है एक्वाइर करने का तो एच लिमेटेड जो है वह एगरी कर जाता है कि भाई मैं तेरी कंपनी का 80% हिस्सा खरीद लूँगा बदले में पेमेंट डिमेंट सब डन हो गया लेकिन यह बातचीत जो हुआ न यह जो स्टार्टिंग में चल रहा है सारी बाते यह बातों का डेट मैं बता दूं एक बरसा इस बातों का डेट है मान लेते हैं तीज सप्टेम्बर तो हजार बाइस टीज सप्टेम्बर दो हजार बाइस में यह सारी बाते हुई हैं तो आपसे मैं एक सिम्पल सा क्योश्टन पूछन चाहूँगा और डील हो गया final done डील क्या हो गया डन तो जब इस डेट पे डन हुआ हमारा डील तो इसका मतलब एच लिमिटेड ने एच लिमिटेड को कब खरीद लिया 30 सेप्टेमबर आपको 30 सेप्टेमबर तक का बैलेंस शीट मिल जाएगा अब ऐसा हो सकता है प्रॉबेलिटी हो सकता है जो बैलेंस शीप है वो हम बनाएंगे कब इस डेट पे बना रहे हैं प्रॉबेलिटी है चोक S given से खरीद के और एगदम से मैं बैलेंस शीट बताने में पॉसिबल नहीं है आपको वोड़ा फोन आइडिया देखो आपने जैसे पता तो पहले चलिया था कि वोड़ा फोन आइडिया को खरीद लिया लेकिन काफी दिन तक देखा वोड़ा फोन अलगी काम कर रहा था और आइडिया अलग काम कर रहा था सब यह भी बोल रहे थे किस बात का मिल holding subsidiary होता है या merger acquisition होता है not a एक मतलब के पूरे रात का काम नहीं कि रात में खतम हो गया चलो साल से डेड़ साल दो-दो साल भी लग जाते हैं हर एक चीज़ धीरे धीरे process में रहता है तो sir इसके balance sheet की हम बात करते हैं और इसके balance sheet की इसके पास balance sheet होगा लेकिन इस date पर जो होगा न वो पुराने वाला होगा है कि ने इस date पर जो होगा इसके पास balance sheet जैसे ये balance sheet मैं दिखा रहा हूँ आपको समझेगा बहुत आसान concept है और एक बार समझ गया नहीं तो chapter में कोई दमी नहीं रहेगा इसलिए मैं basics में time ले रहा हूँ माल लिए इसके पास share capital है पाच लाख रुपे का reserve and surplus है तीन लाख रुपे तीन लाख रुपे ठीक है reserve and surplus पहले से है ये old है तीन लाख रुपे ये जो reserve and surplus है old है और भी बहुत सारी चीज़ है creditor दो लाख रुपे चलिए ये total हो गया इसका दस लाख रुपे ये है S limited का और F A मान लेते है fix assets दस लाख का खतम करते हैं इसको ये profit जो है इस date पे है किस date पे है सर आपको जो date दिया गया है समझेगा मार्ट को अगर इस date पे profit है तो but obvious है कि S limited ने यहां से यहां तक काम किया ही होगा या नहीं किया होगा और उसके बाद जैसे ही ये company गई किसके हाथ में H limited में तो H limited ने भी काम करना start कर दिया होगा H limited ने भी क्या किया होगा काम करना start कर दिया होगा sir कहां से कहां तक काम किया होगा है एच लिमेटेट ने यहां से यहां था काम किया होगा कि कुश्चन कहता है प्रॉफिट कि प्रॉफिट डूरिंग दा इयर कि प्रॉफिट डूरिंग दा इयर यहां लिख देते हैं 31 31 तीन दो हजार तेज प्रॉफिट डिरिंग दे यर एक चार इकत्तिस से रुपीज शिक्स्टी थाउसन तो सर इसका मतलब क्या समझे इसका मतलब तो सिर्फ और सिर्फ एक ही निकाल सकते हैं हम कि मैंने आपको जो है वो क्या बताया मैंने आपको देखा जाए तो पूरे साल का यानि यहां से लेके यहां तक का क्या बता दी आपको प्रॉफिट क्या यहां से यहां तक का जो प्रॉफिट है वो कितने रुपे बताए मैंने आपको सर यहां से लेके यहां तक का जो प्रॉफिट है वो तो है कितने रुपए 60,000 रुपीज कमपनी एकवाइर किस डेट पे हुआ है अब इस वाली बैलेंस शीट को जो नई वाली बैलेंस शीट में मर्ज करेंगे यानि एक और बैलेंस शीट बना ही लेते हैं कि पूरा कंसेप्ट ही खतम हो जाए ठीक है ना कुछ मन में रहे ही न कसर एक और बैलेंस शीट में बना रहा हूँ वो मैं बना रहा हूं H Limited का इस साइड में इसका इस डीट का बैलेंशीट नहीं है एच लिमेटेट का चलिए सर एच लिमेटेट की बैलेंशीट की बात करें है एच लिमेटेट में शेयर क्यापटल सब सिंपल खतम करते हैं आठ लाक रुपए रिजर्व एंड सर्पलस है दो लाक रुपए और फिक्स एसिट्स है सीधा दस लाक रुपए जादा जंजट नहीं पाल रहें ये भी दस लाक रुपए और ये भी दस लाक आपको बस इंपली मेशन ही तो देखना है ये किसका इसर ये है एच लिमेटेट का बैलेंशीट सिक्स्टी थाउजन रुपिस प्रॉफिट है ना तो इसमें है क्योंकि ये बैलेंशीट एक अप्रेल का है और ये प्रॉफिट डूरिंग दे इयर किसने कमाया है ये कमाया है मैं लिख देता हूं लिखना भूल गया था एस लिमेटेट ने कमाया है जो एसकी कंपनी थी उ तो उड़ा वह उन्हें का क्योंकि अभी तक तो कौन से डॉलेट ही नहीं हुआ है बैलेंशीट अच्छा इसका मतलब सर इस प्रॉफिट में देखा जाए तो यहां से यहां तक के एरिया जो है जो भी 30 सेप्टेमबर का है ये वाला एरिया इस वाले एरिय का इतना पॉर् प्रटिसी के सब कुछ तो यानि साथ हजार का यहां से यहां पूर्शन का प्रॉफिट इसका है और साथ हजार रुपे में से इधर का इधर प्रॉफिट में इसका नहीं है वो सारी मेहनत किसकी है यानि जब company को acquire किया गया तो profit को दो हिस्से में है साथ हजार में से कुछ हिस्सा तो H लिमिटेट ने खुद ही कमाया है और साथ हजार में से कुछ हिस्सा H ने नहीं कमाया वो S कमा रहा था और बीच में ही ऐसा हो गया acquisition क्योंकि acquisition मैं ऐसे थोड़ी है 31 मार्ज को ही करेंगे acquisition जब मर्जी हो सकता है हमारा तो यहां पर देखा जाए तो very simple हमें क्या करना है जब हम konsodolate balance sheet बनाएंगे बना लेते हैं konsodolate balance sheet एक तो क्या होगा यह H लिमिटेट को इधर लिए आया और konsodolate balance sheet यहां पर आ जाएगा अब आपको थोड़ा बहुत समझ में भी आ रहा होगा कि सर यह हो सकता है आइडिया लग रहा है क्या करेंगे यह देखिए इसको बढ़ा कर लिए ठीक है तो अब हम अगर सारे shares वगेरा को add-on करें और रिजर्वेंश को add-on करें तो क्या रहेगा सर क्या रहेगा मेरा शेयर कैपिटल है holding का तो पूरे आठ लाग आएगा ठीक है बस यहां पर एक चीज़े कमी रह गई है जो मैं लिख के ठीक कर देता हूं इन्वेस्मेंट इनस लिमेटेड एटी पर्संट शेयर और छे लाग रुपए ठीक है यह थोड़ा सा इधर हो गया है कि समझ जाओ गई है है ना ठीक है चुरूं कि बाद में मुझे ख्याल आया कि एक चीज़े तो रही गई तो सर यह हो जाएगा हमारा 16 लाग और इसको कर देते हैं हम क्रेडिटर कर देते हैं छे लाग तो यह भी होगा 16 लाग फीक है अब सर हम पहले सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेते हैं अड्जस्मेंट बाद में देखेंगे एफ है कितना है दस और दस बीस बीस लाग इधर भी कुछ नहीं है इधर इंवेस्मेंट आएगा ने रिजर्वेंट सर प्लस से क्रेडिटर ले ले लेते हैं सर क्रेडिटर कितने का लोगे इसमें तो 6 लाक इसमें 2 लाक यानी 8 अब मुद्दे की बात रहे हैं यह यह और एम आई सबसे पहले एम आई निकाल लेते हैं ठीक है सर एम आई क्या होगा यहां पर एम आई पर ध्यान देना हमारा टोटल शियर कितने का है एक तो शियर है बोलो दो लोगों का एक माइनरिटी इंट्रेस्ट वालों का और एक तो एक है होल्डिंग वालों का राइट और एक है माइनरिटी इंट्रेस्ट वालों का एक है होल्डिंग वालों का राइट और एक है माइनरिटी इंट्रेस्ट मैं किसकी बात कर रहा हूं जो यहां प तो पांच लाग का 80 यह नहीं 4 लाग तो एक लाग इसका होगा कि आगे बात करते हैं तर पांच लाग अब तीन लाग का 80 परसेंट कि टू सेवंटी नहीं तीन पी टी 242 ना तू फॉर्टी और यह क्या हो जाएगा 60 तो अगर मैं holding की बात करूँ तो sir holding के हिस्से में ये गया यानि 4 और 2 छे चालिस और 6 चालिस के बजले में payment उसने क्या किया 6 लाग मतलब एक capital reserve create हो जाएगा और capital reserve create कितने का हो जाएगा 40 लाग मैं इधर बता भी देता हूं आपको sir holding का total share कैसे आया holding का 4 लाग रुपे share capital खरीदा प्लस 1 लाग रुपे 240 का profit इसके हिस्से आ गया तो total इसने 640 रुपे का समान खरीद लिया है और जिसके बदले सिर्फ payment करके आ गया 6 लाग तो फाइदा हो गया that's why हम क्या कह सकते है कह सकते है कि 640 का और 6 लेक का difference जो है वो goodwill है बहुत पहले से कर रहे हैं तो इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं sorry capital reserve है क्योंकि हमने सस्ते में खरीद लिया उसको 6 लाग रुपे दिया और 6 चालिस का समान खरीद लिया capital reserve समझ में आ गया आता है अब रह गया जन्जट इसका sir इसका क्या करोगे अब इसकी अगर हम बात करें तो अगर ध्यान से देखो न तो जो मैंने अभी capital reserve निकाला है वो तो normal करते थे अब जब ये enter करेगा तो sir इस profit पे भी तो दो लोगों का अधिकार होगा इस वाले profit पे दो लोग कौन को न आ जाएंगे sir holding इस पे भी आएगा और M.I.E. इस पे भी आएगा होगा की ने होगा आप देखिए इस पे subsidiary company की भी मेहनत है और holding की भी मेहनत है तो sir subsidiary की कितनी मेहनत है six months तक मैंने date ऐसा simple लिया ताकि आपको easy रहे तो sir यहाँ पे six months तक subsidiary की मेहनत है और six months तक किस की मेहनत है तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो 60,000 रुपे में तो subsidiary ने six by twelve मेहनत किया इसका मतलब और इसके इस side में 60,000 मेहनत है holding का यानि फिर से six by twelve यानि 30,000 जो भी मन्त होगा उस मन्त के इसाब से करेंगे चाहे आपका जो भी आ रहा हो question में तो इसका मतलब 30,000 रुपीस और यहाँ पे भी 30,000 रुपीस समझ पा रहे हैं तो अखेला मैं बात करूँ अगर क्या टोटल यह इस तीन लाख में नहीं इंक्लूड़ड है मैं वही चीज़ पहले बताईए क्या यह profit doubt यह algorith है तो टोटल प्राफिट क्या तीन लाख में इंक्लूड़ड है तीन लाख की जो बैलेंस शीट है वो है 31 प्राफिट कम कमा एक चार के तो क्या इसमें जुड़ सकता है नहीं होगा ये तो लेटिस प्रॉफिट है इस साल का तो सर ये जो हमारा यहां पर दिख रहा है न ये तीस अजार और इधर भी तीस अजार ये तीस अजार रुपे अब हमारा एक्चुल माइं होल्डिंग निकालू मैं तो होल्डिंग के हिस्से में जो निकालेंगे शियर इसको क्या क्या मिला सर इसे चार लाग का शियर मिला चार लाग का शियर कैपिटल मिला और रिजर्वेंच सर प्लस मिला इसे पुराने वाला पुराना ओल्ड लेखिन अब इस सा का भी रिजर्व मिलाई से इसका कितना थर्टी थाउजन रूपीज थर्टी थाउजन रूपीज इसका मतलब एच लिमिटेड ने जितना भी पेमिंट किया हो उसके बदले उसका जो बेनेफिट है वो कितने क्याएगा 6,70,000 पेरे तो ये समझी है तोटल बेनेफिट क्योंकि हमारे माइन में क्या चल रहा था पुराना पुराना ले लिया भाई उसके बाद जो कमाया है क्योंकि 80% एक्वाईर आपने इस डेट पे किया है तो ये वाला रिजर्वेंसर प्लस कैपिटल तो था ही होल्डिंग का सा सब्सक्राइब क्या है सर कैपिटल रिजर्व आएगा सर छे सतर रुपए का हमें समान मिला और मैंने पेमिंट किया कितने का छे लाग तो नाव इट एज 70,000 तो हम क्या करेंगे जब नई बैलेंशीट बनाएंगे तो यहां कैपिटल रिजर्व जो है जो ये कैपिटल रिजर्व लिखा हुआ है ये कैपिटल रिजर्व बताओ कितने आएंगे और ऑल्दो मैं एक चीज बताओं तो मैं यहां आपको दिखाने के लिए अलग से क कितने रुपें कि 70,000 ठीक है कितने हो गए 70,000 अब रिजर्व एंशर प्लेस की बात करते हैं सर होल्डिंग कंपनी का रिजर्व एंशर प्लेस पहले से 2,00,000 है पहले से कितना है 2,00,000 वो तो लिखेगा वो थोड़ी न छोड़ देगा और होल्डिंग ने प्रॉफिट भी कमा लिए बीच में सर होल्डी ने कहां कमाया यह कमाई किसकी है यह कमाई किसकी है अरे यहां पर गलत हो गया साइद को निकाला है इसके दो फांट हो जाएंगे हां हाँ रूक जाओ हो जाएंगे क्लिपकी इसके कितने हैं जो अध्यर गतरुबर यो एक है इसको हम एकाम करते हैं तोड़ा ससॉड़ीस कर दीश कर देता है कि फिर मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा जगे मिल जाएगा करने को कि मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिए चलिए सर यह गलत हो गया क्यों गलत हो गया आभी समझा देते हैं मतलब एक चीज़ मिस हो गया मेरे से अब देखिए यह तीस हजार जो साथ हजार के प्रॉफिट हो इसको थोड़ा हलक धंग से लिख लेते हैं ताकि और ज्यादा क्लियरिटी आ जाए मैं इधर स्पेस है इधर लिखता हूं कमाई की बात करते हैं प्रॉफिट कितना था साथ हजार बाद में जो हुआ पूरे साल में साथ हजार इस साथ हजार पे दो लोगों का अधिकार इस साथ हजार पे दो लोगों का अधिकार किसका अधिकार पहले तो यह जो साथ हजार का प्रॉफिट है यह दो प्रॉफिट है कि सर यह साथ हजारगा प्रॉफिट दो प्रॉफिट कौन सा है कि यह साथ हजारगा प्रॉफिट दो प्रॉफिट वह है यह ले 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 Six ap weakness जो था साथ AI ड जार का सर वह दो प्रॉफिट था एक था to therefore वाला विफोर एक्वाइर और एक है आफ्टर वाला आफ्टर और विफोर से मतलब है एक कंपणी खरीदने से पहले का प्रॉफिट है इससा और एक कंपणी खरीदने के तो अगर कंपणी खरीदने से पहले वाले हिस्से की बात करें यानि company खरीदा नहीं तब profit earn हुआ तो वो आया आपका निकल के आपने यहां निकाला था कितने 30,000 और company खरीदने के बाद 30,000 तो sir यहाँ पर अगर मैं हिस्से की बात करूं तो यह जो 30,000 company खरीदने के बाद है इस 30,000 company खरीदने के बाद वाले पे इस पे पूरा अधिकार holding का होगा holding H limited का पूरा का पूरा right क्योंकि यह तो कमाया उस नहीं है लेकिन इस वाले पे दो लोगों का अधिकार आ जाएगा समझ रहे हो इस वाले पे किसका अधिकार आ जाएगा किसका आएगा और MI का दोनुका आएगा तो holding का कितने परसंट है 80% तो अगर मैं H limited का लिखूं और लिखूं MI का तो sir MI का होगा यहां पे holding का 80% यानि और MI का 6000 ठीक है यहां तक समझ मैं है अब मैं निकाल के दिखाता हूँ यहां पे actual में जो था हमारा holding के हिस्से में क्या आया मैं पूरा इरेज करके फिर दिखाता हूँ आ जाते हैं sir calculation वाले पार्ट पे एच लिमिटेड को क्या मिला sir h limited को मिला share capital sir h limited को मिला reserve and surplus sir h limited को मिला खरीदने के time पे एक और extra मैं extra लिख रहा हूँ extra reserve and surplus ऐसा कोई वर्ड नहीं है सिर्फ समझाने के लिए लिख रहा हूँ है ठीक है शेर्स में इसके हिस्सेदारी थी चार लाग पुराने वाले reserve में 240 और नए वाले जो एक्स्ट्रा हुआ उसके अंदर 24 इसका मतलब इसने sir इतने जो भी पैसा इसने payment किया subsidiary company को जो दिया उसके बदले उसे इतने का समान मिल रहा है तो total क्या हो गया हमारा च्छे लाग तो sir इसे च्छे लाग 64,000 रुपे का समान मिल रहा है उसके बदले उसने paid कर दिया sir कितने का paid कर दिया paid कर दिया च्छे लाग का अब यहां पे जो है 64,000 रुपीज का क्या निकल क्या आ गया तो चलिए इसको ठीक कर लेते हैं क्या निकल क्या आया 60 और मुझे यहां पर और भी स्पेस चाहिए होगा ना चलिए तो आप को होगे sir capital reserve अलग से लिख रहा हूं 64 का 64 का यह कितना था हमारा हां आट लाग था ठीक है 64 का अब इस reserve and surplus में add-on की बात कर लेते हैं sir कितना add-on करोगे इस reserve and surplus में इस reserve and surplus में मैंने जो कमाया वो तो सारा ही होगा sir आपने कमाया यह वाला जो part था यह तो सारा मैंने ही कमाया था और कितना कमाया था 30,000 वो plus हो जाएगा जाके 30,000 तो यह क्या जाएगा हमारा एक तो यह समझो समझ मैं है कि edge limited यह consolidate balance sheet है और consolidated balance sheet किसका बनता है edge का ही बनता है तो edge ने बोला भी है मेरे तो पहले से भी पढ़े थे profit दो लाग के और company एक नई खरीदी यह उसमें भी मैंने कमा लिया है कितना कमाया है 30,000 तो अब यहां पर क्या आएगा MI सर MI का क्या होगा MI की बात करते है MI की टूटलिंग देख लो MI का share capital plus old वाला reserve plus मैं बोल देता हूँ new वाला reserve सर कैपिटल में एक लाक कैपिटल में कितने का प्लस ओल्ड वाले reserve में कितने का साथ हजार नए वाले reserve में कितने का ओनली सिक्स थाउसेंड तो टोटल कितना हो गया 166 MI है यहां पर सर लिख दो MI 166 166 अब टोटल कर लेंगे थोड़ा स्पेस कम है मैनेज करिएगा वो तो इधर तो कुछ बचानी लिखने लाइक तो यह कितने आगे क्या इसका का टोटल बीस लाख बन पा रहा है चेक करिए है कि कि सर आफ्टर में 30 का 80 परसेंट और 20 परसेंट डिवाइड है अच्छा मैंने 80 और कितना 20 हाँ यह 20 है यह 80 परसेंट है यह 20 है आफ्टर में आफ्टर में तो सारा किसने कमाया इसमें माई वालों को तो अधिकार ही नहीं है ना सारा का सारा प्रॉफिट कमाया है किसने एक मिनट पहले इसका टोटल बतागी क्या रहा है भी बताता हूं मैं क्लियर करता हूं है कि अब बीज है और इधर बीस है कि यह क्या तू थर्टी लिया ना यह शिक्स्टी पॉर लिया एम यह यह आगया अब साथ जर क्या मिस्ट कर दिया हमने टोटल देख यह बार बैलेंशेट का सही है तो पांच और तीन और दो दस 8 2 10 और 6 16 10 और 6 16 क्या मिस्टेक कर दिया हमने यह तो ठीक है हमारा पहले देख लेते हैं यह यह वाला हिस्ता ठीक है टूटल सही से कर लो इसको एक बार ठीक है हमारा डिफरेंस आ गया है यहां पर कितने का कि साथ हजार का और साथ हजार रुपए हमारा कमाया गया है प्रॉफिट तो सर्फिट जो कमाया गया है साथ हजार वो पैसा तो आएगा हमारा कि मैं थोड़ा सा और नहीं मैं समझ यह साथ हजार कहां पर है उसको तो मैच कर लेंगे लेकिन उससे पहले एक डाउट आए बच्चे का और जैनुवन डाउट था देखो सिक्स्टी थाउजन रुपीस का प्रॉफिट था ना सिक्स्टी थाउजन प्री का है और सिक्स्टी थाउजन किसका है पोस्ट का इसे बोलते हैं प्री और इसको बोल देंगे हम पोस्ट जो कुश्चन में वर्ड इस्तमाल होगा इस प्री वाले को जो है किस ने कमाया सिर्फ और सिर्फ सबसीडरी ने कमाया और इस पोस्ट वा प्रेशाथ प्रिख यूट की मेहनत है कि दो नौगा इसके बात जो कि छल रहा था है यह कितने है तो इसके बाद जब कंपणीट चल रहा था चल रहा था इसमें दो लोगों की महनत जा रही थे ना 80% तो उसका था और 20% किसका था holding का ना बोलके मैं minority का बोलता हूं तो यानि यहां वाले profit को भी दो हिस्से में बाटा जाएगा सार एक जाएगा holding में एक जाएगा MI में इसका 80% 24 और यह च्छे 24 और च्छे जो cash match नहीं हो रहा वो फरक नहीं है वो मैं भी बता दूँआ 24 और च्छे पहले तो यह समझे आप समझ में आ रहे हैं 24 और च्छे तो जो reserve में मैंने जोड़ दिया ना केला यह balance sheet थोड़े ही वैसे बन गई है इसको एक काम करता है थोड़ा छोटा ही करते हैं फिर सही से कर देते हैं कि चलिए इसमें से जो चीजे नहीं है पूरा balance sheet एक पर दुबारा बनाते हैं ताकि शुरू से समझ में आ जाए आपको कि बस दो मिनिटका लगेगा टाइम बस अच्छे से समझाने के लिए क्या लिखोगे sir share capital कितने का लिखोगे sir शेख्यूर का सिर्फ 8 का है में हम क्या लिखोंगे सार्व एमने सत्वेयर इंड कमपनी क्यों कि मैं दोड़ रुपे वह और माय कितने इसने कामै कितने हुलडिंग यह वाले बात वाले जो कमाई सिसाजर 24 के टोटल करके लिख लेना इसके बाद हम ले लेते हैं कि यहां पर capital reserve सर capital reserve तो वही रहेगा जो कि निकाला था हमने 64 के सर MI में थोड़ी बदलाव आ जाएगी MI के अंदर ये तो प्री-प्री के सारे हैं देखो ये वाला एक लाख पहले का साथ हजार रुपए तीस में से निकाला था ये भी पहले का ये जो छे हजार रुपए है वह किसका पार्ट है ये शे हजार किसका पार्ट है क्योंकि देखो MI जो है वो तो पूरे साल during the year 20% रहे ना, तो पहले वाले में भी था वो और बाद वाले में, तो 6000 जो है बाद वाले का, पोस्ट वाले का कितना 6000, ये किस वाले का है, प्री वाले का और ये कौन सा है, पोस्ट वाले का, तो टोटल क्या हो गया, कितने, एक लाक, बहत्तर हजार, अब सर ये जो 6000 रुपे इसने profit कमाया है, तो कहीं न कहीं, पैसा तो आया ही होगा हमारे पास, तो हमें एक काम करते हैं, सर्फ, क्यूश्चन बुक में उस हिसाफ से question design होगा, मैंने अपने हिसाफ से लिया है, तो 6000 रुपे तो सर कैस में आ जाएगा, और 6000 रुपे जब कैस में आएगा, इसके बाद देखा जाए, तो यहाँ पर आ जाएगा fix assets, और fix assets सर कितने काएगा, 10 और 10, 20 लाक, अब total कर लिजिए, MI आ जाएगा 172, तो ये आ जाएगा हमारा, 20 लाक, 60 लाक, 20 लाक, चेक करिए बटापर, ठीक है न, तो ये पूरा का प थोड़े-थोड़े step रह भी गया, तो दुबारा एक बार देख लोगे, आपको clear हो जाएगा, ठीक है, किसी को दिक्कत, नहीं, तो basic-basic concept खतम, कल से book के question करने, हम क्या करेंगे, start कर देंगे, कल भी same time पे class रखने, हाँ, भी PDF से, भी, वीडियो आ जाती है, वीडियो में से भी कर सकते हो, बाइचांस में PDF भेजना भूल गया, तो वीडियो जब आता है, तो वीडियो में से कर सकते हो, बाकी में अभी बना के इसका पूरे का पीडियो पस से लेके आज तक का भेज रहा हूं है, ठीक है, मिलते हैं next class में, चलिए, अब चेक करिए, वोई सारी है, वोई सारी है, चेक करिए प्लीज, एक कुश्चन आपके बुक का है, कुश्चन नमबर कौन सा बता दो एक बार, कुश्चन नमबर फाइव है, जिसके अंदर अगेन, प्री और पोस्ट के ऊपर सारा कॉंसेप्ट है, बॉइस क्लियर, ठीक है, चलिए, लास्ट क्लास में कुछ बच्चों का कहना था, सर, वो थोड़ा सा कॉंसेप्ट ना, ज्यादा लेंडी सा हो गया था, उसके अंदर पता नहीं चल रहा था, कौन सा माइनरेटी में जा रहा है, कौन सा, उसी बेसिस में आपके किताब में भी एक कुछ्चन दे रहा है, बुक के अंदर, बुक कौन सा है, जे एर मोंगा बुक है, तो सर, इसके अंदर क्या करना है, आपके सामने कुछ्चन है, और कैसे कैसे करेंगे, ये मैं आपको बताता जाओगा, ठीक है, इसी question को same करेंगे और उसी format में करेंगे और धीरे-धीरे करके करेंगे क्या कहता है question में ध्यान से देखिए प्राम दे फॉलविंग इन्फॉर्मेशन प्रिपेर कॉंसर डॉलेट बैलेंशीट ऑन 31st मार्च एक H limited है और एक S limited है अगें H limited acquire S limited यानि यह कौन सी company है holding और दूसरी कौन सी है subsidiary on 1st April को acquire किया और जिस दिन acquire किया था उस दिन इसके पास reserve कितने थे और surplus कितने थे शे अजार लेकिन यह balance sheet देखोगे यह balance sheet कब की है यानि acquire जिस दिन किया उस दिन की balance sheet नहीं है यह उसके ठीक एक साल बाद की है तो इसलिए यहाँ पर reserve देख पा रहे होगे कितना है हम holding के तो reserve से मतलब नहीं है वो तो जो मर्जी कमाए 20,000 जबकि यहाँ कितना कह रहा था इसका मतलब क्या समझे हम कि अगर आप बोलते हो कि sir यह हमारे पास एक timeline है एक timeline है इस timeline में date हमारा given है एक चार 2000 क्या है बोलते क्यों नहीं हो सतरा और end होगा 31 3 2000 18 यह चीज़े given है आपको sir अगर यह दो date आपको given है तो आप मुझे बताइए अगर आपको यह दो date given है और holding और subsidiary वाला जो खेल है holding subsidiary वाला जो dealing है वो किस दिन deal किस दिन table पर बैठके इन्होंने बोला चल तेरी company मेरी company और मेरी company तेरी company किस दिन एक चार को position कह रहा है भाई clearly कि H limited acquired share of H limited on 1st April 2017 तो किस दिन deal हुआ यानि यह दोनों जो है वो इसी दिन मिल गए यह दोनों जो है वो इसी दिन मिल गए है के नहीं और इसी दिन holding subsidiary का खेल सुरू हो गया काम सुरू हो गया हमारा तो सर इस दिन के बाद जो भी profit होगा यहां से यहां तक इस दिन के बाद अगर मैं बात करूँ जो भी profit होता है इस दिन के बाद से यहां से यहां तक का जो भी profit होता है वो सारा profit किसका माना जाएगा इस दिन के बाद से इस दिन के बाद, एपरेल के बाद, एपरेल से पहले बताओ, जो भी profit कमा रहा था, एक H Limited है हमारे पास, एक आपका S Limited है, अगर मैं एक एपरेल से पहले की बात करूँ, मुझे सभी बच्चे कमेंट में भी जवाब देंगे, और जो offline बच्चे हैं वो भी जवाब देंगे, म तो उस वाले का तो हमें matter ही नहीं है, पहले क्या कर रहा था, अब आगे की बात करते हैं, इस तारीख के बाद, यानि ये जो date है, इस date के बाद, जो भी profit earn होगा, ध्यान से सूच के बताना, जो भी profit earn होगा, ठीक है, उस पे किसका right होगा? तो जवाब है सर, इस date के बाद, एच लिमिटेड का right होगा, और plus minority interest का, एच लिमिटेड का नहीं कह सकते हैं, हम क्या कहेंगे, minority, अब जब हम profit को acquire कर रहे हैं, इस date पे acquire किया, इस date पे जो भी profit exist करता था, वो भी दोनों का ही होगा, यानि reserve and surplus में, अब देखना, reserve and surplus चाहे पुराना हो, चाहे नया हो, rights दोनों के होते हैं, किसके holding के भी subsidiary के, लेकिन जो इससे पहले वाला reserve and surplus होगा ना, तो holding के अंदर reserve नहीं जुड़ेगा वो वाला, त्योंकि valuation के टाइम पे, payment देने के टाइम पे, assets के form में उन्होंने acquire कर लिया, लेकिन कमाने के बाद जो होगा ना, कमाने के बाद, उसमें holding के reserve में भी जुड़ जाएगा, मैं दुबारा से देखो, balance sheet आपके सामने मैं करके दिखाऊँगा अभी, तो sir, यहाँ पे क्या कहता है question में, question में कहता है कि इसका share capital है, 20 रुपे का capital है, reserve है, surplus दे रखा है, creditors दे रखा है, assets दे रखा है, यह दे रखा है, मैं और question में require कहता है कि आपको prepare करना है कौन से डोलेट balance sheet, मैं फिर again पुराने वाला बनाऊँगा, कुछ बच्चों को में भी हो सकता है, दिक्कत हो, लेकिन मुझे समझाने के लिए फिर यह करना ही पड़ेगा, तो मैं एक पुराने वाला balance sheet बना लेता हूँ, दोनों तो गी बनी है, आपको बस समझाना था में लिए तो ध्यान से देखिएगा, अँँ, हट गया, ख्यान से देखिएगा, यह मैंने बनाया एक balance sheet, यह कौन सब्सक्राइब बैलेंग शीट है, इस side में आएगा, liability amount और इस side में assets और amount, ठीक है, यहां working note के लिए मैंने space चोड़ा है, तो सबसे पहले हम assets को देखते हैं, sundry assets, मिलाते जाएंगे sundry assets को, बताइए sundry assets, बताइए sundry assets में कितने कितने होंगे, दो लाख बीस हजार और डेड़ लाख, कितने होंगे, तीन लाख, किसी को दिखकत, investment की बाद में बात करेंगे, अब share capital की बात करते हैं, share capital जो आएगा सिर्फ एक company का लिया जाता है, चाहे कोई भी condition हो, holding का दो लाख, reserve में surplus को बाद में बात करेंगे, reserve को भी और surplus को creditor की बात कर लेते हैं, नीचे कर लेता हूं थोबा, बताइए creditor, 50,000, यहां तक कोई समस्या, अब हमारे पास investment चेक करते हैं, कहता है कि जी हमने 90,000 रुपे का investment किया है, जिसमें हमने कितने का share खरीदा है, 30,000 रुपे का, तीन हजार रुपे का share खरीदा है, तो एक share हमारा कितने का है, 20 रुपे का, ठीक है न, और 90,000 के सरफ investment है, अब मैं एक दो कहानी लिखूँगा यहां, एक लिखूँगा, एक चार, दो हजार सतरा को, यानि बिफोर, और एक लिखूँगा मैं, एक अत्यस तीन, दो हजार, अठारा को, दो बाते हैं यहां पे, तो सर, एक है, इस डेट पे company का क्या क्या, इस डेट पे deal हुआ था, इस डेट पे company का क्या क्या था, सर, इस डेट पे जब deal हुआ, तो एक share capital का हिसाब लगाएंगे, और एक लगाएंगे reserve and surplus का, यही होगा, इस डेट पे जब deal हुआ, तो share capital कितने थे सर, बताईए, इस डेट पे जब deal हुआ, तो share capital कितने थे, तो share capital थे कितने सर, यहां पे था एक लाख, इस एक लाख रुपे पे किसका right होगा, बताओ, इस एक लाख रुपे पे किसका right होगा, दो लोगों का होगा, एक होगा H limited का right, और एक होगा minority interest का, सर H limited का कितना right है, उसने कहा, कि मैं जो है, सर्फ कितने share खरीद रहा हूँ, H limited ने कहा, कि total share अगर हम H limited का देखें, तो एक लाख वीस रुपे या नी है कितने, पांच हजार, पांच हजार में से H limited क्या कहता है, कि मैं इसके acquire कर लूँगा, कितने, तीन हजार, अब percentage का terms में निकाल लो, ताकि आसानी होगी, कैसे निकालेंगे, तीन हजार जितना acquire किया, divided by, पांच हजार इंटू में हंड्रेट, तो यह percentage निकल जाएगा, कितने परसेंट आ रहे हैं, साथ, कितने परसेंट आ रहे हैं, निकालो, भाई calculator लेके आए करो, कितने आ रहे हैं, वाई एक्जाम मैं पहले बता दू, बहुत टाफ आने वाला है, पेपर देखके दंग रह जाओगे, अगर आप प्रक्टिस नहीं करोगे तो, कितने आ रहे हैं, साथ परसेंट, क्या स्टेप बताना ये, मैं बस ये बताना चाहता हूँ, कि इसकी कंपनी को जब इसने एक्वाइर किया, तो, कितने परसेंट स्टेक इसने लिया, तो, जवाब इससर, इसका परसेंटेज स्टेक की हम बात करें, तो, निकाल लिया परसेंटेज इस्टेक, तीन हजार डिवाइड़ बाइड़ 5,000 इंठू में 100, तभी तो हम कहपाएँगे, एक लाक मेसे, 60% का मतलब 60,000 share इसके है और 40,000 इसके है समझ में आ रहा है मैं ऐसा क्यों करना चाह रहा हूँ अब reserve की बात करते है 14, 2017 में reserve and surplus दोनों बताओ कितना है बताइए दोनो 14, 2017 में reserve and surplus बताइए फटाफट देखते हैं कितना सोच रहा हूँ सर 14, 2017 में reserve है 5 और 6 ग्यारा हजार कितने है कुशन कह रहा है कि जिस दिन acquire हुआ था उस दिन stude कर रहा था reserve कितने 5,000 और 6,000 यानि सर उस दिन है 11,000 समझ में आई बात आपको सर balance sheet में उसका कोई मतलम नही balance sheet की date भी तो देखो वो balance sheet की date गलत दे रखिए बाद की दे रखिए तो उसका reserve and surplus होड़ी उठाके हम दोने में बाठ देंगे अब इसके भी दो हिस्से हो जाएंगे दो हिस्से होंगे कौन से pre post pre post नहीं sorry ये वाला जो मैं काम कर रहा हूँ ये मैं pre के लिए कर रहा हूँ सिंपल्स ध्यान रखना और ये वाला काम मैं कर रहा हूँ पोस्ट के लिए क्योंकि ये खरीदने के बाद है तो सर यहां पर फिर से दो company का right आ जाएगा एक आ जाएगा और एक आ जाएगा एम आई का एच लिमिटेड का कोई बता दो कितना आएगा कितना आएंगे एच लिमिटेड के भाई मज़ा नहीं आ रहा आप लोगो कराने में कुछ है भाई 60% का स्टेक खरीद है तो हर चीज पर 60% का अधिकार आ जाएगा ना तो छे हजार का 60% 3600 और एम आई का क्या आ जाएगा 4000 एम आई का अच्छा है यह 4400 है ना और आप कह रहें सर इसका 6600 आ जाएगा इसको भूलना नहीं है फिर से मैं इसे मर्ज करूँगा मैं लास्ट में तो बैलेंशीट के अंदर ठीक है यह पुरानी कहानी हो गई अब बाद की कहानी देखते हैं हुआ है सल बाद में सेन अरनिंग कि ए जब बाद में या इसके इसके षिस्से हो जाएंगे मैं इसके दो हिस्से किस-किस के ये भी आपका है ँर साथ के साथ यह होगा है मां ठीक है सर एच लिमिटेड का कितना होगा और मांका कितना होगा पर्सद्टेज तो वही चलेगा घर है और हम बात करें यहां पे तो इसको थोड़ा सा और क्लीर करने के लिए मैं एक काम करता थोड़ा सा क्लियर करने लिए के लिए participants समय हैं कि आप पहली यहाँ share capital थोड़ी बटेगा, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ किसकी बात करेंगे, reserve and surplus, क्या लिखती है मैं, RSI कर देता है, reserve and surplus, सिर्फ दो चीज़े के, पहले इस बात से agree करते हो, हाँ या ना में जबाब दो, इस बात से agree करते हो, ठीक है, क्योंकि बाद में तो दो ही चीज़ क्यों का आप हिसाब लगा रहे हैं, तो यहाँ पे दो लोगों का अधिकार आजाएगा, एक किस आजाएगा, और एक किसा, बाइनेटी, साप्सेटरी कि बहुन सकते हो, लेकिन M.I.T. बोलज देता है, कितने कितने अधिकार आने वाला है, क्या क्या राइट आएगा, सर इ तीज और दस तीज यह टोटल तीज है तीज में से तो ग्यारा निकल गए यह तीज टोटल है ना तीज में से तो ग्यारा का इधर ही निप्टा दिया उसने कहा इस डेट पे स्टूड करता था 5000-6000 तो इसका मतलब यह नहीं कि इस balance sheet से गायब हो गया हो इसी balance sheet में जुड़ा होगा समझ रहे हो तो इसका मतलब अब हमें reserve कितना लेना पड़ेगा 19-20 19-1000 समझ यह point बहुत important है सबको वीज्वल प्रॉपर है तो मुझे बता दीजिए क्योंकि मुझे यहां से तो वीज्वल प्रॉपर दिख रहा है हर किसी के लिए तो अब 19,000 को बाटेंगे तो एच लिमिटेड का कितने percentage बताओगे क्या यानि इसका तो सर 60 रहेगा ना और इसका 40 मैं percentage भी लिख दे रहा हूँ confused इसको लेके मत हो जाना क्योंकि कई बार मैं ज़्यादर डिटेल में बताता हूं तो बच्चे इदर उदर घूम जाते हैं अब 19 का क्या आएगा 11 400 और इसका क्या आएगा 7600 अब देखना ध्यान से बताना अगर अभी आपको नहीं समझ में आया तो फिर तो दिक्कत है इसको मैंने सारी चीजे अलग अलग की है ताकि आपको समझा पाऊं अब हमारे पास बैलेंश शीट है बैलेंश शीट में शेय रदशर्प्लस की ध्यान डखना रिजर्व एंच सर्पलसा रिजर्व एंच सर्प्लस कि है मैं यहाँ केल्कुलिशन कर रहा हूं सर मेही कंपनी का में पहले唱 काला सर्प्लस कोonder अलग कर Jeن ही कर देता हूं ठीक है ना क्योंकि ऑल्दो इखटा ही होता है तो मैं भी खटा कर रहा हूं मेरी खुद की कंपणी का रिजर्व एंसर्प्लस कितना था असी यह तो सर आएगा कोई दोर आई नहीं है कि यह नहीं आएगा प्लस जो प्राफिट मैंने कमाया है एक्वजिशन के बाद वो भी मेरे रिजर्व एंसर्प्लस में जुड़ेगा तो आप मुझे बताईए यहां पे रिजर्व एंसर्प्लस में यहां भी हूल्डिंग का राइट दिख रहे हैं आप को कौन सा ऐसा profit है और कौन सा ऐसा reserve and surplus है pre और post में से जो holding company ने earn किया है post वाला या pre वाला बताईए तो जवाब है post वाला सर क्योंकि ये वाला तो profit कब की कहानी थी यहाँ यह इसका मतलब पुराना यानि यह तो इसके profit में सिर्फ reserve and surplus में जो जोड़ा जाएगा वो सिर्फ जोड़ा जाएगा 11 सर ये वाला क्यों नहीं जोड़ा आपने ये च्छ्याश्ट सो क्योंकि इसके बदले हम payment दे चुके हैं valuation में आ जाएगा ठीक है ना पहले यह देखे अब आ जाते हैं हम क्या क्या निकालेंगे सर अब दो तीन चीज़े हमें निकालनी पड़ेगी सर दो तीन चीज़े क्या निकालोगे आप एक निकालना पड़ेगा मुझे के इस company को खरीदने में गुडविल निकला या फिर capital reserve तो सर इस company को खरीदने के लिए एच लिमिटेड को मिला क्या-क्या मुझे पता तो है कि एच लिमिटेड ने 90,000 payment किये लेकिन उसे मिला कितने रुपे का समान यह चेक करते हैं तो सर एच लिमिटेड को समान जो मिला कितने रुपे का दूसरा ले लेते हैं एच लिमिटेड मैं यहां लिख रहा हूं सर एक लिमिटेड को मिला सेयर प्लस सर H Limited को मिला इसका रिजर्व और कुछ भी मिला क्या जो ये वाला मिला है H Limited को ये तो उसी ने कमाया है उसे मिला थोड़ी ये उसकी महनत है तो ये दो चीजे H Limited को मिला है जिसके अंदर देखा जाए कितना पेमिंट हो गया कितने हो गए 66 600 समझ पा रहे हो बात को 66 600 का समान H Limited को समान इन दा सेंस उसे वर्थ H Limited को मिला और पेमिंट कितना कर बैठा हो इसका मतलब पेमिंट जादा कर रहा है वो तो अगर पेमिंट जादा कर रहा है 90,000 रुपे तो मीन्स इसका बीच का जो भी डिफरेंस होगा उसे क्या नाम दे दे गुडविल जल्दी से बता देजिए कितने कहेगा 23 24 हम इसके बैलेंस शीट के अंदर गुडविल लिखने जा रहे हैं और गुडविल है 23 और आपको एक responsibility दे रहा हूं श्रीकर ना चलिए अब हमें MI लिखना है यहाँ पे है की नहीं अब MI का हिस्सा निकालेंगे सर MI का हिस्सा A की ए MI का हिस्सा A की ए सर क्या ये भी MI का हिस्सा होगा बिलकुल हां MI का हिस्सा सारा होगा क्योंकि minority interest तो पीछे से भी कमाते आ रहे है और आगे जो कमाया है पोस्ट में उसमें भी तो दोनों का थी था मेहनत एच का भी मेहनत था लेकिन एच का मेहनत सिर्फ साथ परसंट के बराबर था और माई का भी मेहनत था माई का मेहनत सिर्फ 40 परसंट के बराबर था तो सर अगर मैं यहां पे आपको MI निकाल के बता हूँ MI निकाल के बता हैं इसको इधर कर देते हैं इससे आप देख लेजिएगा कोई इतना बड़ा लंबा चोड़ा कहानी है ने इसमें तो चलिए सर MI के लिए MI के लिए उसका share capital कितने होंगे सर उसके share capital 40,000 और भी कुछ मिलेगा बिलकुल मिलेगा प्री वाला रिजर्व कितने 44,000 और सर पोस्ट वाला भी होगा अब यह हुआ एम आई का कितने आगे आपने वो लसर इसको लिख दो 52,000 रुपया चलिए MI में जाते हैं और लिख देते हैं 50 समझ में आया या नहीं आया आगे है समझ में बिलकुल क्लियर है अब सिंपल क्या करें बैलेंस शीट का टूटल और यह जो इन्वेस्मेंट है वो नहीं बैलेंस शीट में तो आती नहीं है यह तो हम इतने दिनों से सीख रहे हैं तो चलिए क्या आगया यह तीन सत्तर और देईस तो थ्री नाइनटी अ थ्री फौर हंड्रेड यह आएगा ना इसका भी टूटल कर लिजिए इसका टूटल बताई यह क्या रहा है एक बार इसको भी कर लेता हूं 90 और बता दिजिए आप टोटल क्या रहा है दोनों साइड तो लास्ट क्लास में एक बच्चे ने बोला था सर ये थोड़ा सा समझ में नहीं आया था हमें आज मैंने पूरा कुश्चन ही करा दिया एक कुश्चन भी कर पाएं ताकि आपको भी लगए कि आपको कुश्चन होने लगे हैं बस मुझे अजिस्मेंट करवाना है तो कुश् arbitrator दोनों साइट से ठादेंगे unrealized profit दोनों साइट से ठादेंगे जो भी ऻटाना होगा और क्या हैगा कुछ एक adjustment dividend का जाएगा प्री पोस्ट का पता रहे की यहां से मायनसे हमाइनस समस्यार यहीं है कि हर चीजों को break करके ध्यान में रखे कि कितना पार्ट हमारा प्री का है कितना प्री का है कितना एम आई के लिए है कितना होल्डिंग के लिए कौन सा रिजर्व होल्डिंग के रिजर्व में जुड़ जाएगा और कौन सा रिजर्व होल्डिंग के रिजर्व में जुड़ेगा तो इसके लिए कहानी एक ही है कि रिजर्व कि परी का है तो होल्डिंग के रिजर्व एंशरafft्लस में नहीं जुड़ेगा लेकिन रिजर्व अगर पॉस्ट का है तो वो होल्डिंग और शॉट्ट्री नहीं में कौन से वाला जुड़ है इसके अंदर इसको बीच में खरीदता तो ज़्यादा मज़ा जाता इसने एक अपरेल कोई खरीद लिया अगर इसको ये खरीदता मान लेते हैं कहीं न कहीं बोलता मैं इस डेट पे खरीदूँगा जो कि मैंने लास कुश्चन में कहा था तब फिर और थोड़ा सा कहानी इंट्रस्टिंग बन जाता क्योंकि उस प्रॉफिट को भी फिर दो हिस्से में हमें बाटना पड़ता है एक स्टेप हो रहा है तो लेकिन ऐसा नहीं कि इंपॉसिबल हो जाता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि बुक में भी आंसर आप वेरिफाई कर लें आपकी किताब में तो ही है आपको बुक में पता ही क्या आप समझ पा रहे होगे सारे बैलेंस शीट में कुछ भी नहीं है यार सारा दिमाग तो नहीं लगा है और हमेशा इसी में लगेगा इसलिए एक्जामनर पता ही क्या बोलता है हटाओ ज़्यादा मेहनत मत करो क्या आगया पंदर नंबर में स्रिफ निकालने को इस बार बीकॉम के अंदर जो पेपर हुआ था कैसे गलत चपा था हुआ यह था कि जो होल्डिंग कंपनी ना इसका 40% एक्वायर कर रहा था अब भाई होल्डिंग कंपनी अगर सबसीडरी का 40% एक्वायर करेगा तो होल्डिंग है नहीं यही एक्जामनर से गलती हो गई थी उसमें मैं दिखाऊंगा कोश्चन पेपर तो कोश्चन क्या हो गया गलत तो जिस बच्चों ने अटेम्ट किया होगा उस को उसको पूरे मांक्स मिले होंगे दो कोश्चन गलत आगे थे कैश फ्लो कभी गलत आया था ठीक है ना क्योंकि अब फिर भी बच्चे लगे वे थे एंड तक कि हमारा एम आई क्यों नहीं आ रहा माइनरीटी इंटर्स को निकली नहीं रहा तो स्टार्टिंग में पता चल गया था सर इसक और बुक में देखो बड़ा इसका सोलीशन ना अटपटा तरीके से देते हैं वह स्टेट्मेंट फॉर्मेट में देते हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि बुक के आंसर को देखके समझने का कोसिस ना करें सिर्फ बैलेंशीट से बैलेंशीट मिलाएं हमारे स्ल पता दूँगा लेकिन आपके लिए मुस्किल हो जाएगी दो कंसेट मिक्स हो जाएगा आपका मैंने डाउट भीजा था अभी क्लास ज्यादा लंबी क्लास रहेगी नहीं एक कोश्चन करेंगे उसके बाद आप पूछ लिजा करा होगे माइनरेटी इंट्रस में अबनॉर बॉर्ण करें पुराने बेलेंशीट से तो नहीं बेलेंश्यट से भी तो आपके सामने बिल्कुल ऐसा कोश्चन आएगा एक्जाम में इसी कोश्चन के जो यह बैलेंशीट को उतारना है आपने कि हम इन दोनों डिजिट को ही तो मर्ज करने वाले जो यहां गीवन है तो मैं पहले इसी बैलेंशीट को उतार लूँगा इसान तरीका में बता रहा हूं ठीक है न तो इस बैलेंशीट में मैंने करेंट लाइबिडिटी तक मैं पहुंच चुका हूं आगे क्या है हमारा देखते हैं continue में मैंने एक एक बना लिए सामने कुश्चन नंबर आपके बुक का सिक्स ही है यह एसिट्स की बात करते हैं अच्छा ट्रेड पेवल रह गया इसमें एपार्ट कि ट्रेड पेवल ठीक है आ जाईए अब हम आ जाते हैं दूसरे नंबर कि टोटल आएगा पहले तो टोटल पिर आ जाते हैं नंबर टू पे जो की हमारा है एसिट्ट अब जो लिखा है यहां एसिट्स उतार लेंगे नौन करेंट एसिट्स नंबर वन नौन करेंट एसिट्स कैसे लिखा है नंबर वन ठीक है नोन कुछ मैंना शॉर्ट फॉर्म भी यूज करूंगा एसेट्स इसके अंदर साथ है फिक्स एसेट्स अब फिलहाल यह पुराने लेंग विज है तो अब यह फिक्स एसेट्स की जगह पर आ जाता है प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्यूपन्ट जिसके पास नहीं बुक होगा उसमें आ चुका होगा तो मैं वही लिखता हूं नए पैटर्न के साबसे आ एपार्ट पी और एप्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्यूपन्ट इसमें फ्री होल प्रमिस्स है लीज है लेंड बिल्डिंग है तो इसके लिए न मैं नोट बनाना पसंद करूंगा मैं सीधा ड ही लँगा चिएक है मैं नोट बना के तो डिर्च लत लूँगा क्यों कि वैसे नहीं लिक्वह मैं अब लिपत कर लेता है करेंट इंवस्मेंट ऑने पी नों और यह नहीं आएगी कि यह यह हमारा शेयर से मैंने बहने नहीं है ओल्दो आएगा नहीं लेकिन वैने बना लिए करेंट एसेट में इन्वेंट्री ट्रेड रिसीवेबल डेटर कैश ठीक है तो अब इसके बाद आ जाता है हमारा नंबर टू किसका रहता है है करेंट कि एसेट कि सर्करेंट एसेट में क्या रहेगा बताओ नंबर ए कि नंबर भी कि टी यार लिख देते हैं ठीक है नंबर सी कैश कि एंड कैश एक्विलेंट नहीं लिख पारा है मैं समझ में आई बात आपको चलिए इसके अड़स्मेंट को करेंगे और जो अड़स्मेंट माईनरिटी इंटरस्त यह रिजब फिढ़ यहार पे करेंगा थोड़ा क्या क्या कहता है कि अधा डट ऑफ एक्यूजीशन मतलब क्या होता है मुझे समझ नहीं आ रहा है को जिस दिन कंपनी को शीर को कुछ भी खरीदा गया है कि अधा डट ऑफ एक्यूजीशन मोटी ऑफ टू थाउजन शियर शोटी लिमिटेड तो आप ध्यान से देखोगे तो नोन करेंट इंवेस्मेंट में यह है मोटी और यह है चोटी तो मोटी ने खरीदा है किसको चोटी को तो मोटी ने दो हजार शीर एक्वाइर कर रखें कि तो कह रखा है कि इसके पास तीजार तो दस के हिसाब से देखा जाए तो चोटी के पास तीन हजार से इसका मतलब हमने तीन में से सिर्फ दो हजार खरीदे परसंटेज पूछू तो कैसे निकालोगे सर दो हजार डिवाइड़ बाई इंटू में सौ कितने परसंट सेवन्टी नई ओके 66.6666 परसंटेज आ गया इसको साधारन सब्धों में 1 बाई 6 भी कहां जा सकता है यह हम पहले एक इंटरनली अपने दिमाग में सारी कैलकूलीशन बिठा रहे हैं ताकि हम जब करें तो बहुत जल्दी हो जाए कहता है लेटर दा कंपनी अनडिस्टिब्यूटिड सर्प्लस और रिजर्व पांच हजार None of have distributed since acquisition कहता है यहां पे हमारा पांच हजार रुपे का ऐसा था जो की हमारा अनडिस्टिब्यूटिड क्या था रिजर्व दुबारा लाइन पढ़ देता हूँ कहता है दा लेटर कंपनी लेटर का मतलब है कंपनी खरीदने के बाद had undistributed surplus and reserve 5000 none of which have been distributed since acquisition मतलब जो इसके पास है कंपनी के पास surplus तो देखे कंपनी के पास चलिए यह आ गया इस surplus में 5000 ऐसा है जिसको distributed नहीं किया गया यही बात कह रहा है हां पे तो सबसे पहले हम सारा minority interest जो चीज़े करते थे वो देख लेते हैं फटा फट से तो सर minority interest वगरे की अगर हम बात करें तो यहां पे देखा जाए हमारा share capital की बात करते हैं पहले सर share capital की अगर आप बात करोगे तो share capital कितने लोगों में जाएगा दो लोगों में जाएगा एक जाएगा अपका holding company के हिस्से में एक जाएगा minority के हिस्से में तो share capital जो है actual वो था हमारा total 30,000 जिसमें question ने कह दिया के holding का हिस्सा रहेगा सरिफ और इसका रहेगा 10,000 अब बात कर लेते हम continue में रिजर्व and surplus reserve and surplus की बात करते हैं तो reserve के सबसे पहले बात कर लेते हैं and surplus दोनों इसके पास दोनों है general reserve भी है और surplus भी है undistributed कि किसकी बात करता है कि surplus नहीं दोनों surplus भी reserve भी बी दोनों मिलाके 5000 है अब none of which have been distributed since acquisition acquisition से मतलब distributed किया नहीं गया तो 5000 है तो सर 5000 में देखा जाए तो हमें एक बात टैग करना हो कि reserve का कितना part है और surplus क्योंकि reserve एक अलग part है हमारा और या तो फिर हो सकता है कि ये पूरे name का बोल रहा है कि इसके अंदर कितना part हो हमारा 5000 समझेगा बात पाते हैं तो हमें reserve का part अलग करना है और surplus का अलग करना है या फिर आप simply किसी एक को भी consider कर सकते हो तो reserve surplus को अगर अलग करेंगे तो भाई इनका ratio में ही अलग कर देंगे हम तो ratio क्या है छे नो कि तूस्टू 3 तो टूस्टू 3 जो ratio बनके आया इसी में अलग अगर करा जाए इस 5000 को तो कितना आएंगे पांच तो दो हजार और 1000 तो यह रहेगा कुछ पर्पोस्नेट 2000 और 3000 चलिए तो पर्पोस्नेट जो रहेगा वो रहेगा 2000 और 3000 तो पहले तो इसको observe करिए आप बातों को समझेए इसको बताईए क्लियर रहे बात कोई दिकत हमने इसको उस पर्पोस्नेट में ले लिया कहता ही कि यह 5000 रुपए जो है ना वह अंडिस्टीब्यूटिड और यह कंपनी खरीदने के बाद कमाया गया है मैं दुबारा पढ़ देता हूं दा इसके बाद कमपनी ने 5000 रुपए का ऐसा रिजर्व है जो अंडिस्टीब्यूटिड रहा यानि सिंपल कहना चाहता है कमाया इसके पहले का हमारा कुश्चन थोड़ा से कट गया है देखो डेट क्या है मारा एक वार दिखाना भूट इससे पहले का अगर हम डेट की बात कर कि नहीं गीवन किस दिन खरीदा है हमारा कि नहीं गीवन है तो कोई बात नहीं तो यहां पर हमें रिजर्व को दो पार्ट में बाठना होगा देखते जाएगा मैं इसको थोड़ा और नीचे कर देता हूं ताकि थोड़ा अच्छे से हो पाए कि पहले इसको देखें आपको समझ में आया है नहीं तो आगे बढ़ने का फाइदा नहीं है अब यहां पर दो बाते होंगी कि दो पार्ट क्या होगा कि अरे कि सर दो पार्ट होगा यहां पर एक तो बात करेंगे हम प्री और एक बात करेंगे एक बार प्री और पोस्ट जल्दी जल्दी बता दीजी आप क्या होता है औरली बताईए प्री क्या होता है मतलब जिस दिन खरीदा था उससे पहले यानि जिस दिन विकरा है सारी मेहनत किसकी उसी की सबसीटरी की और post सारी मेहनत दोनों की post वाला जो profit होता है उसे कहां-कहां लिखते हैं बताओ holding के point of view से बताना holding के reserve में add हो जाता है लेकिन pre वाला profit क्या holding के reserve में add होता है नहीं होता है तो सबसे पहले तो बताइए हमारा अप pre में भी दो पाट आ देंगे क्या क्या सर दो पाट आ जाएगे यहां पर कि पहले यह बोली यह समझ में हैं इसके बाद रिजर्व के अंदर दो लोगों का हिस्सा और अगर मैं बात करता हूं सर कि आप इतनी देर से जो समझा रहे हैं तो यह है कितने का तो सर रिजर्व है हमारा टूटल शे हजार होल्डिंग का देखना है ना शे है ना पंदर का है सबसीटरी का और प्लस नो हजार अब आपको पता है कि कुछ ऐसे रिजर्व हैं दो हजार यह अंडिस्टिब्यूटिटीड है पुराने कुश्चन में जो लाइन कहता है कुश्चन आपके सामने भी यह तो कुश्चन में इसने कह दिया था लेटर कंपनी अंडिस्टिब्यूटिटीड सर प्लस रिजर्व पांच हजार रुपय नन अव हैज बिन डिस्टिब्यूटिशन सिंस एक्कुजिशन जिस दिन एक्कुजिशन किया गया था तब हजार रुपय यह वाला है ना 2,000 और सर प्लस के हिस्से में कितना चला गया हमारा 3,000 रुपय तो यह जो है अंडिस्टिब्यूटिड है पुराने है तो यह कौन से वाले माने जाएंगे प्री या पोस्ट प्री माने जाएंगे यह वाले यह वाले कौन से माने जाएंगे ह लिखा जाए ना तो प्री के अंदर रिजर्व है हमारा कि यह तो मेरे लगता है यह जगह भी कम पड़ जाएगा और सर्प्लस है कि तीन हजार तो सर पोस्ट में क्या बचेगा तो अगर यह च्छे था दो यहां तो पूस्ट में आ जाएगा और अगर आप बात करते हैं तो पांच तो यह कितने आ जाएगे क्या करा जाए इसको उपर ले जाए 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 ना इस कोश्टन के ज़्यादा ज़रत तो हैं नहीं हमें चलिए मतलब यह तो समझ में आ रहा है हमें यह मेंनली फोकस रखना है इसलिए मैंने इससे उपर कर दिया अब रिजर्ब में भी दो लोगों का हाथ और सर्प्लस में भी दो लोगों का हाथ अब मुझे बताईए रिजर्ब कितने लोगों में बटेगा एक होल्डिंग में सेम हां माई में जाएगा मैं लिख देते हैं सब्सेटरी के जगहां पर मारकर और यह सेम होल्डिंग में जाएगा और यह भी सेम होल्डिंग में और मारकर और यह भी होल्डिंग में और मारकर सब इसी में जाने वाला है तो सर यह कितने कितने बटेंगे वह भी देख लेते हैं तो 2000 में से क्या पार्ट बोला था 16 16 निकाला था न हमने तो 16 2000 का निकालो क्या आएगा 333 नहीं जादा आएगा 1333 हाना अच्छी है हाँ तीफ 6 परसेंट होता है कुछ और होता है कैल्कुलेटर में पास दिख नहीं रहा यह वन वै थ्री होगा ना तो वन भाई थ्री तो 33.33 हो जाता है तो वाई थ्री हो गाई यह कि आप एकपर कर लो उसको परसेंटेश को डिवाइड कर लो 16 डिवाइड वाईड़ वाई सो यह होगा तू भाई थ्री होगा तू भाई थ्री करना 66 हा रहा है हाँ तो 66 हो गया ना हंडेड से मंटिपलाई नहीं करो गया थेक है अब इसका टू भाई थ्री करो वाई कुछ बच्चों को यह जो मैं कर रहा हूं ना हो सकता है समझ में ना है जिन बच्चों को समझ में आया तो कैल्कुलेटेर में पूरा 66.66666666 परसंट इस तग कर दो अब भी ना समझ में आया तो सर सिंपल सी बात है हमारे पास दो और तीन का रेशो है ना रेशो कितना है हमारा तू इस्टू या वन वन हाँ शेयर का दो हमारे पास एक उसके पास टू इस्टू उन में बांट यह बात खटम ना तो वहीं आ जाएका अल्टीमेटली टू भाई थ्री आ जाएगा बताइए कितना आ गया कि यह आ रहा है ने तेरा सो थैंटीस अ हां थैंटीस पॉइंट सिरी इसको छोड़ते हैं और यह आ जाएगा छेसो 667 कर देते हैं इ एक हजार चलिए अब इसका कर लेते हैं 2666 और इसका तेरा सो छोड़ते हैं और इसका कि चारहजार कि इसका चलिए यहां तक तो हम पहुंच गए देखे हाला कि यह देखा जाए तो मैंने थोड़ा लेंदी प्रोसेस कर आए इसको मैं शॉट भी करके दिखा हूं आज मेरा मेरा में मकसद यह है कि सर आप इतने लेंदी कर रहें हमारे एक्जाम में थोड़ी इतना दिमाग चलेगा कुछ शॉटकट भी तो होना अच्छी ठीक है अब जोड़ते जाएंगे प्लीज एक्स्प्लेइन क्या एक्स्प्लेइन करना है बताईए सर मुझे रिजर्व एंड सर्प्लस की एलोकेशन समझ नहीं आई रिजर्व एंड एलोकेशन का चलिए बता देते हैं तो सिंपल सी की बात है हमारे बैलेंशीट में और बैलेंशीट में हमारा कौन चोटी अगर चोटी की बात करें तो चोटी के बैलेंशीट में यह पार्ट है हमारा रिजर्व का और यह पार्ट है सर्प्लस का अब इसमें से उसने कहा था कुश्चन में के 5000 रुपे वाला जो हिस्सा है व कर गया लग कर दिया पोस्ट में बच गया 2000 में से माइनस करोगे चारут 3000 क्व और ratio सर्ट में तो बातहले हैं अब Pr की बात कर लेते हम हम केल्कूलेस्टिन पे यह समझे मैं आ गे आपको मैं की बाता प्र अब समझ में आगीया या नहीं आया भी अगया अब आ जाते हैं हम इसके उपर इसके अंदर अब बात करते हैं हम holding ने company ने क्या खरीदा equity share खरीदा reserve खरीदा और surplus खरीदा कौन से वाला खरीदा सर सारप प्री वाला तो equity share तो बताई दिया था कितने 20,000 प्री वाला इसने reserve खरीदा कितने और प्री वाला सर्प्लस खरीदा इसने है ना यह ने प्री वाला पोस्ट वाला पार्ट तो उसी के रिजर्व में जुड़ जाता है वो हमारा गुड़ विल या कैपिटल रिजर्व निकालने के काम ही नहीं आता तो टोटल कितना पेमिंट किया बाइस तेईस अजार कहां दे रखा है क्या दे रखा है प्री और को अंसर है वो कुश्चन कहा है वो सॉलीशन है ठीक है यह आ गया अब इसके बाद यह सारी कहानी टेबल में दे रखा है बुक में मैंने आसे समझा दिया फरक्षा पड़ता है अब इसके बाद क्या माइनस करेंगे इसने पेमिंट करा था इस वर्थ के लिए पच्छेस अजार तो लेस कर देते हैं इसने पेड इन्वेस्मेंट किया था कितने का पच्छेस अजार तो सर यह पच्छेस अठाइस लग रहा है न कि पच्छेस अजार कितने हो गए 1666 क्या या जे गोड बिला या आप मैच कर सकते हैं नहीं बैलेंश इट में 16 कहानी यहीं पर है सबसे बड़ी लड़ाई अब देखोंगे निजब मैं बैलेंश इट मना रहा हूंगा नहीं वाली बैलेंश इट मना हुआ तो वही उतारा है मैंने बैलेंश इट पर आपने रिजर्व और सर प्लस सर शियर कैपिटल दस सर रिजर्व दो दो प्री वाला रिजर्व भी और सर पोस्ट वाला रिजर्व भी पोस्ट वाले कितना रिजर्व है और रिजर्व की बात करें तो रिजर्व में भी सर दो दो, प्री वाला रिजर्व भी और पोस्ट वाला रिजर्व भी, सर प्लस स्योंट, तो सर कितने हो गए, दस अजार, यह हो गए एक हजार, ठीक है ना, मैं एक हजार मान रहा हूँ, एक रुपए उपर नीचे चलेगा, यह 2,000 होगा ठीक है 2,000 तो आगे हैं तो M.I. आएगा हमारा 15,000 का चेक करिए आपके पास सभी के पास किताब है तो चेक करिए पंदर ही आ रहे हैं ठीक है न अब बात करते हैं सर होल्डिंग कंपणी के रिजर्व में क्या जोड़ेगा तो सर प्री वाला तो होल्डिंग कुछ नहीं लेता अपने रिजर्व में पोस्ट वाला रिजर्व में लेता है तो होल्डिंग कंपणी जो है न अपने पोस्ट लिख देता हूं यही अपने रिज़र में जोड़ेगा यहां तक क्लियर है है जाहा थैस अंडर्श्टूट रिजर्व अडिस्टिव उस पांची जार रुपे स्टार्टिंग हुआ है अच्छा चाहतется कर रहे है डाउट क्लियर कर रहा तो किसी ख cotton ठीक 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 है ठीक है यहां तक क्लियर अब देखो बेलीवश इन्यादी चलिदी बनेगा मतलब यह काम हो सकता है इसर्फ यह दो चीज़े निकालने एक शेयर कैपिटल है एक रिजर्व एंड सर्प्लस है दोनों लीजिए आप शेयर कैपिटल के दो हिस्से हो जाएंगे एक हो गया हमारा बीस हजार और एक हो गया दस हजार यह कैल्कुलेशन तभी कर सकते हो जब आपको बेस क्लियर हो समझ में आया कैसे हुआ यह तो यह वाला पार्ट चले जाएगा किसको और यह वाला पार्ट चले जाएगा अब रिजर्व एंड सर्प्लस के दो टुकड़े हो जाएंगे टोटल कितने थे छे और प्लस नो अब इसके दो पार्ट कर देंगे हम अब डिरेक्ली MI को चेक करना ह है तो वह भी कर सकते हैं दो पार्ट में कर देंगे हम इसको दो पार्ट में कब करेंगे क्योंकि MI वाले का प्री पोस्ट से लेना देना ही नहीं है समझो बात को है तो MI वाले का अगर हम देखें तो रिश्व तूस्टू थी था 15 को तूस्टू थी में बठाओ तो MI और एक होल्डिंग ठीक है हाँ टूस्टू वन में बाटी है तो सर एमाई के हिस्से में कितना आएगा पंद्रा में से तीन पंद्रा पांद इसका अब ध्यान से देखिए MI MI दो जगह यहां यह माई है ध्यान देजिएगा MI है मैंने कोई प्री कोई पोस्ट का पंगा नहीं पहला हूं MI में एक यह जाएगा और एक यह जाएगा खतम का नहीं आ गया इसका ठीक है अब बात कर लेते हैं होल्डिंग की वैल्यूएशन की इसके दो पार्ट बांट लीजिए ठीक है इसके अंदर दो पार्ट यह प्री पोस्ट के लिए हगदार है क्योंकि कुछ कुछ पार्ट रिजब में जूड़ें और कुछ पार्ट वैल्यूइशन में जाएगा इसका प्री की बात करें तो इसमें से आपको पता है अगर हमं बात करेंungkin प्री पोस्ट की तो प्री स्कें अंदर यह तो टोटल है अब तोटल के अंदर से दो 571 उखशा था और ये फाट जार दो हिस्से में बट रहा था एमाइ में भी बट रहा था और कि ये दो में दना एक तो holding में था और एक सर म वाला तो चला गया अब बचा holding वाला रेशं चेह था ये दोनों बटने का हमारा मैं प्री पोस्ट नहीं कह रहा जो इसमें बटा है इन दोनों में तो इस टू वन में बट गया अब सर जो ये बचाए दस अजार इसके अंदर से अगर आप दूसरा रेशो देखो दूसरा रेशो देखो तो जो रेशो हमारा ये वाला था ना ये प्री पोस्त का रहूष यह है, जो आपने निखाल लेना है क्या ? टू इस्टु थ्री, मैंने उल्टा लिख दिया ये टू, फिर थ्री चलो ये होगा टू इस्टु अब हम क्या करेंगे इसको ? टू इस्टु थ्री में बाट तो, दसजार को तो क्या आता है यह हो गया हमारा प्री में यह हो गया पोस्ट और यह हो ऑजिश्य होगा यह प्री योग स्विक्ट है अब इसने क्या करा अब इसका देखो यह आगया पार्ट और यह आगया पार्ट इन दोनों को जोड़ो वेलिवेशन कितना गया 2600 कोई दिक्कत नहीं को एक रुपए छोड़ो ना उपर नीचे तो बीस हजार और 2600 2600 का समान मिला और इसने पेमिंट कितने किया 25 यह कुछ गडबर लग रहे हैं मुझे यह रेश्यों सही बाटा आपने 4000 और 6000 होगा नहीं आप रेश्यों में सही बाटिके देखिए हाँ 4000 नहीं अभी भी गड़ बड़ा है चलो चोड़ो उसको छोड़ते हैं रिवेल्यूएशन में सरिफ माई का बता रहा हूं शौटकट माई का पता चलिके कैसे निकालते हैं अगला कोश्चन क्योंकि टाइम जादा नहीं लगाते अगले कोश्चन में इसका भी बता दूँ हां शौटकट क्योंकि यह पूरा ही करना है कि मायü का हमेशा क्या करना औरे पार्ट बाट लो ओढ़िए कि में निकालने में दिख्कत आएगे आपको एक देख्षा आजाते हैं share capital के अंदर balance sheet की बात करें तो शेयर capital में सरस्व सिर्फ इसी का रहता है जो कि एक लाख 20 लिखते सीधा एक लाख 20ज़ा एक रिजर्वें चर्प्लास में आया दिक्कत और रिजर्वें और सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहाना उनूट में वैसे नूट बनाना चाहिए आप मैं यह लिख देता हूं हमारा खुद कायत का सबस्क्राइब सितना था कि हामारा था रिज़र्व nineteen लुजब सोब्लस दोनों कर रहा हूं तो मिया थामाया और सर्पलस क्टार्शा नसुमीर बारा पंदरियू सब॑ने बारेसे मिफ्लस और इसमें प्लस कर देंगे सा्ट 노्वाइस का इंदर इसका एक और उसका पौस्ट वाला प्लस क्या करोगे इसके इंदर इसका हिस्सा जो निकाला था ये इसका पोस्ट वाला रिजर्वेंसर प्लस तो पोस्ट वाला चार और पोस्ट वाला इसका रिजर्वेंसर प्लस का दो हजार शेसो तो छेस्ट सो तो ये आ जाएगा हमारा कहीं बाहर कर दूखे इसको कि क्या होगे है कि मैं इसको यहां कर रहाँ रिजर्व एंड सर्प्लस समझ में आ जाएगा एक तो रिजर्व एक सर्प्लस सर रिजर्व की बात करें तो हमारा खुद का रिजर्व में कितने 15 15 clean और हमारा सर्प्लस वह सर्प्लस , होए 12 see को और सर मैंने कमाया है जो होल्डेंग वो देख लेते हैं एक बार कमाया है होल्डेंग से एक तो कमाय क choose ये पोस्ट के बाद चार और एक तेरा सो नहीं 2666 पोस्ट में 2666 रिजर्व में 2666 और इसमें कितना कमाया था चार हजार अब टोटल करिए ये टोटल करिए कितने होंगे 2766 और ये आ जाएगा टोटल आ गया कि तेरतालेस अजार छेसो चासट ही आज एक हमारा नोट नंबर इसको डाल देते हैं वन क्योंकि वन तो बनाया है नहीं वन और यह आगया तिरतालेस अजार पहले ये देख लीजिए इसके बाद एक पॉइंट और आ जाता है MI MI किसके अंदर डाले कुश्चन होता है तो हम किसमें डालते है MI को MI हम शेर कैपिटल के अंदर ही डाल देते हैं अलग से न तो आप देखोगे बैलिंशीट के अंदर कहा है प्री पोस्ट तो शेर कैपिटल के बाद ही देखो जैसे शेर कैपिटल के बाद MI का एक कॉलंब बनाया है उसने यानि ठीक यहां MI है तो मैं इसको एक मिनट ठोड़ा नीचे लेगा आता है तो यहां पर आजाएगा एक के बाद दो यह और यहां आजाएगा हमारा MI और जो इसका नाम है यह पड़ जाएगा तीन बस एक आपको यह धियान दखना है तीन सर आपने 20,000 और आप यहां पर जोड़ के यह नीचे दिखाएगे यह नोट बनाते जाएगे सर यह आगया टोटल अब आजाते हैं एसेट्स पे एसेट्स की बात करें पीपीए तो पीपीए के अंदर हम नोट बना लेते हैं नोट नंबर दो पीपीए और देखो पुरानी इस सीट वाली जो किसने जिसने क्लास देखिया उसको अच्छे से क्लियर होगा के बनाना कैसे नंबर वं क्या है हमारे पास प्रीहोड यहिशी है तो अब इसके देख लीजे क्या क्या का फ्रीएथ कितने क्या bisa ? की नइए फ्रीहोंड बताओ 22,000 छलिए लेंड में एक ये दोनों का एक है एक का पच्लिष दोनों ही जुड़ेहां का है और प्लांट में दोनों का है तीस हजार प्लस के दस हजार तो यहनी चालीस हजार कि लिखना है ना टीक है यह आ गया कितने एक लाग बासट हजार और यह आ गया नोट नंबर टू वन सिक्स्टी तू सर इसके अंदर एक पार्ट और आएगा भी कैसे जोड़ रहे हैं आप कैसे लिटर पर गलत कितना रहा है वन तो 67 क्यों बोल रहे हूं 137 है ना 137 सर यहीं पे न क्योंकि कुश्चन में देखोगे तो क्या निकला था हमारा तो गुडविल तो जाना चाहिए एसेट्स में तो यहीं पे आपका इन्टेंजिबल एसेट्स आजाता है बी पार्ट और कितने का था 1666 मान लोग की की उपर भी 6 है तो 6 को चलने दो नोन करेंट इन्वेस्मेंट अब नहीं रहेगा तो इसे देते हैं हम हटा यह तो पूरा ही हुट गया अब आ जाते हैं करेंट इसेट्स इन्वेंट्री बताइए एक किस सही से जोड़ना है आपने टी आर कैसन कैसे क्यूलाइंट अब कैलकूलेट कर यह बस और यह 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 बन गया तो आप देखेंगे यहां पर मेहनत कम है और इनफेक्ट इसके अंदर कुछ है ही नहीं सर रेशो 2-3 ही था न उसको छोड़ते हैं नो फोटो अच्छा नो प्रॉब्म ठीक है तो इसके अंदर यह वाला पार्टन आप देखोगे जितने ही बच्चे देख रहे हैं चाहे यूटूब पर देख रहे हैं चाहे आपका तो एक्जामनर ने वर्दान दे दिया एक यह और क्योंकि पीछे इतना सारा क्या कर रहा है दोई चीज तो निकाला है और तो कुछ निकाला ही नहीं आप देखो अगर पीछे तो बस यही दो चीज में हमने मात हमारी लगाई गया है और बाकि किसी एसेट्स में तो कुछ क मैं बता दूँ है शॉटकर्ट कैसे निकालेंगे यह अब एक कोश्चन इसमें है कि लॉस से रिलेटेड सात्वा कोश्चन है लॉस से रिलेटेड मैंने जो पहले डाउट पूछा था वो भी हाँ लॉस से रिलेटेड उसी की बात कर रहा हूं लॉस में क्या होगा जैसे आ तो कुश्चन में एक्जामनर क्या कर दे यहीं पर आपको लॉस दे दे या तो यहीं लॉस दे देगा या कहेगा जो पुराना है ना हमारा प्री वाला सर प्री वाला जो है वो तो है लॉस और यह वाला हो गया प्रॉफिट समझो बात को मैं पहले वाले पॉइंट की बात कर रहा हूं आपसे हो सकता है सीधा उपर लॉस दे रखा नीचे कोई बाते ना कहो है तो उपर लॉस दे रखा तो जैसे प्रॉफिट को हम डिस्ट्रिब्यूट करते थे लॉसस को डिस्ट्रिब्यूट करेंगे हम होल्डिंग का पॉइंट निकालने के लिए क्या करते थे जैसे वीस अजार था और हमने प्रॉफिट को एड करा फिर वैल्यूएशन निकाला यहां पर क्या करेंगे वीस अजार और प्रॉफिट को क्या करेंगे माइनस और फिर वैल्यूएशन निकालेंगे holding का valuation तो main निकालना होता है ना ये मैं इसकी बात कर रहा हूँ पहले हमने क्या करा equity, reserve, surplus ये इतने का और इतना payment किया इतना good will लेकिन loss होता तो ये reserve surplus होता है नहीं surplus minus माइनस में होता तो इसका क्या हो जाता हमारा 20 minus माइनस में 2, 18 और दिये 25 तो बाकी क्या आएगा जो भी गयागा good will अगर loss कहां पर given हो सर लॉस अगर given हो यहां लेकिन सर लॉस यहां दिया ही नहीं ज्यान देजेगा इसने कहा कि इस question में 5000 रुपे का loss है इसी question को मान लो loss है तो ये कौन से loss है प्री प्री कही है ये कौन सा loss है मारा और यहां पर जो दे रखा है आपको ये total है दोनों है इसका मतलब सर इस 5000 के loss को recover करने के बाद आपने 6000 और 6000 कमाया है तो आपका post का profit पता ही क्या होगा बताओ पहले आप loss में बैठे थे और नई balance sheet में profit मतलब कि कुछ दिनों के बाद balance sheet में profit दिख रहा है तो आपका जो post का profit होगा न वो 6 और 9 पंदरा है और प्लस 5000 भी करोगे तो यानि आपका जो profit होगा वो 20,000 होगा पहले इस बात को समझो क्योंकि 5000 पुराने वाले recovery की होगे वो भी तो कमाया उसके बाद बोल रहा है 15 और कमाये है तो 20 तो 20,000 जो है वो क्या होगा सारा का सारा post का profit होगा और सर pre का क्या होगा loss होगा, कितना loss होगा तो pre वाले के case में वैसे distribution करोगे जैसे सिखाया है और post वाले case में उसी profit का वैसे distribution करोगे और valuation का तरीका वैसे ही रहेगा समझ में कैसे करना है तो एक बार ट्राइज जरूर करना एक बच्चे का डाउट था पहले रागब से पूछ भी लेते हैं क्या क्लियर हुआ कैसे करना है और इंफेक्ट इस कोश्चन में जो मैं बात कर रहा हूं छटे में के बास सातवे कोश्चन म और ज्यस्मेंट में लॉस दे रखा होगा उपर प्रॉफिट होगा चाहिए ठीक है ना कि जो रागब है बताईए अगर डाउट है तो आप बताईए रागब के लिए रहे हैं कि cfs का टेस्ट हां सुमित एक बार आपने जो cfs का था ना वो ग्रूप में डाल देना इमेज सोलीशन जो आपने किया था अभी आ जाएगा रागब आपके पास और रागब नहीं सुमित आपके पास आजाएगा क्लियर है यहां तक तो आज हमने एक कोश्चन किया साथ साथ इन्फेक्ट में कोश्चन एट भी आपको हमवक में दे रहा हूँ क्योंकि कॉमन ट्रांजेक्शन हम अर्जिस्मिंट में कर चुके हैं और एट के साथ साथ कॉश्चन मैं नाइन भी आपको दे रहा हूं कि बस नाइन तक ट्राई करना आपको कल सुबह साथ बजे क्यों साथ बज़े तो रख रहे थे हम कल फाइनल का टेस्ट का बोला था ना तो कल सुबह साथ बज़े अगर ख्लास रखते हम एक बार मैं क्वेश्चन हम मैंने पहले uhh upload किया हुआ अप देख लेना उसी में जो question में doubt निकलते हैं तो ठीक नहीं तो मैं कोई new topic कोई नहीं चीजे करा दूँगा यह कल सुभए class रखवा लो या साम को क्या है यह कल पांच से छे रखवा सकते हो तो कल सुभए class है अगें साथ वजह ठीक है वह मेरा भी सही होता है निपट जाता सुभए सुभए मिलते हैं नेक्स क्लास के अंदर आप आप सॉल्व करके भेज दो या सुभए मैं ले लूँ आभी यह वाला जो मैंने पार्ट पता है वह समझ में है एक मिंट रोको मैं आपका कोईरी ले लेता हूं एक सेकेंड हैंट्रेज रागव दुबारा हैंट्रेज करो आप अन्दर आप यह सब्सक्राइब बोलिये हां रागव बोलिये और सब्सक्राइब मैंने क्वेश्चन आपको बिजा था उस पर मतलब मैंने ना फोटो डाल दिखी ग्रूप पे अप्लिकेशन के तो एक बार नहीं से देख लो अभी क्वेश्चन वैसे हैं नी मेरेका कि हक्या च्ँटा ही कोशन भी जा था ना सातम भी जा था और कोई और भी irregular t सब्सक्राइब आज़ वह हमें असाइम्में सब्सक्राइब और फोटों जहों क्वेश्चन नहीं मेंने कär य Michigan के बुक के आंत्र वेशन के तो उसमें अधा तो उसमें रहिए oh आप मुझे वाट्साप पे भीजा ने आपने यह सब्सक्राइब किस नंबर से भीजा एक बार नंबर बताओगे आप 95295 ऐब यह समेल गया चीए अपने यह कोशन भीजा है लोडिंग थी जारत तो आप एक बार देखो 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 आपने इसका सोलीशन भी भीजानाओ इस अब एक काम करना आप जो मैंने सब्सक्राइब दिया एक्जक्टी सेम यह जो मैं देख पा रहा हूं एक बार सैवन कोशन ट्राई करना पहले और नहीं होगा तो कल यहीं वाले कोशन में बोड़ पर करा दूँआ ठीक है कि अब कि इल्लेस्टेशन सेगने हैं हाई इलेस्टेशन सेवन कि चलिए स्टार्ट करते हैं कि आज क्लास है यह कौन सी क्लास है नंबर बता दो जीरो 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 एट क्लास है ठीक है हमारे सामने कुश्चन गीवन है और अब जो कुश्चन गीवन है अजी आप इधर बैठेंगे सीधा हाँ कि सीधे बैठें तो कुश्चन गीवन है हमें पढ़ लेते हैं पहले एक बार कुश्चन उसके बाद देखते हैं क्या डाउट रहता है कहता है दा बैलेंस शीट ऑफ हैच लिमेटेड सबसे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जो कि मैं यहां अंडर कर रहा हूं जैसे कि 31 मार्च 2020 यह डेट है ऐस फॉलो बैलेंस शीट गीवन है आगे कहता है यानि 31 मार्च 2020 का है याद रखिए इसको गश्यर वर परचेज बाइच लिमिटेड एच लिमिटेड एच लिमिटेड और तीस सप्टेमबर इसका मतलब जो यहां पर यह शेयर ख लोगा है फिर बैलेंस शीट बनाना होगा ना कमबाइन तो मैं थोड़ा जल्दी करने के लिए क्लिए क्लिए इसी के साइड यहां पर एक लाइन ड्रो करके मैं बना दूआ ताकि मेरा थोड़ा टाइम भी बच्जा आपको समझ में आ जाएगा सारा में तो है कि इसके और सुब्सक्राइब के मैं कि मैं पूरा साल का पहले डिटा तंब कर लेता हूं यह हमारा पूरा सालय है ध्यान इसके खाले ये पूरा साल है और जो इएर स्टार्ट हुआ है वो कब से स्टार्ट हुआ है सर इएर जो हमारा स्टार्ट हुआ है न वह हुआ है ऊइक चार दो हजार उन्यस और यहर जो एन हुआ है वह हुआ है 21 तीन दो हजार बीस और कंपनी को 30 सेप्टेंबर को खरीदा गया है Mayn sir company को जो खरीदा गया है ना وہ मिड में कहीं इस डेट पे company को खरीदा गया है अब इस डेट पे खरीदने की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपको एक बात का मुझे जवाब दीजिए एक बात का मुझे जवाब दीजिएगा कि यहाँ पे दो हिस्से आ गया है हमारे पास अगर ध्यान से देखे न हमारे पास दो पार्टिशन आ गया एक ही इस डेट पे तो company को खरीद लिया गया इस डेट से पहले अकेले-अकेले थे दोनों तो यहाँ से यहाँ तक का जो हिस्सा है और एक हिस्सा जो generate हो रहा है वो यहाँ से लेके यहाँ तक का हिस्सा generate हो रहा है ठीक है यहाँ के profit पे एक ही का अधिकार है और यहाँ के profit पे दो लोगों का अधि समझ में आ रहा है इतने चोटे से बास चलिए और क्या कहता है कुश्चन पढ़ते जाते हैं कहता है एक अप्रेल को उन्निस में लॉस था कंपनी के पास तीन हजार का एस लिमिटेड के पास और एस लिमिटेड के पास यानि इस डेट पे मेरा कोई लॉस था और लॉस कितने का था तीन हजार रुपए का विच वाज रिटन आफ आउट आफ दा प्रॉफिट अंडूरिंग दा इयर इस सेंटेंस का मतलब है जो की हमने साल के दौरान प्रॉफिट कमाया है अगर आपको यहां कोई दिख रहा है प्रॉफिट कमाया है तो सर सर्प्लस द के बाद हमने क्या किया हमने अपना काम रोका थोड़ी ना काम को हमने जारी रखा और हम यहां से काम करते गए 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 और इस डेट पे जब हम पहुँचे लास्ट वाले डेट पे तो हमने ए यहां से यहां तक के मेहनत में सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो आपने पहले ये तीन हजार रुपे का जो लॉस है जो ये आपका तीन हजार रुपे का लॉस है पहले तो इसको कवर किया तब जाके कहीं आप इस प्रॉफिट पे आए तो सर यहां से यहां तक आने में अ बताइए कितने का रर्निंग किया है कि 4800 पहले यह बताइए सब बच्छों क्लियर है कैसे कि कितने का रर्निंग किया है हमने क्योंकि पहले सारा लॉस हमने क्या करा कवर किया होगा 3000 हम मैनत करते गए मैनत करते गए 3000 लॉस कवर किया तो अब 0 पर आगे यानि कमालिया तीन हजार तभी तो जीरो पे आए उसका फिर मैनत करते गए मैनत करते गए तो कहां पहुँचे हम इसका मतलब टोटल कमाई कितनी होगे यहां से यहां तक सर जब यह 4800 रुपीज की कमाई आप कह रहे हो कि यहां से यहां पूरे साल की है तो इसका मतलब यहां से यहां तक का प्रॉफिट रहा होगा कुछ है यहां से यहां तक का प्रॉफिट रहा होगा कुछ है 2400 और यहां से यहां तक का प्रॉफिट रहा होगा कुछ है 2400 तभी तो और तालिस सो हुआ इस वाले प्रॉफिट को मैं नाम दूँगा प्री वाला और ये वाला प्रॉफिट है पोस्ट वाला इसे एग्री करते हैं पुराना लॉस तो चली रहा है हमारा तीन हजार रुपे का प्रिपेर कॉंसर डॉलिट बैलेंच शीट एंड एक्सेक्टरा सारी बाते बोली है अब हम कर लेंगे कोई दिक्तत वाली बात नहीं ह है तो चलिए अब हमें जो काम करना है क्या करना है सर रिजर्व कोई है क्या हमारे पास रिजर्व तो सर ही नहीं सिर्फ प्रॉफिट प्रॉफिट है तो प्रॉफिट को कर लेते हैं सर प्लस यानि सर प्लस के दो हिस्से हो जाएंगे और एक हो जाएगा प्री के हिस्से में एक हो जाएगा पोस्त के हिस्से में तो सर प्लस में सर दो पार्ट आगे एक आ गया हमारा प्री और एक आ गया हमारा पोस्त सर प्री में कितना आएगा पहले तो मैं कमाई की बात कर लूँ और एक बात बताना मुझे जो लॉस है वो भी कब का माना जाएगा प्री का पोस्ट का प्री में दो चीजे आ गई एक तो सर पुराना लॉसिस भी है और एक कितने का अर्णिंग है हमारा 2400 का अर्निंग है तो यहां पर देखा जाए तो प्री में दो टिंक आ गए हमारे एक हम लॉज पर भी बात करने वाले हैं और एक बात करने वाले किसके उपर profit के उपर तो ultimately देखा जाए या फिर मैं net में बोलू प्री में क्या रहा सर अगर मैं net pre की बात करूँ तो मैं ऐसे ले लेता हूं net pre की बात करते हैं तो सर net pre में क्या था सर तीन हजार रुपए का loss था प्री में और कमाई कितने का था 2400 रुपए का क्या था कमाई था ultimately देखा जाए तो pre के अंदर हमारा 600 रुपए का profit हुआ है यह देखिए हाँ सॉरी 600 रुपए का loss था प्री में यानि देखो पहले प्री हमारा 3000 रुपए का loss था ही जो कि कहता है अल्रेडी कर चुके है तीन हजार का loss था और earning हमने पूरे साल के दौरान कितना कमा लिया हमने 4800 और 4800 में से प्री की कमाई मतलब एपरेल से लेके 30 सप्टमबर तक की कमाई 2400 पुराना लॉस 3000 अभी भी प्री में लॉस में कितने का loss में पोस्त की बात करते हैं पोस्त के अंदर तो लॉस होगा ही नहीं तो पोस्ट के अंदर सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट रहे गया और प्रॉफिट कितने का है हमारा 2400 तो सर प्री के अंदर देखा जाए कोश्चन में कितने होल्डर हैं कितने खरीदें तो कोश्चन में कहता है सिर्फ कितने शियर खरीदें इसने 4000 थे कितने इसके पास 6000 इसका मतलब यहाँ पे जो ratio बनेगा ratio बनेगा 4000 तो holding का और 2000 subsidiary का 4000 किसका holding का हाँ MI subsidiary मतलब MI कह लेते हैं तो यह H का है हिस्से में और यह S यानि MI और ratio देखे तो क्या जाएगा 2 is to 1 यानि यह 600 रुपे दो लोगों में बढ़ जाएगे 2 is to 1 में बढ़ेगा तो 2 is to 1 की बात करें तो 400 का लॉस यहाँ आ गया और 200 का लॉस यहाँ आ गया सर यह भी दो हिस्से में बढ़ेगा किस किस में बढ़ेगा 24 सो को अगर हम बाटते हैं तो कितने आ जाएगे 1600 रुपे का प्रॉफिट और 800 रुपे का प्रॉफिट सर अगर बात करते हो आप यह है क्या तो यह है प्रॉफिट प्री और पोस्ट अब मुझे बताईए पोस्ट वाला प्रॉफिट होल्डिंग के लिए कहा जाएगा उसके रिजर्ब में प्री वाला प्रॉफिट होल्डिंग के लिए होता है यूज कॉस्ट ऑफ कंट्रोल एक वर्ड और यूज कर रहा हूँ कॉस्ट ऑफ कंट्रोल जिसमें कॉस्ट ऑफ कंट्रोल का मतलब है या capital reserve निकालना जिसको coc भी बोल देतें तो cost of control तो सर ये वाला देखिए अब मैं यहां पर लिख देता हूं कि कौन सा holding का है कौन सा subsidiary का यह किसका है हमारा दिख रहा है हर किसी को यह हमारा holding का यह मैं थोड़ा सा कि चलिए यह holding का है और यह आप बोलते हैं MI तो MI लिख देता हूं अगेन यह holding का और यह MI का है मैंने रेटी इंटरस्ट का है यहां तक कोई समस्या अब हमें क्या निकलना है MI गुडविल या कुछ भी सारी चीज़े तो ले चुके हैं MI या गुडविल एक बार दो बारा 2 to 1 कैसे आया ओके 2 to 1 कैसे आया यह काट के दिखा देता है यह 4000 और 2000 समझ में आया है पहले हर किसी को 4000 और 2000 को मैंने काट दिया है 4000 और 2000 को काटेंगे तो 30 से 30 कैंसल 4 और 2 और यह आ गया 2 to 1 और काट पिट के बस यह से आया सार यह 4000 कैसे आया 4000 कोश्चन के अंदर गीवन था टोटल 6000 में से होल्डिंग के हिस्से का चार है तो MI वाले हिस्से का कितना बचेगा 2000 यही रेशन निकला है ठीक है वही बता रहा हूं मैं 4000 और 2000 अरे 4000 यह देखो आपको दे रखा है यहां पर और आपके पास टोटल सियर सबसीडरी का कितना है 6000 6000 में से अगर 4000 होल्डिंग के पास है तो सबसीडरी के पास दो बचा तो रेशो बन गया चार दो और काट पिट के टूइस टूवन ठीक इन सब को बाट लिया अब हमारा मुद्दे के बात है हम सबसे पहले निकाल लेते हैं सी यो सी कॉस्ट आफ कंट्रोल इसको बोलते हैं सी यो सी सी में क्या-क्या देखा जाएगा सर सी सी यो सी में दो तीन बातों का ध्यान रखना है जैसे कि जैसे एक्विटी शियर कैपिटल सर एक्विटी शियर कैपिटल जो था उसका चार हजार और सर अब सी यो सी में ये प्री वाला होगा पोस्ट वाला कुछ नहीं आएगा तो यहां पे इसके हिस्से में था सर लॉस कितना लॉस आ गया हिसके हिस्से में 400 रुपए means इसके पास तो बचा कितना 3600 रुपए का समान आया है चार का शेयर तो आया 600 का 400 का साथ के साथ लॉस भी आगया तो 3600 का समान आया पेमिंट कितना किया इसने 4000 तो अगर इसने 4000 रुपए का पेमिंट कर दिया है तो ultimately प्रवाइटली 3600 के समान के बदले यह पेमिंट कर रहा है यानि इसने क्या करा इन्वेस्ट किया है तो यहां पर आप क्या बताओगे सर 400 रुपए का क्या आगया चेक करिए आप चेक करिए 400 का क्या है गुडविल अब क्या निकालने साइड में मैं एमाई निकाल लेता हूं जिसको विज्वल निया दिखा दूँगा आप वाइस आप ध्यान से सुनते रहिए माई निकाल लेते हैं साइड में और बैल्स जीट भी बना देंगा मैंने इसलिए इसको इधर देंगा निको अब्र प्रॉफिट की अगर आपने बात की है सर तो ये वाला लॉस और ये 800 और 200 अल्टीमेटली कितने जूडेंगे 600 रुपए नेट करके क्योंकि 200 का लॉस और ये तो ये कितना आ गया हमारा MI का 2600 बहुत सिंपल है मेन फंडा यहीं पर रुखा हुआ है इस वाले पॉइंट में ये समझ में आ गया ये बाटा कुछ दिक्क बताइए ये 2600 म आई आ गया कोई दिक्कत को एमाई निकाल दिया 2600 कोई दिक्कत क्या हुआ सोला सो एट का सोला सो तो कहीं लिखा ही नहीं है प्राफिट सोला सो ये लिखा हुआ है आपने पूरी क्लास ली नहीं यह जाएगा रिजर्वेंट सर्प्लस में क्यों आएगा पुरानी क्लास देखने पड़ेगी उसके लिए ठीक है ना तो अब बात करें यहां पर यह क्लियर होगी मैं बैलेंस शीट बनाने की बात करते हैं तो मैंने कहा सर बैलेंस शीट यही है तो बताईएगा आप मैं यहीं बैलिंशीट थोड़ा साना इसको इधर कर देते हैं मैं कोसिस यह है कि कम समय में ज्यादा से ज्यादा काम कंप्लीट करूं बस मेरा आज का एजिंडा यह है क्योंकि एक फिर कॉमन डेट्स का भी कुश्चन ले लेंगे फिर यह बैलिंशीट के लिए मैंने लाइन ड्रोग कर दिया इसको साफ कर देते हैं ताकि आपके लिए आपको आसानी हो थोड़ा समझने मैंने सिर्फ एक थोड़ा सा काम किया है ताइम बचाने के लिए समझ में आ जाएगा साइड में बैलिंशीट बनाना है तो सबसे पहले इस वाले शियर कैपिटल का तो कोई रोल ही नहीं होता है तो सर किसका रोल होगा सिर्फ और सिर्फ शियर कैपिटल में आ जाएगा अब बात करते हैं रिजर्वेंट सर्प्लस यहां मैं लिखता भी जाओंगा ताकि आपको समझ में आ जाए रिजर्वेंट सर्प्लस में चार हजार मेरे वाला ठीक है और दूसरे का तो है नहीं और कोई काम भी नहीं है मुद्दे का तो यह अकेला आ जाएगा कितने का बताइए चार हजार सर्प्लस में एक थोड़ी सी कहानी घूम जाएगी सर्प्लस की बात करें तो मेरा कितना है चार और मैंने अभी बताया कि ये वाला आ जाएगा 1600 क्योंकि पोस्ट वाला प्राफिट तो मेरे ही रिजर्वेंसर प्लस का पार्ट होगा तो कितने आगे टोटल चपन सो रुपए आगे ये 5600 क्रेडिटर जुड़ जाएगा 1200 तो आप मैं ये वाला पता है क्यों कर रहा हूँ मैं इस तरीके से आपको भी पता लगे के सार इसके अंदर होल्डिंग सब्सीडिरी वाले चप्टर में M.I.E. और कैपिटल रिजर्व या गुडविल का रोल रहता है बाकी बैलेंशीट तो देखो टेप रहूं मैं ऐसे आप पुरानी बैलेंशीट बनाओगे जो question paper में आओगे गुडविल आ जाएगा इंटेंजिवल एसेट्स और सर जो गुडविल आएगा वो गुडविल कितने का आजाएगा मैं अलग मार्कर से लिख देता हूं 400 रुपए का यह रहा गुडविल ठीक है इसको ध्यान रखिएगा एक लाइन एड़ो नीचे current investment यह तो आएगा ही नहीं क्योंकि आपको पता है कि investment और share capital आपस में क्या हो जाते हैं कैंसे टोटल कर लेते हैं जी सर टोटल करते हैं यह आ गया 26 और उपर भी 26-400 आना चाहिए 26-400 तो हमारा purpose solve हो गया और हमारा answer भी बिल्कुल क्या माना गया accurate यह सर क्या है यह है console donate billing sheet चलिए थोड़ा इसको हम अभी रुके doubt लेते हैं जिन जिन बच्चों का अब doubt होगा मैं लूँगा क्योंकि एक question करा दियाने मैंने जल्दी से चलिए अभी doubt लेते हैं अरे हाँ M.I.E. तो रह गया बच्चे बता रहे हैं आपने ध्यानी नहीं दिया कैसे बता दिया रुक जाई यह रुक जाई यह समझ गया मैंने पढ़ लिया M.I.E. यह रह गया M.I.E. तो आएगा M.I.E. कहां आता है जस्ट इसके नीचे यह मैं लाइन खीच रहा हूं और यहां M.I.E. कैसे मैच कर दिया आपने M.I.E. कितना था 26 सो M.I.E. है 26 सो अभी लिखने रुक जाईए अर्जिस्ट कर देते हैं चलो सही करा आपने याद दिला दिया आप चेक कर लिजे 26 अब देखे टोटल आ रहा है भी या नहीं आ रहा गुडविल 400 लिख लिया गुडविल 400 रागव अभी बताते हैं गुडविल कैसे समझ मैं नहीं आ है अभी मैं हैंड्रेज का भी ऑप्शन अभी एनेवल करता हूं रुक जाईए बस पांच में बताइए आया नहीं टोटल मैंच है न चरिया अब जिसका रह गया हैंड्रेज से उनके डाउट ले लेता है करिए जिनका रह गया हम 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 राखब येस राखब बताइए और सर ये एक बर गुडविल की कैलकुलेशन समझ नहीं आ रही मुझे गुडविल का कैलकुलेशन नहीं समझ मैं देखे फिर से ये सी यहां पर है गुडविल की कैलकुलेशन इसको थोड़ा मैं उपर दिखा दू वीज्वल है पहले आप ये बताइए ये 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 सैर चीक है देखे सबसे पहले हम बात करते हैं अगर गुडविल की तो गुडविल में सबसे पहले तो एकुटी शेयर हमने लिया कितने का ए एकुटी शेयर मैंने खरीदा और वो खरीदा चार हजार एकुटी शेयर जो ये चार हजार है ना वो ये चार हजार ये वाला नहीं है इस बात को ध्यान रखिएगा ये वाला चार हजार नहीं है मेरा कहना था कि ये जो मैंने चार हजार नंबर शेयर खरीदे ना उससे मल् होता है यह होता है हमारा सी ओसी कॉस्ट आफ कंट्रोल का पार्ट और यह रिजर्वेंसर प्लस का तो इसके साथ 400 रुपए का नुकसान भी मेरे हाथ में आया तो 4000 का शेयर 400 का नुकसान हाथ तो टोटल मुझे जो समान मिला वो 3600 अब 3600 के बदले जो पेमिंट किया है 3600 का तो 400 एक्स्ट्रा दे रहे तो गुड भी लिए आएगा ना हमने हमने यह भी तो पढ़ाता ना कि मतलब वोल्डिंग वाले में प्री सर्प्लस नहीं आता तो आपने 400 माइनस कैसे एक्टूड किया है नहीं होल्डिंग वाले में जब सी ओसी आते होल्डिंग केस रिजर् में सर्प्लस में मैंने जोड़ा किया यह 400 रुप है लेकिन प्री सर्प्लस कैल्गूलेशन सी ओसी में तो आता ही आता है जितने भी कोश्चन है देखे आप मैं दिखाता हूं आपको शायद हमने कहां भी जहां भी किया होगा देखे यहां पे भी हमने बैलेंशीट बनाया यह देखे जोड़ा है यह पोस्ट वाला है लेकिन जब MI का कैलकूलेशन मैंने गुडविल का कैलकूलेशन यहां भी किया है तो देखे रिजर्व भी पार्ट में ने एड़ किया है और सर्प्लस भी एड़ किया उसके बाद हमने निकाला है तो हमेशा आता है प्री वाला किया है हम गुडविल और विजक्ट बीस निकालने के लिए लेकिन फॉस्ट वाला नहीं कंसीडर करेंगे पोस्त वाला तो जाएगा हमारा हमारे ब्चार्फ में जड़ जाएगा हो अगर होता तो हम इसको भी करते दो पार्ट में इसको भी दो पार्ट में तोड़ते चेचे मेहने में और इस रिजर्ब का भी माइनरीटी और होलडिंग के पर दिवाइड होाँ अभी आगे आने वाले कुश्चन में सहीद दिख जाए इस ट्राइप को, खेक है ना और किसी का डाउट चलिए अगले कुश्चन पर हम चलेंगे एक बार देख लिजिए इसको अगले कुश्चन कौन से करेंगे हम नेक्स कुश्चन question 8 8 दिया था मैंने क्या हो गया 8 इसमें तु सिर्फ डेटर में से उसमें माइनस करना है नाइन्थ एट में बताईए डाउट कॉमन डेट टॉपिक डला हुआ है और कॉमन डेट का हम वैसे हाला कि पहले टॉपिक कर चुके है तो एट में है किसी का डाउट एट में आपके पास बुक में है एट में किसी का डाउट नो डाउट 9 में किसी का डाउट नाइन में किसी का डाउट 10 दिया था मैंने होमवक में जो स्टूडेंट नहीं बता रहे मैं अजम्शन ले लेता हूँ कि उनका डाउट नहीं है फिर 10 दिया था मैंने 10 होमवक में रहेगा 10 होमवक में रहेगा इसके अंदर abnormal loss ए ट्राइ करीएगा उसका मैं adjustment बता दूँआ ठीक है 10 के बाद 11 आ जाते हैं यह हमारा provincial capital यह भी मैं दे दूँआ समझा दूँआ भी 11 के बाद 12 पर आ जाते हैं dementia यह भी simple सा topic है contingent यह भी simple सा topic है कि points add हुआ है सबको लेके कर लेते हैं major point यह है evaluation का तो चलिए कुछ concept देखेंगे हम ताकि हमारे आगे के question हो फाए अब हम पहले देख लेते हैं dividend की बात कर लेते हैं और साथ के साथ अगर आप अभी बोलोगे मैं dividend करा दूँगा और यह करा दूँगा साथ के साथ अगर आप बोलोगे तो जो पास्ट में questions आए थे आपके honors का तो पेपर अभी हुआ है नहीं एक भी offline है ना तो honors का हुआ भी तो उनका हुआ होगा जिनका back वगर होगा तो उसका question paper तो मैंने देखा भी नहीं कैसा था जो बहुत पुराने बच्चे होंगे पेपर अभी हुआ है प्रोग्राम का और accounts accounts है चाहे प्रोग्राम हो चाहे honors हो आप book के अंदर question भी मिला लेना बिल्कुल सेम मिलेंगे ठीक है तो उनका जो question paper आया था तो मैं सोच रहा था एक बार वो question paper आपको करा दिया जाए जिससे tentative थोड़ा idea लग जाएगा अभी recently हुआ है दो मेने पहले paper आया है और regular का sol का दोनों का सेम आया था तो थोड़ा tentative idea लग जाएगा प्रोग्राम वालों का सेम चैप्टर भी है सब कुछ इस तरीके से question आया है तो हमारा भी उस pattern पे आ सकता है तो पहले मैं एक बार यह सारे concept करा दूँ तो जो question number one आया था एक मेरे पास question paper तो पढ़ा हुआ है तो यह program का था और यह आया था अब इसके अंदर से एक-एक question मै daily basis पे कराता रहूंगा जिससे कि आपका क्या रहेगा अभी class जैसे मैं concept करा हुआ तो एक question इसका करा दूँआ है जिससे आपको idea लगे कि अच्छा stripe का question पूछा गया था थोड़ा help मिलेगा बस आपको ठीक है ना तो चलिए पहले हम करते हैं बाट dividend की कि डिविडेंड में क्या है है कि डिविडेंड में भी आ जाता है आपका प्री पोस्ट कि असारे question करने होते हैं पांच हर किसी के पेपर में option आता है मैं PDF डाल दूँगा और आप उसको चेक करेंगे बाकि मैं solution करा हूंगा सारा का सारा चलिए अब डिविडेंड का point अभी हाला कि इससे related question तो नहीं करेंगे लेकिन concept करा दूँगा उससे related question फिर हम सुभे कर लेंगे डिविडेंड की बात करते हैं सर डिविडेंड क्या होता है इसके अंदर दो cases है ultimately देखा जाए तो सर दो cases कौन से है ठीक है number one एक तो डिविडेंड मिला है हमें खरीदने से पहले कि डिविडेंड रिसीव बिफोर बिफोर परचीस सिंपल वर्ड लिख देता हूं परचीस समझ जाओगे न कि मैंने सब्सेटरी को खरीदा है और एक मिल सकता है डिविडेंड आफ्टर परचेज यानि इन्वेस्ट मैं बहुत सिंपल वर्ड इसलिए ले रहा हूं ताकि आपको दिक्तत ना हो बस समझने में सर्फ बिफोर और आफ्टर का एक बार समझे लेते हैं क्या रहता है बिल्कुल सा टॉपिक है पहले हम बिफोर की बात करते हैं हम ले लेते हैं यहाँ पर इसके केसिस कुछ डिफरेंट डिफरेंट केस नंबर वन मान लो सपोज करो यह मेरे पास पूरा साल है एक डेट है हमारा एक चार दो हजार बाइस और एंड हो जाएगा हमारा इकत्तिस तीन दो हजार टेज्स इस डेट पे हमारा जाके यह क्या हो जाना है एंड हो जाना है पहला पार्ट मैंने कमपनी को जो एक्वाइर किया है न वो इस डेट पे कमपनी को मैंने परचेज किया है यानि एच लिमिटेड ने इन्वेस्ट किया हुआ है कहा इन एच लिमिटेड वो इस डेट पे किया है एच लिमिटेड ने invest किया है किस date पे एक चार को या थोड़ा date बढ़ा देते हैं चलो थोड़ा अच्छा question और भी हो जाएगा थोड़ा सा date बढ़ा देते हैं उसका उसने जो invest किया है मान लेते हैं कहीं यहां पे मान लेते हैं 36 2022 में अब dividend की बात करें न तो company का dividend देने का तरीका क्या होता है जिस दिन dividend declare हो रहा है जिस दिन भी dividend declare हो रहा है अगर आपके पास shares है भले ही आज dividend मिलरा है Board of Director ने आज dividend declare कि और आज ही आपने share खरीडा है तो आपको पूरे साल का dividend मिल जाएगा पहला rule जो shares पर होता है ऐसा नहीं है कि आप पूरे साल जैसे diventure में क्या होता है कि पूरे साल जब रखोगे तो पूरे साल का ब्याज और कम टाइम का तो कम shares में ऐसा नहीं होता अगर आपने कल share खरीदा और डिरेक्टर ने बोला आप मैं announce कर रहा हूँ dividend दूँगा तो आपको भी dividend मिल जाएगा पूरे साल का dividend दो तरीके से दिये जा सकते है या तो आपको बता दे एक percentage के form में या तो आपको बता देगा percentage के form में या बता देगा amount amount में हमें समस्या नहीं है समस्या कब आएगी percentage तो हमेशा याद रखना जैसे मान लो market price मेरे share का है 20 रुपए और face value मेरे share का है 10 रुपए company ने बोला कि हम 20% dividend देने वाले हैं तो पताओ 4 रुपे dividend होगा या 2 रुपए होगा तो हमेशा याद रखना dividend हमेशा जो दिया जाता है वो दिया जाता है किस पे face value पे तो 2 रुपए होगा समझ मार्केट प्राइस देके confuse करने की कोसिस करेगा तो यह basic चीज़े हैं जो पता होना चीए के sir dividend कम मिलता है जब आपके पास share होगा तभी मिलेगा और किस पे मिलेगा हमेशा face value पे company ने इस दिन acquire किया और company ने इस दिन acquire करने से पहले ही acquire इस दिन किया और company ने dividend इस दिन paid किया company ने dividend जो है इस date से कहीं पहले payment कर दिया है यानि dividend payment करने के बाद company ने क्या करा इसको खरीदा है तो ऐसे case के अंदर और dividend दिया कहां से और आपको जो question में balance sheet गीवन है न वह balance sheet भी in fact इस date का गीवन है balance sheet भी जो गीवन है इस date का गीवन है balance sheet के इस date का गीवन है आपको तो यहां पे reserve and balance sheet के अगर बात करें हम अब आपको दो यहां पे सबसे पहले तो एक simple सा point समझे इस date पे था इस date पे खतम हुआ company ने इस खरीदा dividend यहां कहीं मिल गया अब बात करें या तो balance sheet आपको इस date का गीवन हो सकता है ठीक है या balance sheet आपको गीवन हो सकता है दो ही date का देंगे या तो शुरू का देंगे या फिर अगर इस date का balance sheet गीवन है तो जो इसका reserve and surplus है मान लेते हैं 5000 रुपे का तो जो dividend दिया होगा क्या वो इसमें से minus हो चुका है नहीं हो चुका नहीं हुआ होगा मैं simple सी बात करता हूं 2000 रुपे का dividend डिक्लेर किया है ठीक है नहीं कितने का किया है हमने 2000 रुपे का मैं proper balance sheet ही बना देता हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो और आप मुझे बस जवाब द जीजेगा simple सा point है simple तरीके से खतम करतेंगे से यह यह बनाया है हमने balance sheet इस डेट पर दोनों डेट की मैं balance sheet समझा देता हूं पुराने वाला balance sheet बना रहे है reserve and surplus सबसे पहले dividend कहां से दिया जा सकता है dividend आपके profit में से दिया जा सकता है तो मैं एक मान के चल रहा हूं और reserve and surplus में से dividend देंगे हम और reserve and surplus मेरे पास जो सो हो रहा है वो कितना सो हो रहा है वीच हजार कितना सो हो रहा है और dividend मैंने कितना दिया है मैंने dividend जो दिया है वो दिया है दो हजार नाओ अब इस date पे जब company खरीदेगा अब ध्यान से बताना आप question समझ रहे होगा थोड़ा थोड़ा मुझे क्या करना है इसने investment कितना किया मैं question भी बना लेता हूं इस date पे मैंने इस company का equity share ले लेता हूं सर equity share capital है इस company में 10,000 और इसने 9,000 खरीद लिए इसने कितने खरीद लिए 9,000 investment कर दिया 10,000 था आपको निकालना है दो ही चीच एक निकालना है COC और एक निकालना है MI कुश्चन आपके सामने तैयार होगे एक तरीके से क्योंकि हमें balance sheet में से assets liability मतलब ही नहीं है सर हमें तो reserve and surplus और share capital और investment चाहिए होता है बस इसी से पूरा question हमारा solve हो जाता है तो सर अगर हम बात करते हैं reserve की पहले बात करते हैं reserve and surplus के तो reserve and surplus के दो बाट हो जाएंगे फिर से और पहले तो आप यहां पे बताईए कि actual reserve है क्या सर actual reserve जो है वो है 20 लेकिन जब हम इस date पे निकालने जा रहे हैं क्या उसका goodwill मैं goodwill या COC जो भी निकालना चाहता हूँ मैं हो सकता है maybe इस date का और इस date का या मैं बात कर लूँ तो मैं इस date पे जानना चाहरा हूँ ठीक है इस date पे जानना चाहरा हूँ तो जब 20,000 इसने कमाया होगा 20,000 इस date पे कमाया था किस date पे इसने समझ रहे हूँ और जब इस date पे इसने 20,000 रुपे कमाया था लेकिन बीच में ही इसके इसमें से कितने निकल गए 2000 निकल गए और इसके आते आते यहां तक पहुंचते पहुंचते 20 के बदले कितना हो गया होगा यह 18 हो गया होगा समझ रहे हूं ना बात को आपको भले ही क्या हो रहा है 20 दिख रहा है लेकिन 20 होगा नहीं यह यह कितना हो गया होगा 18 हो गया होगा 2 माइनस करना है मैंने ज़्यादा कर दिया 2 माइनस करना है पहले तो यह समझ यह है 2 माइनस करके हो गया होगा यह 18 मैं different cases लूँगा समझूगा dividend सबसे major point रहता है कितना हो गया होगा 18 अब हमें जो निकालना पड़ेगा इसके दो हिस्से हो जाएंगे मैं अभी फिलहाल यह नहीं बता रहा कि company ने यहां से यहां तक भी कुछ पैसा कमाया है अलग से extra उसकी मैं बाती नहीं कर रहा तो अब इसके दो हिस्से हो जाएंगे एक चला जाएगा holding के jam में और एक चला जाएगा minority माइक के pocket में sir holding के pocket में कितना जाएगा sir holding के pocket में देखा जाए तो ratio देख लो क्या है हमारा 9000 और 1000 9 is to 1 का ratio 9 is to 1 का बन रहा है तो 9 is to 1 में देखा जाए तो 18,000 9 is to 1 10 कितने हो जाएगे 1800 into कितने 16200 और 1800 समझ मैं ही बात आपको 16200, 1800 चलिए अब यहाँ पर बताईए मुझे COC cost control सर कितने का होगा cost control cost control के अंदर होगा equity share खरीदा कितने खरीदे सर equity share equity share मैंने खरीदा है 9 9000 का और साथ के साथ मुझे reserve and surplus भी मिला होगा इसका कितना मिला होगा reserve and surplus 16200 amount जाद आ गया उसकी tension मतलो हम तो सीख रहे हैं बस यह आ गया हमारा 16925 और उसके बदले मैंने investment जो किया था वो investment नो ही था तो यानि यहां पर क्या निकल के आया है capital reserve कितने का mi की बात कर लो sir mi में क्या होगा एक तो यह रहेगा mi का और साथ के साथ क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा share capital कितने का एक हजार यह आ जाएगा 2800 पहले यह first वाला case देखिए फिर मैं आगे दूसरे case पर जाऊँगा जबकि profit dividend हम इस date पर देंगे तो क्या होगा अभी तो हमने क्या दिया पहले दे दिया ठीक है ना अब ऐसा भी तो हो सकता है इस date के बाड डिविडेंट दिए जाए तब क्या होगा और ऐसा भी हो सकता है कि हमें यहां से यहां तक का profit दे रखा हो कमाई दे रखा हो तब क्या करेंगे हम पहले यहां तक देखिए कोई दिक्कत है हर एक चेप्टर के question मैं board पर दिखाई देता हूं वैसे और बाकी pdf डले वे हैं लगभग लगभग चेप्टर के क्या कह रहे हो 9-2 9-1 ratio कैसा है 9000 खरीद लिए इसने उसके पास 10,000 शेयर थे और इन्वेस्ट कर दिया इसने 9,000 तो सिंपल सी बात है जब 9,000 खरीद लिए और 10,000 उसके पास था तो 9 मेरे एक उसके 9-1 यहां तक समझ में आए क्या करेंगे इसका अगला concept चले अगले page पे चलते हैं यहां पे नहीं चल रहा क्योंकि जगह है नहीं और कोई फाइदा नहीं तो अगले page पे चलते हैं एक और point के साथ चलिए अगेन मैं एक date ले लेता हूँ यहां पे थोड़ा अराम से करते हैं एक और date ले लेते हैं यह date है हमारा एक चार दो हजार बाइस एंड होगा एक अत्यस थेन दो हजार तेईस कंपनी की एक बैलेंच शीट बना देता हूँ मैं ताके आपको थोड़ा क्लियर्टी रहे इसी date की बात कर रहे हैं अभी तो फिलाल और सर बैलेंच शीट की बात करें तो मुझे बस सबसीडरी कंपनी यानि उसकी बैलेंच शीट में से मुझे ज़्यादा चीजों का काम नहीं होता सिर्फ काम होता है हमें एक ही पॉइंट का और वह एक पॉइंट होता है उसका reserve and surplus and share capital चलिए balance sheet में बना दिया balance sheet में मैंने लिख दिया equity share capital दो लाक और reserve and surplus एक लाक रुपए है company ने क्या करा acquire कर लिया किसने मान लेते हैं H limited ने invest कर दिया in S limited कब की एसर कर दिया मान लेते हैं एक दिसंबर एक बारा या 31 बारा दो हजार बाइस में कितने invest किया 80% stake खरीद लिए और उसके बदले payment कर दिया उसने दो लाक रुपए 80% stake खरीदा और उसके बदले जो payment किये वो क्या क्या इसने दो लाक रुपए ध्यान से समझिएगा इसको question समझ में आये क्या है खेक है अब रही बात dividend की company ने dividend जो दिया वो दिया कहीं इस date पे कहीं आके sir इस date पे जब आके दिया तो दिया किस दिन मैं माल लेता हूँ कि इसको दिया होगा first to 2023 में तो अब जब company dividend देगी तो इसको भी dividend मिलेगा या नहीं मिलेगा यह हकदार है या नहीं है पहले तो क्या था dividend पहले तो मैं बोल नहीं सकता मैंने क्या बोला जिस दिन आपके पांच एर होगा आप पूरे शाल को रखते हो या नहीं रखते मैटर ही नहीं करता doha dividend declare हुआ उस दिन आपके पास है आपको dividend मिलेगा पूरे साल का मिलेगा तो सर डिविडेंड जो डिक्लीयर और पेड की बात करूँ और उस से पहले कहीं दो मैने पहले ये हलड करके बैठा ठा है यानि डिविडेंड कितना डिक्लीयर और पेड किया मैं अमांट मे लिख देता हूँ सपोज करो ताकि थोड़ा आसान हो जाए मेरा काम, इसलिए मैंने ले लिए डिजट 12000 का, ठीक है? ये क्या है मेरा 12000? सर ये है डिविडेंट, ये सर है डिविडेंट, 12000, आप से कुश्चन में बोला गया, आप MI निकालिए और आप से बोला गया COC निकालिए, ठीक है? हम बात करते हैं MI और COC निकालने के, तो सबसे पहले रिजर्व एंट सर्प्लस पे आ जाते हैं, सर रिजर्व एंट सर्प्लस में, मेरे पास कितने रुपे पड़ा हुआ है? एक लाग, समझे? सर लेकिन एक लाग होगा कहां यहां तो उसने दे दिये इसमें से पैसे, इस सभी कुस्चन में, यहां से लेके इसने यहां तक जो महनत किया होगा, उस महनत पे कुछ ना कुछ प्रॉफिट कमाया होगा, उस प्रॉफिट का मैं बिल्कुल डिसकुशन नहीं कर रहा हूँ, मैं अगले वाले example में करने वाला हूँ सिर्फ मैं बोल रहा हूँ मान के चल रहा हूँ company बैठी है कोई profit नहीं कमाई ठीक है लेकिन पुराना profit कितना था यह एक लाक तो उसने जब 12,000 बाटा होगा तो इसी में से बाटा होगा भाई इसमें से बाट दिया होगा 12,000 रुपए उसने डिविडेंट के रूप में तो बचे कितने बताइए 88,000 अब 88,000 पे दो लोगों का यहां पे रहेगा right या आप जो मर्जी कहलो यहां पे तो सर 88 पे देखा जाए तो दो लोगों में जाएगा एक जाएगा holding के पास एक जाएगा MI के पास है ना सर holding के मैं बात करूँ तो holding के पास जाएगा क्या ratio क्या है सर 80% 80-20 है तो 88 का 80% क्या हो जाएगा सत्तर हजार चारसो और ट्विंटी परसेंट सत्रा हजार छेसो आपने जो बता है वो मैंने लिख दिया है कि निकाला सही है ना तो सत्तर चारसो यह हो गया holding का यह हो गया MI का अब हमें दो चीजे निकालना है देखो शेर में तो कुछ करना ही ने पता है भाई इसने 80% खरीदा है तो 80% का मतलब इसने खरीद लिया होगा इस कंपनी का शेर एक लाक साथ हजार एक लाक साथ हजार का शेर खरीदा बदले में पेमिंट कितना दो लाक इसके अंदर हम रिजर्व और जोड़ देंगे लेकिन मुद्दे की बात देखो जो इसने दो लाक रुपे पेड किया इसको डिविडेंड मिला होगा या नहीं मिला होगा हाँ या नहीं मिला होगा हाँ या नहीं मिला होगा रूल के हिसाब से मैंने डिविडेंड दिया क्या एच लिविडेंड के पास उस दिन शियर था तो मिला होगा डिविडेंड जब मिला होगा तो एच लिमिटेड को फ्री फंड में एक्स्ट्रा पैसे मिल गया कह सकते हैं तो H Limited ने भले ही उसके अंदर दो लाख रुपे इंवेस्ट किया लेकिन कुछ पैसे रिटर्न भी आगे उसके पाद डिविडेंट के रूप में तो सर कितना डिविडेंट उसको मिल गया होगा मैं डिविडेंट की बात करता हूँ तो H Limited को डिविडेंट सर ये डिविडेंट जो 12,000 है ना इस 12,000 के दो टुकडे हो जाएंगे मतलब दो टुकडे से मतलब क्या है मतलब एक चला जाएगा होल्डिंग वाली कंपनी के पास शेयर के पास एक M.I. के पास M.I. वाली की तो दिक्कत नी है हमें चेक करना है होल्डिंग होल्डिंग वालों के पास इसका 80% पाट आएगा कितने 9600 किस के पास आएगा होल्डिंग वाले के पास आएगा ठीक है ना सबसीटरी के पास क्या जा रहा है उससे तो मतलब नहीं सबसीटरी खुद को तो देगा नहीं को बाहर वाले आउटसाइटर उसको डिविडेंट दिया उसमें कोई गलती ने यह देखना है यानि होल्डिंग कंपणी ने लगाए 20,000 और कुछ दिनों बाद फिर उसको वापस भी मिल गए 9600 तो अल्टिमेटली होल्डिंग कंपणी का 20,000 कर रहा था हूं दो लाग तो अल्टिमेटली दो एकुटी शियर कैपिटल मिला उसको कितना पैसा एकुटी शियर कैपिटल मिला एक लाग साथ हजार यानि 80% प्लस रिजर्व एंड सरप्लस भी मिला सर कितने का रिजर्व एंड सरप्लस मिला उसको सतर हजार 400, sir total उसको समान जो मिल गया, वो मिल गया कितना? 2,00, 30,000 बदले में उसने इन्वेस्ट जो किया ना, वो इन्वेस्ट तो उसने 2,00,000 किया, बट actual 2,00,000 नहीं है, उसको मिल भी गए वापस कितने हैं? तो ultimately उसका investment क्या हुआ बताओ? 1,90, 3, 400 इन्वेस्मेंट आया, 1,90, 3,400, और बदले में समान कितने का मिल गया? 2,00,30,000 400, क्या? कौन सा 90,40? किसकी बात कर रहे हुआ आप? हाँ, कितना हैगा? 1,90, 400 होएगा? चलो, ठीक कर देते हैं. 1,90 तो सर, सिंपल सी बात समझ पा रहे हुँ मेरा मेरा में मुद्दा है समझाने का देखो. वो एक-दो पॉइंट गलती हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं. आपको समान मिला इतने का. पेमिंट आपको दिख रहा भले ही 2,00,000 का, लेकिन 2,00,000 नहीं मानोगे उसमें. चालिस हजार का आपका आजाएगा क्यापिटल रिजर्व. अब M.I. भी निकाल देते हैं, सर, M.I. में इस डिविडेंट का कोई रोल ही नहीं है. क्यों, सर, M.I. में इस डिविडेंट का क्यों नहीं रोल होने वाला है? क्योंकि M.I. वालों को तो मिलना ही चाहिए और मिला भी है. सरिफ इसमें क्या होगा, इसका इन्वेस्मेंट क्या होगा, माइनस हो जाएगा. पहली एंट्री तो इन्वेस्मेंट माइनस कर दी हमने. दूसरा इंपेक्ट देखो, जो होल्डिंग कमपनी को जो मिला होगा डिविडेंट, तो उसने जट से अपने रिजर्वेंस सर्प्लस में एड़ कर दिया होगा. ठीक है ना यानि इसके जो हमारा dividend मिलता है after acquisition करने के बाद उस situation में दो जगह जाएगा एक तो मैंने कहां से minus कर दिया investment से और आपको पता है sir balance sheet होता है investment इधर होता है minus कर दिया और यहां उसका reserve and surplus भी होगा जो भी होगा whatever amount मान लेते हैं कि दो लाक रुपए है उसका reserve and surplus तो यहां से माइनस क्या कर देंगे हम dividend कितना माइनस कर देंगे यहां से भी 9600 तब जाके दोनों साइड हमारे क्या होगा मैच होगा concept यह कहता है अभी मैंने question के अंदर current year की कमाई को लिया ही नहीं है समझ रहे हैं बात को देखिए किस में कॉंस और लिट बैलेंस शीट की हम बात कर रहे हैं plus करेंगे लेकिन पूरे दो लाक रुपए थोड़ी जोड़ देंगे उसके दो लाक थोड़ी ना है 9600 तो किसी और के भी जोड़ रखें इसने होल्डिंग के हिस्से में कितने आया है पहले होल्डिंग ने बोल रखा था मेरा प्रॉफिट है दो लाक का बोलो हां दो लाक का टूटल है मतलब डिविडेंट जो मिला होगा उसको भी एड़ करके है लेकिन एक्चुल माइने में क्या दो लाक रुपए हैं इसके नहीं है इसको माइनस करने के बाद जो बचेगा वो और अगर कोई पिछला अगला कुछ आ रहा होगा वो एड़ कर साथ के साथ दूसरे बीइंपक्त हो तो जाता है माल लेते हैं कई बार question क्या कहता है कि नहीं उस त्राइब का example में फिर थोड़ा करने पहले यह दोनों पार्ट के लिए रो गया चलिए एक और example ले लेते हैं इस पर एक और example ले लेते हैं अब जबाब देजेगा मुझे थोड़ा complicated मैं बना दूँगा इसको simple आपको बनाना है अभी देज लेते हैं doubt आपका आपको ऍसेंड़ियों है वे लेड़ियों आपको झाल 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 चेक माइक ठीक है चली एक कुश्चन लेते हैं यहां पर एक बैलेंशीट बनाते हैं अगे आपका शेर कैपिटल है पांच लाग रिजर्व एंड सर्प्लस है मान लेते हैं दो लाग ठीक है यह डेट कौन सा है सर एक चार अभी तक जितनी बात कर रहा हूं मैं एक चार की बात कर रहा हूं दो हजार बाइस एंड कब होगा इक अत्यस तीन दो हजार तेज़ ठीक है मुद्दे की बात हम करते हैं यहां से यहां तक ना कंपनी ने कुश्चन में लिखा कि जो कंपनी ने एक्वाइर किया है मान लेते हैं इस डेट पे किया है 30 सेप्टेमबर थोड़ा सिंपल बना देता हूं डेट के इसाप से 30 सेप्टेमबर को एक्वाइर किया है 80 परसेंट शियर और कितने रुपे में एक्वाइर किया है मान लेते हैं साड़े चार लाग चार लाग पचास हजार चार लाग पचास हजार कितने होगे चार लाग पचास हजार 80 परसेंट शियर में और कंपणी ने क्या करा कि यहां से यहां तक के बीच में यहां से यहां तक के बीच में भी पैसे कमाएं है डिरिंग दे इयर during the year company ने कमाये मान लेते हैं एक लाख बीस हजार ठीक है एक लाख बीस हजार कमाया है और जो dividend paid हुआ है ना वो कहीना कहीं इस date पे paid हुआ है मतलब खरीदने के बाद dividend दिया गया और सर कितने dividend दिये गए अगेन मैं dividend ले लेता हूँ यहाँ पे 24,000 रुपए मैं amount बता रहा हूँ rate नहीं बता रहा या फिर इस बार एक काम करते है रहने दो 24,000 रुपए का क्या दिया इसने dividend दिया आपको क्या निकालना है यहाँ पे COC यानि Capital Reserve Goodwill और क्या निकालना है आपको MI कमाई पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे क्यूंकि अब देखो डिविडेंट 24,000 दिया आप वेक्टरीन करद दिया है जो कि पूराना कमाया हुआ एक फ्रॉुफइ और यहाँ पर आपप से और झाम пох़े लाँ और उ Laud तो आप हम यहां पर एक बार ले लेते हैं रिजर्वेंट सर्प्लस रिजर्वेंट सर्प्लस तो थोड़ा बहुत आईडिया लग जाएगा आपको सर कितने का दो लाग में से हट जाएंगी कितने 24,000 तो बचा कितने बताईए एक लाग 76,000 रुपए जो रिजर्वेंट सर्प्लस बचा है यह दो लोगों का हकदार है इसमें दो लोगों का हिस्सा है सर किस किस का है एक होल्डिंग का एक माइनरेटी का होल्डिंग का कितने परसंट 80 परसंट निकालो 80 परसंट एक लाग चालिस अजार आठ सो और दूसरा 20 परसंट 25,000 यह तो आगया होल्डिंग सबसेट्री अब जो यह अर्णिंग 120 कर रहा है नियू रिजर्वेंट सर्प्लस जो नियू रिजर्वेंट सर्प्लस कर रहा है एक लाग बीस अजार इस पे भी दो लोगों का राइट होगा या एक का ही होगा बताइए सर्दो का होगा इस पे भी लेकिन दो के चक्कर में यहाँ पे एक और पॉइंट आ गया प्री और पोस्ट समझे बात सर्प्री का कितना होगा क्योंकि मैंने जो खरीदा है वो साल के कहीं बीच में खरीदा है मैंने डेट डाला है नहीं डाला मैं डाल देता हूँ है देट है हमारा तो एक बीस पूरे साल में कमाया तो कुछ पाठ इधर का कुछ पाठ इधर का है तो जितना पाठ हमारा इधर का है वो है हमारा कितने का साथ हजार और ये भी आजाएगा हमारा यह सद्येट comment darf भीवाली के दो टुक्ड़े कौन से होने घुक्र होगा माइनेरिटी के हिस्से में ठोड़ा उपर कर देते हैं और यहां पर भी दो टुक्ड़े में चला जाएगा यह किस किस में जाएगा यह अगें यह चला जाएगा एक पार्ट वोल्डिंग में और एक पार्ट अब होल्डिंग में कितना जाएगा हमारा 80 पर 48 और 12 अगे न आगे भी यही रहेगा 48 और 12 समझ मैं ही बात आपको अब यहां निकाल लेते हैं क्या क्यां सी यहां निकालते हैं सी यहां सी यहां निकालते हैं सी यहां से कि 17,600 फेक तो है कि इसका डाउट आ रहा है कि 17,600 फेक अब सी यहां सी यहां निकालते हैं सर सी यह यह जब हम निकालेंगे तो सी यहां में क्या रहेगा है कि दो तेन चीज़ा आएंगी यहांपे क्या क्या आएंगी दो तिन चीज़े के सब एक तो आ जाएगा यहां पर क्या है एक चीर कैपिटल है कि एक्टी शेर कैपिटल कितना मिला मुझे 80% मिला 80% का मतलब 5 लाग का 80% कितना 4 लाग अब Reservent Surplus की बात करते हैं सर रिजर्वेंस Surplus की अगर आप बात करोगे तो Reservent Surplus मेरे मुझे एक तो ये वाला मिला 41 एक चालिस और Surplus इधर से भी मिला मुझे Post वाला लू ये प्री वाला लू प्री वाला लेंगे सरे 40 और ये वाला Reservent Surplus नहीं आएगा ये वाला जो Reservent Surplus है ये तो चले जाएगा उसके खुद के Reservent Surplus में ठीक है ना ये आ गया टोटल कितने पड़े मुझे ये एक अठासी आठासी इसका मतलब टोटल समान जो मिल रहा है कितने का मिल रहा है पांच लाक अठासी अजार आठ सो का समान मिल रहा है लेकिन मैं investment की बात करूँ तो सर investment देखना यहां पर फिर change होगा investment में investment था कितने का मेरा साड़े चार का लेकिन उसके बाद मुझे तुरंट कुछ पैसे मिल गए डिविडेंट के रूप में सर जो डिविडेंट था ना आपका, जो डिविडेंट था वो कितने का था सर डिविडेंट? चौबिस हजार का था, चौबिस हजार में फिर दो टुकडे हो जाएंगे इसके तो सर, एक 80% पार्ट आजाएगा होल्डिंग के हिस्से में और बाकी तो माइनरिटी के तो 80% पार्ट कितना निकल के आएगा 19,000 तो अगेन इसने भले ही साड़े 4,00,000 लगाएं लेकिन साड़े 4 लगाने के बाद तुरंत इसे डिविडेंट मिल गिया साड़े 4 थोड़ी न लगी रहें कम रहें इसमें माइनस कर देंगे 19,000 तो माइनस कर यह क्या आता है चार लाग तो यह आपने बताए सर यह आ जाएगा चार लाग तीस अजार आठ सो और नाव फाइनली आंसर आजाएगा माइनस करने के बाद और यह एक लाग देखिए कोई दिखत और सर यह जो मैंने माइनस किया नहाँ पर क्या माइनस किया 19,200 19,200 और कहां चला जाएगा 19,200 माइनस भी हो जाएगा किससे माइनस होगा 19,200 रिजर्व एंसर प्लस से माइनस होगा समझ माई बात आपको माई की बात कर लेते हैं अब मुझे माई निकालना मैं यहां निकाल देता हूं माई तो बहुत ही सिंपल है आप बताते जाएगे एक तो होगा एक टीशेयर कैपिटल सर एक टीपरसंट टूइंटी परसंट कितने एक लाग रिजर्वेंट सर प्लस रिजर्वेंट सर प्लस की अगर हम बात करें मुझे की बात करते हैं रिजर्वेंट सर प्लस की तो रिजर्वेंट सर प्लस में क्या क्या आ जाएगा रिजर्वेंट सर प्लस में आ जाएगा हमारा 35,000 एक तो देखो मैं बता देता हूं एक तो यह एक यह और यह वाला आएगा नहीं आएगा आएगा सारह यह आ जाएगा तो 24 और पैंथिस 24 प्लस 35 और और बताइए 35 दो सो और मैं पीछे साट डिविडेंट का एक कौंसेट रहे गया हो इसका डिविडेंट जो मिलेगा वोभी स्के YouTube में नहीं में देए हूं किया मैं दुबारा भी बता देता हूं इसका डिविडेंट तो मिलेगा क्याएगे 24 लेकिन जो बागी का जो डिविडेंट मिलेगा इसका कितना मिलेगा डिविडेंट कि 20 परसेंट 4800 कि 4800 हो जाएगा अब निकालो किया बनता है इसका है टोटल है नहीं एक लाग को भी जोड़ दो आप कि यह आगया है माई सर पीछे मुझे याद आया थोड़ा सा पीछे मैंने डिविडेंट वाला जोड़ा है नहीं जोड़ा कि यह डिविडेंट कितना बन रहा था फिर से 2400 सर सी यो सी कहां निकाला मैंने यहां पर एम आई निकाला इन इसमें अच्छा तभी मेरा यह जोड़ना था एम आई नहीं निकाला तो उस अठाओ ठीक है न एम आई निकालना है तो वहां पर भी ऐसे हो जाएगा बता यह कोई डाउट कुछ बच्छे डाउट पूछ रहेते हैं अब देखते हैं जो डाउट पूछ रहेते हैं हैं रेस कर रहेते दुबारा कर यह मैं बता देता हू हां कि बता यह सर्य जो अपने डिविडेंट लिखा है 24,000 हां यह 19,200 यह वाला में जो कुछ समझ ही नहीं आया उसका कैसे वह और यह जो अपने फिर इंवेस्मेंट से माइनस किया सी उसकी निकालने में यह वाला समझ में आया था है यहां पर यहां पर भी माईनस किया देखो यह वाला आये था आपको समझ में यह सेट तो फिर इसमें किया दिक्त है इसमें बिखो क्यूंकि जो डिविडेंट ये उसके दो हिससे होंगेına क्यूंकि खरीद डिविडेंट पेट देखो कहाँ है जिस दिन खरीदा उसके बाद और पिछले आले कोश्चन में भी डिविडेंट यही था यहां दिया था खरीदने के बाद तो डिविडेंट के अंदर उसका इंवेस्मेंट में फ्री फंड का होता क्या है नॉर्मली आपने शेयर एक्वाइर किया पूरे साल थोड़ी ना शे इस साल की कमाई पर दिविडेंट तब बाटूगा जब प्रॉफिट में बनाऊंगा तो इसका मतलब आपने इंवेस्मेंट दो लाक किया लेकिन फ्री फंड में आपको च्यानवे सो और मिल गया है जिसमें आपका अधिकार था ही एक्ट्वल में तो इस लिए क्या करते है उसको investment से minus कर देते हैं सेम यहां पर भी यही हुआ कि आपको 24,000 रुपर टोटल मिला 24 में से 80% में आपको 19 200 का मिल गया तो 19 200 आपने क्या करा COC में से minus कर दिया MI पीछे निकाला नहीं था MI मैंने यहां निकाल दिया clear है yes sir बताइए doubt clear क्लियर कोस्ट आफ कांपेटल होता है COC कॉस्ट आफ क्यापेटल और कॉस्ट आफ कैपिटल मतलब जहां से हम रिजर्व निकाल लें ये वर्ड यूश किया जाता है और कॉस्ट of सौरी कॉस्ट और कॉस्ट और कॉंट्रोल कॉस्ट अफ कंट्रोल इसपे कंट्रोल पाने का क्या आपका रिजर्वेन circuits प्लस आया गुडविल आई ये वाड़ यूसक्या जाता है सी यूसी आपके बुक में भी mention का बाकि आप COC लिखे ना लिखे कोई फरक ने पड़ता देखे लिखावा है वहाँ पर ठीक है किस न पीडिएफ में तो slide आपका अलग अलग यह तो दिक्कत क्या है पहले यह कराया है मैंने चलो case number डाल देते हैं यह case number one यह case number two यह case number three अभी तो अभी की खतम करें ना पहले अभी तो और भी क्लास चलेगी अभी मैंने बोला ना question भी करेंगे तो एक छोटा सा question है वो कर लेंगे हम अभी फटा फट से already डले हैं सारे chapter के एकाद holding के भी डल चुके है आप देखिएगा उसमें folder में मिल जाएगा cost की आपको वहां मिल जाएगा folder content में जाएगे रहे तो हर chapter में मैंने पूरी book की PDF डाली हुई आप देखोगे तो मैं भी दिखा दूँआ लास्ट में लास्ट में चलिए मैं काम करता हूँ कुश्चन पर आजाए इसको हटा दिया जाए यह तो मैं PDF दे दूँगा मैंने पहले से कुछ कुछ कुश्चन लिखे हुए हैं कुश्चन पेपर का वह मैं आपको दिखा देखा हूँ holding नहीं share capital अ, सर्षयर केृटर अ, सर्षयर केपृटर यह हईए I I I I I I यह रहा है कोईशन कोईशन नमर फरस्ट कहां गया कहां गया देखें सिंपल कोईशन है हाला की लेकिन बच्चों को कन्फ्यूज किया गया इस कोईशन में नो डाउट कोईशन का पैटर्न बता दू मैं क्या था और जिसको विजवल नहीं है सभी को कोईशन विजवल है पहले बताईए आप प्रॉपर कोईशन मुझे तो यहां से विजवल हो रहा है आपको विजवल है कोईशन हां डेली की होती अपलोड तो आज वाली भी हो जाएगी कोईशन विजवल है ठीक है मेरे पास कोईशन पेपर है मैं अगेन कह रहा हूँ यह प्रोग्राम का पेपर आया था भी रिसेंटली जून में कि फर्स कुश्चन आया था 20 मार्क्स का और इसके अंदर 20 मार्क्स के अंदर उसके और में भी 20 मार्क्स का एक कुश्चन था और इसके अंदर कुश्चन में चार तीन पार्ट आये थे यानि पहला कुश्चन जो था उसमें तीन पार्ट थे तीन पार्ट में से आप देखोगी है छे नंबर का यह निचे देख भी रहोगा पेपर में six marks का यह आया और दूसरा पार्ट अगेन आया six marks का और तीसरा पार्ट आया था eight marks का तो मैं पहले एपार्ट कर दू आद धीरे धीरे करेंगे तो ऐग्जाम तक सारे questions सब्सक्राइब रखेंगे सिंपल साथ क्या कहता है आप लोगों ने करा हुए है जिसने नहीं करा हुआ उनको तो नहीं समझ में आएगा जाहता जिसने करा हुआ वो देखना जरूर कहता है है ऑन 31st मार्च 2022 गा पेड़ाप कैपिटल ऑफ ओम लिमिटेड अठारा लाग का कंसिस्ट ट्वेल लैक एकुटी शियर टैन रूपीज इच एट एटी थाउजन शियर टैन रूपीज सेवन पॉइंट फाइफ पर सियर पेड़ाप पहले यहां तक के संटेंस का मीनिंग कर ल इकुटी शियर वालों से जिसमें से एक लाख बीस हजार रुपए तो पूरे पैसे दे गया दस रुपए के हिसाब से यानि कितने हो गए बारा लाक और बाकी असी हजार वालों ने मुझे दिये पूरे नहीं सैवन पॉइंट फाइफ भी दे रखे हैं जो की हो गया हमारा तो इस तरीके से दोनों का जोड बना हुआ है ठारा लाक ये कहता है पहले वाले बाकी देखे कोई दिक्कत आगे देखते हैं आगे कहता है इट हैज वन ट्विंटी इन सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट अच्छा इसका मतलब इसके पास कुछ पहले से पैसा पड़ा हु अकाउंट कहलो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व कहलो कितने रुपे पड़ा हुआ है एक लाक रुपे पहले से है पहले तो मैं कुशन उतार लू समझ लू आगे कहता है सर हमारे प्रॉफिट एंड लॉस में भी कुछ पैसा क्रेडिट बैलेंस है ध्यान रखना क्रेडि अकाउंट एक लाक इसमें है अच्छा अगे पीछे हो गया सर ये एक लाक बीस अजार कहता है और ये कहता है एक लाक है और जनल रिजर्व में क्या कहता है हमारे पास है 2 लाँ देखिए जन्रनर रिजब में कहता है 2 लाँ हमारे पास Capital Redemption Reserve में 2 60,000 CRR CRR का सर्फ Bonus Issue में काम आ सकता है 2 लाँ और किसी में कभी काम आ ही नहीं सकता कहता है इसके पास debenture भी है देखिए question में तो 6 number का question है कितने सारी बाते कर रहा है कहता है डिबेंचर भी है इसमें और मज़े की बात देखो रेगुलर का पेपर आया था उसके ठीक दस बारा दिन बाद को रस्पोंडेंस को हुआ सेम कुष्चन आया प्सरफ नाम चेंज था कोर्स्पोंडेंस या नहीं बीकों प्रोग्राम का रेगुलर वालों के बाद कुछ दिनों के बाद हुआ वेल्यू भी इंफेक्ट चेंज नहीं किया बस नेम वगएरा थोड़ा चेंज किया उनको लगा कि पहले जासा ही पर आ गया है कितना कहता है कि हमारे पास जो डिबें है आगए जानकारी 12 परसेंट डिवेंचर सर अभिता कुछण ही उतार्रहे हैं बारलाग का ओर आगे चलते हैं कहता है 12 परसेंट पार्टली कंवर्टेबल डिवेंचर है जिसमें से 20% debenture are convertible into equity share fully paid सर debenture भी आ गया इसमें मैंने कहा था आपको जो question आएगा पहले unit को mix करेंगे अब यहां debenture आ गया convertible debenture आ गया है यहां पर जिसने debenture का chapter किया है वहाँ पर देखा होगा यह concept आया था debenture वाले chapter में है है कहता है 20% ने 10 रुपे equity share में fully paid में convert कर लिया कब किया फर्स्ट जून को तो सर फर्स्ट जून तक का तो ब्याज निकालेंगे ना वैसे question में बोला नहीं है interest के बादे में तो एक नोट दे देंगे भी इग्नोर interest on debenture index एक्टरा फर्स्ट एपरेल को दा कंपणी डिसाइड तो कंवर्ट पार्टली पेड़ एक्विटी शियर इन्टू फुली पेड़ बाई वे ऑफ बोनस कहता है कंपणी ने कुछ दिनों के बाद decide किया कि जो यह धाई रुपे वाले शियर से ना इसको 10 रुपे बना दिया जाएगा यानि जो धाई रुपे साड़े साथ वाले को 10 बना दिया जाएगा जो धाई रुपे है company अपने pocket से जमातर देगी फाइनल कोल का पैसा हम आपसे नहीं मांग रहे company अपने pocket से दे देगी यहाँ पर आ गया यह बोनस शेयर का concept फिर से एक अलग चप्टर आ जाए ठीक है ना आगे कहता है अगे देखेगा ध्यान से एंड के बास sentence चेज जो जाता है टू इसु फुली पेड़ बोनस शेयर यानि बोनस शेयर अब इसू हो रहा है तू दास holder फुली पेड़ पशियर जिस जिसके फुली पेड़ पशियर है उनको हम बोनस शेयर देने वाले हैं इन दा सेम रेशियो सेम रेशियो का मतलब होता है सिंपल सी बात है कहता है जिसका फुली पेड़ अब यहां पे कहता है calculate the amount of general entry नहीं पूछा बोनस कितना मिलेगा यह बता हूँ यानि एक तरीके से calculation पार्ट है working note है हमें general entry नहीं करना है कितना amount bonus शेयर इसू होगा सबसे पहले इस question के अंदर एक suspense यह है कि sir bonus शेयर क्या fully paid up जितने सभी को देने या जिसको अभी fully paid up किया है किस date पे bonus शेयर announcement किया अगर date दे जता तो clarity था यहां पर पहला assumption ले लेंगे कि bonus शेयर सबसे last में किया गया उससे पहले सारे fully paid up convert हो चुके थे तो पहले question समझ में आ यह पूरा question था अब आ जाते हैं चलो calculation वाले पार्ट पे calculation वाले पार्ट में हम देखते हैं सबसे पहले तो number of shares कितने bonus शेयर ही तो बोला है amount कहता है the calculate the amount of bonus share amount का मतलब number नहीं बताना into करके बताना यह एक लाक bonus share तो बता देना 10 लाक रुपए का bonus share जाएगा तो sir bonus share की बात करें तो equity share capital और नमबर देखो कितने का है दो नमबर दो नमबर दो नमबर अब sir दो दो नमबर कैसे देंगे वो भगवान जाना कहां कहां से निकालेंगे उन्होंने बस डाल दिया two plus two plus six तो पहला paper आया था तो कुछ ऐसा ही आया था कुछ बिना sir pair का आया थ काफी दिनों के बाद है कि अब पहले से हमारे पास है टूटल 18 लाग 18 लाग में जानल एंट्री करूँ है तो ज्यादा क्लिर पहली है सबसे पहले हमें partly paid up को ना चाहिए पार्टली पेड़ अप को फुली पेड़ जब बनाएंगे तो हमारा क्या होगा शियर फाइनल कॉल शियर फाइनल कॉल टू एकुटी शियर कैपिटल सर कितने का धाई रुपे तू पॉइंट फाइव इंटू में असी अजार तो सर ये आजाएगा हमारा दो लाक अब इसके बदले वो पैसे तो देगा नी तो बोनस करेंगे इसके बदले तो जनर रिजर्ब से पैसे निकाल रहते हैं जनर रिजर्ब कितने का दो लाक था ना जनर रिजर्ब है निकाल लो भाई पूरा दो लाक टू बोनस इशू कितने हो गए लोजी यह कर दिया हमने अब आगे entry करना चाहते हो एक एंट्री और हो जाना चाहिए लेकिन छोड़िये समझ है आपको समझ में आ गया शेयर फाइनल कॉल टू एक्यूटी शेयर कापिल फाइनल कॉल मंगवा लिया और मंगवाने के बदले मैंने जीया डेबिट कर दिया और बोनस इशू कर दिया यहां तक क्लियर है ठीक है बारहजार आठहजार अभी डाउट नहीं पहले मुझे जब तक मैं पूरे कुश्चन नहीं कर देता उसके बाद डाउट लूगा बीच में लेकर फाइदा नहीं है थोड़ा वेट करिए आप अगर कुछ एरर है तो मैं देख लेता हूं आपने सर, CRR यूज नहीं करेंगे CRR यूज मैं दूसरे कर सकते हैं CRR यूज CRR मैं दूसरे फुली पेटब बोनस में यूज कर लूगा क्यों कि मेरे पास रिजर्ब भी लिमिटेट पर जाएगा देखना आप ऐसा नहीं है CRR आप कर सकते हैं यहां पर CRR यूज ऑल्दों कि चलिए आगे चलते हैं आगे क्या क्याता है convertible को 16 करेंगे कितने percent convert करेंगे 20% यानि इसमें से 20% को हम equity share में convert करने वाले हैं तो entry convert का क्या होगा 12% debenture हो जाएगा our chosen to equity share chapter 20% कितने ह condition 20 40 कितने हो जाएंगे सर कंवर्जन की एक ही एंट्री है ना कोई CRR जाता ना DRR बनता है कुछ भी नहीं बनता इसमें यह हो गया कि थार्ड पॉइंट पे आते हैं थार्ड पॉइंट पे क्या कहता है कंवर्ट करने के बाद मैंने पार्ट ली पेड़ पर पहले बना दिया और पहले करना चाहिए था मैंने कर दिया इंट्रस की बात करें क्यूंकि यहाँ interest इसने ये date दिया है मैंशन किया है date क्या दिया है सर यहाँ पर तो interest को पार्ट को मैं बोल दूँगा कि हिगनूर किया जा रहा है क्यूंकि question में बोला है सबसे पहले तो calculate amount of bonus थी दो प्लस दो तो मुझे समझ में नहीं आए दो प्लस दो प्लस दो क्यों किया गया इसने मैं जनल एंट्री तो कर रहा हूं लेकिन इंट्रस वाले को इग्नोर मार रहा हूं नहीं है बाकी आएगा तो आप कर सकते हों पूरे साल का निकाल लोगे उसके अकॉर्डिंग कांउंट कर लो theatre ईब जी चाहिए अब केहता है कि आप बोनस इसुग्द गर्रम निकालने की है कितने हमारे पास हमारे फॉकेट में नंबर कितने है कंपनी के पास तो सर पहले से ज 24,000 क्यूंकि 240 रुपय है ना ये दस का एक शेयर है 24 डिवेंचर कितने का है हाँ तो कोई बात नहीं ना 12,00,00 रुपय था मैंने 12,00,00 से कर दिया वो रुपीज से ही काउंट कर दिया न आप कहा रहें 100 रुपय का वो कनवर्ट करोगे फाइनली वहीं पहुंचेगा तो हमारे भी सेम दोगे तो बोनस कितने दोगे सर दो लाग 24,000 शियर ही देने वाले हैं बोनस में और आपके पॉकेट से अमाउंट की बात करें तो 10 रुपय का खर्चा बैठेगा जो की हो जाएगा 22,00,00 सर क्या 22,00,40,000 है आपके पास पैसे क्या 22,00,40,000 आपके पास है CRR में पताईए कितने थे GR तो उड़ गया Reservant Surplus में कितने है और SPR में कितने है एक लाग 20,000 और कहीं पैसा पढ़ा है देखे दे रख है है कहीं पैसा नहीं है ना तो सर इस कोश्चन में देखो कहीं भी हमारे पास पैसा नहीं है जबकि हम इसने सिर्फ पूछा कि कितने इशू कर सकते हैं तो सर अमाउंट मैंने बता दिया इतने इशू किया जा सकता है इसलिए साइज जर्नल एंट्री पर नहीं जा सकते और अगर पूछा जाए कि है एक्च्वल में कितना किया जा सकता है यानि यह 2,5 तो तो अब गये 2,8 का हम जानल एंट्री अगर करवाता तो हम 4,8 का ही बोनस दे सकते हैं बाकि इसने अमाउंट पूछा ताउंट में आ गया 2,24,000 तो आ estar में जो दूर दूर तक 30 नहीं था अब सर सर दो दो नंबर अगर माल लो अमाउंट इसने पूछा है तो दो दो नंबर कहां से बाटेंगे तो काफी बच्चे डिमांड कर रहे थे के सर पेपर भी एक बर करा देते तो बेटर रहता तो एक एक क्वेश्चन करके मैं धीरे धीरे पार्ट भाई पार्ट आपको करा कि यहां पर यहां पर यह नहीं बोला कि bonus share किसको दिये जाएंगे इसने बोला कि same number of share तो sir same number of share fully paid up को बोल रहा है तो fully paid up तो sir सरिफ यही यही था starting में इसके बाद एक और fully paid up आया तो कौन से fully paid up को cover करेंगे तो मैं यहां जम्शन ले रहा हूं में सारे fully paid up को cover के चल रहा है ठीक है ना इस हिसाब से पहले का answer था two plus two जैसे भी देंगे वो वो उनके उपर डिपेंट आते हैं वाला से फिर से सर जो two question पूछा है कौन से two question पूछा है मुझे समझ में नहीं है आपका टू question कौन से पूछे हैं second question तो मैंने करा ही नहीं अभी first का first part कराया है second part तो अभी मैंने करा ही नहीं यह है second part second part पे तो अभी गया ही नहीं पता नहीं इसमें क्या पूछा था calculate minimum number of shares preference share का part आ गया यह पहले question में प्रफेंशेर फिर इस आप भी आया था इस आप आया था last यह आया था इस आप का question है साइध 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 हाई employee stock option plan इसके और में यह question आ गया था जिसमें बाय वाय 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 सब डाल दिया उनों तो कुछ बच्चे ना मेरे से पूछते हैं कि सर हमें कौन सा चप्टर करना चाहिए तो बोलते हैं सर शेयर कैपिटल आता है वो सिर्फ शेयर कैपिटल करके चले जाते है वो फिर काम आएगा नहीं आपके इतना अगर आप शेयर कैपिटल का मतलब है आप पहले unit पूरा कर इसलिए मैं कहता हूं जो आपका cash flow statement उसमें कुछ ही नहीं वहीं आएगा final account उसमें वहीं आएगा holding subsidiary में वहीं आएगा तीन चप्टर में इतना उल्जन नहीं है जितने के फस्ट यूनिट में सेकेंड सर इसी में सेकेंड इसी में क्या कह रहे हूं मेरे समझ नहीं आ रहा है चलो पहले इसको नोट कर लो आप जिसको नोट करना है नहीं तो मैं पीडियाप भीज दूँ अभी डाउट ले लेता हूं मैं कुष्चन है हमारा 20 जो डिविडेंट का कुष्चन किया था उसी पर बेसिस पर है कुष्चन पढ़ लेते हैं और इसके अंदर कुछ एक अजम्शन लेना पड़ेगा क्या कह लेना पड़ेगा सबसे पहले जो हमें बैलेंशीट गीवन है वो गीवन है 31,3,2020 ठीक है अब आगे कुष्चन में कई बार आपको एक्वायर ड़ेट नहीं गीवन होता कई बार एक्यूजिशन ड़ेट नहीं गीवन होता तो जो ये investment है यहाँ पर डेट मिल जाएगा आपको मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं कि यहां डेट मिलता है कही बात, उस बात को जाना आगे पुशनों है कहता है वेन कंट्रोल वाज एक्वाइर, जब कभी भी कंट्रोल एक्वाइर हुआ था मतलब बैलेंश इस डेट का है, लेकिन कंट्रोल जब एक्वाइर हुआ था एस लिमिटेड हैड और एस लिमिटेड के पास उस दिन था 40,000 जब कंट्रोल एक्वाइर हुआ था तो उस दिन 40,000, आप इधर बैठ जो इधर दिखेगा नहीं आपका ही कोशन हो रहा है हाँ तो फिर इधर बैठो या इधर आके बैठो फिर देखेगा तो 40,000 कहां था हमारा जनरिजम में तो सर इसका मतलब चलो आगे पढ़ लेते और सर प्लस में 30 था मतलब जिस दिन मैंने S Limited को खरीदा था उस दिन सर प्लस और जनरिजर्ब भी था बैलेंशीट में जिस दिन खरीदा था तो सर जिस दिन भी खरीदा था उस दिन अगर ये दोनों था तो कितना कितना था वो बता रहा है कहता है सर जिस दिन खरीदा था ना उस दिन सर प्लस तो कितने का था surplus था 30 का बाकी आगे देखेंगे question क्या कहता है भी लिख नहीं सकते ना और general reserve भी था कितने का था तो sir आप मुझे simple सी एक बात बताईए कि इसे क्या कहेंगे हम जिस दिन खरीदा उस दिन पहले से already exist कर रहा था तो मैं इसको प्री कह दूँ और इसको भी क्या कह दूँ मैं प्री कह दूँ है ना आगे देखते हैं जैसे ही शियर खरीदा S Limited रिसीव S Limited रिसीव 16,000 पर दिविदेंट फ्रॉम एस लिमिटेड विच वास ट्रांसफर्ट तो प्रॉफित और लॉस स्टेट्मेंट यह तो कॉमन डेटर की बात हो गई जितने अट्जस्मेंट एसेट्स के उपर होते है ना उसका सी ओसी से लेना देना है इन्वेस्मेंट एस लिमिटेड का कहता है वेर्ज दा क्रेडिटर एस लिमिटेड ठीक है यहां पर 15,000 रुपे का डियू है और कहता ही के इंक्लूड 15,000 रुपे डियू टू एच लिमिटेड दा डिफ्रेंस बिंग चेक इन ट्रांजेट तो इसका भी एक मैंने डिसकुस किया था कि कई बार क्या होता है याद हो किया था कि सर कई बार ऐसा होता है कि वो डैटर कॉमन डैटर में डिसकुस किया था कि राष्ते में रहे गया तो हम दोनों तरप से क्या क्या माइनेस करेंगे उस दिन हमने देखा भी था ठीक है तो मुद्दे की बात है CEOC अब हमें क्या चेक करना है सर इन्वेस्मेंट्ट जो करी है कि करी सर इन्वेस्मेंट्ट आपने करी है एक लाख इसाठ आप अगर आपने एक साथ की करी है और टोटल कितने का था जी टोटल कितने का था दो लाग का इसको थोड़ा नीचे ले इसको थोड़ा नीचे ले आते हैं सर टोटल टोटल था जी मेरा तो मतलब क्लियर है कि दो में से एक खरीद लिया तो MI का बच गया चालिस रेशो अगर मैं आपसे निकलवा हूँ तो देखो चालिस और साथ तो आ जाएगा सिक्स्टीन इस्टू फोर फॉर्टी नी आएगा फोर आएगा है ना अब फॉर इस्टू वन इससे सब सहमत है आगे बढ़े कहता है जिस दिन हमने इसको खरीदा था इसके बाद यह तो बाद की बात हो गई खरीदने वाले दिन की है तो यह हमारे पाद दीर पड़ा और हमने ना डिविडेंट भी कितना बाटा था और सोला हजार जो दिया था ना सर सोला हजार जो दिया था सिर्फ इस वाले को सोला हजार दिया था तो क्या इस वाले को नहीं दिया होगा तो हमें पता करना होगा भाई तुझे करिमा दिया होगा क्योंकि सभी को बाटेंगे ना शेयर होल्डर को तो सभी को तो अगर sir मैं 1,60,000 पे 16,000 का dividend दे रहा हूँ common sense लगाना 1,60,000 पे कितना dividend दे रहा हूँ 16,000 तो कितने percent dividend हो गया समझ मैं किसी ने बता भी दिया 10% समझ मैं 1,16,000 है इस पे मैंने 16,000 रुपे आपको दिये है तो कितने percent दिये है तो आपको clearly पता चल गया sir dividend rate 10% तो इसका मतलब 40,000 पे भी dividend रहा होगा मैं ये समझाना चाहता है कोई दिक्कत है पताईए समझ मैं यानि sir 16,000 dividend यहाँ पे दिया है लेकिन actual total dividend कितना था 20 अब दिया कहां से होगा profit में से profit में से दिया होगा जब कुछ ना बोला जाए तो profit में से दिया होगा तो इसका मतलब sir जो pre में मेरे पास $30,000 था इसमें से $20,000 तो इसने dividend में दे दिए ठीक है न $20,000 इसने dividend में दे दिए तो मतलब sir pre के हिस्से में कितना बचा 10 तो अब यह जो बचेगा हमारा balance sheet में देखते हैं 60,000 रुपए था हमारा क्या general reserve और surplus था 70 तो surplus की बात कर रहे हैं तो surplus कितना था total तो 70 में से 10 तो हमारे पुराने हैं क्योंकि सर 70 में सब है पुराना भी और नया भी तो पुराना है कितना 10 ही है तो नया वाला कितना होगा यानि 60,000 current year का होगा कोई clear मतलब कोई दिक्कत है तो बताईए आप यह 60,000 को क्या नाम दे प्री पोस्ट सर पोस्ट ऐसे यहां जाते हैं सर यह प्री था इसमें तो कोई dividend का adjustment लगा नहीं है तो इसका मतलब total GR में कहता है जी था हमारा 60 तो 20,000 रुपए जो होगा वो कौन सा होगा दिमाग लगाई यह बस पोस्ट का है अब हमें simply क्या करना यहां पर सर simply यहां पर आप क्या करो कि इसके अंदर जो जो हिस्सा है holding का है और सबसीडरी का अगर देखा जाए तो फोर इस्टु वन में बाट दीजिए यह असी 20 का कर सकते हैं क्योंकि 4 इस्टु 1 is equal to 80 इस्टु 20 ठीक है न तो 4 इस्टु 1 में बाटते हैं तो इसके दो हिस्से हो जाएंगे सर एक चला जाएगा किस में और एक चला जाएगा एम आई में है न एम आई लिख देते हैं सर होल्डिंग में कितना आप देखिए तो यह आ जाएगा आठ हजार कैसे निकाला सर आठ हजार आपने तो रेश्यों से निकाल लिया मैंने 4 इस्टु 1 है तो दस हजार को इंटु 4 डिवाइड़ बाई 5 कर गया ठीक है न ऐसे करते जाएंगे और यहाँ पर क्या आगया 2000 यह चैप्टर थोड़ा सा लेंदी जरूर है लेखिन सर यह वह समंदर है जितना करलो कम है लेखिन बीकॉम के लेवल पर मैं बात करूं तो आसान कुछ चनाता है सभी इस चप्टर को tough बोलते हैं मैं भी बोलता हूँ यह chapter tough है लेकिन level के साथ से इसके अंदर तो भाई P&L का भी concert relation होता है इसके अंदर तो और भी concert relation के पांट आते हैं हमारे में तो सिर्फ क्या दिया हुआ है balance sheet चलिए अब इसका भी फिर हो जाएगा हमारा दो लोगों में बटेगा यह भी है ना तो सर ये दो लोगों में बटेगा तो किस किस में बटेगा H में और M I लिख देता हूँ तो ऐसे तो S है M I में कितने 48,000 और 12 किसी को दिक्कत calculation वाले part में देखे किसी को दिक्कत है clear आ रहा है यहां तक समझ में last में जोड नहीं तो है अब reserve में आ जाते है reserve के भी सर दो part हो जाएंगे बिल्कुल हो जाएंगे एक चला जाएगा H में एक चला जाएगा M I Sir H में कितना जाएगा again 32,000 मैं तो फटा फट निकाल रहा हूँ आप multiply करके निकाल लेजिएगा आठ अजाएगा ठीक है अब बात करते हैं आगे post के भी दो part है के नहीं H में और M I H में कितने 16,000 चलिए आप बता रहे हैं तो मैं लिख रहा हूँ और इसमें 4000 ओके 4000 ठीक है ना ये calculation जो है आपको जिनको doubt होगी या कैसे रहे है सभी profit को 4 is to 1 के ratio में बाटिए आपको आपके question का answer मिल जाएगा चलिए यहां तक कोई दिक्कत अब आपको पता है holding subsidiary holding subsidiary जिसको मैंने MI लिखा है सबसे पहले क्या निकाल ले हम cost of control निकाल लेते हैं यहां पर dividend भी दिया कि जो कि already मैं minus कर जो ठीक है ना cost of control के लिए यहां पर जगह है मैं यहां पर निकाल सकता हूँ इसलिए मैं यही निकाल लेता हूँ ठीक है यहां निकाल लेते हैं cost of control और जगह कम पड़ी की तो देख लेंगा चलो सबसे पहले क्या मिलेगा पहले मैं उसको जो मिलेगा वो देख लेता हूँ पहले मिलेगा उसे equity share capital sir question में कह रखा है कि इसने खरीदे है 16,000 तो 10 रुपे का इस फेस बेर लिए है कितने मिलेगे एक साथ और उसको मिलेगा कुछ profit का part जिसे surplus कह रहे है profit के part में क्या होगा pre वाला लेते है post वाला जो profit है तो खुद का ही होता है तो वो तो हम reserve and surplus में जोड़ेंगे COC cost of control निकलने के कौन सा लेंगे हम pre वाला तो pre वाला कितना है 8,000 ये वाला हिसा खतम इस वाले को तो हम बाद में consider करेंगे यहां आ जाते हैं कितना है 32 तो सर ये आ गया 40 अज़ा खुई दिक्कत profit आठ और 32 अच्छा मैंने एक ही में जोड़ दिया क्या तो चलो मैं इसको कर दूँ profit and reserve ठीक है ये ठीक है दोनों ले लिया चलिए सर यानि सर इसका जो payment बन रहा है वो 2,000,000 रुपए का समान मेरे pocket में आके गिर गया total कितने का समान आ गया सर 2,000,000 का गया मैं payment कर देता हूँ paid कितना किया यानि investment एक लाख लेकिन dividend भी मिला था तो उस dividend को भी घटा दिया जाएगा तो कितने आए 170 4 तो सर ये आ गया हमारा 2,000,000 का समान मिला 170 paid किया तो 26,000 का आ गया capital reserve लेकिन इस question के एक खास बात है कि question में पहले से भी goodwill है तो हमेशा याद रखना है आपको life में कि कभी भी दो चीजे एक साथ नहीं रह सकता ML commission याद करो कि वहाँ पे भी जब capital reserve भी निकलता था और goodwill जब expense पे करते थे तो दोनों को set up करके एक entry करते थे अभी के लिए आप बोलोगे sir capital reserve ok 100% लेकिन हमारे पास goodwill भी कितने का है 10,000 तो अगर 10,000 का मेरे पास goodwill है और capital reserve है तो it means मुझे जो net में देखा जाएगा capital reserve कितना आएगा वो 16,000 का एगा capital reserve कितना आएगा अब फिर से holding company के अंदर भी goodwill है उसको भी net off करेगा तो देखा जाए तो ये goodwill कितना है इसका 30 30 में से 16 और capital reserve माइनस करेंगे तो कितना बचेगा 14,000 तो 14,000 रुपए goodwill में रहेंगे मैं बताऊंगा भी करके balance sheet के अंदर बताऊंगा वैसे ये वाला हमारा है capital reserve बात खतम छुट्टी और कोई ज़्यादा बात नहीं करने इस पर capital reserve निकल गिया है balance sheet में क्या adjustment मार नहीं है वो में मार के दिखा दूँआ clear चलिए sir अगले point पर चले अब क्या निकाल ले MI तो MI के लिए next page की जुरुत पढ़ सकती है का निकाले MI यहाँ निकाल दो MI MI छोटा सा ही है छोटा सा नहीं बड़ा बलकी इंफेक्ट यहाँ roughly कर देता MI को ठीक है sir MI में क्या होगा equity कितने 160 में से गए तो sir 40,000 plus profit अब sir सारा profit MI का सारा का सारा profit सारा सारा का मतलब pre वाला भी और तो 2000 और 12,000 कितने 14,000 same plus क्या करते है reserve sir reserve कौन सा total सारा तो कितने आगे 12,000 कैसे आया sir 12,000 मैं दिखा रहा हूँ बिलकुल आपको तो यह वाला था एक तो 8 और एक 4 तो देखो मैंने सब पर टिक कर दिया देखो इधर भी टिक लग गया और इधर भी लग गया दोनों यह भी ले लिया MI मैंने यह profit में जोड लिया और यह ले लिया तो total कितने बुन गए 66 sir जो MI आया 66 66 देखिए दिक्कत परिशानी समस्या क्लियर है अब एक बार मैं balance sheet भी बनाई देता हूं इसका आपको अच्छे से पता चल जाए कि असली condition क्या है क्योंकि इसमें goodwill आ गया तो अगले page पर चलते हैं और मैं balance sheet बना देता हूं मुझे question की जुरत पड़े की question पहले दिखाई दिया तो मैं आपके book से ही manage कर दूँ नई वाली balance sheet बनाए बन जाता लेकिन वहां पर फिर फिर थोड़ा सा क्या हो जाता है फॉच फॉच ट्राइप का हो जाता है थीक है थोड़ा सा dark color लिया है एक एक चीज को लेके करने वाला हूं मैं particular particular के बाद note amount और यह balance sheet पता है कि मैं इन सभी chapter में किसी chapter में में discuss नहीं करता क्योंकि final account में अल्ड़री बहुत detail में हो जाता है तो वह ही है और final account के जितना तो have होता भी नहीं है छोटे छोटे parts उसमें से कड़ी जाते है तो सर पुराने जो balance sheet है उसी के according हम चलेंगे सबसे पहला part है हमारा equity equity and liability है ना equity and liability इसके बाद आगे चलते हैं इसके बाद आजाएगा हमारा one share holder इसके बाद आजाएगा इसमें a part share capital और आ जाएगा reserve and surplus share capital में note नहीं बनाना है क्योंकि share capital तो स्रिफ और स्रिफ holding का उठा लेगे जो कि कितना है पांच लाग subsidiary का तो कोई मतलब भी नहीं होता तो मैं सीधा सीधा amount लिख रहा हूं यहां पे share capital के आगे इसके लिए note चाहिए ठीक है ना चलिए बनाते है note किसका note बना रहे हम reserve and surplus का चलिए note में देखने हैं सबसे पहले हम अपनी company का तो देख लें अपनी company का देखे तो हमारे पास क्या है सर सर हमारे पास असी और और नब्बे है ना असी और नब्बे तो reserve and surplus तो पहले सबसे पहले क्या था सर प्लस यह reserve है यह आपर general reserve general reserve general reserve general reserve आपके पास लिखा हुआ है आप बताते जाएगा 80,000 इसमें कुछ जुड़ना तो है नी आँ आँ बहारी लिख देते है 80,000 सर सर प्लस हाँ correct पूस्ट वाला तो general reserve जुड़ेगा क्योंकि यह तो मेरा है general reserve कितने 80,000 प्लस पूस्ट वाला general reserve कितने थे सर पूस्ट वाला general reserve था पूस्ट वाला 16,000 रुपे तो यह आएगा 16,000 तो देखो जो बच्चे स्टार्टिंग से देख रहे हैं अब surplus क्या जाए surplus कितने है इसको अलग 90,000 पूस्ट वाला भी surplus सर पूस्ट वाला surplus देखें यह सर पूस्ट वाला पताया था याद होगा last class में वह मैं यहां की बात कर रहा था क्या आ गया यह एक लात वाई सजार सर capital reserve भी था capital reserve भी था 26 हलाकि यह 26 यहां न चाहिए मैं दोनों से बता दूँगा answer दोनों same माना जाएगा ऐसा कोई गड़बड़ी नहीं capital reserve लिखना चाहो तो आप यहां पे CR भी 26,000 लिख सकते हो लेकिन मैं भी question mark रख देता हूँ question mark क्यों रखते हैं बाद मैं देखेंग क्योंकि मेरे पास goodwill है अगला point क्या है sir MI MI आएगा दूसरे point minority interest मुझे याद है और उसका note लिख देंगे 66,000 दिखा भी देता हूँ चलो 26,000 ठीक है तीसरे point पर चल लेते हैं तीसरा point किसके लिए है current liability long term नहीं है current liability अब इनमें सब जुड़े दोनों और कुछ adjustment pending है पूस adjustment बाद से नहीं करना यहीं पर कर देखना है अब current liability में है क्रेडिटर ट्रेड पेबल यानि हाँ ट्रेड पेबल माल लेते हैं या क्रेडिटर माल लेते हैं ट्रेड पेबल लिख देता हूँ क्रेडिटर इस पर अड्जस्मेंट था कॉमन डेट का था दोनों साइट से माइनस हो जाएगा चेक कर लेते हैं सर इस पर क्या अड्जस्मेंट था कहता है यहाँ पे कि डेडिटर एच लिमिटेड इंक्लूड बीस हजार होल्डिंग में तो बीस हजार इंक्लूड है बट वेयर दा क्रेडिटर ओफ है लेकिन क्रेडिटर में कितना इंक्लूडिड है पंद्रह हजार रुपे है तो दोनों साइड से रिमूब करना पड़ेगा हमें डेटर में से हम 20 रिमूब करेंगे और क्रेडिटर में से 15 और लेकिन कैश इंट्रांजिट कैश्ट में आ जाएगा और डिफ्रेंस बींग कैश नहीं भी बताता तो हमें समझ में आ गया था यह तो सिंपल सी बात है तो पहले बताओ एच लिमिटेड का क्रेडिटर सर पचास हजार फिर बताओ एच लिमिटेड का क्रेडिटर चालिस हजार टोटल हो गया इसमें से माइनस कर देंगे कॉमन कितने? पंद्रह हजार तो सर बचा कितना? और इसको दे दिया नोट नमबर टू और ये उठा के लिख दिया मैंने नोट नमबर टू पिछत्तर ये नोट नमबर बन है ठीक है? आगे क्या है? बस? अब एसेट्स आ गया? अच्छा अधर करेंट बताइए कितने का? 30,000 यहीं पर लिख रहे हैं टूटल ठीक है न? आपने बता दिया मुझे तो मैं यहीं लिख रहा हूँ सर, सर आपके पास बुक है, स्क्रीन शॉट ले सकते हो जिसके पास नहीं है तो चेक हम भी कर लेते हैं, एक्समेंस है 20,000 ठीक है? चलिए कहा आगे? ज्यादा पीछे चले गए? आगे आते हैं, और कुछ है क्या? नहीं है? तो अब टूटल लिख देंगे हैं, हाँ ठीक है? बता दीजिए टूटल 8,8 अब आजाते हैं, एसेट्स पे, नमबर दो सर, एसेट में सबसे पहला पार्ट होता है, नोन करंट तो फ़ेस्ट पॉइंट कर्णंट एसेट, और इसके अंदर जो आके बनता है, वो बनता है P, P, E एपार्ट, प्रॉपर्टी, प्लांट, एक्क्यूप्मेंट, इसके लिए नोट बनाना चाहें तो बना सकते हैं, अगर आपको PPE दे रखा है, बुक में बताएए क्या दे रखा है, अगर कम होगा तो इडिरेक्ट लिखते हैं, बस दे रखा है, साड़े चार लाग तो क्या बनाए नोट इसके लिए, तो कैसे आया, डेट लाग और तीन लाग, दोनों को जोड़ दिया, आगे पीछे हो सकता है, साड़े चार लाग, अब इसके बाद आता है, इंटेंजीबल, इंटेंजीबल एसेट, अब इसके लिए नोट बना लेते हैं, तीन, क्योंकि यहाँ जोड़त है, सर, एक ही घर में कैपिटल डिजर्ब और गुडविल कभी नहीं रह सकता, बस इतना याद रहना है, तो चलिए, पहले क्या लिख लें, सर, पहले लिख लेते हैं, एच लिमिटेड का गुडविल बताईए, तीस हजार, फिर कर लेते हैं, एच लिमिटेड का गुडविल, वो भी मेरा होगा, टोटल हो गए, और क्यापिटल रिजर्ब भी हटा दो यहाँ से अब, चब्बेस हजार, तो बचे कितने, सर, ये चौदा हजार गुडविल के नाम का रहेगा सरफ, समझे बात? तो हमारा कुश्चन में देखोगे, कई बार सॉल्यूशन बच्चे देखके परिशान होते हैं, कि इनका तो गुडविल चौदा आ रहा है, हमारा तो कैपिटल रिजर्ब निकल रहा है, कैपिटल रिजर्ब ही निकला है, लेकिन वो चौदा फाइनल अज्यस्मेंट है, ठ अच अब भी से यह पढ़ जाएगा, बात तो वही रहेगी न, ठीक है न, वो समझ का फिर्ब और क्या है, बताईए, नमबर दो, करेंट असेट्स, क्या क्या है, स्टॉक है, इन्वेंट्री पहले, इन्वेंट्री, सर, इस पे कोई अज्यस्मेंट था क्या, नहीं था, बताईए, दोनों का जोड़ के, एक लाग, कोई नोट नहीं बनाएंगे, इसके बाद, ट्रेड रिसीविबल, सर, इस पे था, कितने का डेटर है, दोनों का जोड़ दीजिए, एक का बताईए, क्या है, एच का पहले बताईए, एच का क्या है, सर, एक लाग, बीस हजार है, एच का क्या है, एक साथ, कहता है कि इसके अंदर डेटर उससे इंक्लूड कितने का है, बीस हजार का, तो सर, ये माइनस प्लस करके, सारा काम करके, दो लाग, साथ हजार है, पुए दिकत, ये क्या होगे, इतना बड़ा, देख, दो साथ, हाँ, हाँ, कैशन कैश लिखेंगा ना, मेजर कहानी तो वहीं रुकेगी, आके, इसको थोड़ा सा छोटा कर दिया जाए, और अगर मैं उपर से थोड़ा सा कम भी कर दूँ, नहीं फिर PDF नहीं आएगी आपके, लास्ट है कैशन कैश है, और जगे बनानी पड़ेगी, कैश एंड, कैश एकुलेंट, यहाँ बना लेते हैं, कैश एकुलेंट, ठीक है, क्या है, बताइए, है एच लिमिटेड का, 20,000, है एच लिमिटेड का, 10,000, और ट्रांजिट का, 5,000, तोटल आ गया, 35,000, चलिए यहाँ लिख देते हैं, 35,000, टोटल इमानदारी के साथ करिए, कितने आगे, तो यह हो गया हमारा answer, डिमिटेड वाला, तो सार डिमिटेड वाला, लास्ट क्लास में हमने अजजस्मेंट देखा, उसके उपर एक क्या देख लिया, कुस्चन भे देख लिया, पताइए कोई दिक्कत, क्लियर, ठीक है न, तो देखो, मैं कुस्चन कर रहा हूं, तो आपको समझ में आ रहा है, फिर मैं कुस्चन दूँगा, तो डाउट आएगा, तो प्रैक्टिस मेन है, इस चेप्टर में, जैसे मैंने किया, आपको एक बार सेल्फ भी कर लेना चालिए, घर पे जाके, तभी आपको याद रह पाएगा, एक्जाम में नहीं तो, नहीं रहेगा, ठीक है न, चलिए आप नोट करना चाहते हैं, नोट करिए, या फिर मैं अभी पीडियाफ आपके सामने डाल देता हूँ, देखिए, टॉपिक और मुद्दा एक ही है, कि सबसे पहले एबनॉर्मल लॉस समझ लीजिए, और फिर हमारा लॉस भाइफायर भी है, दो चीज़े हैं यहाँ पे, एक है एबनॉर्मल लॉस, तो यह टाइमिंग वगएरा का भी प्लीज कुश्चन ना पूछिए, और जो भी क्लासिस मैं लूँगा न, वो मैं फोल्डर के अंदर अपडेट करता जाओंगा, आपके, क्लास नमबर नाइन अपडेट कर चुका हूँ, यह क्लास नमबर आपके 10 रहेगी, ठीक है, और कुश्चन आपको सामने दिख रहा है, कुश्चन नमबर दिख रहा है क्या, कुश्चन नमबर 10 है, इलिश्टेशन नमबर 10, हो सकता है मेभी किसी में 11 हो, है न, 10 और 11 का सिस्टम रहेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, आया हुआ एक्जाम में कुश्चन है, तो सर, लॉस बाइ फायर, और इसी को मैंने नाम दिया, अबनॉर्मल लॉस, तो सर, अबनॉर्मल लॉस क्या होता है, वो लॉस जो की अचानक से हो जाए, उसको हम बोलते हैं, अबनॉर्मल लॉस, यहां लॉस बाइ फायर भी हो सकता है, लॉस बाइ थेफ भी हो सकता है, ठीक है, करने के सबसे पहले और सबसे आसान तरीका क्या है, हम सिंप्ली, हम देख लेते हैं कि यह फर्म कब एक्वाइर हुआ है, तो देखे कुश्चन में क्या कहता है, कि जो यह फर्म था ना, वो एक्वाइर कब हुआ है, ऑगस्त में, अगस्त दोहजार बीस में, यह भी ध्यान दी कि, और यह हमारा 31 मार्च 2020 का पर्जेंट टू यू, दा फॉलविंग, इकत्तिस, यह गलत है ना, यह 21 है नहीं बुक में, डेट चेंज करते हैं भाई, यह होगा 21 या तो, तो थोड़ा मिस्प्रिंट है, चलो ठीक कर दिया, वो 21 है, यह 20 है, नीचे अगर मैं 20 कर दूँ, चेंज करना है ना, अब अगली बुक में देखोगे, तो यह ही आएगा, इनफेक्ट आभी गया होगा नहीं वाली बुक में, जिनके पास नहीं बुक होगे न, जो बच्चे देख रहे होंगे, उनको तो दिख भी यह रहा होगा, ठीक है, तो डेट पे मत जाईए, हमें फानेशल येर देखना है बस, कहता है इसके अंदर सर, दा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, शो अलॉस, एक बच्चे ने बोला सर, लॉस वाला, मेरे पर कोईरी भी आया था, तो कोईरी मैं देख लेता हूं, अगर मैं जवाब नहीं दे पाला, तो मुझे याद है, किसी ने बोला था, सर, लॉस वाला कुश्चन भी बताईए, जल्दी से जल्दी, शाहिद यूटूब पे बोला हो, या किस पे बोला हो, मुझे याद नहीं है भी थोड़ा, एक अप्रेल 2020 को, गुड्स कॉस्टिंग छे हजार डिस्ट्रॉइड बाई फायर और इन सौरें, सिर्फ इसी अर्जस्मेंट के लिए, ये कुश्चन मुझे कराना है, और ये एक तरीके से नया टॉपिक भी, आपके बुक में इस ताइब के तीन कुश्चन है, लॉस्ट बाई फायर से रिलेटेड तो हम सिंप्ली क्या करते हैं अपन, वही हम डेट का टाइम लीन बना ले, ताकि हम चीजों को आसानी से अलग-अलग कर पाएं, है ना, ये रहा डेट, सब डेट की बात करें, तो डेट जो हमने लिखा है, वो लिखा है, एक चार, दो हजार, बीस, एंड कब होगा, एक अत्यस तीन, दो हजार, एक्किस, और सिंपल तरीके से समझीए, बिल्कुल सिंपल है ये, सर कंपनी को जो खरीदा गया है ना, ऑगस्ट में खरीदा गया है, और एक अगस्ट को, एक दस, अगस्ट दस होता है, आठ होता है, टू थाउजन टुइन्टी में, चीक है ना, इस डेट पे कंपनी ने बाई कर लिया है, सर मुद्दे की बात है, सर कितना बाई किया है, देखते हैं, पंदरासो शियर खरीदे हैं इसने, और इसके पास थे टोटल शियर, यानि 2000 में से कितने शियर खरीद लिये, पंदरासो शियर, तो इसका मतलब सर सिंपल है, 2000 में से 1500 खरीद लिये, तो कुछ न कुछ दो रिशो बन जाएगा, यहां पर हम बना भी सकते हैं ठीक है अब यहां पर है इससे पहले आप मुझे बताईएगा सिंपली इस डेट से पहले क्योंकि खरीदा गया है कंपनी को इस डेट पर ठीक है यहां से यहां तक का जो प्रॉफिट होगा कुछ भी हो प्रॉफिट उसे क्या नाम दूँगा प्री और यहां से यहां तक के प्रॉफिट को पोस्ट पहले यह बात समझेंगे हम और इन फेक्ट इस डेट से पहले का जो बैलेंश शीट अगर मुझे जो इस डेट पे मिलेगा ना कोई भी और उस बैलेंश शीट में करता हो वो ही किसका माना जाएगा प्री का माना जाएगा समझ रहें यहां पर दो दो प्री हो सकता है एक इस डेट पे कोई बैलेंश शीट दे रखा हो हमें या इस डेट का मुझे कोई प्रॉफिट देगा तो प्री का होगा सपोज मैंने बोला कि एक चार को प्रॉफिट होगा 20,000 now question में क्या गीवन है sir question में गीवन है कि यहां company खरीदा है तो एक तो हो गया financial start होने से पहले का कम वह भी premium माना जाएगा और financial year start होने के बाद 31 जुलाई यानि एक अगस्त का भी क्या माना जाएगा premium आजाएगा पहले ये बाद clear करिए doubt है तो पुछिए आप समझ मैं यह उपर से निकल गया मैं क्या कहना चाहता हूँ sir मैं जो कहना चाहता हूँ बहुत simple word में कहना चाहता हूँ और सबसे सिंपल वर्ड में क्या कहना चाहता हूं मैं कहा रहा हूं कि मैंने बोला कि एक चार को मेरा प्रॉफिट है आप ध्यान दिजिएगा मैं कुश्चन से थोड़ा हटके बात कर रहा हूं बीस हजार रुपए तो बताइए यह प्रॉफिट मैंने कब कमाया होगा एक चार से पहले यानि इस प्रॉफिट को मैं क्या नाम दूँ प्री अब मैंने बोला मैंने यहां पर भी प्रॉफिट दस हजार कमाया है यानि इस रेट से इस रेट तक भी मैंने दस हजार प्रॉफिट कमाया है तो यह प्रॉफिट भी क्या होगा यहां पर दो यह थी जो कि मैंने आपको समझाया है चलिए तो सर यहां पर दिखा जाए तो कुश्चन में यह वाला जो होगा हमारा यह जो होगा हमारा टाइम इस टाइम को भी क्या नाम देने वाले हम प्री इस टाइम को भी नाम देंगे हम प्री नाम देंगे ठीक है अब बात करते हैं हम यहां से यहां पे भी हमें कुछ देगा तो उसको भी क्या नाम देंगे हम प्री यहां तक समझ में आ रही है बात बड़ी सिंपल सी बात है सर कोश्चन पढ़ लेते हैं कहता है दा प्रॉफिट शो लॉस शो डेड़ लाग को यानि सर यहां पे हमें दे दिया गया है क्या यहां पे दे दिया गया है लॉस और कितने का लॉस था सर जो लॉस था ना वो था यह जो लॉस था हमारा वो था हमारा डेड़ लाग का अब मुझे एक बात सिंपल सी बता वाब जो लॉस यह डेड़ लाग की बात कर रहा है यह लॉस डेड़ लाग का प्री का होगा पोस्ट का होगा बहुत simple सा जवाब pre का है ठीक है ना यह loss जो होगा वो हमारा कब का होगा pre का होगा किसी को कोई दिक्ट है तो बताईए आप यहां तक है कोई दिक्ट यहां तक किसी को कोई समस्या कै अब मुझे एक चीज और बताईएगा मैं आगे चलता हूँ इसके बाद की बाद तो मैं बाद में करूँ है ठीक है पहले अब ये डेट कौन सा था 21 और यहां पे हमें लॉस कितना दिख रहा है मीन्स ये इस डेट का लॉस है मीन्स कहा का लॉस है ये मतलब एंड में बता रहा है लॉस ये तो लॉस की अगर मैं बात करूँ तो वो इस डेट का लॉस दे रहा है आपको है की नहीं अगर आपको ये इस डेट का लॉस दे रहा है कितने का लॉस दे रहा है एक लाग ये प्र और पोस्ट नहीं बोल सकते आप इसको मैंने का इस डेट पे लॉस है तो सिंपल सी बात है सर जो इस डेट का लॉस है वो यहां से यहां तक मेहनत करने के बाद एक लाग का लॉस हुआ तो उसका पहले लॉस देड़ लाग का था कंपनी ने महनत किया महनत किया महनत करते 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 पहुची और यहां तक उस लॉस को जो देड़ लाग का था उसको एक लाग रुपए तक करने में कामियाब हो पाई तो मतलब वेरी सिंपल स यहां से जो यहां तक का time है ना tenure, अगर मैं बात करूँ आपका, जो यहां से लेके यहां तक का time है, इसके बीच में ऐसा कब हुआ होगा? जब इसने पचास अजार रुपए क्या किया होगा? हाँ या ना? ठीक है? पचास अजार profit किया होगा? एक दूसरी बात. यह final अब आगे चलें यहां तक समझ में आगे पढ़ते हैं कुश्चन में क्या कहता है सर बहुत simple सी और बहुत अच्छी बात कह रहा है कुश्चन में क्या कहता है सर कुश्चन में क्या कहता है during the June 2020 goods costing 6000 were destroyed by the fire against which insurance company paid only June June का मतलब आप मुझे बता दीजिए जैसे कि मैं बात करना हूँ जून की तो यह जून है कुछ यहां पर जून रहा होगा यहां पर company के साथ एक happening हुआ sir क्या happening हुआ यहां पर loss हो गया company का abnormal कितने का लेकिन abnormal तब बोलोगे ना जब पूरे डूब जाएं लेकिन 2000 तो insurance company से मिल भी गया तो यानि कितने का loss है sir 4000 का loss है इसका मतलब sir company यहां से यहां तक मेहनत करके आई और एक लाग को उसने डेड़ लाग को उसने कितने में convert किया एक लाग के नुकसान में convert किया साथ के साथ बीच में 4000 का भी नुकसान को observe कर चुका है वो समझ रहे हूँ पहले company चली loss loss फिर loss हो गया company को कितने का चार हजार का यानि यहां तक तो एक चोवन का loss हो गया इसका फिर company ने मेहनत किया मेहनत किया और end तक पहुंसते पहुंसते बोली अब loss बता कितने का तो मतलब sir यह 50,000 का जो आपको दिख रहा है ना यह जूट है company का profit होगा 54 का हाँ या ना company का profit कितना होगा कोई भी दिक्कत कोई भी परिशानी तो पूछ सकते हैं मैंने बोला company का profit होगा अब sir 54 का जो profit हो कहा से कहा तक है यह पूरे साल का यानि sir 54 के अंदर कुछ पार्ट pre का है और कुछ पार्ट यानि जो यह आपको 54 दिख रहा है इस 54 में कुछ पार्ट pre का है कुछ पार्ट post का है तो अगर मैं pre का मन्त आप से बोलू ना तो यह है कि और कि एप्रेल मैं जून जुलाई चार बनते हैं और यह बनेगा कि अब चववन हजार को सर्दो भागों में बाटना पड़ेगा पुराना लॉस तो है यह डेड़ लाग का बिल्कुल एक आठ है मैं एक नौ नहीं बोलूगा इसको देखो जब जब देट ना आए तो उंगलियों पर किन लिया करो एप्रेल मैं जून जुलाई अगस्त तो अब आगे आते हैं सर मैं एक काम करता हूं अब एक और मुझे काम करना पड़ेगा सर क्या काम करना होगा कोई नेव बस इससे क्या बनता है पता नहीं क्या बनता है इससे तो चलिए मैं बताना चाहूंगा ध्यान देना थोड़ा नीट एंड क्लीन हो जाए उपर लिखें इधर इधर दिख जाएगा ठीक है मैं बताना चाहता हूं यहां का प्रॉफिट और देखो आपने मुझे बताया सर पूरे साल का प्रॉफिट इतना है तो मैं पूछूँगा यहां से यहां तक का एरिय का प्रॉफिट देखो मैं एरो भी कर देता हूं यह देखो यहां से यहां तक का profit मैं लिखूंआ यहां है जो भी आता है और दूसरी साइड में लिखूंगा यहां से यहां तक का profit दूसरी साइट मैं लिखुँगा यहां से यहां तक का profit, अब मुझे simple बताना यहां से यहां तक का profit होगा, वो किसके लिजुज़ किऊज़ किया जाएगा बताएए यह वाला profit कौन सा होगा जो भी profit होगा यह ईस पों किया नाम देए कि सब्सक्राइब और यहां से यहां जो प्रॉफिट उगा, इस प्रॉफिट को क्या नाम दें प्री सर 54,000 को दो भगों में बाट दो किस रेशो में बाटेंगे 54,000 को 54,000 को हम बाटेंगे रेशो दे रख है और दो एक कर दूँ आप 4 by 12 एक हो जाएगा 8 by 12 पहले का हो जाएगा 4 by 12 और दूसरे का हो जाएगा हाँ के ना थेक है ना 4 by 12 करिए क्या आता है एक है एक इन थाउसन थर्टी फोर अब मैं जो वर्ड लिखूंगा आप मुझे बताईएगा सही 34 अब मुझे बताईएगा यहां तक यहां तक का प्रॉफिट लिख रहें लिख रहें लिख रहें लिख रहें घबराईए मत 36 और यहां का प्रॉफिट क्या बोल रहे थे हैं अब यह जो प्रॉफिट है इंक्लूडिंग अबनॉर्मल लॉस है इस profit में abnormal loss का भी factoring कर लिया अब जो आपका abnormal loss हुआ है वो pre वाले में से हुआ या post वाले में से time में हुआ जो आपका stock destroyed हुआ वो pre के time पे हुआ या post के time पे हुआ तो इस में से minus होना चाहिए वो exact 4000 इसका मतलब सर यहां का सही माइने में profit कमाया होगा उसने आये समझ में तभी तो बना होगा 14 और 36 टोटल दिख रहा था 50 टोटल पचास था मैंने का 54 कमाया सर एक्चुल 54 कमाया लेकिन उसने ultimately तो pocket में अभी उसके पास पढ़ा हुआ कितने 50 तो इस टाइम का profit पढ़ा होगा उसके पास 14 और बाद का पढ़ा होगा उसके पास 36 ठीक है तो सर इसका मतलब यहां से यहां duration का प्री है मैंने line खीच रखा था फिर भी दो दो बर खीच दिया बताओ प्री है अब मैं यहां direct लिख रहा हूँ प्री का profit कितने है किसी को कोई doubt हाँ या ना बोल दीजे जल्दी से है कोई doubt सर इसमें दो लोगों का हिस्सा है और इसमें भी दो लोगों का हिस्सा है और सर इसमें भी दो लोगों का हिस्सा है किस किस का होल्डिंग माइनरिटी होल्डिंग माइनरिटी होल्डिंग और माइनरिटी है ना समय है अब बात करते हैं हम चलिए अब बात करते हैं हम होल्डिंग के हिस्से में तो सर होल्डिंग के हिस्से में तो आप तब बता पाएंगे ना जब हमें पता हो के होल्डिंग और सबसेडरी का रिश्यो क्या है तो आपने बोला पंदरा हजार खरीदा है तो मतलब है पंदरा हजार इस्टू पांच हजार ब बाकी के पास कितना बचा तो रेशो बन गया ना तो क्या बन गया थ्री इस्टू समझे बात अब थ्री इस्टू वन में इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा बताओ एक आज को करना है यह यह आएगा दस अजार और यह क्या है प्रॉफिट है और जो पीछे दिख रहा है यह क्या है लॉज बताइए यहां पर एक लाग बारह हजार और यहां सेंटे कर दो क्या? कि मैं कलर चेंज कर पहुंच अचलिए ठीक है के अनदर और माइनरिटी का सब जूड जाएगा हैं अब जब हम कॉस्ट अफ कंट्रोल या गुट बिल वाटैवर जो भी हम निकालते हैंगक जो हम यहाँ से made कि इसको देखना होगा वो समझ लेंगे बात बात में, ठीके नah, क्योंकि इसका काम है नहीं。 चलिए, Cost निकालते हैं, जिसको मैं क्या नाम देता हूँ? COC उर मेरे हिस्से में लॉस भी आया रहा है, लॉस आया 1100500 वो पुराना लॉस मेरे हिस्थे में आ गया दूसरा इस साल का तो प्रॉफिट भी आया है तो प्रॉफिट कितना आया आपका दस हजार दस हजार पान्सो यह टोटल मेरे पॉकेट में आ गया है तो बताइए कितने आये जी बताएं डेड़ लाग था ना यह बोल रखा था इसने मैंने पंदरा सो इंवेस्मेंट करें अरे असी का शियर है तो उससे क्या मतलब हमने तो पंदरा सो शियर खरीदें एक फेस वेल्यू दसका है हमारे पास कंड्रोल का तो पंदर अरे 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 आपको बोला गया क्ट्रोल आ गया मैंने एंब्मेंट कि लाग जा कि कुछ भी कियां फंदरा सो शियर पर कंट्रोल और नहीं तो हमारा पूरा ही माना जाएगा वेल्हें स testimira तो मेरा जो कंट्रोल आएगा वो आएगा डंटा ко मेरा अभी तो मैं ये च dalla आक के मैं समान में कितने पॉकितम भर अब बाद में चेक करूं आBob안 में ना मैंने पैसे कितने दिए और जो मैंने पैसे दिए यह इंवैस्मेंट indigenous घूकीgehen लाग बीस हजार अभी मैं क्या चेक कर रहा हूं कि समान कितने का लिया है मैंने तो सर समान लिया डेड़ लाग का मेरे सामने जेब में आया है एक्विटी लॉस भी आ गया है एक लाग बारह जार पांसो और दस पांसो कितने आ गए सर 48,000 रुपे का मुझे समान मिला अब दुकानदार को मैं पैसे गिनके दे रहा हूं अगर मैंने 48 से कम दे दिये दुकानदार को तो हमारा क्या होगा कैपिटल रिजर्ब और 48 से ज़्यादा दे दिये तो गुड विल है लेकिन मैंने 120 दे दिया उसको मैंने बोला दुकानद तो आप तो समझ गये होगे क्या समझे होगे कितने का अगर वीजबल नहीं है थोड़ा उपर कर देते हैं कि समझ में बहत्तर ठीक है चलिए अगले पर आते हैं अगले पर क्या निकालना है माई सर एम आई के लिए एम आई वाले का एक्विटी शियर कैपिटल सर उसका एक्विटी शियर कैपिटल तो बचाई पचास उसको मिला लॉस भी सर लॉस उसके हिस्से में कितना 37,000 सर उसके हिस्से में प्रॉफिट भी और दो-दो प्रॉफिट प्री वाला भी और पोस्ट वाला भी पोस्ट प्री वाला कितना 35 और पोस्ट वाला कितना बोलो 9,000 बताईए M.I. क्या है यह 37 35, 35, 25 अजार M.I. क्या आगया समझे कोई समस्या बताईए बताईए नहीं चलते हैं आप बैलेंशीट बना लो साइड में रफली बैलेंशीट है फेरली आप कर सकते हो यही सारा मेंटेंशन होता है उसके बाद आगे कोश्चन में क्या कहता है क्रेडिटर इंक्लूड 20,000 रुपए बैलेंशीट बना लेता हूं जितना पार्ट बन सकता है वह बैलेंशीट बना लेते हैं ठीक है विजबल है यह लोग मैंने यहां बैलेंशीट खीच दिया है एरो करके थोड़ा मैं अडजस्ट करूँगा और आप लोगों को यह समझते जाना है ठीक है अब बैलेंशीट में सिर्फ और सिर्फ शेयर कैपिटल में तो क्या रहेगा पांच लाग सर रिजर्वेंशर प्लस में बहुत बड़ा चेंज़ेस है अजल का है कि अच्छा वाइट एगे यहां पर इंवेस्मेंट में भी इसके डिमेंच सदस्टीक है इसको भी देख लेंगे चलो बाद में टेट क्रेड क्रेडिटर कितने हैं यहां पर भी अट्जस्मेंट इसने टिंट करटें पहले कितनी होगा साडह कि आब अच्जस्मेंट देखने सबसे पहले मैंने बोला सार रिञेंट सरप्लस के अंदर कुछ फिर फिर होने वाला है इसके लिए मैं क्या करता हूं आपके लिए नूट बना लेता हूं यहां पर रिजर्व एंड सरप्लस के लिए मैं इधर लिऊंगा और फिर मैंने बोला सर यहां पर डिवेंचर के लिए भी कुछ होगा यहां पर डिवेंचर के लिए भी कुछ होगा तो डिवेंचर के लिए यहां ले लेते हैं डेटर के लिए यहां ले लेते हैं और स्टॉक के लिए यहां ले लेते हैं simple simple सी बात है सब को खीच देते हैं फटाफट से लाइंग अपने अपने एरिये में काम होगा हमारा सब्रक्राइब करने अपनी कि अपनी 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 जगा सबसे पहले क्या से चलुप्लस में तो साथ हो कुछ लूगा ही मैं अपना ही लूगा तो अपना रिजर्व हैं सेरफ्लस में ले लेता हून पहले का एक डीमन धे treaty ते है तो है यह जल्नरिज़र का और जबंध और सर प्लस पार यह बिठा बताइए मारी जबंध का नंतरों किताब सकते है एक लगं हैम है और आप 80,000 अब हमेंज सर्प्लस या जनर इस जो भी है whatever नीम कॉल करते हैं। कि एक्टोली देख लीड़ेते हैं तर यहां पर सर्प्लस हुआए चलिए जिए अग्याय सर्प्लस की बात करें हो गया यह एक लाग-दो लाग ग्साथ ऽाहजार ठीक है अब डिलें सबशान है क्वोषेंगे ध्यांसे तो और यहां पर डिलें अब जब ले लिए जब यह ले लिये य metre मर्ज होगा तो दोनों के डिवेंचर तो सहीं ही हो जाएंगे तो यानि क्या हो गया common debt हो गया debt कहलो debenture कहलो इसका मतलब तो सर जो इसका debenture है इस company के अंदर कितने का debenture है सर ये देखे इसका debenture एक लाग एक लाग मेंसे तो भाई साप इसीने ले रखें कितने का साथ का ultimately actual debenture जो मुझे बाहर वालों को पैसे देने वहीं तो लिखेंगे तो debenture की अगर मैं बात करूं यहां पे तो वैसे तो debenture था हमारा वैसे तो debenture था हमारा डिवेंचर था टूटल एक लाग का लेकिन यह कहां पे था एक लाग का एस में एस के बाद debenture इंवेस्मेंट था कहां किसने इंवेस्मेंट कर लिया था एच लिमिटेड ने कितने का कि साथ हजार इसका मतलब नेट में जो debenture बचा ना वो बचा सर चालिस तो सर सिंपल सी बात है तो हमारा डिवेंचर जो जाएगा यहां पे कहां गया कोई दिक्कत चलिए डिवेंचर की बात बात करते हैं अगले बात पर आ जाते हैं कहता है कि ट्रेड क्रेडिटर ध्यान दीजिए कहता है ट्रेड क्रेडिटर ऑफ एस लिमिटेड इंक्लूट 20,000 फूर्ट गोट सप्लाइबाइच लिमिटेड जो एस लिमिटेड के क्रेडिटर है न कहता है ट्रेड क्रेडिटर ऑफ एस लिमिटेड में 20,000 फूर्पएज सप्लाइबाइच लिमिटेड यानि डेटर बन गया आपस में है तो सबसे पहले ट्रेड क्रेडिटर को निफटा लेते हैं अधिक चलिए क्रेयेटर तो पहले हमारा देखा जाएक ड्र अधोटर एकषलिमेटिड का और डैटर किसका डेटर बोलो डेटर हो जाएगा S लिमेटेड का डेटर S लिमेटेड का बताओ किताब में देखके हाँ साथ हजार साथ हजार और S लिमेटेड का 20 ये दोनों जुड़ना था लेकिन 30 लेकिन हुआ क्या इसने कुछ समान इसको बेचा हुआ था तब डेटर बोल रहा था तो यहां से हटा दो भाई जो इसको बेचा था सर कितने का बेचा हुआ तो माइनस कर देते हैं माइनस कॉमन तो ये तो 20 अजार इसके हटी जाएंगे तो अल्टिमेटली इसका बचेगा और ये बचा हमारा 30 तो इसका मतलब 70 का क्या आएगा डेटर सेम डेटर और क्रेडिटर कर देते हैं क्रेडिटर में भी यही कहानी रहेगी समझ में आ रहे हैं 20 दोनों साइट से कम होगा यह तो बहुत बार हम समझ चुके हैं पिछ अघ्रम कहा है यहाँ इसका डेटर के इसका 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 त्रेड-वेवल 75 और चैनी 0,25 हाला कि ये तो हुआ यहें बीस हैं अमने क्या करको कि मैंने की कि आ है कि एक एक क कित्ना पनि धामारा लिए 75 और एक बीस बन रहा था क्या अच्छ एक बीस बन रहा था ना एक बीस बन रहा था लेकिन बीस का कॉमा नहीं तो यह बचेगा एक समझ गए या नहीं समझे बताईए समझ गए नहीं नहीं समझे अब लेखिए क्रेडिटर पहले बताईए क्रेडिटर एच लिमिटेड का कितना है और क्रेडिटर एच लिमिटेड का यह कितना है और यह कितना है लेकिन एच लिमिटेड के क्रेडिटर में कुछ पैसे एच को देने है कितने देने है सर यहां से माइनस कर दे 20 यह तो देने ही नहीं पढ़ेंगे अब यह बचा कितना 25 तो 25 और 75 दोनों मिलाके एक लाग ठीक है चलिए अब आगे चलते हैं आगे चलते हैं कुश्चन में यहां तक हो गया कहता है जो 20,000 का समान बेचा गया उसके उपर अगर हम 20,000 रुपय का किसी को समान दे और 2000 रुपय का मुनाफ़ा कमाएं तो मतलब सर वो प्रॉफिट मारजन कितना रख रहा है 10% रख रहा है प्रॉफिट मारजन कितना है कुश्चन में कहता है half of stock अभी भी दोनों में common पड़ा होगा कहता है half of stock का मतलब S limited ने किसको बेचा होगा S limited के stock में profit जुड़ा होगा 10% profit जुड़ा होगा half का half का मतलब कितना होगा half का मतलब कि अगर मैं बात करूँ stock पे आ जाते हैं तो sir H limited का बताओ stock कितना है पहले इसने तो किसी से खरीदा नहीं तो इसका तो 90 का 90 रहेगा अब S limited का बताओ Sir S limited का जो stock कितना है 40 S limited को H ने बेच रखा था उससे profit भी कमाया था इसके अंदर कितना जुड़ा होगा है Sir इसके अंदर question ने बोल दिया है कि 20,000 का तो मैंने इसे बेचा था जिसमें से सब तो बिग गया लेकिन जो बिग गया उसका क्या पस्ताना 50% अभी भी पड़ा हुआ है Sir 50% का मतलब इसके account में कितना पड़ा हुआ है 10,000 और Sir profit margin कितना कमाया था 10% तो mean simple सी बात है unrealized profit जो होगा वो कितना रहा होगा 1000 तो अब जाके हमारा टूटल आएगा ना स्टॉक क्या जाएगा नबवे और 40 130 139 तो अब हम जाके स्टॉक की जगह पर स्टॉक को पुट करने वाले हैं कि यह रहा 139 अब बताईए कुछ समझ में आया या नहीं आया आगया चलिए अब आगे चलते हैं आगे क्या है सर और भी कुछ छोड़ा था मैंने अब जो वह 1000 unrealized profit है कहां फरक पड़ेगा आप से जानना चाहता हूं मैं अरे सर यह पिछला यहां से भी माइनस कर दिया जाएगा unrealized profit कितने कि एक हजार रुपे तो यह आगे हमारा कि शेयर जाए कि और कुछ रह तो नहीं गया या तो फिर सीधा यह डालना आंसर आजाएगा बस खता तो इसका 2,6,000 बताते जाएगा जो जो मैंने लिखा रिजर्व एंसर प्लस में क्या आएगा अब देखिए सर इसके अंदर ना रिजर्व भी अब मैंने दोनों चीज़े खटा ही ले लिया तो आप समझ जाएगा उसको आज जहना रिजर्व प्लस खटा निकाला है तो आप समझ जाएगा मैं यहां पर एरो करके लिख देता हूं इन दोनों को एक करके लिखा मैंने 2,00,000 लेकिन जब आप करेंगे तो आप रिजर्व वाले को एक लाख रहें वैसे भी मैं आपकर सेपरेट करूं ना तो वह वाला रिजर्व तो एक लाख ही चला जाएगा और प्रॉफिट आजाएगा एक लाख 6,000 आपके बैलेंशीट में आप चेक करोगे आंसर है आपके पास मेरे पास तो नहीं शो हो रह आएगा सर नहीं आएगा कैंसिल आगा है टोटल करिए और आंसर निकालिए पांच लाख दो साथ एक आठ लाख आठ लाख चालिस अजार आठ लाख अच्छा एक चीस तो रहे गया है ना यह बार बार भूलने आले चीज़ है सबसे पहले कोश्टन पेपर मिलेने तो लिख लेता हूं यहां पर कर दो यह माई यह ले जाके यहां लिख रहा हूं ठीक है यह माई की लाइन है और सर एम आई निकाला था ना 25,000 मैंने अड़्जेस्मेंट करा है सिंपल सिंपल बताइए क्या रहे है टूटल आठ लाख एक अट्तर हजार इसका भी कुछ रहे ग एक ट्रेटर रहे गया उच्शा अपांट रहे गया है इसमें डेटर कितना निकाला था है इसात्तर निकाला था पक्का यहां 50 विख फिचैंतर लग रहा है है हां सुद्ध कर देते हैं कि चलो भाई थोड़ा साइजस्मेंट कि टोटल करिए कि क्या आ रहा है आठ लाग एकत्तर हाँ देख रहे हो कि क्या क्या चीज़े रह जाती है ने गुडविल लिखाई का है आगे बोल रहे हूं यहां गुडविल गुडविल सर कितने का है अब आ जाएगा चिंता मत्कुर अब आ जाएगा दो तीन चीज़े चूट गई है मेरे उपर तो यह रहता है कि हर बच्चों को समझाना है आपको समझ में आ जाए और आप सबसे पहले बताईए कि विशाल आपके ट्विल्थ में जो था छे दिन बचे हैं आपके पास सबसे पहले आप कैश फ्लो करिए फाइनल अकाउंट करिए जब यहो जाए लाइव क्लास कल सुभे 7 बजे भी रहेगी तो आप फाइनल अकाउंट करिएक है और कैश फ्लो करिए उसका अद लाइव क्लास झाल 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 हां जी वेरी गुड़ इवनिंग वाइस क्लियर है चेक कर लीजे एक पर फटा-फटा भी वाइस मैंने अभी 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 ओन किया है कि अधिपक ने साथ इसलिए साथ हैंड रिज किया हूंगा आज पर फेंश और डिबेंचर खतम करेंगे दस क्लासिस हो चुकी है वोल्डिंग की क्लियर है आपके बुक का कुश्चन है उठाते हैं और उसी को समझ के करते हैं फटा-फटा कि दिखाईगे कोश्चन कोश्टन दिखाईगे कौन साहे है हुँ कि अ कर दो में लेशना था आई कर दो बसे बसे डिंज कर बड़ weekend अबीजर क्वान जजब एंद स्टाइब एज मुटन जब एक रर भजब से एंद से एंद झाले हुआऻा है कि ऑलिवाम टुकितक तर्थिम्हन थारी और छिडिवारे को झानिक पिलिए कईक प्रफड़ मिसाल रखवर अवा के अवार्ण dripping और हम ही जालिए यछा यदिशन टेश हो फिर गो हो अवार सी हो पिलिए जानिक जाता हम माहस्ते हैं कि हाँ आगया मैसेज भी डाल दिया था मैंने आप लोगों के अड्मिट काट आ गया कि यूट्यूब पर डाला था मैंने कहां दिया सेंटर कि मुभारा को कि एक हपते की छुट्टी कोई दिक्कत नहीं है वैसे कि एक कुशन है आपके सामने भी विज्वल हो जाएगा कुशन हर किसी को विज्वल है एक बार बता दीजे मुझे और आपके एप्लिकेशन में एक और फीचर एड़न हो गया है जिससे काफे बच्चे कह रहे थे के सर लाइव क्लास में ना बफर होता है तो उसमें आपके सामने ना अपडेट करेंगे तो कंट्रूल का अप्शन आ गया है कि आप लाइव क्लास के क्वालिटी को भी कंट्रूल कर सकते हैं कि कितने जिस हिसाफ साफ का नेट है उस हिसाफ साफ चला सकते हैं एक मनाट पार अब बैल निश्ट तो इसका साइड में बना लें गया ना इधर वरकिंग नॉट कर लें चलिए कि देखते हैं सर कुश्चन में क्या है और क्या नई बाते कह रहा है और कैसे निखा लेगे आपको कुश्चन में एक आर लिमिटेड और एक एस लिमिटेड का बैलिंशिट गीवन है सिंपल आपके बुक का ही कुश्चन और इसमें कहता है कि यह हमारा होल्डिंग कंपनी है और यह सब्सीटरी मैं लिख लेता हूं पहले ताकि दिक्कत रखना हो कहता है कोटी दोनों में हैं अब एक बाढ़ देखेंगे के Cornματα आपका जो है अभी तक जितने भी कॉश्चन जितने ठीक किया तो प्रफेंच ओर नहीं रखा अब प्रफेंच ईंड़ अरके प rozp लिएबिलिटी और डिवेंचर भी दे रखा है वो तो यूजवली हमने देखा है पहले भी और एक पॉइंट इसके इंदर ध्यान से देखें तो कहता है कि इंक्लूद लिए झुटाँटेश में दस जायर रुपए का स्टॉक है जो पर्चेस किया था अर्राय्बस इसके सथाऊक में इनक्लूुडिट है दस हजार रुपए का तो जब सिस्टॉक इंक्लूडिट होता है तो यहां पर हुआ Richmond सब्सक्राइब निकाल लेंगे हम प्रिपेर कॉंसा डोलेट बैलेंशीट ऑन 31 मार्च अज्यूम एट एस लिमिटेड एगरी जनर्रेजर्ब एड एस लिमिटेड जनर्रेजर्ब और प्रॉफित और लॉस अकाउंट आफ्टर सब्सक्राइब इसके पास 25,000 रुपए और 10,000 रुपए का एक जनर्रेजर्ब है और एक प्रॉफित और लॉस है डिविडेंट बांटने के बाद सब्सक्राइब इसको इन्वेस्मेंट कितने का इंवेस्मेंट है 15,000 और यहां भी कितने हैं यानि यहां पे मैनेरिटी इंट्रस्ट इकूटी में तो नहीं है पूरा ही ले लिया इसने ठीक है न तो चलिए हम फटा-फट से करते हैं किस दिन कंपनी को एक्वाइर किया 31 मा इसने नहीं बताया मान लेते हैं फिस्सक्राइब कर लिया पहली तारिक कोई है मां जम सलीवारा कर लिए को यह दिकट निए है यह डेट है एक चार क्या दे रखा है कोश्चन में बताईए दो हजार उन्निस एंड होगा 31 तीन दो हजार मैंने बताया था जब कभी भी आपको कोश्चन में बताए ना कि एक्वाइर किस दिन किया जा रहा है तो आप क्या मान लेते हो कि हमने सुरू में खरीद लिया होगा साल के यही मानेंगे ना अजम्शन है यह क्योंकि कहता है प्रपेर कॉंसर्डोलिट बैलेंश इटी अच्छा देखो दे रखा है यह हमारी गलती है देखी नहीं थी हमने अब ऐसे अजम्शन भी वही रही है हमारे ठीक है ना तो सर एक चार को उन्निस को खरीदा था और इस दिन जिस दिन खरीदा गया था इस दिन कंपणी के पास क्या था रिजर्व और सर प्लस सर रिजर्व कितने का था इस दिन बताओ पच्छिस अजार और सर प्लस कितने का था दस अजार और इस दिन company के पास reserve है 40 और 25 इस दिन कितने का reserve है 40-25 company के पास reserve 40 और surplus 25 आप मुझे एक बात बताईए क्योंकि यहां से इसने जो भी कमाई करी होगी यहां से यहां तक वो जूड़के तो आया हो गई तो यह वाले profit क्या है सारे के सारे जो यहां धे रखे हैं यह profit पता है कौन से होगे प्री कुछ कुछ समझ में आने लग गया यह है प्री और यह कौन से है नहीं कह सकते पोस्ट प्री तो जुड़ा हुआ है न इसमें बैलेंशेट पोस्ट वाला तो हमें निकालना पड़ेगा पोस्ट वाला हमें देखेंगे कितना है कैसे पता चलेगा देखिए सर यहां पर जो है यहां पर टोटल प्रॉफिट हम पोस्ट निकाल लेते हैं जो उसने यहां से यहां तक कमाई किया है यहां से यहां तक जो कमाई किया हुआ है वो निकाल लेते हैं सर कितने अर्णिंग किया यहां से यहां तक वह देखते हैं टोटल प्रॉफिट था हमारा लास्ट में नजर आ रहा है चालिस और सर्प्लस था सर्प्लस कितने हैं पच्छिस तो सर यहां पर पुराना प्रॉफिट था इसमें पच्छिस और इसमें पुराना प्रॉफिट था मींस पंदरह हजार रुप्ए का जो है इस साल का प्रॉफिट है और सच içinde हमारा दोनों पंद्रह पंद्रह हजार रुपए हैं यह जो 15 पंद्रह हजार रुपए है सर इसको आप कह सक्ती हो ये क्या है पोस्ट पहले तो इस बात को समझिए ठेक है इसको क्या कहेंगे पोस्ट कहेंगे माइनरिटी इंटरस्ट निकालने का जंजटी नहीं असार इस कोशन में क्योंकि सारा इस्टेक खरीद लिए हमने यहां पर में मुद्दा है अब दूसरी बात यहां पर सिर्फ इसने क्या खरीदा इसने एकविटी चलिए हम नेक्स पेज़ पे चलते हैं कुछ वरकिंग नूट कर लेते हैं अभी मोटा मोटा अंदाजा लग गया असर प्री यह पूरा हमारा एक टाइम लाइन है हमारा प्री का प्रॉफिट है और यहां से यहां तक जो अर्न किया वह कौन सा प्रॉफिट हो जाएगा पोस्ट का तो सर्फ प्रॉफिट कितना है पंदरा हजार रुपे सर प्लस और पंदरा हजार रुपे ही क्या है रिजर्व है और सर प्री का क्या था हमारा सर प्लस मताईए 25 और रिजर्व 10 इसका मतलब मुझे फ्री फंड में बिना कुछ ही काम के 25 और 10 35,000 और उसका मैंने एकुटी शियर भी खरीदा सर एकुटी शियर कितने का खरीदा कुश्चन में देखिए सर एकुटी शियर 15,000 नमबर थे बट उसके लिए मैंने दिया दो लाग तो दो लाग की रुपए यह पेमिंट किया मैंने और यहां रुख जाओ उसका एकुटी था डेड़ लाग का एकुटी डेड़ लाग इसका मतलब अल्टीमेटली मेरे पॉकेट में जो आया ना मेरे हिस्से में एक लाग पिच्च्छा से जिसके बदले मैंने इन्वेस्मेंट या पेड कर दिया मैंने कितने का तो सर यहां पर बैलेंसिंग फिगर क्या आ गया गुट्विल आ गया हमारा 15,000 पहले तो यह देख लिजी आप समझ मैं गुट्विल क्या गया हमारा 15,000 अब MI की बात कर लेते हैं सर माईनेड़िटि इंट्रस्ट वालों के पास आप देखेंगे ना तो क्या है सिर्फ और सिर्फ प्रफेंशियर है और कुछ नहीं है और इंट्रेस्ट के पास इसी दिन से प्रफेंशियर है इसी धिन से हैं तो इसका मतलब जो प्रफेंश को डिविडेंट दे ना दे देना पड़ेगा डिविडेंट का रूल होता है कि अगर आपने पहले डिविडेंट नहीं दिया है तो माइनरेटी इंटरस्ट हो चाहे होल्डिंग सबसीटरी कोई भी कैलकुलेशन पहले आप डिविडेंट को मा यानि उसको दिविडेंट मिलना ही है कुशन में कहता है कि हमने डिविडेंट आप ग्लद मतलब शब्संबी भूल अलुडडी-विडेंट उप्रणी एक लाकका यानि 13000 Vikas खाए के पास प्रफूरइंट टौह पहले से रटीन परसेंट वह कितने का है एक लाख का प्लस प्रफिरेंज डिविडेंट प्षू का ही पार्ट कर दाएगा तो यानि माई आगे हमारा तेरा हजार और जो तेरा हजार रुपय का पेमिंट होगा वो होगा हमारा इस वाले प्रॉफिट में से यानि मेरा जो प्रॉफिट बचेगा वो बचेगा सिर्फ तो पूस्ट क्योंकि सब दिवेंचर जो डिविडेंट दे रहें कब दे रहें खरीदने के बाद तो खरीदने के बाद जब कमपनी बिक चुकिए तो किसकी बनती है डिविडेंट देना होल्डिंग की और यह जो पॉस्ट वाला वो सारा अधिकार किसका है अगर पॉस्ट वाला पार्ट होता जिसके दो पार्ट हो जाते मानेरेटे इंटरस वह तब तो दो हिस्से में बढ़ता है अधर्वाइस यहां पर किसका हो जाएगा सब का हिस्सा हो जाएगा तो आप ध्यान दीजिए अभी हम एड़ भी करेंगे तो सबसे पहले आप चेक कर गए हम पर क्या करना है जब भी प्रफेंश होगा तो इसी तरीके से करना है अब अन्रिलाइस प्रॉफिट की हम बात कर लेते हैं अपर अन्रिलाइस प्रॉफिट सर अन्रिलाइस प्रॉफिट की बात क्या कर रही है कुश्चन में कह रहा है अन्रिलाइस प्रॉफिट के अ और एस जो की सब्सीडरी है किसने किसको बेचा कहता है कि include 10,000 stock in trade from R Limited और R Limited से खरीदा गया और R क्या है holding तो कहता है include 10,000 stock in trade purchase from R Limited तो R Limited के अंदर purchase किया गया है तो R Limited के books of account में purchase किया गया है तो उसके अंदर दिखा रहेता है, तो सिंपल सी बात है, कहता है कि मैं दुबार रिपीड कर रहा हूँ, 10,000 stock in trade purchase from, मतलब क्या हुआ sir, 10,000 का purchase कि आ ripe limited, तो किसने खरीदा होगा? S ने इससे खरीदा होगा, यानि इसके जो भी stock है, उसके अंदर 10,000 रुपे का वो माल जुड़ा हुआ है जो कि इससे खरीदा हुआ है लास्ट में कहता है ये कि जो भी समान बेचा जाएगा रिस्पेक्टव 31 मार्च आर लिमिटेट सेल जो आर लिमिटेट है वो जब भी गुड्स बेचता था हिपूआ कितने का समान बेचा कि दसफिद सुल यह तो 10,000 रुप सेलिंग हो गया यह कहता है मैं कितना 25 पर द्शॉस पर संट किस पर कमाता हूं यह यह बदा है यह आपको कोन-कोन से टौपिक में बताया है नहीं बताया नहीं बताया था कि टीवल बताया था पच्चिस जब भी फिर समझ में नहीं आता तो फॉर्मुला होता है इस इकल टू कॉस्ट प्लस एजी पी सर सेल्स पता है हमें दस हजार, cost नहीं पता x, gp, xy, 4 और x की value find करना, आप कहा जाएगा? आठ हजार, x का value क्या जाएगा? आठ हजार, यानि profit कितना है? दो हजार, तो unrealized profit की अगर मैं बात करूं तो दो हजार, कहां कहां से minus होगा सर्फ दो जगह से, एक तो stock में से तो holding के profit में जुड़ा होगा, तो holding के profit में से भी क्या करेंगे? इसको minus कर देंगा. चलिए फटा-फट balance sheet बना लेते हैं. मैं यहां roughly balance sheet बना रहा हूँ. देखिए, share capital कितने रहने वाला है? चार लाग? प्रेफरेंग share capital, रहेगा नहीं रहेगा? नहीं रहेगा. इसकी जगह बदल देता हूँ, मैं MI से. इसकी जगह मैं बदल देता हूँ, MI से. एक लाग? तेरा हजार. आप उसे balance sheet जब check करेंगे, आपके सामने होगा, आप देख सकते हैं. reserve and surplus के लिए note की जुरत पड़ेगी. यहां पे मैं कर रहा हूँ, reserve and surplus का note. सर, मेरा general reserve, मेरा general reserve 50. और मैंने कमाया कितना था general reserve? बताइए. सबसीडरी का GR क्या निगला था? पंदरा. टोटल हो गया? 65. इसके पास surplus मेरा वाला? 30. और सबसीडरी से surplus? 15 था लेकिन 13 डिविडेंट दे दिया तो कितने बचे? 2. माइनस unrealized profit? 2. तो यह कितने हो गया? 30. तो टोटल के मामले में देखा जाए तो 30. और 95. चेक कर यह है, इसका 95 आ रहे नहीं आ रहे हैं. सुझ में आए कैसे आए है? ठीक है? आगे देखते हैं से डिवेंचर था नहीं, तो डिवेंचर तो एसटीज आ जाएगा, डिवेंचर की तो बात ही नहीं कर रहे है अभी. प्रेडिटर की बात करते हैं, क्रेडिटर भी अजेटीज आ जाएगा, दो लाग, तीन लाग, चार लाग, पांच लाग, पांच हजार. क्रेडिटर की हम बात-बात करें प्लांट पी-पी सेवन पॉट्टी नोन करेंट इंवेस्मेंट खतम हो जाएगा हमारा ये इसके जगह पर मैं लिख रहा हूं गुडविल सर गुडविल कितना आया था पंदरह आजाएगा इसके बाद हमारा आ जाएगा स्टाक में इंक्लूट था तो तीन दो पांस साथ होगा लेकिन मैं लिखूंगा पांच लाग पांस साथ है ना लेकिन इसमें दो हजार माइनस भी होगा तो 558 अब आप टोटल कर लीजे इसको कर लीजे टोटल के हाथ हैं अभी डाउट ले लेते हैं कुछ बच्चे पूछ भी रहते हैं चली कॉस्ट बता दिया सा सुमित ने और आगे भी ये तेरा लाग तेरा हजार तेरा लाग कोई दिकत दोनों से मान अच्छिए दिकत कर लो ठीक है समझ में आ गया तो ये था हमारा प्रिफरेंशियर से रिलेटेड गुश्चन जो की आ सकता है आपके एक्जाम में इसके बाद है एक सिंपल डिबेंचर वाला पहले इसको देख लीजिए आपका किसी का डाउट है तो बताईए एक कुश्चन आपको दिया जाए करने के लिए पहले अगला कुश्चन देखते हैं कौन सा है झाल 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 कि अगर यह अगर दाउट है तो बताइए मैं डाउट लूगा फिर आप सभी को मैंने वोइस नोट भी भेजा था है कि रीकंस्रक्शन कर लें और रीकंस्रक्शन बहुत इजी चप्टर है और वो सेवन मार्क्स के सेवन नी फिफ्टीन मार्क्स का आएगा आपके एक्जाम में तो अगर उसमें डाउट है तो बताइए नहीं तो वीडियो देखने के बाद फिर तो रह जाएगा ना फिर वह तो डन कर लिया है आपका थोड़ा क्लास का सेड्यूल भी जो उपर नीचे और था मैं बता रहता हूं जो मेरी में क्लास चल रही थी फाइनल यह वाली बच्चों कि उनकी मैंने स्टॉप कर दिया तो साम को साथ बजे रेगुलर रहेगा रेगुलर साम को साथ साथ बजे है क्लास साम को रेगुलर और जो दिन वाली क्लास में एक्स्ट्रा रिकॉर्ड करूँगा मैं एक घंटे पहले नोटिफिकेशन दे दूँगा क्योंकि मुझे इसलिए बच जल्दी ख़तम कराना है वैदर आप लाइफ अटेंड कर लो और जिसका पास पड़ता तो वह पॉसिबल नहीं है कि मैं आपको बताओं और उस टाइम पर हो जाए क्योंकि मैं सब्सक्राइब देखूंगा और उसके अकॉर्डिंग रहेगा हमारा ठीक है ना तो इसी वज़े से मैं साथ बजे मैं फिक्स कर रहा हूं आप लोगों का टाइम साथ से साड़े आठ हो जाए नौ हो जाए कोई दिकत नहीं है अब बात रहे दिन का टाइमिंग दिन का टाइमिंग एक घंटे पहले नोटिफिकेशन में दे दूंगा और नोटिफिकेशन को होगे तो आपको सब्साइब क्लाइस है और दिन में भी मैं एक टॉपिक करवा इसका मिक्त और दिन में जो भी टाइम मिंट्म सकता है कि कल मिले हमारा तो तो दिन में जो भी टाइम मिलेगा मैं एक टॉपिक रिकॉर्ड कर लूँगा वह रिकॉर्डिंग आपको बता दूँगा या तो मैं लिकुडिशन स्टार्ट कर दूँगा एड्मिट कार्ड आप सभी का आगया है रेगुलर वालों का तो एड्मिट कार्ड का कोई इंपॉर्टेंस मतलब के मतलब कॉलेज में ही होगा एड्मिशन एक्जाम लेकिन जो कॉर्रस्पोंडेंस वाले बच्चे उनका सेंटर दूर पड़ा हो वो जाकर पहले देख ले हैं इसका रिकंसरक्षन हाँ दिखाई ए लिए लिट्रेशन फिफ तर गहां है तो बुक अलगए लग होगी ना आए इसमें क्या पॉइंट डाउट में था तो इसमें दिक्कत क्या ही बताओ इस सिक्स में क्यापटर डिजब तो क्रेडिटी होता है मिसा एक उन बताते हैं तो बागी का टॉपिक मैं कल कर आता हूं लाइव वाले बच्चों का अगर आपका उसमें डाउट है रीकंस्ट्रक्शन में तो आप मुझे वाट्सप कर दीजिए और जो भी इंफेक्ट डाउट होता है एक टॉपिक का जैसे होता है कुछ बच्चे बीच-बीच में एक पॉइंट भीजने तो वह दिक्कत है कि ठीक है ठीक है सुमेथ डन आपका डाउट मैंने लिखा हुआ है कल मैं डेफिनिटली आपका डाउट रिकॉर्ड करके मैं आपको दे दूआ यह मैं पहले बता दू नंबर आफ शेयर निकलना ना प्रफेंशेयर आप वह निकल के दे दूआ है कि हो जाएगा आपका टेंशन मतलो आप इस पर फोकस रखो और अगर आपने रिकंस्ट्रक्शन खतम कर लिया है इसके बाद आप पूछोगे सर कौन सा टॉपिक खतम करें तो आप सबसे पहले सबसे रिकंस्ट्रक्शन के बाद फाइनल अकौट चाहे इनोंने कर र California वह रिवीजन खत् grazing करख एक क्योंकि अब तो रिवीजन के हैं आप लोग का संड़े हैं कि फाइनल अकाउंट में दीपक मुझे भेजो क्या डाउट है अट्जेस्मेंट के एंट्री करके और प्लीज वॉइस सुमिथ होल्डिंग के कोश्चन हो अलड़ी डाले हुए और कोई से टॉपिक के चाहिए तो बता दो मुझे मैं उसके बेज दूँगा बेज दिया भी मैं चेक कर लेता हूं थोड़ी दिर में एक क्लास के बाद और टॉपिक तो कुछ कोश्चन मैं डालूंगा एप्लिकेशन पर लेकिन वह डाउनलेडेबल नहीं होगा आप उसमें से प्रैक्टिस कर सकते हों ठीक है ना मैं आज डाल दूँगा वह ओके चीक है गुर जाल दूँगा प्रिवड़ी तलक बाद मैं एंदिए चीक है गगार जगए प्रैक्टिस से प्रच्छन मैं डाल दूँ़ी दूटर एंगा जड़ी दिस एना फिस राविवे नहीं होगा एंप कि चेक माइक कॉंट पूंट चलिए ध्यान दिजिए बोड पे टॉपिक है इसका कुश्चन किस तरीके सा आ सकता है जैसे कॉमन डेट का किया हुए ना से वैसे रहेगा एक बैलेंशीट आपके सामने बना देता हूं और उसी बैलेंशीट के अकॉर्डिंग होगा है ठीक है तो सर डिवेंचर डिवेंचर में क्या है देखिए है मैं पुरानी बैलेंशीट बना लूँ जल्दी समझ में आ जाएगा यह नहीं बना ले नहीं बना लेगा भाई साब इसमें तो कलर ही नहीं आ रहा मैं बस वही आइटम यहां डालूँगा जो मुझे कराना है बस क्यूंकि ज्यादा सारी चीज़े तो आपको पता ही यह कॉंसोल कैसे होता है क्या है कि यह माल लेते हैं एच लिमेटेड यह माल लेते हैं एच लिमेटेड दो कंपनी हो गई अपने पास पर्टिकुलर ठीक है पहला पॉइंट आता है हमारा एक्विटी शेयर कैपिटल मैं पूरा फॉर्मेटिंग नहीं कर रहा है सिर्फ मोटी मोटी बाते लिख देता हूं यहां लिख दिया मैंने शेयर कैपिटल एक लाक और पचास हजार सपोस करों और नंबर दो मैंने कोई भी ऐसे ही ले रहा हूं में एक्जांपल नंबर थी लिख दिया करेंट लाइबिटी करेंट लाइबिटी कितने का करेंट लाइबिटी में है आउटस्टेंडिंग इंट्रस्ट पांच हजार और पांच हजार से ज्यादा करना पड़ेगा 10% ले दो 10% है न तो सारे आउटसंट्रिंग करते हैं कितना कितना पताओ तीस अजार और चालिस अजार लो जी यह बैलेंशिट तो होगे कंप्लीट ठीक है अब एसेट में आ जाते हैं ठीक है दोनों के डिवेंचर एसेट में लिख दिया मैंने फिक्स एसेट छोड़ते हैं इन्वेस्मेंट लिख देते हैं कि कि एकवेटी शेयर कैपितल सपोस्वाव जो यिए का सीच लिमेंटिड के पास पूरए 5000 फुली ओकीपाए ख़दम अब कहता है इन्वेस्मेंट ah Cuando टेबेंचर इन्वेस्मेंट ऑफ टेवेंचर ओफ एच लिमिटेड सर एच लिमिटेड के डिविंचर इसने खरीद रखे हैं सत्तर हजार सपोस करो और कहता है इन्वेस्मेंट अफ एच लिमिटेड सर पचास हजार यानी इससे क्या समझ में आया दोनों के अंदर दोनों ने एक दूसरे के डिविंचर को होल्ड किया हुआ है ठीक है अच्छा उपर और यह कोई बात नहीं ले जाते हैं इसको पर ले जाते हैं कि इस और यहां पर लिख देते हैं करेंट एसेट करेंट एसेट्स 20,000-60,000 बस सर बैलेंश इट कोई मिलान की बच्चा कोशिस ना करें बैलेंश इट मिलेगा है नहीं क्योंकि सारी डिटेल मैंने दिया नहीं है अब इसका ट्रीटमेंट क्या है मेंली ट्रीटमेंट किसका हम सीख रहे हैं कि और तो डिबेंशे में होता क्या है देखो जब कभी डिबेंशर पर अजर्चस्मेंट की बात आएंगी तो दो चीजह होगा एक तो डिबेंशर एक रही को स्था यॉँल्ड करता है वो लैस हो जाएगा दूसरा इसके इंट्रस का भी त्रीटमेंट करना होगा इंट्रस्ट भी लेस हो जाता है सर सर इंट्रस्ट कहां से लेस होगा दो जगह से होगा सर लेस एक होगा कहां से करेंट लाइबलिटी से और एक होगा हमारा करेंट एसिट से और लेस कहां से होगा डिबेंचर यह तो होगया इंटरस्ट और यह मैं बात करया हूं डिवेंचर सर दोनों में से less हो जाएगा एच से से वह जाएगा और है लिमिटेट में से भी हो जाएगा चलिए कैसे सर एक बर कर करके दिखाईए यह देखते हैं मैं एक काम करता हूँ एक कॉंसल बैलीन शेट यहीं बना कर दिखाता हु झोटा सा टॉपिक है झाटर आपके भूक का कोशंक यह ना-प्रोक है और मैं कॉंसल बैलिन को यह यह मेरा ओंसल बैलिन शीट ठीक है इसके अंदर नोट बात करते हैं डिवेंचर की डिवेंचर के लिए नोट नमबर वन सबसे पहले डिवेंचर हम लिख लेते हैं किसका है एच का लिमिट कितना है आप देखिए यह क्या कहता है कि सता हजार रुपए का डिवेंचर होल्ड करा हुआ है किसने एस लिमिटेड के डिवेंचर को एच ने होल्ड किया हुआ है तो जब यह कमपनी एच की ही हो जानी है तो तो एच अगर इसकी डिमेंचर को खरीद भी लेता है तो कोई बेनिफिट है नहीं तो यह क्या करेगा अपने मेंसे डिमेंचर को माइनस कर देगा कितने 70 बोलेगा यार अब यह मेरी इंवेस्मेंट नहीं रही सेम ऐसे एस लिमेंटेट ने भी खरीद रखा है पचास किसका तो एस लिमेंटेट बोलता है मैंने बाहर वालों को डिमेंचर इशू किया हुआ है बाहर वालों को और बाहर वालों कौन पता चला यह तो घर वाला ही निकला ठीक है ना यह तो इंटरल ही निकला वो लेगा या डिवेंचर आजाएगा पांच लाख असी अजार यह देखिए पहला शेर कैपिटल को तो मैं करी नहीं रामेन यह करना है अब बात आगए इंट्रस्ट की अगर यह डिवेंचर कैंसिल हो गए दोनों तो इससे होने वाला इंट्रस्ट भी तो मेरा अब नहीं रहेगा है कि ने तो सर इसके उपर का इंटरस्ट कितना होगा तो सर सतर हजार रुपए का इंटरस्ट होगा दस परसंट के हिसाब से यानि साथ हजार और दूसरे की बात करें तो पचास हजार रुपए का इंटरस्ट होगा दस परसंट के हिसाब से कितने 5000 तो हमारा ये इंट्रस्ट भी माइनस होगा यहां पर 35 जो दिख रहा है न वो 35 नहीं होगा इसके इंट्रस्ट में से क्यूंकि इसका डिबेंचर डिबेंचर नहीं रहा इसका डिबेंचर कितने से माइनस होगे 70 से तो यहां से इंट्रस्ट कितना माइनस हो जाएगा अंदरइसका अदेखते हैं ji है करेंट्स लिए लीकल है कि अब दोनों राइह जुडने वाला है अब कर्रेंट लाइव लिटी इसका है चाली सम मैइनस करें इसमें से माइनस होगा क्योंकि इसका जो है सत्तर हजार माइनस हो रहा है तो इसमें से कितना माइनस हो जाएगा कैंसल जो होने वाला है वो माइनस हो जाएगा साथ हजार और इसमें से कितना माइनस हो जाएगा जो कि हमारे debenture पे था on debenture पे 5,000 तो सर, यह बचेगा हमारा यह बचेगा हमारा 23,000 और यह बचेगा हमारा 45,000 तो 35 यह बचेगा 35, टोटल हो गया हमारा 50 यह दो अब बात करते हैं सर यह चीज़े अगर देखा जाए तो अब जो नए console balance sheet होगा तो ना तो यह आएगा यहाँ पे और ना ही यह आएगा यहाँ पे दोनों side cancel हो गया assets भी माइनस liability भी माइनस equal लेकिन यहाँ पर देखो तो सिर्फ liability माइनस किया assets को तो किया नहीं तो current assets के अंदर क्योंकि जब इसने investment खरीदा होगा सत्तर हजार का सोच रहा होगा है मेरे को ब्यास तो मिल जाएगा सोच रहा होगा कि ब्याज मिल जाएगा तो उसने कहां लिख दिया होगा current assets में same as limited भी सोच रहा होगा यार पचास अजार मुझे interest को मिला नहीं है मिल जाएगा उसने भी कहां लिख दिया होगा current assets में तो इसका मतलब जो यह current assets है कितना था बीस अजार और था कितना बीस अजार तो टोटल है तो इसमें से तो हमें कुछ पैसे मिलने वाले हैं नहीं सर कितने नहीं मिलेंगे 20 में से कितने नहीं मिलेंगे 7 और 60 में से कितने नहीं मिलेंगे 5 तो इसका मतलब यह आ जाएगा हमारा 13 और यह आ जाएगा हमारा 55,000 तो total कितने हो जाएगे यह total 860 होगा तो आप देखिएगा इस side से भी मैंने हाला की 12 minus किया है और यहां से भी 12 माइनस किया है और दोनों तो डिबेंचर का जब कभी भी आएगा ना तो इसी तरीके से आपको इसका ट्रीटमेंट करना होगा बताए कोई डाउट आपके पास बुक में कुश्चन है मैच कर लिजिए फटाफट बुक में कुश्चन नंबर कौन सा है इसी जो ड्रीटमेंट मैंने कराए फीत तो पता ही है कैसे करेंगा प्री फोस्ट यह तों बहुत दिनों से करते हैं चीनि जो मैंने समझह थे मैच वाटसब करें टेलिग्राम किया है वाटसब किया चलो कि एक तो मेरे फोन में से सारे नंबर इधर उदर हो गया ना तो बड़ी दिक्कत हो गया है कि देखिया आपके बुक में होगा कुश्चन कि जिसके पास बुक के अंदर नहीं है कि मैं अभी दिखा देता हूं आपको कि जिनके पास बुक में नहीं है उसको भी दिखा दिया जाता है काजल वर्थ नहीं पेज पर पहले देखिये फटा फट समझ में आना चाहिए आपको यह कहां से कर रहा हूं यह था हमारा एक कुश्चन और फटा फट मुझे इसका जवाब दे दीजिए आप मैं यहीं पर साइड में बनाऊँगा बैलेंशीट आप देखने कितनी फास्ट कैलकुलेशन करते हैं और यह है इसका पार्ट इस पार्ट का नहीं सिर्फ मुझे डिवेंचर का पार्ट ज सर यह रहा कॉश्चन कि चलिए यह रहा कॉश्चन विज्वल होगा आपको अब टीक है चलिए वर्किंग नोट कर दूँ इसका सबसे पहले हम किसकी हम सरिफ देखो क्या कहता है कुश्चन में जो बाकि कहता है कहता है क्याता है प्रफिट जो है वह सेम कमा रहा है प्रॉफिट शो इस डेट पे है तो यह प्री हो गया लॉस लॉस वाला आपको बता आज समय क्ला्का है तो ट्रीट्मेंट करना है इसकी टेंशन नहीं आप देखिए जो डीङरे यहाँ और क्ला-एक है और एक है S Limited, Sajlt का Debenture और S Limited का Debenture एक लाद अब देखते हैं यहाँ पही किसने किसका investment होलड कर रखा है दीको Debenture की बास कर रहे है केयता है इसने होल रखा है 50 और इसने होल्ड कर रखा है तो यहाँ से माइनस कर देते हैं less जो common है 50 और यहाँ से कर देते है less यह आगे हमारा 40,000 क्लियर कोई दिक्कत अब आ जाते हैं इंट्रस्ट की बात करते हैं सर फिचले कोशन में तो में निकाल सकता है तो रेत धाल लोगे या तो रेट निकाल लो क्या रहा है हमारा अगर हम इत रेट की बात करें तो रेट कैसे निकलता किसी का भी फॉर्मुला देखिये होता है हमारा इंट्रस्ट डिवाइडिड वाइडिवेंचर इंटू में हंड्रेड कोई फॉर्मूला नीं है मैंने बना दिया वस्यों तो सर कैसे निकले का तीस अजार डिवाइड़ वाई दो लाग इंटू पर हंट्रेड क्या रेट आया कि पंद्रा परसेंट आ गया कि सर दूसरे का भी निकाल लेते हैं ऐसे दूसरे का क्या है सर फंद्रा हजार डिवाइड़ एक लाग इंटू में सौ दोनों का रेट अलग-अलग हो सकता है है औा साथ हजार परेच vibrant जब आप निकालोगे 15 दिया सो और 60,000 पर 9,000, इसका मतलब सर इंट्रस्ट में से 9,000, इसमें से माइनस हो जाएगा कितना, पिछ, 700 और इसमें से माइनस हो जाएगा 9,000, तो अगर मैं बात करता हुं, इंट्रस्ट की तो इंट्रस्ट एक तो है एच लिमिटेड और इंट्रस्ट एक है एस लिमिटेड सर एच लिमिटेड में पहले से था कितने का 30,000 का और एस लिमिटेड में पहले से कितने का है 15,000 का सर यहां से कितना माइनस किया जाएगा पिछेतर सो और यहां से कितना माइनस किया जाएगा नो हजार मैं रफली कर रहा हूं तो यह बचेगा छे और यह कितना बच जाएगा बाइस पान्स्यच तो टोटल 28000 पान्सु रुपै आप इंट्रस्त देखिए चेक करई करिए अपने बैलंस यह यह अद्टाइस हजार。 अव अगलाइफिक्ट कहां पढ़ने वाला यह इसका क्रिंट एसेप्ट औरट यह रखना यह कि आप सिंपल कर सकते डहाई लाक में से माइनस करेंगे कि तोटल 200K डहाई लाक म deze मामानिस कर दिए तो कितने बचेंगे दो लाग तेटीस यह पो टृटूर्यारव неп कि unterwegs बाकि प्री पोस्ट वाले में तो कोई जंजट है ने सर रीकंस्ट्रक्शन का एक कोशन करवा दो जो फोर समेस्टर वाले पेपर में जो आया था ओके विशाल वो कोशन मैं कराऊंगा और उसका अर्जेस्मेंट मैं करवा चुका हूँ और किसमें करवा है वो मैं रिकार्ड करूंगा कल जो भी टाइम मिलेगा आपको अपडेट मिल जाएगा उसमें पहले बताइए कोई दिक्कत हो गया डिवेंचर खतम डिवेंचर के आगे क्या है कॉंटेंजेंट लाइबिटी मैंने लिस्ट बना लिया था इसलिए मुझे पता था कॉंटेंजेंजेंग लिवलीटी कल खतम प्रफिट रिवेलिश्हन भी कल खतम् ни इसको मैरे मैं मैंने नहीं करेंगे माझाट चील्वेंडिन सुर्फ के आछ रखेंगे तो बेसिकली मेरा सिंपल सा कहने का मतलब है कि कॉंटेंजेंट लाइबलिटी केस में जब आपस में बी यार बीपी देते हैं तो उसका क्या ट्रीटमेंट होता है बस आप इतना समझ यह पहले उसके बाद हमें कुश्चन देखेंगे कुश्चन से हमें क्लियरली समझ में आ हाँ शायद लाइव तो आ गए चलो ठीक है एक कुश्चन आपके बुक का 13 हर किसी को वीजूल है बता दीजिए वीजूल है बता दीजिए तो हम इसको चलिए कुश्चन विजूल है पढ़ते हैं और कह सकते हैं एक तरीके से इंपॉर्टेंट कोश्चन भी है आज सारा आज चेप्टर यह खतम करेंगे हम पूरा का पूरा चाहे जितना भी टाइम लगे आज हम इस चेप्टर को खतम कर लेंगे इधर साइड में बना लेते हैं ताकि मैं कॉंसोल बैलेंच शीट रफली बना पाऊ आप लोग के लिए ठीक है ना रफली फेरली तो आप कर लेंगे ना कुश्चन में क्या कहता है देखिए सर कुश्चन में क्या कहता है कि एच लिमिटेड एक्वाइर एच लिमिटेड एक जनवरी दो हजार बीस यानि अगेन हमें टाइम लाइन लेना पड़ेगा सर हमारे पास यह टाइम लाइन है और इस टाइम लाइन की बात करें तो टाइम लाइन हमारा 31 मार्च बीस है 31 मार्च बीस के हिसाब से देखा जाए तो यह वाला जो डेट रहेगा और एक यह डेट रहेगा यह रहेगा हमारा 14 2019 और एंड होगा हमारा 31 तीन दो हजार बीस ठी यहाँ पे देखा जाए तो यह साल का शुरुआत है और यह साल का एंड है. कुश्चन के इसाब से. इसको जो खरीदा गया है वो एक जनवरी 2020 में खरीदा गया है. मतलब कुश्चन कहता है कि कहीं यहाँ पे एक जनवरी, एक जनवरी एक जनवरी एक एक दो हजार बीस में खरीद लिया गया है एक जनवरी दो हजार बीस में खरीद लिया गया है ठीक है न? सर जब एक जनवरी दो हजार बीस में खरीदा गया है तो इसका मतलब जो यहां से यहां तक का अर्निंग रहेगा वो प्री होगा और यहां से यहां तक अरुरिंग पोस्ट होगा यह वाला जो profit होगा हमारा जो यहां से यहां तक होगा देखें सेंपल और इस चप्टर को तो बिल्कुल भी छोड़के नहीं जाना कहता है के कैसा लिमिटेट इसू all bills payable ना यहां पर यह जो 20 जार आयिस लिमिटेट के बिल्स पैवल है यह इसू किये हुए हैं H Limited बिल्स रिसिवेवल लिमिटेट का और बिल्स रिसिवेवल S का बारह कहता है कि इसने तो इसको बीस हजार के बीपी दे रखे हैं लेकिन जो H Limited के बैलेंश शीट में जो बियार है ना तो सर इसके बैलेंश सीट में बियार देख रहे हो यह, यहाँ पे 30,000 शो हो रहा है, यहाँ पे शो हो रहा है 30,000, इसका कहने का मतलब है सर जो यह 30,000 रुपे है ना आपका, इसने दिये इसको 20, इसने इसको दिये 20, और 20 देने के बाद इसके पास कितना और शो, तो जरूरी थोड़ी है कि H Limited सिर्फ इसी से BP सकता ही है, तो हम मान लेता है कि इसने क्या करा होगा BP कुछ बाहर वालों का, लेकिन क्या कहता है, सर इसके अंदर भी पता है क्या करा, बोलता है कि 12,000 भाई तेरे हैं, यह कहता है कि 12,000 एस तेरे हैं, जबकि S बोल रहा है, मैंने तुझे दिये 20,000, और यह कह रहा है, तेर से ही 20 मिले होंगे 8000 रुपए का डिसकाउंट करा लिया होगा यानि 8000 रुपए का बीयार किसके पास है बैंग के पास है तो जब कभी भी बीयार डिसकाउंट होता है तो वह contingent liability होता है चलिए यहां तक देखेंगे आगे मैं करूँगा तो समझ में आएगा आगे क्या कहता है बिल्स रिसीविव बारह हजार पर संड्री डेटर एस लिमिटेड इंक्लूट 10,000 वाइंग बाइच लिमिटेड कॉमन डेट संड्री डेटर है तो दोनों साइड से माइनस हो जाएगा इसका इस टॉक अफ एच लिमिटेड इंक्लूट गूट्स ऑफ रुपीस 15,000 पर्चेस फ्रॉम एस लिमिटेड अन्रिलाइस प्रॉफिट की बात कर रहा है विच लेटर दा कंपनी हैस चार्ज प्रॉफिट 25 परसेंट यह सब देख रखा है कहता है कॉंटेंजेंट लाइबिटी हमारा पक्चिस का है सर अगर कउंटेंजेंट लाइबिटी 25 का है ना तो 25 का इस लेडिक ते कौन सा होगा सर 25 में एक वो भी यहार है जो हमारा क्वंटेंजेंट लाइबिटी होता क्याह सम्पल सी बात है अगर हमने बी यार को डिस्काउंट करा लिया है अगर हमने बी आर को डिसकाउंट करा लिया है इसका मतलब हमने आठ हजार का बी आर डिसकाउंट करा लिया है जब आठ हजार का बी आर मैंने डिसकाउंट कराया तो आठ हजार रुपे मुझे तो कैश मिल गए holding को तो cash मिल गए लेकिन holding company को कभी भी ये 8000 banker को देना पड़ सकता है कब देना पड़ सकता है banker को जहां S Limited ने मना करा bank को कि भाई bank मैं तुझे ये 8000 नहीं दूँआ तो bank किसके पास भाग किया जाएगा S Limited के पास बोलेगा निकाल मेरे 8000 रुपए तो इसको देने पड़ सकते हैं तो जब कभी भी bill discount होता है वो contingent liability में consider किया जाता है तो sir जो ये 25000 रुपए आपको contingent liability दिख रहा है ना इसमें 8000 रुपए तो वो वाले included होंगे जो कि यहां पे हैं और बाकी के 17000 किसके होंगे outsider का holding और subsidiary का जब balance sheet consolidate करते हैं तो बाहर वाले का contingent liability होता है वो as it is footnote में आ जाता है और अंदर वाले का जो contingent liability होता है उसे वहां से हटा दिया जाता है अभी हम question करेंगे तो देखेंगे पहले हम pre post का profit भी निकाल ले ठीक है sir यहां pre post की बात करते है यहां पर question में कहीं भी profit की discussion नहीं की गई है sir इसके पास देखा जाए तो पहले से क्या था ध्यान दीजिएगा कहता है जी general reserve जो है न हमारे पास पहले से कितने का है 51,000 का मतलब इस date पे पहले से कुछ चीजे है क्या क्या है इस date पे general reserve और sir हमारा यहां से लेके यहा तक यह माना जाएगा 19 और 20 तो question में कहता है 1-4-19 का तो 24,000 का profit है तो sir इसी date का इसी date का क्या होगा हमारा अगर ध्यान से देखें तो इसी date का हमारा ये तो है हमारा यहां से यहां तक का और इसी date का हमारे पास एक क्या दे रखा है profit भी दे रखा है surplus सर इस date का general reserve कितने का था 51 और इस date का 14 पे कितने का था 24 और सर यहां से यहां तक का यानि पूरा का पूरा area यह वाला जो area है यहां तक का आपको देता है examiner के हम profit बता रहें देखो यह लिख रखा है ना 19-20 तो यह 19-20 ही तो है सर तो 19-20 का कितना है हमारा 80-84,000 समझ मैं तो सर 84,000 को ना तो मैं pre बोल सकता हूं ना post बोल सकता हूं क्यूंकि company को खरीदा गया इस date पे तो इस 84,000 में से कुछ हिस्सा इस 84,000 में से अगर count करें तो यह होता है हमारा 9 month 9 month again किस में चला जाएगा pre में और जो 3 month है वो again चला जाएगा किस में post के अंदर तो 84,000 को भी दो में बाटना पड़ेगा और जो हमारे सामने जो यह गीवन है ना सर जो हमारे सामने यह गीवन है तो यह कौन सा है यह तो सारा का सारा सर कौन सा है बताओ प्री है यह तो अब हमें इस प्रॉफिट को प्री और पोस्ट में अगर तोड़ते हैं हम तो सिंपल सी बात है 84,000 इंटू में 9 बाइ 12 देट इस कितना आगया हमारा बताइए क्या आया 63,000 कितने 63,000 और सार यहां की बात करेंगे तो क्या आएगा 84,000 इंटू में 3 बाइ 12 21,000 तो यहां से हमें यह बात तो सिंपले पता चल गया कि क्या बातें प्री की चल रही थी और क्या बातें पोस्ट की हो रही है अब हमारे पास प्री के जो है वो दो profits आ गए सर प्री के जो है वो दो profits आ गए है ना एक तो ये वाला भी surplus और एक ये वाला भी surplus और post के हमारे पास एक ही profit रहा 21,000 और GR भी हमारा प्री का है तो simple सी बात है इसमें कितने लोगों का हाथ होगा इसमें दो लोगों का हाथ है यानि दो लोगों के rights है एक holding का rights होगा और एक subsidiary या जिसे हम क्या बोल देते हैं minority interest का right होगा ठीक है इसमें होगा minority interest का right और profit की बात करो तो मैं दोनों इक खटा ले लूँ के आसानी होगी क्योंकि ये भी pre है और ये भी pre है तो दोनों को जोड देते हैं ठीक है ना तो दोनों profit को अगर मैं जोड लो तो 63,000 क्या होगा बताओ इन दोनों को जोड दो आप एक खटा ही बता दो इन दोनों को जोड दो देते हैं तो ये हो गया 87 समझिएगा ये 87 pre है तो इस 87 में भी दो लोगों के rights हो जाएंगे सर किस किस के holding के और minority के सर ये वाला जो holding pre वाला होता है न वो goodwill या capitalism निकालने के काम आता है इस पे भी दो लोगों के rights होंगे holding के और लेकिन ये वाला जो है न हमारा ये goodwill के काम नहीं आता ये post वाला है ठीक है अब फटा फट से मुझे बताते जाईए आप कि H का कितना हो सर एच लिमिटेड ने 2000 शियर hold किये हैं टोटल तीन लाग के थे इसका मतलब ratio जो बन गया ना तीन में से टोटल कितने थे तीन लाग तीन में से दो लाग तो मैंने खरीद रखे हैं और एक लाग उसने खरीद रखे हैं तो simply ratio बन गया 2-1 का ratio बन गया तो 2-1 में बटेगा और 2-1 में बटेगा तो यह कहाएगा 34,000 और यह आएगा 17,000 सर यह भी 2-1 में बट जाएगा बाटिये कितने 58 यह आ गया 58 और यह आ गया 29 और बताइए आगे चलते चलिए सर आपने बता है यह आ गया 14 और यह आ गया 7 मैं सारे जितने भी कोश्चन है ना सबके MI और COC निकाल दूगा बाकि adjustment हो रख कें तो आप पटाफट कर लेंगा चप्टर पूरा खतम करेंगे चाहिए जो भी टाइम लगे ठीक है आज पूरा चप्टर खतम करेंगे कल वाले दिन मैं जो एक्जाम में कोश्चन आते हैं आपके लिक्विडिशन इसी बार एड़ हो है वह कराऊँगा और रहेगा मेरे पास आज ही जैसे थर्सडे आज है ना फ्राइडे वह हो जाएगा सेटेडे में पूरा का पूरा लिबस रिवाइज करो हां जन बच्चो को आना है आएंके नहीं आना और हो सकता है कल जो भी टाइम मिले गहां आज कल और फर संडे तो एक zaman symbols तो आज- COC और फिर क्या निकालेंगे हैं गुडविल है ना गुडविल निकाल लेंगे और MI तो कैसे निकाला जाए क्योंकि मैं यहां निकाल रहा हूं नीचे ध्यान देजिएगा सबसे पहले मैं निकाल देता हूं COST OF CONTROL मैं सिंपली प्लस करता जा रहा हूं आपको इतने कुश्चन करा दिया आपको समझ में आ रहा होगा सबसे पहले दो शीरर प्लस क्या-क्या प्लस करें है यहां पर शीर प्लस रिजर्व और प्लस प्रॉफिटो यह तीन चीजैं प्लस होंगी तो सर शीर कैपिटल कितना लिया था इसने। दो मिमा सिंफ सर यहा गया सुट व्लस रिजर्व की बात करें तो में चलते के अटैपने को यहां यहां निकालने को यहां निकाल देते हैं देख जाएगा मेरे हिसाब से नहीं दिखता तो तो हम थोड़ा सा इसको उपर कर के लेकर चलता हूं क्योंकि कोश्चन को दिखाने की जुरत है नहीं उपर हेडिंग तो हमने पढ़ लिया ठीक है चलिए एम आई करते हैं सर एम आई निकालने के लिए क्या होगा फिर से शेयर कैपिटल प्लस जनर रिजर्व और प्लस सर्प्लस का प्री वाला हिस्सा भी और सर्प्लस का पोस्ट वाला और ध्यान रखना अन्रिलाइस प्रॉफिट या कोई भी डेप्रिशेशन वैल्यूशन ऑफ कोई भी ऐसा पार्ट हमारा इंपेक्ट नहीं करता अधिस्मेंट का मेली प्री और पोस्ट में जो है एंड सबसे देखें तो और प्लस क्या करेंगे हम इसमें प्रॉफिट तो प्रॉफिट कितने हो जाएंगे सार यहां पर प्रॉफिट दोनों सारे प्रॉफिट जूड जाएंगे शेर कैपिटल कितने का था एक लाख बताया है जनर रिजर्व सतरह हजार प्रॉफिट आप जोड़ेंगे यह वाला भी प्रॉफिट ट्विंटी नाइन और प्लस साथ हजार तो सर यह आगया माई एक लाख त्रेपन हजार का माई आपके पास बुक है आप चेक भी कर सकते हैं वहाँ पे और मेरे इसाब से यह पूरा आपको समझ में आगया कि कैसे माई निकाला आप बाद में चेक कर लिजेगा उसको मैं पूरी बैलेंशीट पर बेर कर देता हूं अगेन मैं फिर से कहूंगा कि मैं जो यह बैलेंशीट बना रहा हूं रफली बना रहा हूं और आप कुछ बच्चों का कोईरी आया था कि सर क्या जो यह बैलेंशीट आप बना रहे हैं क्या हम भी रफली एक्जाम में बनाए या कैसे बनाए नहीं आपक यह रहेगा करेक्ट अब शेयर कैपिटल में क्या आएगा सर अकेला पांच लाग करते हैं जनर रिजर्व के अंदर क्या कहानी आएगी जनर रिजर्व के अंदर हमारा वाला तो पूरा रहेगा मैं जनर रिजर्व के लिए यहां नोट बना देता हूं जी आर हमारा वाला तो पूरा होगा कितने 90 और हमारा वाला प्रॉफिट भी पूरा होगा कितना साथ और उसका प्रॉफिट होगा कितना यह वाला होगा 14 है कि नहीं अब अन्रिलाइस प्रॉफिट यहां से माइनस करना पड़ेगा ठीक है अन्रिलाइस प्रॉफिट की बात करें तो कहता है कि एच लिमिटेड इंक्लूड वर्थ 15,000 रुफिट पर्चेस फ्रॉम एच लिमिटेड ने एच को समान बेचा था विच लेटर कंपनी है चार्ज प्रॉफिट 25 पर्सेंट ओन कॉस्ट तो यह 15,000 रुपे जो है इसके प्रॉफिट में जो जुड़ा हुआ है अब ध्यान जिस कह रहा है तो सेल्स पे कितना होगा 20 परसेंट पहले मैं बता चुका हूं इसलिए मैं थोड़ा डारेक्ट कर रहा हूं यहां पर बाकि आप लेटेक्स करके कर सकते हैं तो इसका मतलब 15,000 पर ट्विंटी परसेंट तीन हजार रुपे का अन्रिलाइस प्रॉफिट रहा नोट करा है और यह बातें आपको नोट सुट अकाउंट में करना है तो मैंने सब कुछ ले लिया यहां पर और प्रॉफिट रॉफिट यह सब आ गया इसके बाद लॉंग ट्रम बोरिंग कुछ है नहीं डैस रहेगा मैं एमाई लिख देता हूं यहां पर ठीक है ना लिखेंगे और एमाई कितने का है था सर 153 का 153 का सर इसके बाद चलते हैं आगे चलते हैं अब आते हैं हम ट्रेड पेबल और ट्रेड रिसीविबल मुद्दे की बात तो सर यहां पे कहता है कि 12,000 रुपे का ट्रेड पेबल तो अभी भी इंक्लूडिड है और बाकी का जो है ना पैसा वह हमारे पास है ने क्योंकि मैंने बताया था कि 12,000 का तो है बाकी का 8,000 वह कहीं दे चुका है तो इसका मतलब सर 12,000 रुपे का है बाकी का 8 दे चुका है तो जो बाहर है हमारे पास है ने उसको कैंसिल नहीं कर सकते उसको as起來 liability में मानना होगा तो यानि जो 20,000 इसका दिख रहा है ना तो यहाँ पे 20,000 में से हम क्या करेंगे मैं समझा रहा हूँ दुबारा रेज करूँ कि 12,000 तो दिख रहा है बैलेंशीट के अंदर है तो common तो वही हुआ ना जो बैलेंशीट के अंदर है जो बाहर चले गया वो common थोड़ी है लेकिन बाहर वाला हमें देना पड़ सकता है contingent liability था तो contingent liability तब तक रहता है जब तक दोनों अलग-अलग हो जैसे ही दोनों मिलते हैं तो वो contingent liability ना बनके क्योंकि अगर banker आएगा मेरे से मागने के लिए तो मैं subsidiary company से लड़ने थोड़ी जाओंगा वो company तो मेरी है तो देना ultimately मुझे ही पड़ेग तो ultimately यहां देखा जाए ना तो जो मैं यहां करने जा रहा हूँ तो यहां देखा जाए आपका इस वाले portion के अंदर तो यहां कितना आना चाहिए पता है आपको आठ हजार रुपे आना चाहिए सर मैं बता दू क्योंकि बीस था बीस में से आठ हजार आउटसाइडर का है तो कितने रहे बारा तो commonly तो बारा ही रहा ना जो कि exist हम मतलब cancel कर सकते हैं तो जब हम बारा को cancel कर सकते हैं तो very simple सी बात है बारा cancel हो गया तो still कितने बच गया हमारे आठ हजार बच गया है यहां मुद्धे की बात है यह contingent liability का points है हमारा ठीक है ना इसके बाद equipment plant property and equipment यह साड़े चार लाख आ जाना है ठीक है इसके बाद plant machinery जो भी दे रखा है हमें यह आ जाएगा कितना एक साथ एक पचासे 285 285 इसके बाद हमारा known current यह तो आएगा ने इसके जगह पर goodwill लिख देते हैं goodwill हमने निकाला है सर कितने का 3000 रुपे का इसके बाद आ जाते है inventory सर inventory जब लेंगे ना तो inventory में unrealized profit भी जुड़ा हुआ है कितने का 3000 का तो 7 और 5 बाड़ा एक बीस तो होगा एक बीस में से घटा देंगे तो एक लाख 17,000 आएगा समझ में आया क्यूंकि unrealized profit हटा देते हैं कितना जुड़ा हुआ है 3000 तो यह आ गया इसके बाद bills receivable यहाँ पे है bills receivable debtor है debtor के अंदर common कितना कह रहा था 10,000 रुपे debtor के अंदर common कितना कह रहा था कि यहाँ पे creditor रह गया थोड़ा सा अभी मैंने ध्यान दिया तो एक चालिस और एक एक इकतर कितने होते हैं कि दो एक्किस कि दो लाख एक हजार जिसमें से दस हजार common है तो कितने आ जाएंगे दो एक में से माइनस कर दो दस दो ग्यारा δो ग्यारा में से 10 तो दो लाख एक हजार ठीक है सेम जब debtor को हम plus करने जाएंगे तो कितने हो गाए तीन लाख 25,000 जिसमेंसे 10 है तो कितने आ जाएंगे तीन लाग आएंगे दो लाग दो लाग 25,000 जिसका जो डाउट हो पूछ लेंगे दो लाग 25,000 और इसमें 10 कॉमन है तो दो लाग 15,000 देखे पुरानी क्लासिस जब आप देखेंगे तो सब कुछ समझ आएगा बहुत टाइम हमने इस चप्टर में इंवेस्ट किया है तो उसक 12 तो यहां कितने बचेंगे 18 अब cash and cash equivalent कितने बच गए 15 चलिए balance sheet का भी टोटल करके आप तसली कर लिजे एक बार कौन सा profit profit लिखा तो है यह रहा ना 61 यह सब कुछ ले लिए ना कौन सा एक-10 बोल रहा है कौन सा profit अच्छा यह नहीं जुड़ा बागी सब जुड़ गया हाँ profit भी जोड़ दो एक-10 जोड़ देंगे तो दो 71 हो जाएगा है ना यह इसमें एक-10 भी जोड़ देना मैं यहां लिख देता हूँ ऐसे टूटल कर लो यह profit रह गया था यह रहा profit कि चलिए जोड़िए कि 11,000,000 और यह भी देख लिजिए अरे टूटल नहीं हो रहा जल्दी जल्दी करिए फिर अकले question पर चलेंगे तीन आ रहा है और उपर का 33 है कहां गड़मर कर देवे कहां नहीं लिया इसका टूटल देख लो दो साड़े है तो एक सतरा थोड़ी बचेगा हाँ हो गया है तो ग्यारा लाग है ठीक है एक नोट लिखना पड़ेगा नोट कंटेंजेंट लाइबलिटी रुपीज पहले 25 का था 25 में से आठ तो निपटी किया तो अब बचा हमारा कितना 25 और माइनस आठ यानि 17,000 यह दिखाना जरूरी है तो लीजिए आपका एक question number 13 खतम हो गया कोई दिक्कत नहीं नोट कर लीजिए इसको चली आप तो नोट कर लीजिएगा फिर ठीक है अब अगले question पर चले अभी रुख जाईए एक साथ देदूना अगला question है profit on revolution 14 यह ना चलिए मैंने पहले इसलिए सारी तैयारी कर ली लिक्विक लिया ताकि मैं आज खताम ही गरू इस जंजट को यह एक तरीके से मान के चलो काफिर टाइम हो गया इसको है चलते हैं नेक्स्ट पेज़ें झालो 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 झाल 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 चलिए वो इस क्लियर है चेक कर लीजिए और हम चलते हैं अगले टॉपिक के उपर एक और सिंपल कुश्चन और एसेट्स रिवेलिएशन पहले एसेट्स रिवेलिएशन का थोड़ा सा वीजिए पूश्चन के साथ ही देख ले कुश्चन के साथ ही देख लेंगा तो वहीं पर मैं बता दूंगा इसका क्या treatment रहते हैं तो assets revaluation फिर से अगेन वही balance sheet हम side में बना लेंगे रफली और सबसे पहले तो देखो adjustment तो मुद्दा बाद का आता है पहले हमें MI और goodwill पर काम करना होता है ठीक है question में क्या कहता है question में कहता है एक चार दोहजार उन्निस को profit वाई लिमिटेड शो 8000 इसका मतलब जो वाई लिमिटेड है ये एक s company है और एक लिमिटेड एक है कहता है इसका profit एक चार को यानि मैं timeline बना लेता हूं timeline बनाने से मेरे लिए थोड़ा असान हो जाता है समझाना timeline क्या है एक समय बना लेते हैं कहां से कहां तक का काम हो रहा है तो sir एक यहां पर date है और एक यहां पर date है sir यहां वाली जो date है ना balance sheet 31 March 2020 की है तो यानि start हो रहा होगा वह एक चार कि दो हजार उन्निस और एंड हो रहा होगा 31 तीन दो हजार पीज क्लियर कि यह बना दी हमने डेट कि क्लियर है ठीक है चलिए sir इस डेट पर कहता है जी हमारा जो profit था ना इस डेट पर इस डेट पर प्रॉफिट था वह कितने का था सर आठ हजार ठीक है और कुश्चन में मज़े की बात देखोगे रिजर्व है नहीं सरिफ और सरिफ क्या है surplus है तो यह थोड़ा सा मेरे लिए काम easy हो जाता है आगे कहता है and equipment of y limited y limited का को equipment है यानि यह बात कर रहा है इसकी y limited का equipment was revalued by x limited x ने क्या बोला holding ने बोला भाई मैं तेरे equipment को overvalued कर रखा है उसको मैं दुबारा से वेल्यूट करूंगा तो इसको जब valued किया गया तो क्या पाया गया sir यह above the book value एक लाक जो की 20% अवब करा यानि एक लाक रुपे valuation करने के बाद 20% अवब करा जो की जितना भी होता है एक लाक का 20% 20,000 रुपे आ रहा है अभी हम देखेंगे यहां से लेके यहां तक का profit क्या रहा होगा कौन बता सकता है बताओ यहां से यहां तक का profit क्या रहेगा अगर इस डेट का आठ है और इस डेट के balance sheet पे क्या कह रहा है 20 है तो यहां से यहां तक का profit क्या होगा 12,000 वेरी सिंपल कितने होंगे तो और company कब खरीद आ गया इसी डेट पे खरीद आ गया कुछ ना बोला हो न तो समझ लेना है कि starting date पे खरीद लिया है कुछ ना बोला हो तो अजम्शन है यह तो सर यहां से यहां तक का profit कितना है 12,000 12,000 के हिसाब से देखा जाए तो यह वाला सारा profit कौन समाने हम ठीक है और यह वाला profit क्या होगा प्री ठीक है अब ना हमारा assets कोई भी assets कोई भी assets होगा उसका re-valuation होगा तो यहां पे आपके दो काम हो सकते हैं या तो वो increase हो सकता है या फिर decrease हो सकता है ध्यान देजेगा या तो increase अगर increase होगा तब भी प्री से consider किया जाएगा और decrease होगा तब भी प्री से consider किया जाएगा वो क्योंकि कि VELUVARETION जो किया है वह पुराने वाली बातों पर किया है नई वाली बात पर नहीं किया यह तो पूरा प्री से किया जाएंगा अगर इंक्रीज होगा तो प्री के ृफिट में एड्ट हो जाएगा वगर डि réfl एक लाग को एक लाग बीस अजार रुपए करो एक लाग को एक बीस तो बीस अजार को जो प्रॉफिट है वो किसमें चला जाएगा फ्री वाले में लेकिन जो 20 प्लांट एक्यूप्मेंट एस 10 है उसके एकॉडिक है तो जब कभी भी डैप की बारी आएगी ना तो आपने डैप क्या करना है हमेशा पोस्ट वाले में से माइनस करना है तो यहां दो बाते ध्यान दखना जो एसेट का प्लस हो कहां से होगा प्री में और उसके उपर अगर डैप्रीशेशन लगाना हो तो कहां जाएगा पोस्ट में अब देखे डैप्रीशेशन हो सकता है हमारा एसेट इंक्रीज हुआ तो डैप्रीशेशन क्या होगा वो भी तो माइनस हो जाएगा पोस्ट वाले में से अगर ह इतनी से कहानी यह चोटे सी है जो कि आपने अगर समझ लिया है और यही ध्यान रखना है कि सर यहां पे दो ही कहानी है और वो दो कहानी है कि अगर अगर depreciation हुआ तो post से consider करेंगे और अगर हमारा revaluation का effect हुआ तो वो प्री में लेकर जाएंगे तो सर यहां पे देखिए सबसे पहले कि कहता है कि question में कि हमारा valuation 20% अबब हुआ एक लाग का और आप देखेंगे book value में now इसने consider किया हुआ है कितने 95,000 और यह जो balance sheet है वो है 31 मार्च को और इन दोनों की जो बात्चित हुई है न वो इस date पे हुई है valuation बढ़ाएंगे घटाएंगे इस date पे हुई बात तो इसका मतलब इस date पे एक लाग तो done हो गया था लेकिन इस date तक आते आते उसने बोला के हो गया 95 तो इसका मतलब पांच हजार का current year का डेप लग चुका है पूरे पे अगर पांच हजार current year का डेप लग चुका है तो सर यहां पे अगर मैं आपसे पूछ हूँ सिंपल सी बात कि सर अगर पांच हजार current तो depreciation rate निकल सकता है क्या अगर आपका एक लाख value था ना वो कह रहे हो के सर 95 का अब है तो इसका मतलब depreciation कितना है पांच हजार और एक लाख पर ही तो पांच लगाया हुआ तो rate कितना होगा पांच परसेंट यानि हमारे valuation increase होता है तो क्या करें हम सर बताएं क्या करें तो very very simple 20,000 रुपए एक तो इसमें add करो सर मैंने कहा ना valuation होगा तो किसमें add होगा प्री में और इसी 20 का depreciation भी लगा है क्योंकि हम एक लाख वाले depreciation को तो factor कर चुके हैं लेकिन जो बढ़ा हुआ value उसके depreciation हो नहीं करा अगर आपका rate 5% है तो 20,000 रुपए के उपर 5% के हिसाब से debt आप भूल चुके हो नहीं adjustment किया है जो कि कितना रहा है एक हजार एक हजार कहां से minus करतेंगे सर एक हजार यहां से minus करेंगे यानि सही माइने में देखा जाए सर तो post का profit आप बोलोगे न वो बोलोगे सर post का profit कितना है खतम question खतम और कुछ नहीं बच्छा question में जाए समझ मैं यहीं बात आपको कोई दिक्कत नहीं आता है ठीक है अब फटा फट से हम MI और जो भी हम निकालते हैं वो निकाल लेते हैं बस आपको ध्यान का लिखना है मैं लिख भी दूँगा ताकि आपको याद रहे इसके दो टुकड़े हो जाने है सर एक टुकड़ा जाना ह MI के हिस्से में Minority Interest इसके भी दो टुकड़े हो जाने है एक जाना है Holding के हिस्से में और एक जाना है Minority के हिस्से में अब सर इसका निकाल लिए अब Holding and Minority का Interest देखें 90,000 शियर है यहां एक लाग था तो 9 is to 1 का रेशो बनके आया है 9 is to 1 बाट यह 28,000 हो जाएगा ना 9 is to 1 मे बताईए क्या आता है 25,200 और यह 25,200 और यह 25,200 और यह कितने आये 2800 ठीक है यह आ गया 2800 अब इसको कर लिजिए दो भाग में तो यह आ जाएगा 99 और यह 1100 किसी को कोई दिक्कत कि कोई समस्य है बताईए अब निकालने शेयर और कुछ तो है नहीं डेप्रिशेशन भी ले चुके हैं एसेट्स का रिवेल्यूइशन का भी पार्ट हम ले चुके हैं अब हम सीधा यहां पर निकाल देते हैं सी ओ सी ओ सी में फिर से क्या लेंगे एकविटी शेयर क्यापिटल प्लस रिजर्ब है यह नहीं तो सर्प्लस प्लस तो सर यहां पर जो बनेगा एकविटी शेयर नब्बे सर्प्लस में बनेगा आपने बताए पच्चिस दो सो ले लो सर यह वाला पार्ट तो जाएगा नहीं क्योंकि यह पोस्ट वाला पार्ट है और पोस्ट वाला तो सर्प्लस में जाएगा तो टोटल कितने हो गए एक लाग दो सो और सर इन्वेस्मेंट माइनस कर दो इन्वेस्मेंट कितने का था सर 140 140 था ने इन्वेस्मेंट तो 24,800 क्या आ गया सर 24,800 गुडविल अगया ठीक है एमाई निकाल ले सर एमाई होगा एक्विटी शियर कैपिटल प्लस सर प्लस सर एक्विटी शियर कैपिटल यह दोनों बाते तो निकाल चुके और कोशन में कुछ बचा ही निए एसेट्स में थोड़ा एसेट्स के अंदर कोई भी वैल्यूएशन होगा निए जो दे रखा है वैसे रहेगा चलिए हम एक इसी के साथ साथ इसका फटा-फटा से सॉल्यूशन भी कर लेते हैं कोई डाउट है तो फिर से अगेन मैं लिख देता हूं यहां पर नहीं तो कि क्या बाते याद रखना है रिमेंबर कि वैल्यूएशन कि ओफ एशिट चाहे वैदर कि इनक्रीज कohya सरन ऑप्रीज और डिक्रीज पीजिट 5초 do का वुला डीषिशन कन वाला डेप्रीशेश्ट कांसे आजिट और जितना वेल्यूवेसं से इंक्रीज उह इसरिफ इसे को डेप्रीशेश्ट आइज तो डेप्रीशेशन कितना लग रा था पांच पांच हजार का अजस्मेंट मारा नहीं मैंने मारा स्रिफ एक हजार का अब नए बैलेंश में जो मेरा यह पिच्चानवे दिख रहा है यह एसेट्स भी कहीं न कहीं गलत होगा क्योंकि इसमें एक हजार का डैप माइनस ही नहीं हुआ है तो अभी देखिया हम नए कॉन सो कि अगेन कह रहा हूं आपको सारे नोट बनाने हैं चलिए कि एक सेकेंट कि मुच्ड़ साकारऊए यह रहा है विए कि एक सार्ड़ मागा और्यदी नहीं है अ के स Ich को लेखिया है रहा है चलिए देखें सर फटा-फट से करते हैं खतम इसको सर ये तो रहेगा चार लाज़ अब सर प्लस की बात करते हैं इसका पचास तो पूरा ही रहेगा और इसका कितना जुड़ जाएगा और फॉस्ट वाला निन्यानवे तो पचास पता इसके बात करते हैं करंट लाइबिटी यहां पर एम आई लिख करो हो नहीं यहां पर जो मेरे पास और शुक्ता पोरी बेलिए बनाए बहुत ज़्यादा हो गया है यह लोग जी लाइबलिटी खथम अब बात कर लेते हैं एसेट्स एसेट्स को दूसरे रंग से लिख लेते हैं इसेट्स में क्या आएगा यह धाई लाक और पिच्चानवे नहीं लेना अब आपको कितना एक हजार देखो पांस तो डैप लग चुका है लेकिन टोटल डियान से देखो तो छे होना चाहिए तब चुरानवे लेंगे हम इन दोनों को देखा जाए तो चुरानवे लेंगे तो डाई लाक और चुरानवे कितना आएगा बताओ कि थ्री कैल्कुलेटर आप लोग का हाँ साफ नहीं पेपर होगा नहीं आपसे इंवेस्मेंट कैंसिल हो जाएगा इसके जगह गुडविल आ जाएगा और गुडविल कितना आ गया हमारा और मैं कई बार कोशन में कह र पर किंग नोट अपनी इच्छा से करिए लेकिन नोट्स तो अकाउंट्स और अजस्मेंट आपको वही फॉर्मेट फॉलो करना होगा यह तो मैं सर्फ रफली करके दिखा रहा हूं आपको इस बात का ध्यान लगएगा चलिए करेंट एसेट्स कितने का जाएगा तीन लाक यह आठ पांच तेरा तेरा लाक पंद्रा हजार क्या तीन चौवालिस आएगा यह तीन चौवालिस कर देते हैं यह वाला हिस्था ठीक है जोड लेजिए फटा फट से एक कुस्चन भी डन जोड के बताईए जल्दी और यह चप्टर छोड के नहीं आना आपको एक्जाम में इससे ज़्यादा होगा नहीं पंदार नंबर फिक्स है फाइनल अकाउंट पंदार नंबर फिक्स है कैश फ्लो दस नंबर का फिक्स है सत्रा लाक तीन अजार और इसका ठीक है ना एक्जाम के अंदर स्पेसिफिक शेर कैपिटल वाला चप्टर नहीं छोड़ना इस वाप करके जाना इस वाप एक्जाम में आएगा तीन दिन बचे हैं तीन दिन के साथ से स्ट्रेजी बनाओ और फटा फट खतम करो रिविजन में कोई दूसर सब्जेक्ट तो हाथ ही नहीं लगाना ना क्योंकि एक हपते बाद पेपर है कितने का रिफ्रेंस अच्छा बीस हमने एसेट्स को भी नहीं बढ़ाए ना एसेट्स के वैल्यूएशन में भी तो बीस बढ़ेगा क्योंकि बीस अजार अब होगा तो बीस अजार होगा तो यह 64 हो जाएगा समझ मैं भात आपको ठीक है ना 64 आजाएगा तो आप ध्यान दिया आपने एसेट्स पर भी इंपेक्ट आया एसेट्स में क्या इंपेक्ट आया कहता है के सर एक लाक रुपए का एसेट्स था 20% अबब बुक वेल्यू करना है 20% करेंगे तो 20% हमारा आजाएगा इकितने 20 सब्सक्राइब है ठीक है समझ गया यह चलिए अगले कुश्चन पर चलते हैं फिर कि चाबी एक है कि चाबी एक है बता है पुश्सक्राइब है कि चाबी एक है इसाइब है झाल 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 चलिए सर अगले कुश्चन अगले पॉइंट होगया रिवलुशन अगला वाला रिवलुशन फिक्स एसेट से वो भी सेम ही होगा हाँ यह भी बैक्डेट से रिवलुशन बस बताये नहीं उसने बैक्डेट भूल दिया तो उसको आप ट्राइ करेंगे अगले वाले कुश्चन को ठीक है आए हम आगे चलते हैं है अगला कुश्चन है एंट्रास रिसीविबल ओमेटिड वैसे सिंपल है फिर भी कर देते हैं है होंची हाँ पीडिएप अभी डल जाएगा और अभी जैसे क्लास ओवर होगा मैं सारा डिटेल उसको देखे चले जाऊंगा और उसने क्या करना है सबसे पहले यहीं काम करना एफम का और इसका सारा वीडियो और पीडिएप डाल देना है उसको ठीक है ना चलिए ओमेटिड देखे कोशन कहता है कि इसने एक्वाइर किये हैं आठ हजार शियर एक और न्यू कोशन और टॉपिक है हमारा ओमेटिड इंट्रस्ट या इंट्रस्ट ओमेटिड जो भी कहाँ है रिसीवेबल वाला आठ हजार शियर एक्वाइर की हैं दस रुपे का एक है 31 मार्च 20 में और आपको देखो यहां पे यहां पे आपका टोटल शियर पता ही कितना है एक लाग तो एक लाग में से असी हजार तो आपका होल्डिंग ने ले लिया और बीस हजार ले लिया माइनरिटी के पास रह गया तो रेशो बनेगे हमारा एट इस्टो टू जिसे हम फोर इस्टो वन भी कह सकते हैं सर इसके पास क्या-कै गीवन है सर्शंदितर बीर के चाहपिटल रिजर्व भी जाइन देना तो यह कॉमन हो गया दोनों साइड से माइनस हो जाना है तो कई बार अडजस्मेंट में ना बोल के यहीं कुछ ना कुछ बोल देते हैं इसका भी धियान रखना है आपको एक्जाम में ठीक है ना आगे कहता है कि प्रॉपटी प्लांट एक्विप्मेंट शियर्स कितने करा ए साथी हजार के समान के लिए उसने एक सकतर का पेमिंट किया है इस्टाक यहां देखा है लोँन टु एच अब यहां देखिए लोँन टु एच यानि इसने लोँन एच को दे रखा है तो लोन लाइबिलिटी में भी odio ले राका लोन फ्रॉम एहां प्रॉम एज यहां पे included है यहां बिल्स टेवल में कहता है 500 और यहां क्या कहता है 200 तो जो दोनों में से lower होता है हमेशा दोनों तरफ से क्या होता है माइनस हो जाता है यहां contingent liability का कोई सवाल है ही नहीं ठीक है कहता है debtor दे रखा ठीक है आगे कहता है note balance sheet of h limited there is a contingent आ गया आ गया एक हजार का क्या है यहां पर contingent liability तो इसका भी treatment दिख लेंगा अभी सीखा ही है हमने ठीक है आगे कहता है the following additional information given interest receivable 100 रुपे in respect of loan by h2s not has been credit to the account of s limited कहता है कि सिर्फ s limited के account में credit नहीं किया गया बाकि h ने तो तभी 200 मान रखा है ना 2000 का करजा 100 रुपे ब्यास देने तो total h क्या बोल रहा है मेरे उपर करजा 200 लेकिन यह नहीं मान रहा तो इसके अंदर नहीं जुड़ा हुआ है तो हम क्या करेंगे 100 रुपे इसके प्रॉफिट में जूड़ देंगे क्योंकि इसका प्रॉफिट करी तो भाग है वो आज नहीं तो कल मिल जाएगा कहता है 31 मार्च को दा डिरेक्टर ऑफ हैच लिमिटेड डिसाइड तो फिक्स एसेट्स दा ओवर वेल्यूड और शुड़ बी रिटन डाउंड बाइ पांच हजार अब देखो यहां पर क्या कर रहा है रिटन डाउंड कहां से अड्जेस्ट होगा यह प्री वाले प्रॉफिट से पोस्ट वाले से कहता है डिरेक्टर ने करा एसेट्स को पांच हजार से कम कर दिया किसके एसेट्स को सर एसके एसेट्स को तो कहां से प्री से माइनस करेंगे यह पांच हजार या पोस्ट से मैंने क्या बताया था जो भी वेल्वेशन होगा हमेशा किस से माइनस करना है अपने प्री से करना किस दिन खरीदा इस कंपनी को 31 मार्च 2020 को खरीदा है और यह नहीं बताया कहां दे रखा 31 मार्च 2020 एच लिमेटेट एक वार आठजार शेयर तो यहां पे सारा का सारा तो हो जाएगा हमारा प्री का ही पार्ट पोस्ट का तो कुछ रहा ही नहीं और वैसे भी यहां कोई प्रॉफिट ऐसा मेंशन नहीं है कि आपको गीवन हो सारा का सारा किसका हो जाएगा हमारा प्री का हो जाएगा ठीक है न चलिए यह हमारा टाइम है और टाइम की बात करें यह हमारा किस दिन खरीदा गया है सेम डेट पर इसी डेट पर खरीद लिया इसको और इसी डेट का काम कर रहा है वो भी जिस दिन खरीदा गया है एक्क्वाइर शेयर 31 माच 20 का और यह भी नीचे बनाना है हमें 31 माच 20 2000 तो सर 31,3,2020 का ही सारा काम है यह साल स्टार्ट हुआ होगा 142,019 और इसी दिन का हमें प्रॉफिट दे रहा है क्या क्या दे रहा है देखते जाते हैं तीन चीजें दे रखें हैं यहां पर तो यह तीन चीजें जो भी हो गया सारा का सारा क्या होगा पहले तो ये बात देखिए प्री होगा इसी दिन खरीद है और इसी दिन का सारी बाते बता रहे है तो प्री होगा क्या क्या प्री में है सर capital reserve और क्या है पांच हजार रुपे जी आर और क्या है सर अठारा हजार रुपे surplus है ठीक है इसके बात यहां तक clear है अब आगे देखते हैं हम इस वाले adjustment को बाद में देखेंगे पहले यह कहता है कि डिरेक्टर ने decide किया कि fix assets का overvalued हो गया शुट भी return down तो sir यह जो valuation हुआ है यह कहां से minus करेंगा आप जहां भी इच्छा करें वैसे हो सकता है capital reserve से minus कर दो general reserve से कर दो कुछ ना बोले हो तो कहीं से भी कर सकते हो मैं surplus में से minus करके चल रहा हूं फरक कुछ भी नहीं पढ़ना तो यह 5000 रुपे का return down मतलब 5000 कम हो जाएगा तो इसका मतलब ultimately कितना बचाईए 13 अब सबको दो हिस्से में बाट दो डैप के बारे में कोई चर्चा ही नहीं है तो डैप लगेगा नहीं जब तक depreciation की बात नहीं करेगा अब यहां पर assets देखो कितने का assets है एक 44 हमें यह नहीं पता था कि पहले कितने का अब कितने का उसने बोला इसे 5000 से कम कर दो बस तो हम 5000 से कम कर देंगा डैप का कोई concept ही नहीं आएगा अगर हमें पता होता एक लाग का है तो हम चेक करते बैलेंशीट में कितने का है फिर हम अंदाजा लगाते depreciation का समझे बात तो सर यहां पर इसके दो हिस्से कर दो और जो minority interest और इसका है तो फोर इस्टु वन में बाटो इसे एक तालीस चार सो और एक तालीस अजार छे सो और कि दस हजार चार सो ठीक है इसके बाद इसके भी दो हिस्से कर दो पांच हजार के चार हजार एक हजार इसके भी दो हिस्से कर दो दस हजार और दो हजार चलिए सारा का सारा प्री है तो हम निकाल लेते हैं कि योची कि योची कि में एक वर्टी शेयर देख लेते हैं इसका कितना है असी मैं पूरा फॉर्मूला ने लिख रा मुझा पूरा कर रहा हूं कि अ प्लस यह एच का है यह एच का है यह एच का है और यह का है जोड दिजिए एक्तालिस छेसो प्लस चार हजार प्लस दस हजार बताइए कितना आता है क्योंकि यह सारा मैंने यहाँ पर करदितों में सरकल सारा ही जुड़े गई है एक लाग शत्यस हजार रुपए माइनस कर देंगे हम इन्वेस्ट सर इन्वेस्ट कितने का किया एक सत्तर तो क्या गया कितने चेक कर ये आप हाँ गुडविल चेक कर लीजिए आप 33 220 और यहां कितना रहे है अच्छा वह इंट्रेस्ट रह गया ना यह वाला तो सौ रुपए का जो इंट्रस्ट होगा सबसेटरी अपने प्रॉफिट को क्या करेगा नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ क्योंकि हुआ क्या है एक से सुनी अब इंट्रस्ट की बात कर लेते हैं सिंपल समझ में आ जाएगा interest में क्या कहता है कि subsidiary company ने अपने profit में कहता है interestreach receivable hundred rupees in respect of loan by s limited s limited has not be credited to the account s limited credit मतलब अपने profit and loss नहीं किया किस ने S Limited ने, ठीक है, इसका मतलब ये interest का part जो है ना, जो हम credit करेंगे, कहता है कि not been credited, जो interest का part हम credit करेंगे, देंगे, वैसे आप तो देना पड़ेगा, तो जो भी interest देंगे, किसको देंगे, सिर्फ और सिर्फ MI को जाएगा, थ्यान देना, जब कभी नी, क्योंकि ये loan किसका था, H और ये pre का part है हमेशा, तो इसका क्या होगा, ये सारा का सारा जो interest है, ये सीधा किसके account में जाएगा, MI में, इसमें, इसका कोई अधिकार नहीं होगा, क्योंकि ये pre का है, ठीक है ना, तो H का rights नहीं होगा, MI के calculation में जाएगा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, normally, एक पर मैं मैं इसको erase करता हूँ, फटा-फट से बता देता हूँ, हम क्या करेंगे, सर, normally, जो इसका profit है, ना, इसका जो profit है, यहाँ से पहले 100 और माइनस कर देंगे, इंट्रस रेसीवेबर, ठीक है, तो यह आजाएगा, 12,000, 900, अब इसके दो टुकड़े करिए, 10,000, और, 9,000, और कैसे कैलकुलेटर नहीं चलाना आथा आपको, एक्जाम कैसे दो गए, हाँ, 900 है, 100 माइनस के हैंना, 10,000, यह बताएगे क्या आ रहा है, और इदर, ठीक है, अब जोड़िये, 80, प्लस, 4600, प्लस, प्लस कितने हैं, और प्लस, एक, एक, पैंटिस, 900, 900, माइनस करिए, मैंने साइद, माइनस करा है, एक मिनट रुक जो, मैं इसको थोड़ा सिंपल से लेके चलता हूँ, ठीक है, यह ना, कॉम्प्लिकेटिट, मैंने ही कर दिया इसको, मैं इन सब को हटा देता हूँ, मैं सिंपल से लेके चल रहा हूँ, ठीक है, चलिए, देखे, सिंपल सी बात है, मैं दुबारा से कुश्चन एक बार समझा देता हूँ, और पांच मिनट का काम है, क्या करना है, कुश्चन में क्या कहता है, कि सर, यहां पे कुछ इंफर्मिशन गीवन है, और इस कंपनी को जो एक्क्वाइर किया इकतिस तीन दो हजार बीस को, और हमें कॉंसर्डोलेट बैलेंशीट भी कतिस तीन दो हजार बीस को बढ़ाना है, यानि सारा का सारा हिस्सा प्रीका ही होगा, इसमें जो भी होगा, शेर्स की बात करें, तो एक लाग का इसके पास शेर्स होगा, जिसमें से इसने एक्वाइर किये थे, यानि इसका मतलब ये बन गया, एट इस्टू तू यानि फोर इस्टू वन का रेशो बनके आता है, सारा रिजर्वें सरप्लस चाहे, कैपिटल रिजर्व हो चाहे, जनल रिजर्व हो चाहे, सरप्लस हो सारा किसका माना जाएगा, प्री का, question के A-part में कहता है कि interest ऑर पे मिलने थे S-limited को किस से H-limited से जो की S-limited ने अपने account में नहीं लिखा तो ठीक है अब लिखे देंगे हम profit को correct कर देंगे हम और सारा हम minority और इसमें back देंगे ठीक है इसके बाद कहता है कि 31 March को हमारा assets को revenge कर दिया गया 5000 से तो जब assets को undervalued किया गया है तो वह हमारा pre का ही पार्ट और पूस का तो यहां पर कोई सवाल ही नहीं तो simple सा हमें काम करते हैं सारे profit को नहीं हम लिख लेते हैं सारे profit को लिख लेते हैं सभी को एक साथ कर लेते हैं यानि हम क्या करते हैं capital reserve प्लस general reserve प्लस surplus अलग-अलग करेंगे बात तो ही आएगा और प्लस interest कर देंगे जो भूल गए थे ठीक है सभी को करें तो कितने आएंगे 52 प्लस कितने 5000 प्लस अठारा हजार प्लस कितने 100 बताइए कितने आ गया कितने हैं कि 75,000 है कि अब इस 75,100 का सारा प्री है यह भाई साब यह इसको दो हिस्से में बाट दो एक ही साथ हो जाएगा न होल्डिंग में 80 परसेंट और सबसीडरी में यह नहीं माइनुटिटी में तो 80 परसेंट बाट दो इसका है साथ हजार और यहाँ अधार हजार अधार अधार है इसके बाद यह बताओ कि पंद्रा अधार हजार एगां 2000 ठीक है यह हो गया होल्डिंग का इस करना है प्लस यह हो गया होल्डिंग का इसके अंदर क्या करना है प्लसश इएर्स जोड़ देते हैं इस more जोड़ और है यहाँ पे यह और यह सको निकाल लिए क्या गया एक चालेस असी माइनस कर देते हैं हम एक जिरो ठीक है माइनस कर देते हैं इन्वेस्मेंट कितने का था इसका कुश्चन में कहता है सर इसका इन्वेस्मेंट जो था एक सत्तर का था ठीक है कि कि अरे वो रह गया एक मिनट यह माइनस करता एक मिनट एक पांच एजार रहे यह और यह आधिये इसको बांटिएगा ठीक है कितने आ रहे हैं और यह कि ट्विंटी पर्सेंट रहे हैं चौदा प्लस एक्विटी शेयर कैपिटल असी और बीस कितने हो गए एक चत्यस असी और चाहतेस चलिए इसमें से माइनेस इंवेस्मेंट कितने का था इंवेस्मेंट कितने का था एक सत्तर कितने आए इसको करिए चोवन जीरो एम आई क्या रहा है चेक करिए क्या यह तो बीस नहीं जोड़ेंगें अच्छा जोड़ दिया मेंने पर लिए अ और रुख जो रुख जो मैं कि बताइए माई चेक करिए कितना रहे हैं कि एम आई जो होगा वो होगा है 34 ठीक है तो इसमें क्या था कोई कि ऐसा कॉंसर्ट नहीं था बस यह था कि भाई एक इंट्रस भूल गया तो हमने इसको ठीक करके और पिर आगे कंटीनियू कर लिया ठीक है अब सिंपल बैलेंशीट बना लोगे इसका बैलेंशीट बनाने की अगर मैं बात करूं तो क्या बनेगा मैं रफली बनाओं अगर य यह सब हट गया 25 और यह 25 और 38 हम बात करें यह आ जाएगा हमारा 63200 बस 63200 ही रहेगा यह तो ठीक है यह 2100 है यह लाइवलिटी कैंसल हो जाएगा क्योंकि एक दूसरे को लोन दे रखा है तो यह 2100 आएगा ही नहीं आएगा और यह कहां गया कहां गया कि 2000 यह भी नहीं आएगा कैंसल हो गया बिल्स पेवल 500 है और यहां पर कितना है 200 तो 200 कैंसल करके कितने आजाएंगे फंद्रा सो एमाई यहां पर पूट कर दोगे एमाई निकाला है चौतिस जीरो 33 जिरो 34 है यहां पर गुडविल आ जाएगा तो रफली मैंने आइडिया दे दिया कि हो जाएगा यह अब एसेट्स को चेक करना यहां पर एक सेंतालिस कितना है एक चौबालिस साथ सो जबकि चेक करो बैलेंशीट में कितना आ रहा है अगा अगा यह यह रखिए इसमें से बस माइनस हो जाएगा और यह डेला कितने आ रहे हैं चेक कर लिजी आप कि आपका था यह कुस्ष्चन कि इतने आगे अगे आप लोगों को ना गलत कैल्कुलेटर यूज कर रहे तो जोड़ना नियारा फोन से जोड़ जोड़के ना पेपर में देखना क्या हालात होंगे आपके चेक कर यह बैलिंशीट आ रहे हैं चार तो सिंपल वही बात है ना जो मैं कर रहा था तो थारे ज़िए कोई दिक्कत नहीं है बैलिंशीट इसका बना लोगे यानि अब हम आगे चलते हैं कुस्ष्चन में आता है बोनस शियर सिर्फ बोनस शियर रहता है आपके टॉपिक्स चेक करिए स्टार्टिंग से थार्टिंग माइक और अज़ा आगाल के आगाल के चले हैं करते हैं स्टार्ट जो टॉपिक है सर क्या टॉपिक है टॉपिक का नाम है बोनस इशू है बहुत सिंपल टॉपिक है बहुत ही सिंपल सर बोनस इशू की हम बात करें सर बोनस इशू की बात करें तो बोनस इशू में दो बाते आ जाएंगी ठीक है सर दो बाते कौन सी हो जाएगी बोनस इशू होता है कि है सबसे पहले यह देखो हाला कि एक चेप्टर भी किया होगा जो बच्चे चाहिए यूट लास में देख लास में देख लास में देख रहे हैं चलिए एक का आगया विशाल का सर फोर्थ का पेपर का हां और मैंने हर बच्चों को ना एक नंबर भी दिया है हाना अप्लिकेशन के अंदर देखा होगा कई रहा भार में फोन पिक नहीं कर पा रहा तो इसलिए मैंने एक नंबर दे दिया है आप उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं साड़े दस से सोलीशन दे दूँ कि क्योंकि कई बार फोन कर आ तो आपको क्या हूं को सब्रो갑ने बात करों Karma कोजू को पर परोतों फिर्टै को सब्सक्राइए से दोनों चीज़े देखने तो इसका सोलीशन मैंने यहीं निकाला एक नंबर दिया है जो वर्ग करते हैं उसका नंबर दे दिया है आप साड़े दस से चार बिज़े तक उसके कॉल करिए हमेशा कॉल पिक होगा और अपनी कोईरी बताइए कुछ ऐसी कोईरी हुई अगर मान रजिस्टर है अप्लिकेशन पर उसी नंबर से आप बता दे के मेरा यह नंबर रेजिस्टर है ठीक है न और जो बच्चे ऑफ-लाइन उनको दिक्कत नहीं है वो तो यहां पर सौट आउट करी लेंगे ठीक है तो हम बात कर रहे थे सेमेस्टर फॉर का पेपर सेकिंड कोश्चन ॡिसकस कर दो मैंने सॉल्व कर दिया है आंसर चेक करना है बस ठीक है सेवी क्यान मेरे ख्याल जो आया था वो आया था फाइनल अकांउंट और सारा इक दानव है क्यूंकि कटल का जो मेरा रहेगा मेली चलिए कल का जो मेरा मेंली रहेगा वो दूसरे काम में रहेगा अभी फर्स्ट आफ वल हम क्या देखते हैं बोनस इशू इसके उपर डिस्कूस करते हैं सर बोनस इशू ना दो जगे से दिया जा सकता है सबसे पहले बोनस क्या है मान लो एक कंपणी है एक कंपणी है एक्स वाई जैड लिमिटेड ठीक है ना अब इस कंपणी ने शेयर इशू कर रखे है पहले से इशू किये हुए हैं दस अजार शेयर जब कंपणी को बहुत प्रॉफिट हो जाता है कंपणी का बहुत अच्छा सब कुछ चल रहा होता है तो कंपणी चाहता है कि मैं शेयर होल्डर को कुछ तो दूँ तो यह तो बहुत ज्यादा बड़ा अमाउंट एक डिविडेंट का बांट देगा अगर डिविडेंट नहीं दे रहा तो डिविडेंट के बदले वह क्य यहीं सिखा है तो टू बाई वन का मतलब यहां पर करोगे क्या टू बाई वन टू थ्री मत कर दे ना बस क्योंकि रेशो में तो ऐसे करते ना टू बाई थ्री यहां पर बोनस वाले में वह नहीं चलेगा तू इस्टू वन बोला उसने यह बोला एवरी वन के बदले में दो शियर दूआ तो टू बाई वन करोगे तो यानि आपके बोनस शियर नंबर कितने निकल के आ जाएंगे आपको बोल सकता है वन इस्टू वन तो इसका मतलब एक के बदले एक तो कितने बोनस शियर निकल कहेंगे दस अजार आपको बोल सकता है वन इस्टू थ्री तो इसका मतलब क्या हुआ तीन के बदले एक ये है बदला और ये वाला जो पहले वर्ड होता है ये मिलेगा सिंपल है ना आप वन बाई थ्री करिएगा उस केस के अंदर तो बोनस शियर क्या होता है कमपनी दे देती है और वो फ्री का शियर होता है सर जब आपको कमपनी ने दस हजार शियर फ्री के दे दी है तो कमपनी के ऊपर एक खर्चा आ गया एक लाख रुपे का सर ये कमपनी कहां से पूरा करेगी एक लाख company इसको पूरा करने के लिए हाला कि bonus चेर में discuss किया हुआ है अपने reserve and surplus का यूज करेगी यानि अपने reserve and surplus में से minus करेगी अब मुद्दे की बात आती है sir reserve and surplus में से जब होई गई बात के minus करेगी तो मुद्दे की बात यी आ जाती है कि reserve and surplus तो 2-2 होते हैं कौन से दो-दो होते हैं, एक होता है हमारा, प्री का एक होता है, पोस्ट का, तो सर कौन से में से माइनस करना होगा, होल्डिंग सबसीडरी के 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 अंदर, सर होल्डिंग सबसीडरी में जब प्री का होगा ना, तो प्री में से माइनस करेंगे, और पोस्ट का होगा तो पोस् case में balance sheet के उपर कोई फरक नहीं पड़ेगा फरक ही नहीं पड़ना बस bonus share निकाला बाकी बाटते जाओ नॉर्मली लेकिन post वाला अगर हुआ ना आपका तो post वाले consoleARal nett balance sheet पे फरक पड़ेगा consoleARalick balance sheet पे impact आएगा holding सबस्स जब बनाएंगे तो आप कैसे फरक पड़ेगा कैसे नहीं पड़ेगा तो मैं पहले अगर time ज़ादा होता तो पहले मैं अपना example लेता फिर भुक का गराता फिर अलग टाइम कम है तो मैं सीधा बुक का ही example ले लेता हूँ बस आपको इतना बता है कि bonus share में इसमें फरक पड़ेगा नहीं पड़ेगा तो पहले मैं pre वाला करा देता हूँ फिर मैं कौन सा करा दूँगा पोस्ट वाला very simple तो यह आपके सामने एक question है pre acquisition profit समझ में आ रहा है और बाकी के जो adjustment की है ना वो तो होंगे ही होंगे सर कौन से होंगे बाकी के adjustment आपको पता है common debts unrealized profit revaluation यह सारी contingent liability यह तो सारी चीज़े होगा ही होगा question पढ़ लेते हैं सर हमारा जो balance sheet में कहता है कि इसने क्या करा है strong limited यानि strong जो है वो holding है और week है सबसीडरी मैं कह रहा हूँ मैं इसका स्रिफ minority interest निकालके दिखाऊंगा और गुडविल निकालके दिखाऊंगा और यहीं balance sheet में roughly idea दे दूँगा आप इस balance sheet को बना ले ठीक है ना चलेगा ना वो तो कहता है जी इसने खरीदा जो है equity share of week limited एकतिस मार्च दो हजार बीस का balance sheet दे रखा है इसने कहता है एक्वाइर किया 31 मार्च दो हजार बीस में और कुछ आपको two companies के data given है ठीक है sir assets liability सब कुछ है जो कि normally होता है आगे आजाते हैं क्या कहता है कहता है week limited made a bonus 31 मार्च यानि सर लास्ट में ही कहता है one equity share for every four यानि तुमारे पास चार है तो हम एक फ्री में देंगे इसका मतलब होगी हमारा एक बटचा ठीक है shareholder को effect yet not has been given in the account जो bonus दिया गया उसका effect अभी तक लिया नहींगे कोई बात नहीं अभी तक नहीं लिया तो हम ले लेंगे ठीक है the director decided to revalued of the building of the इतने का कर दिया उसने बोला कि building को कर दो चार लाक और एक कोई और ऐसेट से बाइकों से मसीनरी को कर दो इतना तो रिवेल्यूएशन वाला कॉंसेट को हमें पता है कि जब रिवेल्यूएशन होगा तो उसका impact पी में से लिया जाएगा लेकिन इसका एप्रिशेशन स्फाफ में सिसर्वनार क्याता है क्याता है संड्य तेटर इंक्लूड ग्रडिटर इंक्लूड इंक्लूड एंड एक सेक्टर हमारा मेन बोन सीखना येभी अल offenses इंडल की भालतों सिखा चुखा करने का वह यह लगता है कि मैं आपको एक टाइम लाइन पर जब लेके जाता हो नहीं तो क्लियर्टी बन जाती है वहां पर सर यहां से यहां तक यह करना है और कोई बात नहीं यह साल सुरू हुआ होगा एक चार दो हजार कि एंड होगा हमारा 213 जो कि दे रखा है है ना जो दे रखा है कि चलिए कि सर इस डेट पर कुछ नहीं बताया कंपणी ने क्यूंकि कंपणी बोलता है मैं आपको इस डेट की जानकारी दे रहा हूं तो सर इस डेट की जानकारी के लिए मेरे लिए relevant क्या है सबसे जो मुस्किल और सबसे जो tough work होता है वो reserve and surplus को maintain करना होता है तो इस rate का reserve and surplus देख लेते हैं सर दे रखा है हमें profit 72,000 का और general reserve दे रखा है हमें 3,4,000,000 तो जो इस rate पे हमें दे रखा है क्या क्या दे रखा है journalism ध्यान दे जेगा और क्या दे रखा है हमें surplus और ये कितने है हमारा तो ये pre होगा post होगा pre होगा सर इसी date पे खरीदा और इसी date पे बता रहा है तो क्या होगा हमारा ये pre होगा ठीक है कौन साथ pre, post तो इसमें कुछ है ही नहीं समझ पा रहे हो क्यों नहीं ये post क्योंकि company ने खरीदने के बाद अपने आप कुछ चलाए है नहीं post पता है कब निकलता है company ने उसको खरीद लिया deal हो गया done और company थोड़ा सुस्त पड़ गई मिला लेंगे balance sheet उतने में time निकल जाता है जितने में उस company ने कुछ profit कमा लिया पोस्ठ हो जाता है तो है ClinicSt तो सर बोनस देने की जिम्मेदारी अब जो बोनस दोगे इसी में से दे सकते हो आप और तो कोई चारा है ही लिए और वैसे भी ना बोले तो हम इस प्री में से दे देना या पोनस लोगा तो侯हा फोनस क्या होगा बोनस होगा अब शेर्स की बात कर रहे हैं कितना बोनस दिया इसके पास कितने शेर है इधर मैं बैलेंशीट वह याद आ गया चार और सौ रुपय का एक है इसका मतलब इसका था टोटल चार हजार और चार हजार की इसने बात क्या करी वन बाइ फॉर इसका मतलब सर बोनस शेर आ गया एक हजार रुपीस के टम्स में बताएं तो हमारे पॉकेट से खर्च होने वाला है फ्री के दे रहा हो ना तो कितने खर्च होंगे हमारे पॉकेट से सर एक्स्पेंस जो हो जायगा ना मेरा बर्डन आएगा 1000 और गुना में अगरे सू इसका मतलब सर एक लाख रुपे खर्चने वालों कितना खर्च हो जाएगा एक लाख तो एक लाख रुपे का इंतिजाम कहां से रिजर्वेंशर प्लस में से माइनस करिए अब बचे कितने दो चालेश और इससे तो मैंने निकाल आई नहीं तो ये कितने बच गए 72 इसके दो हिस्से कर दो और इसके दो हिस्से कर दो सब दो हिस्से की बात कर रहे हैं तो इसके कितने हिस्से होंगे दो हिस्से में देखा जाए तो है अब हमें शेयर पता करना पड़ेगा जी इसने 322 खरीदा था कितने 4000 था 4000 में से अगर 32 खरीद लिए तो मतलब क्या समझे 800 इसके पास है तो रेटर आगया क्या और इस्टु वन है तो फोर इस्टु वन कह लेते हैं तो फोर इस्टु वन में बाटिये कैं एक के हिस्से में बताइए एक लाग बानुवे और यहां यह हमारा होल्डिंग का यह हमारा होल्डिंग का और यह है एम आई के लिए ठीक यहां पर बताइए बहत्तर का सतावन हजार यह है होल्डिंग का और यह एम आई का कैल्कुलेटर थोड़ा तेज़ चलाना बस हाँ चौदा हजार चार सो यह है एम आई का पूरे कोश्चन में बस यही है और कुछ भी नहीं है बोनस यह दे दिया मैंने मैंने कहा था बोनस शेयर का है ऐसा कोई स्पेसिफिक परभाव नहीं पड़ेगा बस वहां क्या करना है मैं माइनस करना है अब बस यहां माइनस कर दिया है चलिए अब निकाल लेते हम सी योची यहां निकाल दें यहां जगह अच्छा लग रहा है में पर कोश्ट आफ कंट्रोल क्या क्या होगा एक्विटी शियर कैपिटल प्लस रेजर्ब और प्लस प्रॉफिट कहलो या सर प्लस सर एक्विटी शियर कितना होगा पहले हमारे पास 32 था 32 में कमपनी ने टोटल डिसाइड किया कि हजार फ्री के शियर देंगे तो हजार में भी इसका हिस्सा आएगा क्योंकि अगर मेरे पास 32 है तो मेरे पास कुछ न कुछ आएगा तो इसका भी क्या आजाएगा वन भाई यानि इसके पास 800 आजाएगा और इसके पास 200 आजाएगा समझ में आया यह नहीं हजार शियर जो बोनस दिया हैं सबको मिला है अब होल्डिंग वाले को भी मिला होगा तो हजार में होल्डिंग का हिस्सा देखा जाए तो फोर स्टूinek कर लो या 80 पुर्षेंट कर लो इसके पास कितना गई 800 और इसके पास तो अगर देखा जाए होल्डिंग के पास शेर तो 4000 शेर हो गये और 100 रुपय का एक है तो इसके पास हो गये हाँ या ना तो आप ध्यान से देखोगे होल्डिंग ने प्रॉफिट यहाँ प्रॉफिट एक लाक का गवाया है एक लाग का profit गवाया इसका मतलब इसका 80 परसेंट 80 अजार रुपे गवाया एक तरफ उसका 80 अजार रुपे का profit कम हो गया जो हमें वहां से मिलना था दूसरी तरफ हमारा 80 अजार रुपे से बढ़ गया इसलिए मैंने बोला था है यहां कोई इंपेक्ट नहीं पड़ेगा ठीक है ना मैं अब बाकि रिजर्व जोड़ देता हूं सर रिजर्व कितना इसका रिजर्व है वन नाइंटी टू और सर क्या सर्प्लस कितना है सर्प्लस सथावन अजार निकाली यह क्या आता है छे लाख उननचास अजार छे सो माइनस इंवेस्मेंट कर देते हैं हाथ के हाथ बस माइनस कर देते हैं इंवेस्मेंट तीस अजार तीस अजार का इंवेस्मेंट है अच्छा अच्छा मैं इंवेस्मेंट देख रहा हूं छे असी इंवेस्मेंट माइनस करते हैं तो आपने बोला सर छेसी माइनस करके कितना आ गया चेक कर यह गुडविल आ गया क्या रहा है अरे हाँ कि दिमार्ग से निकल गया चलिए कोई नहीं चलिए कोई नहीं दिमार्ग से निकल गया मैं तो बस यहां तक तो बिल्कुल ठीक है इसमें कोई बदलाब नहीं यहां यह भी बदल जाएगा फिर है ना मैं इसको थोड़ा और सिंपल चलो कोई नहीं अब क्या है रिवल्यूइशन रिवल्यूइशन का इंपेक्ट आएगा और मैंने बोला था प्रीग आएगा तो या तो आप रिजर्व सर्प्लस से प्रॉफिट से ही माइनस करेंगे बकाइदा कहता है डिरेक्टर ने प्रीशन का सवाल तब आता जब हमारे पास यहां पर कितना होता चार और इसी दिन का बैलेंशीट और बैलेंशीट आगे का देता डिप्रीशन कब लगाते मैंने एक अप्रेल को एक्वाइर किया है मैंने बोला कि चार लग का होगा और 31 मार्च को देख रहे हैं तीन साथ 8800 तो 298 20,000 का लॉस हो गया तो अल्टीमेटली कितना हो गया ठीक है यह तो सही था पहले भी बताईए क्या था यह और यह अटालीस हजार चलिए यह तो मैं वैसे ही कर देता हूं बस उसको आप निकाल देजिए कि समझ में आया यह प्लस प्रॉफिट में बताईए दो हिस्सा यह है कितने सेवेंटी थ्री सिक्संडर्ड और अटारा चांसों हम जो कॉंसेप्ट सीख रहे हैं ना कॉंसेप्ट में कोई गड़बड़ी नहीं है कई वार हम चीज़े भूल जाते हैं कोई बात नहीं हो जाता है ठीक है तो यहां गयती अत्तर छेसों कि सब्सक्राइब बताइए क्या है कि अच्छे लाग कि अच्छे लाग कि पैसट छेसों ठीक है कि अच्छे पैसट शेसों माइनस कर देते हैं लेस इन्वेस्मेंट कि कि अच्छे लाग कि अब बताइए क्या रहा है कि सेम आ रहा है कि चौदा हजार तो एसेट्स रिवेलिएशन से घबराना नहीं है बस एक्जाम के अंदर पिछली बार मैं कोश्ण दिखाऊंगा भी अब दिखा सकता हूं आपको कोश्ण कोश्ण पेपर यहीं पर होगा मैं कोश्ण नहीं गलता है था आप भी देखके बढ़ाएं क्योंकि वहाँ पर माइनरेटी इंटरस्ट था ही नहीं वहाँ पर हाँ उसमें टाइम बेस नहीं करना कोश्ण को उतार क्या जाना है में नंबर पूरे मिलेंगे ठीक है कोश्ण अटेंप्ट जरूर करना है अटेंप्ट नहीं करोगे तो आप फाइट भी नहीं कर सकते ठीक है यहां तक समझ में आ गया अब क्या निकालना है हमें अगला पॉइंट एमाई ठीक है सर एमाई निकालते हैं इस पूरे को इधर ले जाएं कि इधर ले जाएं कि इधर ले जाएं इधर ले जाते हैं विज्वल है पूरा पॉर्ण तो छोटा नहीं किया मैंने खे दिख रहा है ना कि यहां एमाई कि निकालते है एक एमाई स्र्ड़ माई क मैं से lei में कीटी ऐड क्डिल कै और बताएगा किटना होगा मैं boa है टोटल से रवताओ कितना होगा टोटल से रखाओं पहले था हमारा कितना देखो doğru यह चार ठाना चार मेंसे य spaghetti पर से to 2000 बचे थे समझे नहीं, यह खिर ये गतना था, टोटल कितने थे 4000 खे, आप total कितने थे 3000 खे, totalséntि hurdles कीतने थे 4000 गोम फ्लम कितना रूली है यहां गुए åt behavioral खे औहां हजार इंटू में सौॉ मुल्टिप्लाई करके है समझो में आया नहीं आया मैं लिक देती हम ब्ड और चैनल है सर 800 दो सो बोनस के थे कुछ बच्छा पूचेका सार 200 का कैसे था तर हजार बोनस का था जिसमें से 800 दो किसको था 48 और सर कहीं है क्या और है ना अठारा चार सो प्रॉफिट में कि अठारा अजार जल्दी जल्दी फुर्ती के साथ टोटल कर यह तो एक श्यासट चेक कर लीजिए मैं ठोटल करके बताना है वगोरि से नहीं देखना है यही है न समझ में आ गया है आपर बैलें सीट में रफeger की आइडिया दे δेती हैं कि क्या कि होने वाला है बैलेंस शीट बनाना आपकी रेस्पसिलिटी है यह सार स्यर कापितल में अकेला यह जाएगा रिजर्वेंस सर्प्लस की बात करें तो रिजर्वेंस सर्प्लस में ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट ये दोनों तो जाएगा ही जाएगा अलग से कुछ नहीं आने वाला यहां पे लोन की बात करें तो यही रहेगा और बात करें तो bills payable की बात करें तो कहता है कि 8000 strong limited से यहां पर देखो कहता है 6000 bills तो इस bills receivable जो 16800 है ना ये तो आएगा holding के हिस्से में लेकिन 6000 minus करने के बाद 10,000 समझे बात क्रेडिटर की बात करें तो क्रेडिटर भी 24,000 common है तो अठाहा किसने खरीद है संट्री क्रेडिटर strong limited ओके ठीक है मैं वहीं सोचा कहीं यहां 18 यह बोल रहा 24 इस में से क्या minus हो जाएगा हमारा 24,000 समझे के आगे यह as a tz हो जाएगा इसके debtor में से माइनस हो जाएगा डेटर में से कितना माइनस हो जाएगा इधर से 84 यानि strong का तो क्रेडिटर था ना तो strong के क्रेडिटर में से 24 माइनस और weak का क्या था debtor था तो debtor में से माइनस कहता है नहीं पहले तो मैंने यह देखो यह debtor वाली बात है बिल्स रिसीवेबल भी और डेटर दोनों है क्रेडिटर और स्ट्रॉंग लिमिटेड 24,000 ड्यू टू भी क्लिमिटेड यह हो गया debtor वाली बात और बिल्स रिसीवेबल तो question के अंदर ही घुमा दिया क्योंकि आपका 665 गुडविल आया था एक्स्ट्र दिया है चलो ख़दम करते हैं इसको तो गुडविल इदर आ जाएगा आपका जो भी बैलेंशीट बनाते हो नॉर्मली तो हो जाएगा यह question पहले वाला point हमने कर लिया bonus share देखो के bonus share के क्या फरक पड़ा कुछ नहीं पड़ा न अडजस्मेंट डरने से बच्चे घबरा जाते हैं जिसका कोई इतना ज्यादा माईने है नहीं यहां पर bonus का अगला भी दिखाऊंगा bonus का देखो गया रही है तो वही बात थी बस थोड अगर एंडिंग मोड पर चल रहा है यह आजाए यह पोस्ट वाले पर यह बैलेंशीट में तो मैं ही बना देता हूं अब मुझे न यह वाली बैलेंशीट ज्यादा असान लगने लगी है जब से इसके अंदर थोड़ा सा मुझे मिल जाता है ना साइड में लिखने को पढ़ने के लिए थोड़ा बढ़ा कर देते हैं ठीक है देख लीजिए अभी तक कोई डाउट है तो लाइव बन्शी का है जो सेकिंड फेस वाले बच्चे थे उनके साथ बहुत नाइंसाफ ही हुआ है आज डेट सिट आया पर्सों से पेपर है आज डेट सिट आया के पर्my से पर होगा जो भी फोऑ समेस्टर में शेकिंड फेस के से सटींड आस्ट पर्शन के पर्वरे चिंड दिए है वैसे फूर्थ सेमिस्टर का पेपर तो उनका 15-16 से है लेकिन कुछ बच्चों की सेकिंड में बैक होगी कुछ होगी पेपर परसों से स्टार्ट है अब कुछ बच्चे क्या है कोई आसाम है कोई पंजाब है कोई गुहाटी है वो आएगा क्या से कि वह स्टार्ट को पहले बताना चाहिए लेकिन बताया नहीं एकदम से बोल दिए और उपर से अब वह आएगा सेंटर भी देखने में टाइम लगेगा क्योंकि आप ऐसा कभी भी मत करना कि जिस दिन पेपर उसी दिन सेंटर देखके आएंगे पता चला पेपर में आदे घं इसके अंदर ये पेपर आपको पकड़के बैठा है इसको निकालो फिर हम आगे बढ़ने देंगे एकनॉमिक्स भी हो जाएगा कंपनी एंड कंपंसेशन लॉबी हो जाएगा एक बार को यह सारा वही सारा है लेकिन यह पेपर ऐसा है बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सार एक स्ट्रेटेजी बनाओं कि हम पेपर कैसे अटेंट करें वह भी मैं बताउंगा पेपर कैसे कुछ्च्छन करेंगा जो बच्चा पहले पाइनल अकाउंट परम उलज गया तो व डेखा है इंदिन में कर सकता है अगर बच्चा बोले ना के परसो मैं बोल हो पेपर है आज भी रीकंस्च्रक्षे स्टार्ट करें तो आज अगर चार घंटे लगाए कर चार घंटे रीकंस्चन खटम प्र नहीं इसके बाद फिर पाइनल अकाउंट तो है ही बड़ा और जो पहला यूनिटे शियर कैपिटल वाले छे-साथ चप्टर है उसको तो वो मिक्स करके बम बना के देंगे आपको टो आप देखना कि कैसे रहागा मैं डरा नहीं रहा मैं सिंपली बता रहा हूं लेकिन स्ट्रेजी से फॉलो करोगे देखो मैं बोल रहा हूं पेपर मुश्किल पता क्यूं आएगा क्यूंकि सारा पेपर लेंदी है तो इसके लिए बस memory चाहिए आपको और वो जब तक जिस बच्चे को पूरा नहीं पता होगा तो नहीं कर सकता और इस चप्टर के अंदर और को बोले ने कौन से डोलेट बैलेंशिट बच्चा सब कुछ जोड़ के आ जाएगा सही है उसका बस कहा दिक्कत होगा गुडविल और M.I. या Capital Reserve यहीं तो दिक्कत होगे उसका और इसलिए मैं बोल रहा हूँ मुझे जहां तक चांसिस लगता है इस चप्टर के दो कोशन आते हैं हर चप्टर के दो आएंगे पहला वाला आसान आएगा दूसरा वाला मुस्किल आता है हमें साथ तो उसके अंदर हो सकता है कि एक में M.I. पूछ ले चोटा कोशन दे के एक में गुडविल पूछ ले चोटा कोशन दे के ऐसा भी हो सकता है possibility चलिए ठीक है कहता है के ए लिमिटेट ने आगे बढ़ते हैं कहता है के ए लिमिटेट ने 2000 एकुटी शेर एक्वाइर के है 100 रुपे का एक ठीक है सर 2000 आपको 31 मार्च 2020 मजे की बात अब यहां देखो फरीदा 19 को था और बैलेंशीट कब किया है 20 का यानि कंपनी ने आलस के मारे थोड़ा काम बढ़ा दिया है क्या काम बढ़ा दिया कंपनी ने अगर उसी दिन कॉंसर्ट डॉलेशन कर लेती हमें टैंशन नहीं होती आज कंप 2011 और 31 तीन 2020 यह हो गया ना चलिए अब हमें इस डेट का सब कुस्ने रहा है एक दिन पहले का यहीं ना मैं इस डेट का ही मान रहा हूं ठीक है इस डेट का सब कुस्ने रहा है वह और नहीं balance sheet हमें इस date का मिल रहा है लेकिन company जो खरीदा था जो बैठ के आपस में बातचित हुई इस date इसका मतलब इस date deal होने के बाद company ने हाथ पे हाथ थोड़ी रखा होगा इतने दिन काम किया होगा और जो इतने दिन काम किया होगा वहाँ पे profit भी कमाया होगा और यहां के बाद का तो सारा का सारा पोस्टी होगा ठीक है ना चलिए question पढ़ लेते हैं sir question में और आगे क्या कहता है question में equity reserve ठीक है main मेरा target रहता है sir इसको बड़ा ध्यान से देखना reserve reserve के बाद और क्या दे रहा है question के अंदर नीचे adjustment पढ़ते हैं कहता है कि इसने जो share खरीदें 2000 इसका मतलब company के पास थे total पच्छिस सो पच्छिस सो में से 2000 इसने खरीद लिया बचे 500 ratio हो गया one is to four again ठीक है कहता है इसने बी लिमिटेड बी लिमिटेड यानि यह सबसीडरी और यह holding कहता है बी लिमिटेड क्रेडिट बैलेंस पचास अजार इन reserve ओके यानि इस तारिख पे काम स्टार्ट होने से पहले इसके पास रिजर्व है इस डेट पे सर कितने का रिजर्व हैं पचास अजार का और कहता है कि रिजर्व एंड बीस हजार रुपे वेन ए लिमिटेड एक्वायर शेयर बी कहता है कि एंड बीस हजार इस ने रुपीज बीस हजार लिखा है थोड़ा यहां मिस्प्रिंट मुझे लग रहा है जो कि हो सकता है यह प्लस होना चाहिए फिर यह होगा यह नहीं होना चाहिए यह सौर्पेगा शेयर है तो दो लाक होना चाहिए यह बीस हजार दे रहा है चलो आगे देखते हैं कहता है बी लिमिटेड हैड अ क्रेडिट बैलेंस पचास हजार इन दा रिजर्व एंड बीस हजार इन सर्प्लस सर्प्लस हो गया है हम में सो गया इंसे ठीक है न आट अइक्वाइर चाहर एक वार देख लो बुक के अंदर मिल जाएगा आपको कहने कहीं अंसर में क्लू तो मिले जाएगा आपको वैन अक्वाइर बी लिमिटेड इस्चु बोनस शेयर वन शेयर फूर एवरी फाइव पाइव तो मिस्प्रिंट है वन शेयर फूर- यानि 5 के बदले, यहां bonus है, held out of profit and during the year, यह line कह दी, during the year का मतलब, जो साल के अंदर profit कमाया है, उसमें से bonus देंगे, तो sir, साल के बीच में profit तो post ही होगा ना, समझ रहे हो ना, उसमें से देंगे, यहां पर मैं surplus मी मान लू, मान लू क्या दे रखा है, मुझे चाहिए होगा जगह है, रिजर्व यह है, कोई बढ़िया कलर नहीं मिल रहा काम करने के लिए, क्या लें, यह बढ़िया है, यह तो अप ओर्ड़िटी है, यह ठीक है, चलिए, प्राफिट, सेम ही हो गया है तो, वाइट ले लेता है, चलिए, surplus कितने का बोला इसने, सर यह भी कौन सा है, ध्यान से देखिएगा, जो भी जानकारी आपको दी गई है, यह दोनों जानकारी है, किस से रिलेटेड प्री से, बैलेंस शीट में कहता है कि रिजर्व तो, पचास ही है, और मुद्दे की बात देखना, जब कभी भी बैलेंस शीट के अंदर आएगा ऐसा कॉशन, आगे आएगा तो मैं करके भी दिखाँगा एक कॉशन, और अभी इसके बाद, क्योंकि क्लास अभी खतम तो होगी, मैंने रिकॉडिंग अउन किया है, यहीं देख लेते हैं, लाइब में तो जा रहा है, यहाँ पर नहीं किया था, मैंने रिकॉडिंग ऑन, तो अगला कुशन है, अगला कुश्चन कोई से कर रहेते हैं, इसका उपर का भी नहीं दिखि रहे हैं इससा, कि मैं दुबारा एक बार समझा भी देता हूं कुश्चन आप समझ ले न मेरा काम बन जाएगा क्या हो गया चलिए मैं दुबारा एक बार समझा देता हूं कुश्चन को दुबारा क्या अब तो रिकॉर्डिंग हुआ है तो पहली बार यह बच्चों के लिए जो यूटूब पर देखें चाहे बाद में मैं अप्लिकेशन पर डालता हूं जिसको यह क्या है पता नहीं कौन सब्सक्राइब कहता है कि यहां पर ए लिमिटेड के पास यह कुछ ज़्यादा ही बड़ा है अब ठीक है कहता है कि ए लिमिटेड ने एक्वाइर कियें कितने 2000 एकुटी शेयर 100 रुपे का एक था दिख रहा है नहीं दिख रहा यह मिटी गया है मिट गया है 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 वाइस सेंपल काम पे चलते हैं ज्यादा उल्जन ने डालते हैं कहता है ए लिमिटेड एक्वाइर 2000 एकुटी शेयर 100 रुपे का एक बी लिमिटेड उन्निस में खरीदा है इसने और दा बैलिंग शीट ऑफ दा कंपनी घीवन है इसका मतलब इसके पा 200 में से 2000 तो उसने खरीद लिए बचे कितने 500 तो दें रेशो आगे हमारा 4 इस टू 1 और जो बैलिंग शीट दे रखा है वो दे रखा है हमें 2020 का और काम डील डन हुआ था 2019 में तो सर इसका मतलब 2019 के अंदर डील हुआ था तो 2019 में जब डील हुआ था तो हमने पूरे साल में कुछ न कुछ तो पैसे कमाए हैं और बैलेंस चीट इस डेट पे दे रहा है तो इस डेट पे जो भी हमें profit surplus जो भी मिलता है वो प्री माना जाएगा और इस डेट पे जो भी मिलेगा उसे पोस्ट मानेंगे थीक है company में कहता है कि be limited credit balance पचास हजार बी लिमिटेड के पास पचास हजार already है credit balance तो पचास हजार यहां पे आ गया in respect of reserve और ये था हमारा surplus जो misprint है कहता है 2000 रुपे profit तो 2000 profit इस तारीक पे हमारे पास reserve भी है और इसी तारीक पे हमारे पास surplus भी है आगे कहता है acquire बी लिमिटेड से करा है इसने bonus इसू किया है इसने every five के बदले में एक दे रहा है one share दे रहा है इसका मतलब अगर मैं bonus आप से बोलू तो sir bonus कितने share थे पच्छिस सो थे तो पच्छिस सो का मतलब one by five यानि 500 share bonus में बाट दिये गए हैं और कहता है bonus जो देना वो post वाले profit से देना profit earn profit earn जो किया है उससे देना this is not so in the balance sheet और आगे की कहानी हम करते रहें तो sir यहाँ पे देखा जाए ना तो reserve की बात अगर करें तो reserve में तो पहले भी 50 था और अभी 50 यानि रिजर्ब में कोई post है ही ने रिजर्ब सारा प्री ही रहता है reserve post वाला अभी तक question ही नहीं किया मैंने अभी दिखाऊंगा एक question कोई मिल जाए मुझे तो मैं बता दूँगा कि reserve post वाला कैसे बनता है ठीक है आगे surplus कहता है sir एक लाख है ओके sir surplus एक लाख रुपे है तो इसका मतलब पहले बीस था और इस डेट पे आपको चिला चिला के बताया जा रहा है कि कितना है एक लाख तो इसका मतलब बीस हजार तो पुराने वाले ही जोड़ के बता रहे हो sir तो इस बार का कितना होगा असी हजार असी हजार है clear है तो यह वाला प्रॉफिट हो गया पूस्ट अब हमें क्या करना है sir यह वाले प्रॉफिट दो लोगों के हक में जाता है holding के और लेकिन holding के cost of control में नहीं जाता है holding के surplus में जाता है इसलिए यहां पर फरक पड़ेगा हमारा ठीक है ना अब देखिए हमने 500 शेयर अगर दिये है sir बोनस में तो आप मुझे बताइए के total कितने होंगे amounts के terms में 50 50000 पचास हजार में दो लोग वैसे 50 000 के बोनस शेयर देंगे तो तो उसने बोला प्रॉफिट में से पैसा निकालिए और बॉनस बाट देगे हम सर मैं प्रॉफिट में निकाल के बोनस बाट देता हूं तो माइनस कर देता हम यहां से कितने पचास हजार माइनस कर दिया तो यहाँ पर आया क्या तीस हजार सर अब तीस हजार पर दो लोगों के अधिकार आ गए किस-किस के बता दीजे आप ह का आ गया ह का बताईए चौबिस हजार और इसका यह तो पूस्ट की बात है यहाँ पर यही बस था एक पॉइंट जो की करवाना था ठीक है अब इस वाले में तो दो का अधिकार ही है इस वाले में किस-किस का है देखिए इसमें भी ह का है तो कितने हो जाएंगे आपके आठ चालिस और दस हजार यहाँ पर भी हो जाएगा सोला हजार और चार हजार तो मुद्दे की बात यह है सर यह वाला हिस्सा और यह वाला हिस्सा दो चीज़ें इहाँ पर तो आप ध्यान से देखिए यह होल्डिंग में जाएगा यह भी C.O.C. का पार्ट है और एक यह होल्डिंग में जाएगा यह भी C.O.C. का पार्ट है ठीकिए ने यह दोनों पार्ट और ये minority में और ये भी minority में और in fact ये भी minority में minority interest के लिए तो pre post का कोई चकर ही नहीं है वो सब चला जाता है ठीक है न और कोई ऐसाच specific adjustment तो मुझे दिखानी जो की करना है revolution बगरा का ठीक है तो चलिए holding का निकाल लेते हैं holding का निकालते हैं इसमें तो चाबी है नहीं वहां का रोहीत उपर होगा रोहीत से ले लो एक बार हाँ रोहीत उपर class ले रहा होगा तो सर यहां पर देखा जाए तो अगर मैं निकालता क्या हूं मैं क्या निकालू सी ओ सी सी में सर equity share ले लो सर रिजर्ब भी ले लो सर सर प्लस भी ले लो और माइनस के इंवेस्मेंट इसमें हाला की गुडविल भी डाल सकते थे एक्जामनर लेकिन डाला नहीं आएगा भी आगे बोनस और गुडविल के साथ आएगा गुडविल कह रहा हूं सौरी डिविडेंट ठीक है एक्विटी बताओ कितना आएगा कौन बताएगा सर एक्विटी आएगा इसके इससे में दो हजार प्लस नमबर है यह प्लस बोनस चार सो इसका मतलब 2400 का कितने आएंगे कितने अरे यार जग है छोटी पड़ गई एक्स्प्लेइन करने के चक्कर में चल यह कितने बनेंगे यह सर फटा फट इसका रिजर्ब बता दीजिए चालिस कि सर प्लस बता दीजिए और तो कुछ है नहीं है टोटल और माइनस इंवेस्मेंट कितने का करा चार अजार क्या है चेक करिए ठीक है कुछ और आ रहा है एमाई निकाले ठीक है बुक के अंदर कुछ बच्चे ना अंसर देखके समझोगे थोड़ा मैं यह नहीं कह रहा है बुक में गलत किया बुक में भी सही है लेकिन उनका करने का थोड़ा अलग स्टेप्स हैं मैं तो तोड़ तोड़ के करा रहा ह है उसको अगर समझोगे ना तो थोड़ा सा दिमाग और ज्यादा पजल हो जाओगे आप ठीक है ना एमाई बताइए एमाई में एक्विटी शेयर कितने जाएंगे नंबर बताइए पहले कितना था उसका 500 और कितने मिले 100 600 गुणा में दस सौ साथ हजार कि रिजर्व कि द यह चार और छे भी तो कितने होंगे दस चेक करिये लेकिन एक बात मैं पीछे बताना भूलिया जब आप यहां पे नहीं ठीक है ठीक है वो तो चलेगा है माई में चले जाएगा कोई दिख करेंगे अब सर बैलेंशीट को जोड़ने का काम करें हैं क Presents 2 का और में कॉन देगा आया हुआ है कि और क्या सारे वह कोईस्टन कर रहरे हैं जो भीओ मों में आए हुएं कुछ बच्च records बोलने कस सारो करा दो तो तें यह भी होग ऐसा मझलों आप अब बुक के अंदर सारे टैनियर के कुश्चन्स ही हैं आप देखो गए यह डले वे हैं तो कुछ बच्चे कह रहेते हैं सब्सक्राइब थोड़ा सा करा देते तो मैं कह रहा हूं कि भई टाइम तो मिला नहीं तो डेफिनिटली करा था जो बच्चे पांचवे समिस्टर में है तो उनका तो मैंने ऐसा करा पांचवे समिस्टर में जो अगले समिस्टर में आ रहा है ना जो पांचवे समिस्टर में उनका ऐसा करा मैंने पहले ही पेपर दिया सारा टैनियर रिकॉर्ड करकर डाल दिया मैं अब बाद में टैनियर का देने का जंजटी खदम भाई पहल सारे कुश्टिंस हो जाएंगे आपके जितने भी रहेंगे ठीक है न बिलकुल नया और बहुत मज़ेदार नहीं पढ़ो तो पेचीदा है पढ़ लो तो उससे आसान कुछ नहीं लेकिन जिंदगी में काम जरूर आएगा चाहे आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो चाहे आर्ट पास्के हो चाहे साइन्स के हो नहीं आना था चलिए अब देखते हैं सर्च यह आठ लाग रहेगा और सड्रिया था रिजरवेंश प्लस की बात करें तो ये वाला उठ जाएगा रिजरवेंश प्लस यह तो खतम ही हो गया तीन एक चार नाक और सर यहां परमाइ आजाएग 80,000 और ये भी आ जाएगा हमारा 2,00,000 ये हो गया येस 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 पोस्ट वाला रिजर्व जोड़ देना पोस्ट वाला रिजर्व कितना है 24,000 तो ये 4,00,000,000 हो जाएगा simply मैं रफली कर रहा हूँ 7 और 2,9,50,000 ये कट जाएगा और ये जो पार्ट है हमारा ये वाला 2,000, ये कट गया, यहाँ क्या आ जाएगा गुडविल, सर गुडविल आ जाएगा कितने का, 2,000 आ ये था ना, 4,000 दड़, ख़दम कोई दिक्कत, कोई परिशाने देखेए फटा फट अगला कोईशन कौन सा है करना है नोटिंग, ये नोट कर लो दो मिनिट मैं नीचे से आता हूँ, पर देखते हैं, ठीक है झाल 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 एक और नीव कोश्चन आपके सामने मेरे ख्याल आप लोगों को सारे नोट्स मिल गए या नहीं मिले मिल गए ना सुबह वाले भी मिल गए वीडियो नहीं नोट्स नोट्स ये वाले सुबह वाले पता नहीं कहां चला गया वीडियो में से करना पड़ेगा वीडियो तो आ गई लाइव में भी आ गई मैं रिकॉड़िट भी डाल दूँगा सुबह वाले जितने वर्किंग नूट किये थे न लाइब में आ चुका है मैंने देख लिया और जो नूट्स बनाए थे न वो मेरे से भी पता नहीं कहां चले गया चलिए सर ये कोश्चन क्या कहानी कहता है हमसे देख लेते हैं अभी मैं भी पढ़ रहा हूं इंट्रिम डिविन इंट्रिम छोड़ो कुश्चन पढ़ते हैं सीरा के दफ फॉलविंग समराइज 31 मार्च बीस की बात कर रहा है कई बार ना जब शेयर खरीदते हैं तो यहां डीट दे देते हैं इस बात का ध्यान रखना एक्जाम के अंदर ठीक है न कहते हैं अरे होलकर कोन है भाई इसमें अच्छा एच लिमेटेड है न होलकर यानि एच लिमेटेड एक्वाइर 12,000 शेयर 19 को क पिर से लाइन खीज देते हैं डेट है एक चार दो हजार उननेश और इकत्यस तीन दो हजार बीस सर अगर हम बात करें इस डेट पे हमें बैलेंशीट दे रखाया और इस डेट पे डील हुआ है इसका मतलब यहां से यहां तक का जो प्रॉफिट होगा सारा का सारा हिस्सा क्या होने वाला है सर पोस्टी होने वाला है ठीक है ना चलिए आगे पढ़ लेते हैं टोटल को टोटल कॉस्ट कहता है कि इसने बारह हजार खरी दे जिसकी कीमत उसने पेमिंट करी एक असी यही बात घुमा फिर आके नीचे कह रहा है देख लेते हैं सर शेर कितने थे इसके वास 15 है ना टोटल कितने थे 15 क्यूंकि 10 रुपे का शेर डेड़ लाक है 15 15 में से कितने खरीद लिए बारह बचे कितने इन रेश्यों क्या हो गया तीन चार वन इस टू पोर रहां हां तीनों मेरे शेम यहार है क्या करें आप अब अन्दा सिक्योरिटी कैता है अन्दा सिक्योरिटी ऑफ दा बैलेंच शीट होलकर लिमेटेड 31 तीन दा फॉलविंग डिटेल सर प्लस इंक्लूड इंट्रिम डिविदेंट सर जो सर्प्लस है उसके इंक्लूड हैं इंक्लूड एंट्रिम डिविदेंट आफ 10aimerिंट Wallace Lite है कहने का मतलब है एक डिविदेंट था उसके स्प्लस में लüneग जो भी सर्प्लस रहा के बाद है समझ रहे बाद को डिविदेंट को माइनेस करने के बाद है कि कहता है स्टॉक इंक्लूट छे अजार रुपे परचेस फ्रॉम संदराइज लिमिटेट ठीक है दोनों साइट से स्टॉक इस पर प्रॉफिट पता चलना बहुत ज़रूरी है कि कहता है संद्री जो कि हम उपर अप्लाई करके अन्रिलाइज प्रॉफिट निकाले एक ग्यारा यह न डेट गलाता है एक ग्यारा नहीं होना चाहिए एक चार होना चीए ठीक ठीक कर लेना यह कि इस फर्दर स्टेटेड एक चार दोहजार उन्निस दसर प्लस की ओपनिंग में इतने का है और जोन म्मिल गया मुझे सूच रहा था होने को मिल गया मुझे ता यानि यह सदैर पर सपिया और इस यहां सरप्लस वी ऑच पाफ़दो कि पिर्दी प confrontation लेकरी चार हजार पांट सो और सर्प्लस कितना है शेतर हजार इस डेट पे और यह वाली डिटेल इस डेट पे है तो यहां पर जो देखो ध्यान से देखना कहता है कि आपका अब यहां से देखिए यहां पे मैं उधर चला जाता हूं बार बार यहां पे सर्प्लस कितने का है चेका और एक आठ का फिक है ध्यान से देखिएगा यहां से यहां तक जाने में शेतर था यह और वो क्या कह रहा है कितना है प्रॉफिट हमारा इस डेट पे इस डेट पे प्रॉफिट है एक लाख आठ हजार इसमें से डिविडेंट माइनस हो चुका है क्या कह रहा है इंक्लूड इंट्रिम डिविडेंट रेट 10% टेक्स फ्री 10% के इसाब से और इंडिविडेंट हमेंसा फेस बेली पे दिया जाता है तो इसमें से क्या हो चुका है माइनस हो चुका है ठीक है अब यहां पर 4500 का और यहां पर जाकर रिजर्व की बात करते हैं कि छे हजार तो सर बताइए यह बना कैसे छे हजार कौन सी कहानी ऐसी हुई जो कि यह छे हजार हो गया कि कौन बता सकता है कि यहां 4500 था यहां छे हजार हुआ यानि यहां पर जैनल रिजर्व और बना होगा जवाब दीजेगा यहां पर जनल रिजर्व और बना होगा कितने का 1500 और जनल रिजर्व पता है कहां से बनता है profit में से निकालके डालते है profit में से निकालके डालते है तो इसका मतलब सर जो यह surplus है इसमें से general reserve भी निकल चुका है इस surplus में से dividend भी निकल चुका है तो हमें अगर actual surplus चाहिए होगा तो मुझे यहाँ पे क्या करना होगा GR को plus करना होगा मुझे चाहिए कि भाई ये पोस्ट में कितना कमाया पता तो चले बाद में कर लेंगे न माइनस प्लस कितना कमाया वो तो पता चले हमें और इसके अंदर डिविडेंट भी बढ़ चुका है तो डिविडेंट कितना होगा 10% 10% कितना डेर लाग पर यानी 15,000 ये भी निकल सर हमने 24,500 इस देट पे मैं पता है क्या निकालना चाह रहा हूं सर पहले हमारा प्रॉफिट 76 था और अब प्रॉफिट है 24,500 तो पोस्ट का प्रॉफिट कितना होगा माइनस कर दो 76 पुराने वाला तो ये पोस्ट होगा 48,000 48,000 पता है ये कोई दिक्कत है है कोई दिक्कत है इसके दो पार्ट है ना वोल्डिंग सब्सेटरी इसके भी दो पार्ट और इसके भी दो पार्ट डिविडेंट किस में से दिया है डिविडेंट पोस्ट में से दिया है हमने मैंने एड ओन कर दिया तो डिविडेंट का जो पैसा होगा वो इसके सर प्लस में जुड़ेगा ना डिविडेंट क्यूंकि इसने डिविडेंट किसको दिया है दूसरी कंपनी को पहले क्या होता था जब हम दूसरी कंपनी को डि के विसे में से क्या करते थे हम कोश्ट आफ समय करते थे खिया धो कि यहां पर Key No day माला यहां प्लस हो जाना चाहिए रिजर्बग्या पहली ट्री तो हम क्या करेंगे यहां पर है कर देंगे ठीक है यहां이면 क और और अल्रेडी आप देखो तो डिविडेंड में यहां plus कर चुका हूं पहले यहां तक देखो कि मैंने यहां पर यह profit निकाल लिया यह निकाल लिया है ना अब हम पहले MI निकाल ले MI क्या बनेगा MI तो हमारा प्री से ही बनना है और COC भी प्री से ही बनना है पोस्ट वाला हिस्सा तो बस वहां जूड़ना है फॉर्मेल्टी के लिए कितना है और MI है एच और MI सर एच में क्या जाएगा बताओ 3600 और यहां और यहां पर अच्छा बहुत ज्यादा माउंट हो गया यहां आ गया साथ हजार और यहां 15,200 मैं यह इतनी कहानी पता है क्यूं कर रहा हूं ताकि मेरा MI में तो इसका भी हिस्सा आएगा अगर कहानी होती ना कि MI में पोस्ट को नहीं लेते हैं तब तो जुरती नहीं थी क्यूंकि यहां से एक्च्वल निकलेगा ना सबसीडरी का अब बताईए यहां पर 80 परसेंट इसका निकाल लिए और यहां नो हजार ठीक है चलिए अब काम करते हैं हम चलिए हम निकाल लेते हैं बोनस उनस तो है नहीं यहां पर सिंपल सी बात है एक्विटी शेयर कैपिटल सर कितने खरीदे उसने कौन सा प्रॉफिट वो तो अन्रिलाइज बाद में होता है एमाई में या कॉस्ट अब कंट्रॉल में तो काम ही नहीं आता वह बाद में आता है पहले मैं निकाल लेता हूं बाद में अट्जिस्मेंट डाल दूंगा ठीक है इसके रिजर्व का कितना पैसा आएगा सर 3600 उसके बाद सर सर प्लस का कितना आएगा साथ हजार टोटल कितने हो गए माइनस इंवेस्मेंट कितने करें चेक कर ये कि अपना दिजब आ गया कोई दिक्कत यहां तक परिशानी समस्या सॉल्व यहां तक एम आई भी निकाल लेता है सर एम आई में एक्विटी होगा एक्विटी कितना होगा एक्विटी तीन हजार यानि तीस हजार प्लस सर प्लस रिजर्व डाल देता है रिजर्व कितना 900 रोगा सर पोस्ट वाले रिजर्व में भी इसका हिस्सा होगा पोस्ट वाले रिजर्व में भी होगा पोस्ट का रिजर्व कितना था और और अल्रेडी मैं यहां पर एड़ गर चुका हूं पंद्रह सो ठीक है ना तो मैं कि चलो मैं नौशो लिखता हूं भी बताऊंगा सर प्लस बता दीजिए आप टोटल करिएगा मेरे पास वहां इस्पेस नहीं है आप टोटल करिएगा सर प्लस के लिए यह तो रिजर्व ले लिया नौशो पंद्रह दो सो करिएगा और सत्तानवे सो करिए बताइए टोटल करके बताइए क्या है एम आई बताइए क्या है कितने 50 52 800 बावन हजार आठ सो यह क्या रहा है पच्पन आठ सो अब देखिए इसमें एक तो डिविदेंट भी है तो जो डिविदेंट है वो पोस्ट वाले में से है ठीक है और एक रिजर्व रिजर्व डिविदेंट को देखिए कितना है सर यह है पंद्रा पंद्रा का 80 परसेंट बताईए कितने और इसका पंद्रा सो का 80 परसेंट पंद्रा हजार का बताईए पहले अब तीन हजार इसके अंदर डिविदेंट है नि मैं एक वार इज़र दिखनी रहा न आपको चलिए स्पेस बन गया अब देखिए यह जो पचपन पाइटसू आ गया अभी डिविदेंट इसमेंसे मैं जब इसका होल्डिंग में करूँगा तो दोनूंका डिविदेंट क्या हो जाएगा डिविदेंट इंट्री में है इंट्रीम डिविदेंट मिल चुका है और डेटी प्रॉफिट में अर 12,000 एक का बन रहा हजार और एक का बन रहा है कि तीन हजार तो सर एक का बारा एक का तीन मतलब इसमें से 3 को माइनस करेंगे क्या गया अब वह वाला रिजर्व जो कि होल्डिंग के अकाउंट में एड होना है वही तो निकालना है हमें होल्डिंग में होल्डिंग में क्या के रिजर्व होगा उसका खुद का रिजर्व उसका खुद का सर्प्लस कि एमाई से निखल के पोस्ट वाला ले लेंगे पोस्ट वाला कितना अड़तिस आठसो नाम नहीं लिख रहा लेकिन मैं बताता जा रहा हूं आप समझते जाएगा पोस्ट वाला ले लिया मैंने इसके बाद इसमें से माइनस कर देंगा अन्रिलाइस प्रॉफिट तो सर पैंतालिसो की कमाई कर रहा है वह कितने पर परसंट कमाया यानी 25 परसंट का प्रॉफिट कमा रहा है इस पर जो भी पर चेस करता है कहता है यह ध्यांग देना संड्री क्रेडिटर मैंने खरीदा 18,000 का समान सबसीडरी से तो उसने बेचा होगा जी मुझे जब उसने मुझे बेचा था तो उसने प्रॉफिट कितना लिया था 4500 तो उसके लिए तो 18,000 सेल होगा मेरे लिए परचेस तो यह जो 25% निकला है किस पर है अब यहाँ पर देखते हैं स्टॉक इंक्लूड कॉस्ट और परचेस फ्रॉम सनलाइज तो मेरे स्टॉक के अंदर छे हजार रुपए वो है जो स्टॉक में जुड़ा हुआ है सर तो जब स्टॉक में जुड़ा हुआ है छे हजार तो इसमें प्रॉफिट भी होगा प्रॉफिट कितने परसेंट है 25 परसेंट तो प्रॉफिट निकालो अगर छे हजार के स्टॉक पे तो कितना आएगा तो सर अन्रिलाइज प्रॉफिटी तो है यह टोटल करिये इसमें एक काम और रहता है भी तीन लाग तीन लाग तीन सो रुपे क्या है हमारा यह टोटल चेक करिए उसका प्रॉफिट पहले एक वाना होल्डिंग का कर रहे हैं कर आप होल्डिंग का बताईए थ्री सेवेंटी नाइड अभी कितना रहा है अब थ्री सेवेंटी नाइड अब यहां से मुझे क्या माइनस करने है एक तो बारह हजार उपे डिविडेंड वाला जो कि अल्रेडी कंसिडर हो गया है सर कौन सा बारह माइनस करिए और अभी एक चीज़ और माइनस करना हो बताईए हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल तीन तीन पिछेत्तर तीन सो आंसर क्या है थ्री पूरा सेवेंटी नहीं थ्री एंडिट नहीं है कोई साथ सो बोलता है कोई तीन सो बोलता है पूरा बताओ कितना है अरे यार आपको पढ़ना नहीं आ रहे हिंदी में बोल दो कितना है हाँ तो कहाँ आप में कुछ और है देखो चेक करो हाँ तो वह जोड़ू मना भी मैं हाँ नहीं मैं अभी जोड़ू में डालना भूल गया अभी यह वाला तो गुडविल तो इसमें और कितना जोड़ दूमें कितना आ गया थ्री वही तो मैं पूछ रहा था एक बुक में गलत एक बुक में सही इसमें डेट भी गलत था इसलिए मैं कोश्चन बार बार पूछ रहा हूं अब दिख रहा होगा एक बार मैं फिर से फटा फट बता दू क्या क्या करा है हमने सर फटा-फट से देखिए ये है हमारा general reserve खुद का ये था surplus खुद का, ये दूसरे का यानि subsidiary से जो आया ये unrealized profit लिख दिया ये dividend था वो minus हो गया और यहाँ पे क्या था हमारा capital reserve add हो गया, यानि सर interim dividend का क्या treatment होता है, interim dividend जब भी दिया जाएगा हमेशा याद रखना, pre से तो दिया ही नहीं जाएगा क्योंकि interim dividend साल के बीच में दिया जाता है, साल के बीच में जब दिया जाएगा वो, तो हमेशा लगबग post से होगा, तो interim dividend के लिए सबसे पहले तो हमें profit को सुलजाना है, sir ये profit जो होगा, already करने के बाद, वो हमारे surplus में से क्या हो जाएगा, दोनों जगह से, क्योंकि interim dividend जो दिया है हम profit का हिस्सा, अगर हम जोड रहे हैं, already तो dividend क्यों जोड होगे? या तो आप ये कर सकते थे, यहाँ पर नहीं लेते, अगर आपको ये नहीं करना तो सर, एक काम ये भी हो सकता है interim dividend का no treatment इस 15,000 को यहाँ पर जोडे ही ना जब इस 15,000 को नहीं जोडेंगे, तो automatically 12,000 इधर कमाएगा और 3,000 इधर कमाएगा, समझे गया ना बात? तो interim dividend का simply मैं बोलू, ये तो मैंने क्यों बताया? क्योंकि सारा profit निकल पाएगे ठीक है? अगर interim dividend का करना है, तो आप क्या करेंगे? पहले जोड के correct profit निकाल लेंगे और फिर उसके बाद हमाँ काम करेंगे बताए कोई doubt, बताओ क्या doubt है? ने, पूछ रहे थे ना कोई बताओ यहाँ यहाँ प्लस किया है मुझे actual profit आपको समझाना था कि सर हमारा जो profit दिख रहा है ने, एक हाट, यह जूट है हमने यहाँ से यहाँ तक कमाया जो था ना, आठ हजार यह पंदरा सो रिजर्ब भी जोड दिया हमने और interim dividend भी, क्योंकि हमने एक्च्वल पोस्ट प्रॉफिट निकाल पाए एक्च्वल पोस्ट बस, और कोई रोल नहीं था ठीक है ना, अब जनर रिजर्ब का करेंगे तो जनर रिजर्ब का भी हो जाएगा बाकी अगर मैं इन दोनों को ना भी जोड़ू, इसको नहीं जोड़ता और जनर रिजर्ब को नहीं जोड़ता, तो मुझे पंदरा सो का जनर रिजर्ब के भी दो टुकड़े करने पड़ते एक होल्डिंग में जाता, एक मायर रिटी में जाता, बात वहीं जाता, बदाओं करके, देखिए मैं नहीं जोड़ रहा अब, ठीक है हमारे पास दे रखा है कितने का, एक लाख, आठ हजार, कुछ भी नहीं करूँगा अब मैं इसमें, एक लाख, आठ हजार, सर ठीक है, डिविडेंट माइनस हो गया ना, हमें क्या टेंशन है, दो लोगों के बन गए ने, ये प्रॉफिट, किस-किस के, होल्डिंग बताइए कितने कितने बन रहे हैं? प्लस ये वाला सर प्लस, छासी अजार, चारसो प्लस, कैपिटल रिजर्ब, चाववालिस सो, अब प्लस करूँगा, मैं जी आर, सर जी आर में कितने का हैं? जी आर पंदरा सो का था, पंदरा सो का इसका हिस्सा निकालोगे, तो क्या एगा? बारा सो? बारा सो, अब जोड़ी है, इसका? चार लाग? और क्या रह गया? तो 42 से इतना तो नहीं आना चाहिए, या आपने ये गड़ बड़ किया है, अरे इसके इंदर एक मिट गलती ये गड़ दीना, ये तो टोटल प्रॉफिट है ना, प्री वाला तो माइनस ही नहीं किया, माइनस 76 पुराने वाला माइनस करिए, कितने आते हैं? अब 32,000 को करिए, 32,000 का 20,000, 600 और यहाँ, यहाँ पर 25,400 होगा ना, यह वाला जो है, यह सर प्लस, 25,000, अब जोड़िये आप, तीन लाख, तीन एक्यासी, इसमें वो माइनस कर दीजे, क्या, कितना था, पंदरा सो, कितना? बात होई यहाँ, आप तो देखो, मैंने यहाँ बोनस का किया? नाइन ट्रिम का किया, यह वाला एजी होगा, मैं तो वो समझाना चाहता था, जी प्रॉफिट इतना कमा है, क्या पता, कोश्चन में एक्जामनर पूछ ले, पोस्ट प्रॉफिट बताइए आप, तब फर्स जाओगे ना, समझ गए बात आप, कोई दिक्कत ने इसमें, और जब MI का निकालेंगे, यहाँ पर एजी लग रहा है, लेकिन एक कॉंसेप्ट बढ़ गया ना, GR के दो टुकड़े करने पड़ गया हमें, वो मैंने दिखाए नहीं, मैंने डिरेक्ली 1200 रुप एड़ कर दिया, वो दिखाए नहीं मैंने यहाँ पर, तो सेम MI में भी GR का चले जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल, बिल्कुल, अब इसका बैलिंशीट बनाना कोई दिक्कत नहीं है, 6000 इसके जो प्रॉफिट में से भी 1500, इसमें से माइनस हो जाएगा इधर 1500, ठीक है, और बाकी रहा, यह 18,000 रुपे क्रेडिटर, पर्चेस फ्रम संराइज रिमेटेट, अब यह बताए नहीं क्रेडिटर है या नहीं है, कॉमन डेट है या नहीं है, बताए नहीं सरफ यह देख लेगे, और यह 4500 और 7600 का काम हो गया, बैलेंशिट बना लोगे, चेक कर लिए एक बार बैलेंशिट रफ लिया, क्या है. कि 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 क्या राउट है कि देखो डिविदेंट तो पेड़ किया संराइज नहीं है कि कभी भी ऐसा नहीं बोला जाएगा कि अगर हम किसी को होल्डिंग हम बन जाते तो डिविड़ेंट अलग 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 है अगर बोल रही हो कि इसके शेयर को खरीदने के बाद ये कंपनी सेमी हो गया तो इसकिमेशन बन जाएगा तो अगर बोलो किसा डिविडेंट किसने पेड किया संराइज ने दो साल बात भी कौन पेड़ेगा संराइज ही करेगा पस उसका कॉमन अट्जस्मेंट लगाए जाएगा ठीक है ना